हेलो नमस्कार दोस्तों, very good evening, सब ने राम राम, आज के इस वीडियो में, अभी जैसे आपका UPSC mains आने वाला है और HCS mains भी आने वाला है, तो mains में सबसे important आपका रहता है previous year paper, तो इस वीडियो में हमने compile करा है हमारे सारे के सारे जो पहले मैंने classes ली थी, और उसमें आपका है GS main paper 1 की 5 year PYP discussion जो मैंने लिया था, 2013 से लेके 17 तक के सारे के सारे मैंने एक वीडियो में compile करवा दिया है, ताकि आप one go में बैठके approximately 10 गंटे, 11 गंटे के असपास के ये वीडियो रहेगा, बढ़ इसमें आप 5 साल के previous year paper आराम से analysis कर लोगे, एक ही बार में बैठके, आप आ आराम से देखना, द्यान से देखना, और इसकी जो PDF है, वो आपको टेलिग्राम चैनल पर मिल जाएगी, टेलिग्राम चैनल का link और application का link, वो है description section में, तो PDF आपको दोनों जगे मिल जाएगी, application पे भी, डॉक्रामित अकर्मी और टेलिग्राम चैनल भी डॉक्ट्रामित अ तो आप आराम से उसको प्रिवेसी पेपर जो मोडल आंसर मैंने बना रखे हैं, उनको आप डाउनलोड कर सकते हैं, PDF को देख सकते हैं, डाउनलोड करके आप उस पेपर को लेके बैठें, और मेरी एडवाईस यह रहेगी कि आप रैदर देन उसको डाउनलोड करके अपने हाथ से लिखेंगे तो आपको paper में attempt करते time भी बहुत ज्यादा फायदा रहेगा ठीक है तो यह part 1 है GS means paper 1 का आराम से इसको बैठ के देखे 2013 से लेके 2017 next part आपका कल रहेगा और उसमें हम जो बचे वे हैं वो discuss करेंगे इस part को आराम से देखे and best of luck हलो अजी गुदेशनेंगे अर्यवां इस समवन इस लाइब प्लीज कंफर्म अब आज ओडियो और विडियो ठीक आ रहा है क्या एक बर मैं अपने अन पर चेक कर लेता हूँ मेरे अन पर audio and video is fine so I am starting with the session यह हमारा UPSC Mains GS Paper 1 का 2013 का discussion रहेगा and इसमें सारे के सारे अपन जो 2013 का अपना paper बनाया था वो discuss करेंगे and this session is about UPSC Mains के 9 year अपन paper discussion कर रहे है and the classes will be taken by me my name is Dr. Amit और target हमारा है एक class में एक paper को discuss करना दो गस्क अपने start करी थी 13 September के अपनी end date है and जो means 2022 लिख रहे है UPSC HCS UPPCS और जो 2023 को target कर रहे है everyone should see these paper analysis model answer जो है वो आपको मिलेंगे application पर application का नाम है Dr. Amit Academy और उसका जो link है वो आपको description section में मिल जाएगा UPSC previous paper model analysis के नाम से study material section में आपको मिल जाएगा application download करते हैं left side में ठीक है left bar में आपको study material section मिलेगा schedule आपके साथ हागे मैं बता दूँगा and इसमे paper 1 आज अपना complete हो जाएगा सारा का सारा 2021 से अपनने शुरू किया था 2013 पे अपन पहुँच गया है तो ये इसके बाद अपन शुरू करेंगे paper 2, 3 and then 4 and सारे के सारे जितने भी question आपको एक जोगे मिल जाएगे और इसी में वीडियो में आपको एक वो मिलेगा टेलेग्राम चैनल का link description section में उस टेलेग्राम चैनल पे आप एक दिन पहले जैसे कल आज अपनने किया था तो एक दिन पहले आप इसके answer share कर सकते थे और उन में से कोई भी एक answer में check करता हूँ और आज जैसे तल आपका रहेगा GS paper 2 का 2021 का तो उसमें से आप कोई भी question attempt कर सकते हैं एक पर अपन कर लेते हैं 80% जो theme है वो UPSC में more or less repeat ही होती हैं तो सारे के सारे आपको एक जगे मिल जाएंगे model answer भी और आप भी साथ साथ try कर सकते हैं ठीक है एक suggestion यह है था कि sir जो model answer वाली PDF है वो एक दिन पहले share कर दी जाए तो आप लोग अपना opinion उस पर भी share कर सकते हैं कि क्या ऐसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए एक दिन पहले share कर रहे है उसके बाद भी जैसे अपना भी च इसके रहेंगे ठीक है उसके अलावा थोड़ा सा मैं बता देता हूं जैसे HCS Mains Current Affair का batch जो है वो भी अपना चल रहा है और यह बाकी details आप slide में देख सकते हैं तो यह सारा का सारा रहेगा उसके अलावा जो HCS Mains का mentorship batch है वो भी अपना चल रहा है HCS Mains की testory चल रही है ठीक ह है तो that's it now let us start the session ठीक है विकास, Simran, Gullu, Vivek, very good evening to all of you चल ठीक है अब लग दीरे दीरे करते करते हैं जो हैं होते हैं तो अब इसके बाद अपन स्टार्ट कर रहे हैं यह आपके questions है सबसे पहले अब हम आता है directly अपने model answers उस पर अब question number one, though not very useful from the point of view of a connected political history of South India, the Sangam literature portrays social economical condition of its time with remarkable vividness comment basically संगम literature में जो हमारा बात करा गया है वो उसमें यह गया रहे है कि political history के बारे में थोड़े मोड़े conflict अपने चलते रहते हैं ठीक है तो उसके बारे में अपन कुछ उतना नहीं कहा सकते बट स्टिल जो वहां की social और economical conditions थी उसके बारे में हमें यहां से काफी जानकारी आप सी अपन चलते हैं introduction body and conclusion तो it is a Tamil literature composed during the great poetic conference of संगम during 1st and 3rd century 18 तो यह आप बता सकते हैं फिर देखो अपनने तीन जो major अपन बुक्स पढ़ते हैं शीला पदीकरम अडियल शीला अडियल थी ठीक है मनी मेग लई पत्त्य बोलो मनी मेग लई and what is the third one जो मैं आपको बार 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 याद कराता रहता हूं ठीक है उसका नाम बताओ उसके जो राइटर हैं वो है शुद्रक आप इसका नाम बताएंगे बताएंगे अब जैसे इसमें बात करी गई है कि आपको social और economical conditions तो बड़े अच्छे से मिलती है political में थोड़ा सा issue है तो हम इनी के ही बारे में बात करें है इसमें इन्होंने caste system के बारे में बात करें थी जैसे टॉप पे आपके ब्राह्मन्स हैं below them सबसे नीचे आपके शुद्राज है ठीक है education में भी हमारे ब्राह्मन्स जो है वो dominate करते हैं आपकी जो society है वो clan based है ठीक है तो आपका inheritance और kinship system बहुत ही ज्यादा important हो जाता है ठ आपके क्या है hills men जो पाड़ों में रहते थे forest men जो गाओं में रहते थे sorry अपके गाओं forest में रहते थे delta coastal people जो coastal areas में रहते थे untouchability आपके exist करती थी prostitution उस ताइम पर पाया जाता था these are the key points ठीक है economical में क्या है देको trade बहुत ज़्याता था import करते थे gold wine pottery slaves और export करते थे आपका spices textile और silk का आपके Greek और यह सब भी रहता था ports में हमारे नाम है मुचिरी अरिका मेडू ठीक है अरिका मेडू हमारे किसका नाम है rice cultivation exchange system merchants में आपका चलता था political history के बारे में भी ऐसे ही अपन बताएंगे ठीक है जैसे तौल का PM जो इनकी grammar थी यह वाला सवाल अपना आया भा था इस बार HCS में इसमें five-fold division of land के बारे में बताया गया है अलग-अलग context में भगवान की पूजा करते थे मुर्गन की सती जो है higher class में ज़्यादा देखने को मिलती थी agriculture इनका chief occupation आपका होता था जैसे stories like महाबारता पांडवाज tells some political events जैसे की चोला किंग करिकला who won his kingdom back after defeating our opponents basically चेरा चोला पांडया इन तीनों kingdom के बारे में संगम literature में बाते करी जाती है ठीक है तो यह अपना रहेगा संगम के तीन आपके वह हुए थे ठीक है इतना लेख सकते हैं एट भारती आ गुड़ इवनिंग एट टू गई तो एट स्टोरीज वाला है ठीक है मैंने क्या पूचा था मैंने जो पूचा था उसका था सुद्रक ठीक है म्रच गट्टिकम याद आया ठीक है कोई नहीं भारते बीच-बीच वे उपर नेचे होता रहेगा कोई बार नहीं पॉंडिचेरी पॉंडिचेरी is the right answer ठीक है गुड़ अब हम आते हैं आयाsky को सवाल मिले थे जब यसुका डान्स के बारे में या फिर अंब डान्स के बारे में बात करता है तो मैंने आपको दो चीजे बताएए थी तःइट यह न होगा तो इस parity में जो हमारे आते हैं जो आपका मेल ठीक है dominant एस टाइब का जो अपका रहता है मेल डोमिनेंट इंग जो है टांस का वह हमारा रहेगा वाक्ती हमारा किस में आता है लाश्या नहीं तो यह चीज अपने को ध्यान में रखनी है यह दोगी आप से पूछेज़ के बारें घंडव के बैर लोग ऊपका शिवा का डांसर डांसर ये इनका जो angry mood है, उसको represent करता है, male aspect को represent करता है and it signifies कि destruction जो है, वो inevitable है, वो होगा ही होगा and ये जो cycle है, मतलब जो भी जनम लेता है, must be destroyed हम सब ने जनम लिया है, तो हम सब भी destroyed होंगे, ठीक है, जनम है तो मृत्य है and Shiva terrifies all other gods who plead for his mercy ठीक है, हिंदू अपने scriptures में इसी सब की बाते करी जाती है और Indian scriptures में आपके साथ type के Tandav dance की बात करी चाहती है ठीक है, अचा हमारा एक जो bronze sculptures में, Tandav वाला था, अपनने जो पढ़ा था ऐसे ऐसे करके fire थी, डमरू था हाथ में, याद आ रहा है कुछ वो किसके time period की थी Simran, is that from a Sangam age देखो, Simran अभी मुझे exactly तो उसके बारे में, age के बारे में तो मैं नहीं बता सकता, ठीक है but these are the three main उनके जो epics हैं, Tamil के तो हमने इकटे याद किये थे, and that is the reason I asked male, ठीक है, destruction male last है, three main, ठीक है, good अब हम आते हैं, हाँ, natraj, ठीक है, natraj वाला जो अपना आता था, किसके चोला, absolutely right भारती, ठीक है चोला में अपना रहेगा, अब देखो, अगला ही आ गया वैसे तो, चोला architecture जो है, represent a high watermark in the evolution of temple देखो, बात किसकी करते हैं हम, अब भृदेरश्वरा temple जो हमारा है, ठीक है, उसमें जो अपना चलेगा, उसकी अपने को ध्यान में रखना है, ठीक है, तो इसमें अपना है, भृदेरश्वरा temple, तो उसी के context में अपना रहेगा, राजा-राजा ने बनाया था, बहुत द्रविडा स्टाइल में सबसे हाइस जैनित जो है वो चॉलाज के टाइम पर आपका आया था, तो हम इसमें टाइम परेट की बात कर सकते हैं कि आपका 8, 71, 11, 72 यानी हमारा 7, 8, 9th to 12th century के बीच बीच में, तो चॉला temples राइक, ब्रेदेश्वरा जो तंजाओर में है, पिरामेडल विमान है, ठीक है, मैसिव गोपुरम है, गोपुरम आपका एंटरेंस होता है, ठीक है, 1000 पिलर मंडप है, जिसमें आपके डिवोटी जो है, वो हाउस करते हैं, मतलब वो रहते हैं, इनके जो गोपुरम है, वहाँ पर चोटी बहुत सारी औरनमेंटल मूर्तिय भी होती थी, यह सारा का सारा भी अपन बता सकते हैं, ठीक है, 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 ठ flourish even after Cholas, यह आपका conclusion हो जाएगा, many massive beautiful temple were built during Vishay Nagra time and there Naikas also, ठीक है तो यह भी हमार हो जाएगा ठीक है, अर्द नारेश्वर, बिल्कुल अर्द नारेश्वर रहेगा, Cholas, ठीक है, Chola Raja Raja 1, absolutely right, इसका यह भी आपको ध्यान में रखना है, किसने बनाया था, ठीक है, and who was the first one जो आपका Shrilanka Salon पे जिसने attack किया था, वो कौन था हमारा, IS Gopuram, Minakshi Temple, 4 Gopuram 4 Sides, वो ध्यान में रखेंगे ठीक है, आपके Temple से भी बड़े Gopurams है Now, particularly ऐसा एक मतलब देखो जो Kingdom है Kingdom के दुरान जो आपके Architecture पाया जाता है वो तो आप से पूछा जा सकता है, particular temples में directly question आना, it is very, मतलब rare, now देखे Define the barriers of age gender, religion Indian women become the torchbearer during the struggle for freedom in India discuss, इसमें मैं कुछ नहीं discuss कर सकता, every year, one or another question of women their empowerment, their contribution to the freedom struggle freedom struggle, Gandhi ji, Gandhi ji, women ठीक है, तो ये अपना चलता ही रहता है, देखो अब इसमें हम freedom struggle में अलग-अलग बाते करेंगे, कि उन्होंने मतलब अलग-अलग religion की हमारे जो women हैं, उन्होंने participate किया, अलग-अलग age group की छोटे बड़ा सब, ठीक है ठीक है, तो ये सारे के सारे अपने रहेंगे देखे, अब गांदी जी, गांदी जी के टाइम पे जैसे जितने भी इन्होंने काम करें कि भई, जैसे domestic sphere से आपके बाहर आई, ठीक है, राकी वगेरा बांधना, जो हमारा 1905 स्वदे सी मुमेंट के टाइम पे देखना गया था, और चपातीज का एक्सचेंज, फ्लावर्स का एक्सचेंज, जिसमें की हमारे जो मैसेज़िस हैं, वो एक्सचेंज किये जा रहे थे, उसमें मुमें का रोल है, तो यहाँ पे 1857, आप रानी लक्षमी भाई से लेकर जोती भाई फूले, की जो वाईफ है हमारी सावित्री भाई फूले, उन से लेकर, आप जितने एक्साम्पल्स आ सकते हैं, उनको यहाँ पे वोट कर सकते हैं, कॉंग्रेस की प्रेजिडेंट हमारे रही, एने बैसेंट, सारोजिनी नाइडू, ठीक है, इंद्रा गांधी और इन्हों ने पार्टिस्पेट किया, तो आपके आपके ओल्ड एज, वोमन ने भी पार्टिस्पेट किया, रिलीजिन में भी हम बात कर सकते हैं, तो आपके आपके हो जाएंगे, ठीक है, अराइवल ऑफ दमात्मा के ताइम पर आब बात कर सकते हैं, स्वदेशी के टाइम पर पिकेटिंग ऑफ दे शॉप्स और अलकोहल, जो आपके शॉप्स होती थी, बर्निंग ऑफ फॉर्ण क्लोज, जिनका आपका हाफ हो गया था, डिरेक्ट ली रिवेन्यू, ठीक है, बहार से आते थे, एक सो छह संथिंग करोड थी, 53-50 करोड के अस सिदियाम, नागालेंड, ठीक है, और मनिपूर के ये लिडर थी, और आफ्टर इंडिपेंदेंस, नहरुने ने क्या का था, बताओ, वाट वस दे निकनेम गिवन बाए नहरु जी, आप फिर राणी, अवंती भाई, लोधी, रामगड की, राणी, टेस्ट भाई, राणी, जिंदन कोर, जलकई भाई, उड़ा देवी, ठीक है, या फिर हम लास्ट में ये भी कंक्लूड कर सकते हैं, कि हमारा जो आपकी कैबिनेट में, जो हमारी मिनिस्टर थी, अमरिता सैगल, उनके, ठीक है, साथी कंक्लूड कर सकते हो, ठीक है, यह हमारा हो जाएगा, लाट सैलोन, ओके, इस गोप्रो, ठीक है सा मंतरकप्तिय होई गया, राजिंतरा सैलोन, सैलोन और श्री लंका में क्या अंतर है, बताएगे, नाओ, कमिंग टू क्रिशन नबर फोर, देखो, इस बार, देखो, दो जार तेरा का पेपर देखेंगे, और आगे वाले, आपको बहु पाटिसिपेटेड इन वेरियस मुमेंट, अनलाइज देर रोल इन इंडिया स्ट्रगल अफ प्रिडम, यहां पे आप जितने नाम लेके आएंगे, उतना ही आपका बैटर रहेगा, ठीक है, तो जो न्यूस पेपर स्टार्टिंग से लेके, आइन सी के प्रेजिदेंट, ठ नहीं लेके, तो अपना यह एग्जांपल रहेगा, ठीक है, इस सबने बात करी, एयो हियों, कि आप बात कर सकते हो, अगेन, अलग अलग डैमेंशन से आपको इसमें रखने है, सीधा सीधा पॉइंट है, कि भई, उन्होंने घर भी बनाया और पार्टिसपेट भी किया, ब फोर्स ओफ राइटिसनेस एंड जस्टिस, और सो इट अट्रैक्टेड मैनी फोर्नेर्स जैसे कि जेम्स अगस्ट हिकिटी, इनका न्यूसपेट था, ठीक है, बंगाल गजट आइटिंग, एनी बैसेंट, जो आइनसी की प्रेजिदेंट थी, हॉम रूल लीग, अगस्ट तो यहां पर इनके टाइम पर बोला गया था ना कि जो पारवती हैं, उनकी तरह हैं यह तो जब इनको पकड़ लिया गया था, जैसे 52 प्लेस पर वो आई थी, गिरी थी तो वैसे ही, वो, मतलब एक्स, एक्सपैंशन जो मुमेंट का हुआ, वो बहुत ही जादा हुआ, अम इनको बोला जाता है, फादर ओ, फॉट ओ, इनको बोला जाता है, फादर ओ, वो, इनको बिता रही है, ठीक है, तो, इनको बोला जाता है, फिर देखिए, अलग-अलग जो हमारे है, जैसे, लाफ्ट इनको गवर्नर ऑफ बंगाल, इन्होंने इंडिको मुमेंट के टाइम पे सिंपेथेटिक, वर्ड यूस करे थे, तोवर्ड दे इंडिको फार्मर्स, ठीक है, कोज और यूस्ट इस पावर इनको थोड़ा से देख लेंगे, जादा कुछ नहीं बीच में कुछ आप अपने अपने में अपने अपने में अपने मेंचिन कर रहे है, अरे के बारे में हमें पता हो, इट इस नोट नेसेसरी, और नोट अड़ नेड़ीड अलसों, ठीक है, बिसाइड दीज, बिसाइड आप देखो, इसको आप आणसर करेंगे, ठीक है, आपको जो चीज़े याद आती है, in many ways, Lord Dalhoji, was the founder of modern India, elaborate, मतलब आपको बताना है, यह मान के चलो कि he is the founder, जब elaborate लिखा आया है, तब मान के चलना है कि yes is, critically discuss, कि Lord Dalhoji was the founder of modern India, तो critically discuss में मतलब, he might be, he might not be, तो आपको दोनों बताना है, you have one complete minute, 60 seconds, ठीक है? करें किrasब मान भूगि, जो है एंदे लिएड़ार आती है, गलना है, यदे किर लिगे, वारे मान के तेक हैं है, to be उखको तेके एते, रिको अ'dUpेotal के विज़ision, आ पैसे हैं रिएरे उपको टूई किर। थाविए, पॉगम भूपी रचिए, जा, रिएरे पताना है, ज़ खूच आपर मिलेग्यार, ताहिए, अोच ऐसे खूजळ रहां है, इल्यार, तूद दूंए, ब्यार, ऍेक है, आप। you still have 30 seconds left, बताओ करने में जो और तो आता है that I agree, ठीक है, हाँ, चलो, Expansionist, Indian Post Office System, Telegram, Education, Woman, Foundation of the Train, Telegram, Post, definitely, there are many things, Canal System and all these things, हम आरे को मेंचन कर सकते हैं, यंगस थे, बहुत बड़ा time period इनका रहा, तो यह आप बोल सकते हैं, Lord Dalhoji, 1848 से 1856, a staunch imperialist, Dalhoji का परने कैसे आप किया रहा, DL Doctrine of Laps, वो तो भूली गए, ठीक है, and 1856, व अब हम इसमें आते है, Profound Impact कैसे, देखिए, Administration बहुत तरीके से रखता है, Modern Education पर रोड़ की, College of Engineering के Establishment करी, Social Religious Reform, Video Remarriage, ठीक है, started Penny Post, and replaced the Coastal System, and was used extensively by the Nationalist, लेटर, Indian Railways, Telegraph, Ganga Canal, Centralized State, ठीक है, बंगाल का कुद का, LG आपका कहा था, Negative Action क्या रहा, यह भी, कहीं न कहीं तो इसक है, Modern India, Modern India में हम सिर्फ Infrastructure और वो ही नहीं, कैसे उसने Indra को Unite करके भी, ठीक है, वो किया, तो, and next, State After State, Doctrine of Labs, तो हमारी इसकी जो ट्रिक थी, वो बताओ मेरे को, ठीक है, याद करो, और बताओ, ठीक है, यह मारा हो जाएगा, सारो को Check में रखा, प्रिंसली स्टेट को Effective Check, Double the Area of British India, Empire, Contagious, ठीक है, Helping Christian Missionaries and all these things, Doctrine of Miss Governance में, आवद को पकडा ही था, वैदल बात, Punjab, यह सारे की सारे इनों ने करी अंदाथ से, ठीक है, Positive, Well Way, Negative, Indian Row, Yes, Absolutely, ठीक है, Ganga, सब दो को ही गह, ठीक है, P.W.D. and all these things, Expansionist, बॉला है, बिलकुल बॉला है, ठीक है, गुद विक ठीक है, बिलकुल पर्टिकुलर, Specific Terms जो हमारी होती है, ठीक है, मतलब एक तो generic चीज़ें लिखके आजो, ठीक है, हमेशा habit भी अपनी वही बनाया है, कि Specific चीज, अगर कोई चीज किसी पर्टिकुलर, हमारे लीडर से, या फिर उससे linked है, तो आप उसको mention करें, correctly, ठीक है और इसी के बाद अपने इसको थोड़ा सा आगे कितरा बढ़ा सकते हैं, कि इनकी जो foundation और वो सब रही, ठीक है, infrastructure point of view से, consolidation point of view से, और वो लेटर ओन, Congress के साथ लेते हुए, हम इंडिपेंडेंस में बनने, unite करने में भी help किया, ठीक है, सुजना, absolutely right, सुजना क्या है, सतारा, उदयपूर, जोधपूर, नाटपूर, अवद्ध, ठीक है, चांसी, आप हम आते है क्यूशन नमर 6, देखे, critically discuss the objectives of Bhudan, Grabdhan movement initiated by Acharya Binova Bhave and their success, देखो, आजादी के बाद, जब हम land reforms की बात कर रहे थे, अच्छा, land reforms की क्या trick बताईए, मैंने आपको बताओ, land reforms की trick, तिर्फ उस trick का नाम ही mention कर देना, ठीक है, ये, इलिन दा blank बर दो इसमें, देखो, basically जब reform moment आपके चल रहे थे, land reforms, तो तब ये बाते हो रही थे, कि क्या करना है, क्या नहीं करना है, तो बहुत सारे ऐसे थे, जिनके पस land, multiple land थी, ठीक है, तो उसमें, उन्होंने, जब एक वो, अबनलब gathering को address कर रहे थे, तो emotional हो के थे, Vinova Bhave ने कहा, कि भाई, कोई अपनी भूमी जो है, कि अपनी भूमी काफी दान कर दीती, तो बूदान वहाँ से शुरूआ, कुछ लोगों ने गाउं की गाउं दान कर दिया थे, कि भाई लो तुम ही अब करो, ठीक है, तो यह हमारे रहेगा, यह हमारा, ठीक है, तो यह रहा, बट, पॉइंट क्या था, दान हुआ, सब कुछ हुआ, कुछ तो रहा, बट, जो फटाइल लेंड थी, वो नहीं दी, बंजर भूमी ज्यादतर दी गई, ठीक है, और बहुत ही लिमिटल लोगों ने इसमें पार्टिस्पेट किया, दिया, उतने सक्सेस नहीं है, इनकी, हां, स्टिल, हम कह सकते हैं कि इनिशेट तो रहा, ठीक है, ओके, अत्रू सी टू, येस, अत्रू सी टू, वास दे ट्रिक, ठीक है, बाकी लोग आप आप कर ही लेंगे, डीजे लिफु आप मारी माइनॉर्टी वाले की ट्रिक थी, ठीक है, ये हमारा रहे गए, क्रिटिकली लेंड डॉनर्स हैं, जमिदार हैं, वो वोलेंटरी अपनी लेंड को डोनेट करें तो दे लेंड लेंड लेस, इंद मार्जिनल फार्बर, अब्जेक्टिव की लेंड इनिक्वालिटी जो है, उसको रिडियूस करना, लोगों के पास भी रहे, ठीक है, भूदान कूड वर प्रॉयूस एंड असवा इनिक्वालिटी रहे, ऑचांध इनिक्वालिटी इनिक्वालिटी वजल फोव क्यों करें, जाएंड कर सब्सक्राइव ज्हांब को बhudhan करें, ज्याठाई और परफॉर्मेंस देख लेंगे, देखो, only कुछ thousand of villages ही ग्रामदान में आये, क्योंकि इसकी जो inherent nature थी, that it could succeed only in the area, जिनमें low inequality रहेगी, जो कि इंडिया में, villages में, land inequality बहुत ज़्यादा हाई रही है, बुदान succeeded in vast amount of land, but if we compare it with the other cultivable area, it was very less, ठीक है, fertile land नहीं थी, यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा massive corruption हुआ, पेजेंट जो उनको wait करना पड़ा, years to get lands, ज़्यादतर जो land area है, वो litigation में चले गए, मैंने तो दान कर दी, पर वो जमीन मेरी नहीं थी, किसी और की थी, मेरे भाई की थी, मेरे चौचा थाओ की थी, तो litigation में भी चले गए, ठीक है, ज़्यादतर जो donated land to bribe the officials also, कि उनका politics में, आराम से आ सकें, ठीक है, और मैंने land, so transfer, they were voluntarily given back, क्योंकि किसी काम की यह नहीं थी, आप इसको काम कर लो, overall, moment left much to desire, ज़्यादा मतलब अचीव नहीं कर पाए, बस ठीक है, ओके, नहीरू कमीटी की ही, बिल्कुल सही, ठीक है, question number seven, write a critical note on the evolution and the significance, of the slogan, जय जवान, जय किसान, ठीक है, तो, 1965, लाल बहदुर शास्तरी, चाइना के साथ problem, पाकिसान के साथ problem, और हमारा, फैमाइन तो नहीं बोलेंगे, droughts चल रही है, तो आपके जो दो सबसे important, उस टाइम पे हमारी country में थे, ठीक है, एक तो country की borders को secure करना, एक उनको feed करना, ठीक है, आर्मी को भी feed करना, और हमारी local population को भी feed करना, तो ये दोनों चीज़े हमारी चल रही थी, इन्हीं के context में ये जय जवान, जय किसान हमारा नारा आया था, इन्होंने boost किया, ठीक है, confidence लगाया, attachment बड़ी, इसके वज़े से और अच्छे से काम किया, ठीक है, लेटर पोस्ट इंडिपेंडेंट 1965, श्रिलाल बादुर शात्री कोईंड अर्डुरिं इस प्राइम मिनिस्टर्शिप, लाल बादुर शास्तरी ने तो अपने प्राइम मिनिस्टर हाउस में भी cultivation किया था, हल चलाया था, ऐसा बोला जाता है, evolution देखे, इंडिया की जो वार है, प old war politics complicated the situation in the subcontinent, ये तो हो गया, इंडिया जो है, needed the strength of its soldier and boost their morale and develop our armed forces, hence, जय जवान, फिर यहां पे twin roads हमारी चल लोही थी, तब तो हमारा सारा का सारा economy ही किस पर demand करता था, agriculture पर, ठीक है, और green revolution की demand आ रही थी, then in that case, सबस्ते important हमारे कौन रहे है, ठीक है, so our courage under the crops became more or less constant, हमारी population लगातार बढ़ रही है, increase बढ़ रही, our demand बढ़ रही है, ठीक है, increases the amount to feed, फिर हम USA के पास गए, और हम क्या लखिया है पी एल फॉर एटी, wheat और उसके बाद हमारा स्वामिनाथन या फिर हम नॉर्मर बॉलो के context में बात कर सकते हैं, कि वो सारा रहा, green revolution हमारे पास आया, and जै जवान ने भी काम किया, और जै किसान ने भी काम किया, ठीक है, and still, they are working, मतलब like anything, ठीक है, तो वो चली रहा है, ज्या स्टाइल नेबर, ठीक है, so the dependent, they were dependent on large scale food imports और USA ने threatened किया कि हम रोक देंगे, under 480, PL 480 program, to change our stand on Kashmir and Pakistan, हमारी sovereignty जो है, वो कुछ हद तक threat में आ गई थी, ठीक है, तो इन ही सारे circumstances में strengthen करना था, farmers court, agriculture, तो एक moral होता है, जो हमारे देश के जो leaders होता है, ठीक है, लीडर का काम, सबसे important काम होता है, to inspire people, ठीक है, बाकी चीज़ें बाद में, now, looking at, देखी, Prime Minister, Atal Bihari Vajpi, added, Jai Vigyan, Modi added, Jai Anu Sandhan, to the slogan, increasing their importance, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो यह हमारे रहेंगे, यह आपका question हो गया है, now, discussing question number eight, discuss the contribution of Molana Abdul Kalam Azad, to the pre and the post independent India, ठीक है, pre independent में, क्योंकि Muslim leader थे, तो हम Hindu Muslim unity, और involvement of the Muslims, और इनके काफी general, और जो भी था, उसके context में अपन बात करेंगे, पोस्ट इंडिपेंडेंटेंट्स, education में इनका काफी role रहा, उसके बात, तो यह हमा रहे हैं, देखिए, एक-एक leader आपके पूछे जा रहे है, ठीक है, सारे के सारे leaders को, leader personality, एक list बनाके, I will be providing your separate PDF, तो उसको अपन देखेंगे जल्दी ही, specially for our HCS, जो भी बैज के student रहेंगे, उनको, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, गांदी जी के साथ, ग्रेट गांदियन, गांदियन थे, फ्रीडम फाइटर थे, गांदी जी को जोईन किया, फुल फेट था किस मिर्सतेगरह में, इन्हों वाइलेंस में, इन्होंने खिलापत, NCM, CDM, Q, सब में पार्टिस्पेट किया, ठेक है, जर्नलिस्ट है, इनका कौन सा न्यूस पेपर था, अल, इलाल, ठेक है, तो further the cause of freedom, secularism, इन्होंने किया, उर्दु में कोई, आप poetry लिखते थे, यंगेस्ट प्रेजिडेंट, आपके बने, 1940, 1945 किया, अच्छा, 40 and 45, बभी two times, ठेक है, यह हमारे रहे, he was a great secular reader, इन्होंने ही, जो इंडियन मुस्लिम हमारे, हिंदुस्तान में रहना चाहते थे, उनको काफी हद तक यहां पे रखने के लिए, वो बचा है, नहीं तो जो डिविदू पॉलिटिक्स चल रही थी, एंड जेना जिस तरीके से लेके जा रहे थे तो, जो स्ट्रोंग मुस्लिम लीडर इंडिया में ही रुखना चाहते थे, he was one of them, ठीक है, and education minister, लेटर रों तो, he was a great leader, secular leader, played important role in diffusing the communal tension, specially in the UP, so at the time, जब मुस्लिम लीग जो है, वो hatred फैल आ रही थी, to its extreme, a peaceful force इन्होंने डवलप करी, he was a champion of education, बहुत सारे education institutions भी इन्होंने, start करे, नाम वगएरा बताने की जुरुरत नहीं है, बहुत ज़्यादा factual हो जाता है, हाँ, but कुछ जर्नल, कुछ specific, जैसे अपनने अलहिलाल बता दिया, मुमिंट के नाम बता दिये, ठीक है, प्रेजिदेंट कब थे वो बता दिये, sufficient अन्होंने, post-independent education minister आपके बनाये गए, of the country after independence, and he helped founding many prominent education institutions, and Nehruji के साथ मिलके, IITs हम बोल सकते है, AIMs हम बोल सकते है, वो start करेंगे, ठीक है, and he continued his great role in spreading communal harmony, especially needed post-independence during the communal rights, contribution के रहेगा, so immense that he was awarded Bharat Ratan, and his birth date is observed as National Education Day, बताओ, what is the day, है किसी को याद, question number 9, actually, जो हमारे 3-4 agreements, important है, जैसे, ताशकंत, शिमला, 1970 something में हमारा, ठीक है, और 1971 वाला ही हमारा, जो आपका, बंगलादेश के साथ हमारा agreement हुआ था, उनमें क्या, टर्मस कंडिशन और वह सब रहा, तो यह हमें, importantly पता होना चाहिए, at least post-independence में, ठीक है, एक-दू साल तक post-independence के questions आये थे, फिर थोड़ा सा limit हो गया था, जादे तर question फिर modern से ही रहे, post-independence में कम रहे, ठीक है, 11 now, what 11, क्या पूछगे हैं मैं, 11 नवंबर, मुझे, मुझे दिखाए दे रहा है, 11 नव, 11 नव क्या लिख रहे, 111, 11, fundamental 1111, fundamental duty भी है, 11 education day, thank you, वेरी गोड़ अची ट्रेक है, 1111, ठीक है, चाला, ताशकंद agreement के बारे में अपन देख लेते हैं, अब ये हमारा जो है, इट वस पीस agreement, जो 1965 की वो और के बाद अपना sign किया गा था, ठीक है, between India and, पाकिस्तान ताशकंद में ही, उसके बाद, शास्त्री जी, जो डेथ है, वो ही थी, तो mysterious circumstances and all these things, now, let us see, circumstances leading to the agreement, although, इंडिया आपकी वोड़ जीत गया था, 1965 वाली, अब ये cold war का era था, ठीक है, USA, USSR, they were the major influencer, और USSR ने ही, इसको, kind of mediate किया था, तो यहां पर diplomatic intervention हुई, UN के वज़े से, कि भई, आप ceasefire करेंगे, and it was followed by, Soviet Union, and, US ने भी कहा कि भई, कर लो, ठीक है, USA, उस टाइम पर किस के साथ था, पाकिस्तान के साथ, उसने apply किया pressure, इंडिया पर, most of the time, USA, से पाकिस्तान के साथ ही रहा है, हमारे साथ तो रश्या ही रहा है, but now, strategic ties, और economical ties, और यह सब तो चलता ही रहता है, ठीक है, अलग-अलग, इतने बड़े-बड़े देश, बहुत सारे differences भी रहेंगे, commonalities भी रहेंगी, ठीक है, so applied pressure on the India, the agreement, would not resolve Kashmir issue in India's favor, तो यह था, इंडिया पर pressure भी कर रहा था, और उससे नहीं चाह रहे थे, कि ऐसा कुछ किया जाए, कि इंडिया की favor में रहे, this pressure considered of diplomatic, arm transfer करेगी पाकिस्तान को, PL 480 food aid भी दी गई, USA का जो प्रोग्राम था, उसके अंडर, इंडिया बहुत ही tough situation में था, economical period, despite of winning the bar, ठीक है, उसके अलाबा, drought चल रही है, grain import करना पढ़ रहा है, बाद में अपन ने कर लिया, ठीक है, तो in the peace talks, ताशकंद, इंडिया has to yield, सास्तिरी जी डाइड, only after the agreement, तो highlights कहते देखो, हर बार, हर agreement की, यही highlights रहेंगी, more or less, ठीक है, यह भी bilateral solution होना चाहिए, to the internal problem, third party को enter मत करो, आपस में peaceful रहो, respect करो, ठीक है, sovereignty को, territory को, nothing on restoring, park occupied Kashmir, so no progress, are made to resolve the Kashmir issue, यह हमारा रहेगा, ठीक है, Kashmir issue के लिए, यही कोई जादा काम नहीं किया गए, तो इस टाइम पे भी, ठीक हो, मालो, आपने जो, boundaries का context में रहेगा, war से पहले जो boundaries है, उनको आप respect करे, prisoners of wars जो है, उनको आप exchange करे, ठीक है, boundary POW यही रहेंगे, both side would end up, all the hostility, resort back to the pre-war boundary, they would give up all the occupation, India was literally forced to give up all her gains, ठीक है, काफी अंदर तक पंच लगे थे, but we had to give up, ठीक है, so it failed to solve the India-Pakistan problem permanently, and this is this, ठीक है, यही सारी चीजें 1971 में भी रहेगा, देखे, अब, question number 10 देखो, critically examine the compulsions, which prompted India, to play a decisive role, in the emergence of Bangladesh, देखे मेजरली क्या हो रहा था, कि East Pakistan, और हमारा West Pakistan, ठीक है, यह इसको भाव ही नहीं दे रहा, यहां से लेडर चुनके आ रहे हैं, वोटिंग सबसे ज़्यादा मिल रही है, बट, Prime Minister नहीं बनाया जा रहे, Ministers नहीं बनाया जा रहे, तो इनमें काफी रोश था, ठीक है, फिर इन्होंने आर्मी से आगे, यहां पर बहुत सारी गैडबट कर दी, atrocities too much, ठीक है, तो बहुत ही unstable situation, East Pakistan में हो गई थी, यहां पर यह लोग स्टार्ट कर गए थे, माइगरेट करने towards India, ठीक है, इंडिया full-fledgedly involved in the war, और यहां पर इन्होंने मुक्ति बाहिनी और वो सब इनको train भी किया, ठीक है, कि आपस में यह भी लड़ सके है, उनकी capacity building भी हो सके, ठीक है, वहां पर बहुत ही सारे, आपके जैसे massacre जो है too much, ठीक है, स्कूल्स में भी और वैसे भी, पाकिस्तानी आर्मे ने बहुत ज़्यादा atrocities, मतलब, तो वो सारा का सारा रहेगा, तो यही हमारा main है कि इसके, मतलब, what were the compulsions, कि इंडिया को खुद की stability चाहिए थी, ठीक है, पाकिस्तान वो साथ था, रश्या हमारे साथ आ गया था, तो दूस्वर जैसे भी थोड़ा सा वो था, stabilize करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, otherwise यह problem, और फिर यह problem तो रहते ही, पाकिस्तान इदर भी है, पाकिस्तान इदर भी है, तो कहीं न कहीं हम एक, जो मतलब, नेशन है, जिसको हमने नया नेशन चलो बनाया, और वो किया, आज भी वो तो एक, मतलब, tension का एरिया तो है, बट स्टिल, उससे फायदा भी बहुत हुआ है, ठेक है, stable at least, एक बोडर तो हमारी stable है, उसरे में तो गट बट है, China again hostile, ठेक है, देखे, India a war with Pakistan 1971, introduction अपन रख सकते है, resulted in emergence of Bangladesh, sparked by the rise of बंगाली nationalism, self-determination movement, in East Pakistan during 1971, Bangladesh genocide, operation searchlight, ठेक है, डून डून के, बहुत सारे लोग मारा गयते है, following factor led to day, की सबसे पहले तो refugee, तो destabilize, East Pakistan treated its religious minority, and liberal secular Muslim harshly, oppression become extreme during 1971, तो massive inflow, it necessitated India's reaction, exploitation of the Pakistan, ओव बंगलादेश बाहर पाकिस्तान, ये अपना कोलोनी की तिरह रख रहा था, इनकी अपनी एक उनीक बंगला कट रहा था, जो हमारे West Bengal के साब, जादा आलाइन करती है, rather than आपके पाकिस्तान के साब. So, they wanted to suppress it, and increase the hardliners, ठीक है, brutality is बहुत बढ़ी थी, 1971 में, ऐसे ही, Makti Vahini, एक मजबिर रहमान, तो Makti Vahini, demand for the freedom of, पांगलादेश, पकिस्तान ट्राइब त्राइब प्लेटिस तो चलिए उसको सपोर्ट कर रहे है पाकिस्तान को इंडिया का इंट्रवेंशन उतना एजी नहीं था इंडिया ने इसी दौरान आपके Soviet Union के साथ 3D of Friendship साइन करी थी, Soviet Union ने Block किया USA के Move को and intervene यहाँ पर जो करने वाला तो उसको रोका, इसी वज़े से India कर पाया, ठीक है strategic reason यही जो आपने बात करें कि Pakistan एक hostile state है दोनों front पे fight करना is not at all possible for us, East and West दोनों में ही India has strategic interest to split the country and secure independent Bangladesh, ठीक है सिर्फ पाकिस्तान पे ही focus अब रख सकते हैं तो यह हमारा रहेगा, ठीक है यह हो गया हमारा question number 11 पुजा, good evening ओके आँ टेक चल रहा है, बताओ दो तो नहीं गयो अब हम आते हैं अब हम आते हैं लेट कमर वाला ठीक, हाँ लेट कमर इंडिस्ट्रियल रिवलुशन इन जापान इन्वोल्ट सर्टेन फेक्टर देट वर मर्कडली दिफ्रेंट फ्रम वर्ट वेस्ट अब हम आते हैं बेसिकली दो तीन चीज़ों पे अगर हमन फोकस करें जापान का जो है इसको स्टार्टिड लेट अफ्टर मेजी रिस्टोरेशन बोला जाता है मिलिटरी वो बाहर गए हुए थे वो यहाँ पे आए जुडे उन्होंने बाहर से स्किल सीखी और और अल्सो किलिंग के लिए उन्होंने लोग भी बुलाए फिर टीड जुडेंट रहा है यह सारे की सारे अपने को इसमाइए एक्स्प्लेइन करना है इसको I'll just read out यह अपना world history का आपका रहाएगा एक क्यूशन आ रहा है world history का आपका एक से ज्यादा क्यूशन नहीं आ रहा है ठीक है मुर्णिंग में पूछेंगे चाल लिए देखो अब देखिए सबसे पहला साइन्टिफिक डिस्कवरी एंड इंटर इंवेंशन वेस्ट का जो इन्डिस्टिलाइजेशन था वो इसी पे बेस था अब देखो वेस्ट ने सारी टेकनोलोजी डिसकोर कर ली जापान ने यू का यू कोपी-पेस्ट और उसको कर दिया ठीक है यहां पे वेस्ट डिसकवर् इस ओन जापान स्टार्टेड ठीक है वेर वेस्ट अट बैट पॉइंट इन ताइम रिवर्स इंजिनियर मोस्त अधे टेकनोलोजी अग मशीन ठीक है तो जापान ने उनको यू का यू किया तो उससे फास्ट रहा ठीक है और उसी पैसे को इन्वेस्ट कर रहे था जाए बिर्टिश वाला देखा था बिर्टिश आपका इंडिस्टिर एवलुशन का ही पॉइंट क्यों हो रहा वह आपना आया था इंवेस्ट इन वेस्ट रिवूशन वेस्टिर वहां से निकाला और इंडिस्टिर इस फोकस कर वाया West जो है उसके industrial area आपके रिष्टे coal और iron में, जबकि जापान में इसा खुश नहीं है, पूर है resources में, जापान ने import किया, जैसे माल लो, cotton का import किया, textiles का export किया, इस तरीके से जापान ने पैसे कमाए, वो पैसे आपकी industry में invest करें, ठीक है, जापान की जो heavy machinery industry है, came up closer to the coast, ज्या agriculture revolution and commercial revolution before IR, बट जापान में सिधा industrial revolution ही आया, agriculture revolution जैसा कुछ नहीं रहा, state का role देखें तो important role in Japan, military and state, ठीक है, whereas in west, it was a private capitalism, ठीक है, यहाँ पे हमारा state control, Japan did not rely on colonies to finance its IR, but later on Japan tried to capture some colonies, but were not so successful, western products, जो है, they were better in quality, sold worldwide, Japanese products, शुरू में, they were inferior in quality, यूरोप पे नहीं जाते थे, but now they are everywhere, ठीक है, तो यह हमारा रहेगा, एसे कुमार, hello, एसे, ठीक, यह हो गया, अब देखो अगला, African decolonization पे, second question आपका आ रहा है, पहला क्या पूछा गया था, जो उसका middle class intelligence है, और वो सब, उन्होंने किस तरीके से participate किया, जो हमने Indian class, middle class, जो है, उससे link करते हुए, मैंने आपको explain करने की, कोशिश करी थी, अब now look at, question number, यह देखो, 12, Africa was chopped into states artificially, created by accident of European competition, इन्होंने यही कि, अब हमें पता होने ची, कौन-कौन सी European powers यहाँ पे थी, और जो वो बाहर जा रहे थे, तो किन-किन states को उन्होंने कैसे-कैसे divided, especially, जो आपकी straight boundaries बनाएगी, अफरीका में, ठीक है, इन्ही के बारे में अपने को mention करना है, कि उसी की व वो चले आ रहे हैं, अफरीका में, ठीक है, उनका कोई solution ही नहीं मिल रहा, यस, वेस्ट अफरीका सिम्रन बिल्कुल सही देखे, तो हम इसमें वही, एक तो introduction रखेंगे कि किस टाइम पर अपना यह होई रहा था, partition और यह सब, partition of the Africa, scrambles of Africa, division, invasion, occupation and colonization of Africa by the European power and new imperialism era 1881 से 1904, richness of Africa, बहुत ज्यादा resources थे, recognized by the missionaries, इससे पहले अफरीका को क्या बोला जाता था, prior dark continent, यह लगता था कि अफरीका में कुछ है ही नहीं, जब गए, देखा, तब समझ में है, अब यहां पर सारे की सारी powers आके, काम करने लगे थी, slaves लेके जाने लगे थे, जैसे UK, Germany, Belgium, France, UK व territories जो है, उनको divide किया गया, without respecting ethnicity, culture, geography, history, ठीक है, कुछ भी नहीं, straight line boundaries, apathy, ठीक है, apathy तो थाई, आप कुछ considering नहीं कर रहू, racial domination, इन्होंने हमेशा maintain करके रखा, white man वाला, they were unaware of the consequences, ठीक है, aware or not unaware, it doesn't matter, but it is happening, अभी तक अंस्तेबल है, civil war, disabilities, power struggle, between the ethnicities, ठीक है, इंडिया में भी वही वहा, सब जगे वही करके गए है, कहीं पर peaceful transfer तो हाई नहीं, South East Asia वाला पूछा गया, आपका Malay parents उला, different, और वो सब, वो सब, वो सब, बिसिकली, देको decolonization, एक theme है, जिस से related, बार-बार-बार-बार-बार सवाल आपके आ रहे हैं, ठी कोई piece नहीं, कोई coexistence नहीं, ठीक है, बिस्मार्क ने आपकी Berlin Congress organized कराई थी, 1884 में, Africa was not part of it, it aimed at regulating trade with Africa, ठीक है, तो हमारा ये रहेगा, ठीक है, जर्मनी और उसके context में, Now, rising nationalism in Italy and Germany, इटली को भी expand करना था, जर्मनी को भी, world politics, ये भी expansionist policy नकी होगी, ठीक है, इन दोनों को expand करने के लिए, आपको क्या चीए था, अफरीका, अफरीका में आए, colonies बनाई, एंड ये गड़वर्ड आपकी हुई, ठीक है, उसके बाद के जो consequences है, वो तो हमारे हैं, ठीक है, ये हमारे हो जाएंगे, ठीक है, Question number 13, देखो, पहले world district के ज्यादा सवाल आते थे, अब हमारे कम आते हैं, एक ही सवाल लगता है, Question number 13, देखो, American revolution was an economical revolt against mercantilism, टीन ही revolution हमारे important है, American revolution, French revolution, और आपका Russian revolution, more or less, देखो, अमेरिका में भी ये ही रहा, mercantile जो policy आपकी चल रही थी, ये भी basically capitalism free trade को promote करने के लिए ही, अब देखो, इनके पास resources बहुत थे, ट्रेड करना चाते थे, ग्रो करना चाते थे, बट इनको मोका नहीं मिल पा रहा था, इसलिए, क्योंकि British ने जो policy इंडिया में लगा रखी थी, वैसे ही यहां पर था, जैसे मालो tea trade नहीं करने देना, ट्रेक है, वन साइडेड आपके taxes लगाना, ये सारी के सारी चीज़े वो सेम अमेरिका में भी कर रहे थे, बट अमेरिका में, factors ऐसे थे, वो शुरू में ही, क्योंकि वास्ट लैंड उनके पास थी, वास्ट मनी, तो वो क्या कर रहे थे, उनको चाहिए था कि freedom मिले, एक्सपैंड करें, ठीक है, तो इसलिए उन्होंने political power को कब जाना ज़्यादा जरूरी समझा, ठीक है, जो political power आपके हाप में है, आप rule and regulation अपने हिसाब से बनाएंगे, आप economy को अपने हिसाब से grow करेंगे, ठीक है, तो वो सारा का सारा, फिर लेटर ओन, led to the establishment of your democracy, secular state, bill of rights and all these things, ठीक है, यह हम रहा रहेगा, now let us look at the answer, आम इस बारे में भी कह सकते हैं कि भाई, Appalachian Mountains, yes, Simran, ठीक है, बुसारा का सारे, vast area, plain area भी उसके पास में, mercantilism, it is an economical system of trade, जहाँ पे एक nation जो है, attempt to accumulate large possible share of the wealth, maximizing her export, limiting her import via tariff, ठीक है, आप unified रखते हैं, अब प्रीडम नहीं देते, आप अपने इसाब से, मैं अगर manufacture कर रहा हूं, तो मैं export करूँ जादा से जादा, और import सिर्फ raw material का करूँ, जो इंडिया के साथ भी गड़वट कर रखी थी, same चीज, लेको American revolution जो है, वो 13 जो colonies थी, उन representation, no taxation without representation, वो यहीं से आया था, तो, it is considered as an economical revolt against mercantilism, now, इन्होंने देखो, अलग-अलग acts जो, पास करवाने की बात करी, quartering act, ठीक है, और जिनके against में भी रहा, sorry, पहले against वाले हैं, यहीं सारे को सारे, देखो, quartering act में क्या था, it was imposed to prevent Americans from moving westward, ठीक है, वहाँ पे, land ही लेंड ह तो वहाँ जाने नहीं दे रहे, क्यों नहीं जाने दे रहे, तो यह रहेगा, to protect the rentals and the values, तो British landowners होते थे अमरीका में, यह एक good word चीज थी, अमरीका not exploited by the British like her, non-white colonies, जैसे कि इंडिया, इनका खुद का legislative system था, ठीक है, taxes were not so oppressive, यह ग्रो भी करते रहे लगाता, लगाता है, American colonies को prohibit किया गया, to trade with other nations, और तो और इनको जैसे Britain जाके फिर आगे, अपना trade करना पड़ता था, इनको खर्चा बहुत होता था, तो black trade भी काफी शुरू हुआ, ऐसे ही, stamp duty impose करेगी, कि भई, आप British also decided कि only British ship जो है, could move in and out of American port, made shipping expensive for the American and made them discontent, ठीक है, शिर्फ अगर British वाले ships को यह लाओ करेगा, तो अमेरिका वाले तो गए बिचारे को, tea act इन्होंने लगाया, ठीक है, तो उसमें भी यहाँ पर Boston Tea Party, बोली जाती है, Boston Tea Party, ठीक है, हुआ कुछ नहीं तो दस बार लोग मर गए थे उसमें, हाँ, पर वो एक symbolic था, British East India Company was incurring heavy losses, led to the famous Boston Tea Party, marks the beginning of the American revolution, यह बोले कि नहीं, इनको क्यों मिलेगी भई, Monopoly, हमें भी मिलने चाहिए, ठीक है, तो वो freedom of, जो economical freedom की जो demand है, उसी के context में, सारा का सारा अपना हल ही रहा था, ठीक है, तो the Britishers, then decided to use America for their own commercial benefit, and pay for their army, follow many mercantile policy, जो इंडिया में करने है, वही वाहीं कर रहे तो अब इन्हों ने जो revolution किया, उसका जो main उद्धा था कि भी economical freedom, तो demands भी वैसी थी, जैसे की, idols of the revolution क्या थे, protection, the private property rights, private property, legislature, freedom, economical freedom, judicial supremacy, merit के बेस पे हो भई, free trade हो, anti-mercantile ideals हो, ठीक है, यह सारा, यही आपका शुरू हुआ, political power उनको मिली, and that's it, ठीक है, तो politics भी ऐसे आई, economical reward, इता ideal जैसे की, natural right of the man, separation of the power, checks, balances, implication over much wider aspect of the life, main जो theme है, वो है, economy, but leading to everywhere, ठीक है, question number 14, world economy बहुत है, पर यही है, topic सारे के सारे, देखे, question number 14, क्या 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 रहा है, what policy instruments, world deployed, to contain the great economic depression, जब भी depression आता है, state expenditure करेगा, ठीक है, लोगों को employment देगा, road बनाएगा, dam बनाएगा, सब कुछ बनाएगा, भी वो बाहर निकल पाएंगे, तक expenditure नहीं करोगे, demand create नहीं करोगे, लोगों को पैसा नहीं दोगे, क्या आप recession, depression से बाहर निकल सकते हैं, no, ठीक है, depression is like, people are not spending money, ठीक है, economy is not at all growing, यही है, अब इसमें भी वही रहा, रेखो, 1929 USA का जो crisis रहा, उसमें क्या था कि इन्होंने बहुत सारा produce कर दिया, उसकी demand है नहीं, तो वो जो goods से, वो crash कर गया market, stock market भी crash कर गया, goods जो है, वो सड़ गये, ठीक है, तो यह रहा, जो इन्हें लग नहीं रहा था, यह अपने आपको ज़्यादे इतुरम खान समझते है, ठीक है, यह कर देंगे, वो कर देंगे, ज़्यादा good produce कर दिया, तो ज़्यादा पैसा आएगा, पर वैस हो जाओंगा, मुझे लग रहा है कि, अरम आराम से चल रहे है, तब भी बहुत ही आराम से हो रहा है, question number 14 में आगे है, 25 ही है हमारे, दो गंडे का अपना target था, उसे पहले complete होता हुआ लग रहा है, speed बताओ, उसके बाद अपन आगे का discussion करते हैं, okay है, तो okay लिख दो, अब हम आते हैं आगे, simple सा, हम time period mention करके बता सकते हैं कि, great depression अपना काया था, 1929 in the USA, so market crash, many companies and the bank failed and the depression spread all over the world except Soviet Union, क्योंकि ये insolated था और इनके अपनी planned economy चल ही रही थी, now policy major to contain the great economical depression क्या रहा, less is fair approach, ठीक है, initial policy decision जो थे, government simply let the banks and the companies fail, depression became worse instead of getting better, ठीक है, अब यहाँ पर जो Frank D. Roosevelt थे वो आपके president elect हुए थे, इन्होंने ये term जरूर जरूर मेंशन करनी हैं ठीक है, kention economy की state expenditure, kention economy is what? state should expenditure, ठीक है state expenditure, इन्होंने launch किया new deal, new deal बना सब कुछ नया कर देंगे, ठीक है, यह क्या था, अब program of massive fiscal expansion of the government, large scale public projects आपके शुरू करे गए, ठीक है, जैसे कि construction of interstate expressway, public school, hospitals, social security program, आपको health insurance, unemployment benefit, start करेगी, लोगोंको assure किया गया कि भही आपको समाल के रखेंगे, monetary policies में interest rate lower करेगे, low करोगे, तो लोग easy monetary policy, पैसा आएगा तो उसको खर्च करेंगे, ठीक है, banking reforms, bankings were separated from risky investment, banking activities, bypasses of glass straggle act, क्या था, the bank थोड़े से risky activities में करते रहते थे, investment जैसे माल लो, अब mutual fund और इन सब में bank invest कर रहे हैं, तो गड़बड होजी सकता है, ठीक है, deposit insurance, and this deposit by the state also came into being, so as to assure the depositors, ठीक है, कि माल लो आप जैसे अभी आप मारे पास है, कि 5 लाख तक रुपए आपके safe रहते हैं, ठीक है, banks में इतना माना जाएगा, अगर कोई भी गड़बर होती है तो, इसके तीन motto थे, very very important, यही तीनों याज रखने, relief, reform and recovery, पहले तो जो माल लो unemployed है, पैसा नहीं है, उनको relief दिया जाएगा, social security benefit दिया जाएगा, reform जो यहां पर सारा का सारा काम किया गया है, ठीक है, उस सारा सब कुछ reform कर दिया, उसके बाद हमारी क्या होई है, recovery, यह तीन major आपके points रहेंगे, इसमें आप देखो banking, monetary, social security, और आपका massive construction, state, expenditure and the new deal, यह 5-6 terms ही हैं जिन पर घुमेगा, यह ही आपको mention करनी तभी आपको marks भी, ठीक है, simple लिखने से नहीं चलेगा, new deal mention करना पड़ेगा, ठीक है, और यह सारे के सारे चीज़े mention करनी पड़ेगा, तो यह जो policies हैं, यह बाकी दूसरी countries ने भी follow करी थी, and देखो सबसे important, world war two, armed, ठीक है, इसमें ऐसा भी कह सकते हैं कि, मतलब war economy, war के time पे, मतलब, लोग सब कुछ बूल जाता है, अब तो देश बचाना है, borders बचानी है, sovereignty बचानी है, तो expenditure चलते हैं, धुआ थर, ठीक है, guns बिनाने पड़ेंगी, bullets बनाने पड़ेंगी, tanks बनाने पड़ेंगे, सब आपकी economic growth करती है, जो हमारी industries रह गई थी, काम नहीं कर पा रही थी, वो war economy में काप करती है, ठीक है, तो आप इससे conclude कर सकते हैं, definitely it will be a good conclusion, 1929, 1939, का अपना world war 2, trial करते करते, अगले ही decade में 10 साल बार, जो एक opportunity, बोल सकते हैं, depression से बाहर नकलने की, एक इनोंने भी provide कराई, ठीक है, question number 15, very very simple, इसको आप ही answer करेंगे, मैं answer नहीं करूंगा, Sometimes, is that even that. discuss the various social problem, which originated out of speedy process of urbanization in India. Speedy process, over urbanization plus under urbanization. Now, the social problem is. Punkt with Aadoh, I will be waiting on closing one minute exactly, you have one minute. झाल झाल इस वाले question को अपन बार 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 देखते ही आया है जादा कुछ है नहीं housing problem, periphery slums, area, hygiene, disease, yes ठीक है, बहुत सारी, देखो वही जो fact मैंने आपको बार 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 दाया है 35% of population, 33, 35% of population, 60 plus percent of the GDP, आपहारे urban area से आ रही है पिर नितियायव गवाल जो मैंने आपको रहता है था, over urbanization, under urbanization तो इंडिया में चली रहा है rapid हो रहा है तो बहुत सारी problem, देखो इंडिया rapidly urbanizing, already 34% क्या क्या social problems है, crime, unemployment से linked है, unorganized sector से linked है, ghettoization, कुछ-कुछ लोग कहीं कहीं है तो वहाँ पे भी hygiene और इन सब किया problem रहती है Poverty a big problem Elderly neglect example Delhi NCR, Chandigarh ठेक है Parents जो है उनकी death हो जाती है पता ही नहीं चलता Law and order problem तो ही है Crime, criminal capital ठेक है, Crime against women ये सारे आप mention कर सकते है Flash between values also traditional and modern values आप देखेंगे lifestyle की बात कर लो Language की बात कर ले ठेक है, it will happen and it is happening dresses की बात कर लो और food habits की बात कर लो Everywhere, flash is there Neglect of health and education क्योंकि pressure है on infrastructure slums ठेक है, तो उनके बारे में आप कुछ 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 की बता सकते हैं और बीच में हम कह सकते हैं, पूरा urban amenities in the rural area urban वाला, अमुरुत ठेक है, पुर्धान मंत्री, आवास, योजना इससे आपन और बना रहे हैं smart cities भी आप mention कर सकते हैं ठेक है, यह चौन ठेक है, यह चौन ठेक है, यह सारगा सारा हमारा यह है now पस, इसमें आपन कुछ भी यही सारा हो जाएगा अलग-अलग, religion point of view से भी आप कुछ mention कर सकते हैं rights अगेरा, फुर्ध आते है ठीक है, example देना facts देना, बस ठीक है, have 7 point लिखे हैं, तो उनमें 50 is 50% बे हाँ, आज वाली लिख लो यह सब चलेगा, सब कुछ है सब कुछ लिख सकते हैं, देखिए question number 16, देखो कितना simple सा question है male membership needs to be encouraged in order to make women's organization free from gender bias हम पहला, देखिए, male membership need to be increased in order to make women's organization free from gender bias जो मालो women organization है, जैसे हम patriarchy की बात करते हैं, ठीक है, या अपन आज कल feminism की बात करते हैं, ठीक है या फिर एक और word जो अपने चलता रहता है, pseudo-feminism, ठीक है की, women organization है उनके अंदर ही बहुत सारा biasness आगया है, gender biasness आगया है, इसको कैसे ठीक किया जाए ठीक है, तो इसके context में अपने को लिखना है, कि उनमें male membership बिनाने की जरूरत है, ठीक है, रिसेंली definition तो जयाद नहीं है, इसकी full form something की male association for protecting or discrimination, जो है, उसके against, ठीक है तो यह हमारा था अब इसमें देखो, सारी की सारी चीजे, माल लो, तो दोनों ही चीजे अपने को देखनी है, यह जो biasness आया है इसके वज़े से क्या हो रहा है कि बहुत सारी चीज़ों का misuse भी हो रहा है women organizations के द्वारा, ठीक है, जैसे example, specially dowry act ठीक है, rape यहाँ पे भी, इंडिया में specially, जो parents है ठीक है, many percentage of the cases parents रिपोर्ट कराते हैं कि वही, आप love marriage या फिर मतलब उस case में मनलों भाग जाता है, ठीक है, एक couple है, भाग गया, तो उस condition में ऐसा होता है, ठीक है, तो यह, दोनों का balance बनाना बहुत जरूरी है, public places में जब तक आप, मनलों यूनिसेक्शुल चीज़े नहीं लिख्या आएंगे, अब तक कैसे चलेगा, दीरे-दीरे तो लाना ही पड़ अलग है, बाकी जगह तो same ही toilet रहता है, male भी same है, female भी same है, ठीक है, तो ऐसा कुछ नहीं होता, वो depend करता है, भाई, मनलों उस हिसाब से, ठीक है, तो यह बहुत जरूरी है, क्योंकि फिर आपको क्या लगता है कि सब कुछ आपके against ही चल रहे है, वैसा नहीं होना चाहिए, ठीक है, ठीक है, अब जेको, अब इसमें शुरुआत कैसे भी कर सकते हैं, कि जैसे women in the India traditionally suppressed, exploited and need to bring gender equality in India, most of the societies of the world are characterized by patriarchy, there is no doubt about it, women need to be awakened, so there is a need for social movement and organization, that is why the need for the, to make laws somewhat gender biased, but some organization in their jeal go overboard, जैसे misuse of डौरी, rape, sexual harassment charge, example, रौत्तक वाला केस हुआ था, very famous, रौत्तक बस में आया था, वो बच्चे जा रहे थे, और ऐसे allegations लगाए गई, उनकी नोकरी भी गई, और family भी गई, बाद में पता चला की, वो जो दो-तीन लड़कियां थी, उनका तो, ये काम ही था, ठीक है, ठीक है, तो, वो एक ठोड़ा सा, खर सकता है, कई बार तो, इसकी वज़े से भी बहुत सारी equality, कहीं न कहीं, ऐसा हो रहा है, जैसे, patriarchy था, they are fighting for matriarchy, ठीक है, not for equality, तो, how can we solve, देखे, सबसी importantly, आपको, man participation, इन में भी बढ़ाना पड़ेगा, let them sensitize, जैको, जितने जोदा, आदमी, इनके साथ रहेंगे, यह काम करेंगे, तभी तो पता चलेगा, so what are the real issues which they are facing, even family में ही नहीं पता चलता, male member अलग है, female member अलग है, differences है, वो सब तो चली रहा है, ठीक है, अलग-अलग opinion चलते हैं, अलग-अलग differences है, तो नहीं होना चाहिए, इनको sensitive करो, दोने साइड की opinion आपच्छे से सुने, तभी better discussion, debate, analysis होके, आप एक solution पर आ सकते हैं, rather than going biased again, इसकी acceptance society में ज्यादा रहेगी, mutual coexistence better हो सकती है, and better society, way forward sensitizing of the society with use of NGO and self-help group, देखो, women issues हैं, या फिर weaker section of society के जितने भी issues हैं, ठीक है, जहां पर societal development की बात चल रही है, वहां पर आप NGO self-help group को जरूर mention करें, ठीक हैं, वह अपना रहेगा, question number 17, देखें, critically examine the effect of globalization on the aged population in India, देखो, aged population में, globalization की वज़े से मानलो अपन कहें कि health बड़ी, aged population को अच्छी health care मिली, economy, आज की time पे मानलो, old age में भी, just decision making वाली जो jobs हैं, consultation वाली जोब हैं, age population कर पा रही है, ये भी एक अच्छी बात है, ठीक है, life expectancy बड़ी, और सब कुछ ये भी रहा, ठीक है, also, but, आपकी nuclear family हो रही है, because of globalization, individualism, उनका ध्यान नहीं रखा जा रहा, state sponsored healthcare institutions अपने को बनाने पड़ रहे हैं, ठीक है, ये सारा का सारा रहेगा, positive, negative, दोनों ही चीज़े आप रखेंगे, ठीक है, effects, कि वही, कुछ जगे positive fact, कुछ जगे negative fact, कई जगे, देयार becoming, फिर इनकी jobs भी, young population भी ले ले लेती है, changing time के साथ, आज के time पे, ठीक है, तो, बहुत ही, scenario में बदल लगा है, tax heavy होना चाहिए, क्या, women, हमारी age population उतनी tax heavy है, नहीं है, तो उनको problem है, ठीक है, तो पहले तो हम globalization को भी effect कर सकते है, यहां, sorry, define कर सकते है, इसके many intended भी है, unintended impact भी है, ठीक है, yes, facilities improve, globalization, increased family size, problem, दोनों ही वे में अपन बात करेंगे, ठीक है, देखे, globalization area, era जो है, marked many changes in the society, in the economy, positive क्या रहाएगा, देखो, economy, people जो है, economically prosperous way, fertility rate decrease, birth rate reduce, so they are able to save more for their old age, they can survive more, good enough, but एक, थारी population तो वैसे नहीं कर पा रही है, ठीक है, जिनको बच्चमन में ही, there is a big generation, जिनको अभी आनोकरी नहीं मिली, वो जब old age population में जाएगी, how will they take care of themselves, that is the main issue, health care में आप देखे, life expectancy increase हुई, health body, new medicine, medical technique, good, food, food में भी international food brands, outlets आये, good dietary practices भी आये, but on the other hand, हम बात भी कर सकते हैं, जैसे, sanitary lifestyle, fast food, उसकी वज़े से, obesity, इसकी भी अपन बात कर सकते हैं, communication में देखे, इसने, it has made world a smarter place, age people, they can easily communicate with their children, but on the other hand, हम इसके negative भी बात कर सकते हैं, लोग mobile phone में ही घुसे रहते हैं, उसकी बज़े से neglected हैं, not only your old age population, children also, ठीक है, people now have become more educated, better aware of their pension rights, ये भी रहा, now negative impact क्या रहेगा, देको financial, they are dependent on the child for the basic necessity, insufficient housing facility, loneliness, uselessness, powerlessness, isolation, ठीक है, एक टाम अपन उसकरते हैं, ghost citizens, ठीक है, ये हमारे ghost citizens है, they are existing, like ghost, nobody is looking at them, nobody is taking care of them, ठीक है, so useless, powerless है, Indian culture, used to hold elderly in high regard, western culture, metalistic, they treated elderly as burden, ये हुआ, इसलिए तो आज, हम old age care home बना रहे हैं, इनकी क्यों जुरूरत पढ़ रहे हैं, जब हमारी family में, अगर आप बना पा रहे हैं, और उस टाइब की values रख पा रहे हैं, कि भई, family में ध्यान रखा जाए, उन लेज का, उन्होंने भी आपका ध्यान रखा है, बच्वन से लेके, जब वो पचात साल आपका ध्यान रखते हैं, तो क्या आप उनके लास्ट के 20 साल ध्यान नहीं रख सकते हैं, यू शूड, generation gap है, कोई किसी एक नहीं सुनता, crime against elderly has gone up, definitely, many, many, many cases are regularly reported in the newspaper, specially in the NCR region, health में देखो lifestyle factors, new disease, non communicable disease आपकी बढ़ रहे हैं, ठीक है, एक term आती है, sweet death, ठीक है, sweet, meaty death, इसमें, European countries में, it is a very famous thing, ठीक है, does anybody know about it, what is sweet death, पता है आपको, बता हिए, ghettoization, इसमें अपन conclude कर सकते हैं, geriatric care, ठीक है, जो हम old age population की care की बाद करते हैं, we need a specialized branch of medicine, जो उनसे deal कर सके, ठीक है, passive euthanasia, kind of like, ठीक है, passive और active दोनों ही रहेगा, actually, what do they do is like, जो आपका gas cylinder है, they just keep it open, ठीक है, पूरे गर में, वो gas फैल जाती है, they just sleep, पूर वो सोते के सोते ही रह जाते हैं, ठीक है, वो poisonous gas है, वो जाती है, अंदर जाती है, और इस तरीके से, ठीक है, अब देखो, क्रीचन नम्र 18, बॉस्ट इस फीलिंग के पीछे रीजन क्या हो सकते हैं, अब इस फीलिंग के पीछे रीजन क्या हो सकते हैं, ठीक है, administrative, neglect, ठीक है, तो यह सारे के सारे हम अलग-अलग तरीके से mention कर सकते हैं, ठीक है, जहां जहां पर हमारे separate state बने, उनको हवाला देते हुए कि कैसे, ठीक है, जब तक यह feeling नहीं आएगी, कि मानलों दोस्त, एक state है, इससे दो क्यों बनेगे, यह वाला reason जब तक अपने आपको अलग नहीं समझेगा, वो demand ही नहीं करेगा, demand ही तभी होगी, ठीक है, यह हमारा है, ठीक है, अब देखो इस पर, हम बात कर रहे है, regionalism is what, regionalism एक ideology है, जिसमें आप particular affection, अपने particular region से ही रखते है, ideology and the political movement, seek to advance the causes of region, a feeling of extreme attachment or affection to one's region, on the basis of culture, language, ethnicity, history and geography, अब इसके बीचे क्या factor हो सकते है, economical, आपने उनका perceived, real sense of economical exploitation and deprivation, ते को real है, perceived है, real में हो रहा है, नहीं हो रहा है, हमें नहीं पता, but perceived है, relative deprivation भी रहेगा, ठीक है, अब देखिए, unemployment, led to the separate state demand, जैसे की गुजरात में चल रहा है, vegetation in गुजरात against North Indians, ये महारास्टर गुजरात वाले अलगे, ठीक है, social cultural factor जैसे, minorities, they try to protect their caste, sub caste, language, also, ठीक है, यहाँ पर जैसे demand for the Dravid Nardu, वर्का लेंड, Tamil Nardu में भी अपन ने देखा था, Tamil Nardu के west side में भी एक नए state की demand चल रही है, administrative factor हो सकते हैं, कि भई अपने को better administer कर रहे, यूपर में demand चल रही, चार्ज state की, geographical हो सकते हैं, जैसे tribal population, geographical features के कारण, वो आपने आपको अलग समझती है, वो अलग state को demand कर रही है, जैसे उत्रकंड जारकंड ने किया, ठीक है, या फिर मनिपूर में है, और वो सब चल रहा है, plain areas का अलग है, hilly areas का अलग है, ठीक है, माल question number 19, ये एक simple से question है, आँ, what do you understand by the theory of continental drift, discuss the prominent evidences in its support, ये अपने बार-बार जोग्रफी में we do this question, दीखें, कि बढ़ी continents थे, हैं, अलग-अलग minor plate, major plate, उनके बारे में mention करते हुए, वो drift कर रहे हैं, नीचे esthenosphere, आपस में converge कर रहे हैं, दीखें, वो भी रहेगा, इसका evidences आप बताएंगे, जैसे zigzag आपको मिल रहे है fossils आपको मिल रहे है, glacial आपको मिल रहे है, magnetic, जो polarity है, उसके इसाप से आपन बता सकते हैं, ये drift चल रहा है, ठीक है, अलग-अलग हुए, various forces काम कर रहे है, it is a direct question, simple geography, ठीक है, ऐसा पूछा गया था, cyclone वाला भी पूछा गया, drift वाला भी पूछा गया, ठीक है, ये सारे के बार में थोड़ा से पताए, पैंजिया, पैंटलासा, हाइपोथासिस, इपी सारे के सारे continent एक थे, उसको हम पैंजिया बोल करें, पैंजिया आपका लोरेंशिया और गॉंडवाना, इन में ब्रेक हुआ, लोरेंशिया में, अमेरिका, यूरेशिया, ग्रेन लेंड उपर होले, गॉंडवाना में साथ होले, साथ अमेरिका, अफरीका, इंडिया, उस्टेलिया, इंडिया फिर उपर की तरफ मुव किया, ठीक है, सिमिलर्ली, मॉडर्न ओशियन जो थे, वो सिंगल थिया, इसको अपन क्या बोलते है, अन्थालासा, यहां पर हमारा मेजरली क्या हो रहता है, पॉलर्लेंग फोर्स, जो काम करता है, ठीक है, पॉलार्स की तरफ आप जाते हैं, और अल्सो सोलार और मून के बेसिस वे बात करते हैं, जैसे जिग जैक मैचिंग है, ताउथ अमरिका और अफरीका मिल रहा है, यूं का यूं, त अब रट था, इस वाइड़ेंट, स्पीशी डिस्ट्रिबूशन, हम सारों को मिला के एक भी बना सकते हैं, तो समझ में तो ऐसे ही आता है, ठीक है, एक स्पीशी यहां पर भी मिल रही है, यूं कहीं एक ही थे पहले, फॉसल एविडेंस ऐसे ही, जैसे अंटर्क्टिक, समने तैयर कहा किया, सैकलो, उससे बचा कैसे सकते हैं, है prevention कैसे कर सकते हैं ठीक है कैसे rehabilitation जैसे हमारा disaster management में आता है PMPRR ठीक है preparedness mitigation prevention mitigation preparedness RRR rehabilitation recovery and something like that ठीक है तो यह हमारे रहते हैं इसमें इन्होंने पूछा कि ऐसे नाम कैसे करते हैं है एक आपका group है तो उसमें 13 countries और यह सब एक countries ने एक list दे रखे हैं दूसरे ने दूसरी दे रखे तीसरे ने तीसरी दे रखे अलफाबेटिकल ओडर में arrange है और 1,2,3,4 ऐसे चलते हैं एक इसका ठाली अगला इसका अगला इसका यह इसका तरीक होता है ठीक है तो यह हमारा रहेगा बाके कुछ नहीं अब देखिए cyclones जो है, simple सी बात है, cyclones are named from the list, this list depending upon the country near to which it first originate under the guidance of WMO, World Meteorological Organization, जैसे बेव बंगाल, हर country ने अपने एक list of indicative names दे रखे है, जो फालिन है वो थाई नेम था, and Indian name includes जैसे मेग, बिजली, अलग अलग जगह पर आने की हिसाब से रख लेते हैं ठीक है जैसे western pacific, यहां पे भी एक rooster system है, बेव बंगाल में हमारा यह चलता है, line वाला, ठीक है, यह across the world पूछा है तो यह एक थोड़ा सा old, deep question हो जाता है, जैसे western pacific में rooster system है, each country, again list of names, Atlantic Gulf of Mexico, यहां ते कहा है, US Navy Officers, जो है, initially they used to name the cyclones after their wives, ठीक है, Katrina, and girlfriends, later they begin to name them after unpopular politicians, now again an indicative list of names is there, और उसी में से assign होता है, more or less, हर जगे, indicative list आपकी चल रही है, that's it, ठीक है, आप देखो, 20 वाला, यह भी आपका common question है, and we know about it, bring out the causes of the formation of heat island in the urban habitat of the world, रेको, हमारा urban area, यहां पर एक तो closed space, ठीक है, pollution, industry, सब कुछ, एक ही जगे आ रहा है, वो क्या कर रहा है, trap कर रहा है, आपकी solar radiations को, तारी गर्मी वहीं फैल जा रही है, AC आप चला रहे हो, घर के अंदर, थंड है, बाहर, गर्मी, तो heat island बन रहा है, ठीक है, agriculture already reduced, यह सारे के सारे factor, ठीक है, हमारी buildings, ठीक है, वो absorb कर लेती है, अब भी तो आपन white polishing और यह सब करने लगे, थाकि reflect जादा हो, पट यह सारे की सारी चीज़े किस में कर रहे है, आपक भी लिख सकते है, ठीक है, it gives a good impression, अगर मालो, HCS में ऐसे सवाल आता है, आ सकता है, simple से है, direct question ही आएंगे, ठीक है, देखो, urban heat island, what is this, urban heat island is a phenomena characterized by higher temperature of urban area than its surrounding, तो इसमें हमारा क्या रहेगा, देखो, causes क्या रहे हैंगे, pollution, concrete structure, greenhouse gas, air conditioning, deforestation, policy, defect, इस वाले point को जरूर मेंशन करना है, कि गवर्नेंस जो structure उसके वज़े से ज़्यादा गड़बड आपकी हो रही है, consequences क्या है, heat waves आ रही है, लोग मर रहे है, unbearable, poor, children, always, animals, यही ज़्यादा affected है, it is contributing to what, climate, change also, what is the solution, हम innovative solutions पे काम करें, number one, चिक है, आहां, जैसे example बता तो, मिटी कूल, सुनाएं किसी ने मिटी कूल के बारे में, honeycomb, puller, और AC, उसकी structure ऐसे है, honeycomb जैसी, चैक है, बहुत सारे ऐसे, उसमें क्या पानी बहता रहता है, pullers में भी आ रहा है, तो हवा जो है, बहुत ही ठंडी हो के आती है, इनसे फैल्टी वी आती है, natural हवा, चैक है, walls ब पड़ते हैं, तो अपनी आती रहती है, इसको आप इसी इसाप से देख लेंगे, ठीक है, renewable energy पर focus करो भई, ठाकि कम से कम bypass तो असके, ठीक है, renewable तो अपना ठीक ही, अच्छा ही है, ठीक है, reflective, porting, over the roof, and crash, public transportation, दिली के example हम दे सकते हैं, जो हमने newspaper में देखा था, दिखाऊ हूँ example, देखो, that is the importance of reading newspaper daily, दो-तीन महिने में अच्छे खासे example आपके collect हो जाएंगे, आपको और कुछ नहीं करना, एक मिनिट, चलो, तर तक यह install हो जाएगा, mass awareness campaign और यह सब, ताकि लोग कम से कम यह करें, ठीक है, मिटी कूल क्या है, एक fridge है, इंडियन गुजरात में यह बनाया गया है, और electricity का use नहीं करते हैं, images use, मिटी, और उसको इस तरीके से structureize किया जाता है, कि वो अपना अराम से कर सकते हैं, ठीक है, refrigerator, yes, meoik का भी कर सकते हैं, history optional की test series, रोहित history optional की test series नहीं है, है, sorry, sociology का, I am thinking कि at least, जो course है, उसके announcement में करूँगा, और maybe, एक देखेंगे, test series से संबन देखर कुछ हो पाएगा, time, if time permits, ठीक है, अभी तो सिर्फ GS की है, large amount of plants, and this is this, yes, ठीक, okay, good way, वेक, देखिए, question number 20, अब यहाँ पर देखो, हर एक के A, B, A, B part आ रहे हैं, यह directly geography का question है, what do you understand by temperature inversion, normally क्या है, जब हम उपर जाते हैं, lapse rate, ठीक है, कितना one point, बताओ, what is the value of lapse rate, please comment, आपका प्रीगा सवाल है, उपर जाते हैं, temperature होता है, decrease, but यहाँ पर temperature inversion में क्या है, temperature होगा, increase, ठीक है, इसके दो तीन prominent examples होते हैं, भी पूछे हैं, what do you understand by this phenomenon, आप एक diagram भी बना सकते हैं, कि भई, lapse rate को explain करते हुए, कि decrease होना चाहिए था, but वो increase होता है, how does it affects the weather and the habitants of the place, ठीक है, वहाँ का, जो पूरा का पूरा program है, वो change हो जाता है, तो कैसे effect पड़ता है, आपने को वैसे ही mention करना है, देखो, so normally air temperature falls as you go, but in temperature inversion, it rises, cooler air नीचे होती है, मलब temperature कम, ज्यादा, और उपर फिर कम, बीच में एक ज्यादा कराएगा, कम क्यों, land, ठीक है, cold winter, तो land विल्कुल तंडी रहती है, तो temperature inversion, valley, valley में जो हमारी bridge रहती है, वो भी नीचे आके इसको, थंड़ हवा नीचे आ जाती है, तो ऐसे temperature inversion का काम करती है, ठीक है, तो यहाँ पर this may be formed as a result of frontal conditions, tropical deserts, with clear sky, clear sky में again, थंड़ हो जाता है, cool nights, orange valley surrounding the mountain, क्योंकि वो थंड़ हो आती है, तो देखो होगा क्या, simple simple सारी बात है, rainfall pattern आपका change हो जाता है, stable atmospheric conditions आपकी हो जाती है, rain कम हो जाएगे, sky is clear, temperature is low, temperature variation different देखने को मिल रही है, humidity कम है, no vertical current, because of cool dense air is already below it, तो हवा वागेरा कम होगी, तो temperature, agriculture और इन सब पर भी impact रहेगा, फोग बनती है, फोग बनने की विजए से visibility कम, और transportation और यह सब पर बोल सकते हैं, cool weather रहेगा, valleys जो है, और cold हो जाती है, लोगों को migrate करना पड़ता है, uphills, animals को लेके जाना पड़ता है, इसको पन क्या बोलते हैं, transhumanist, ठीक है, यह cold wave के कारण crop भी effect होती है, productivity भी आपके decrease हो जाती है, तो हम इसको वो कर सकते हैं, ठीक है, रोहित, देखिये, history, optional की as such, there are other institutions like जैसे CBL है, कितन भारत learning, very good institute, आप उसमें contact कर सकते हैं, I don't know exactly, कि भई वो history की optional की testories provide कराते हैं, नहीं कराते, ठीक है, ऐसे ही, जैसे मालो चंदीगर्ड है, वहाँ पर भी institute है, जो मुझे पता है नाम, मैं आपको बता सकता हूँ, राजमलोतरा, IS है, तो I'm not sure कि कौन सा provide कराता है, I can just give you some good examples, जो, जिनका मैंने सुना है, and I think they can help you, आप उनके बार में थोड़ा सा पता करें, आपको HCS के लिए ही चाहिए है ना, 1.6, yes, 1.67, absolutely right, ठीक है, every 100 meter, 100 meter, per kilometer, 100 meter में तो बहुँ जादा temperature degrees हुजा है, ठीक है, per kilometer होगा यह, चलो, अब हम आ गया थे, yes, Simran has answered already, बिलकुल सही, ठीक है, देखो, यह सवाल पुछा गया थे, यह, मैंने आपको पहले भी बताया था, major, जो hot deserts है, in the northern hemisphere are located between, एक तो 20 से 30 के बीच में क्यों है, second, western side में क्यों है, देखो, 20 से 30 के बीच में क्यों है, क्योंकि जो dry winds है, वो इसी में ही रहती, temperature आई रहता है, ठीक है, winds dry flow करती है, 20 से 30 के बीच में, हमारा जो tropical है, 0 से 20, वहाँ पे तो tropical region, rainfall अच्छा खासा हो जाता है, यहाँ पे rainfall उतना नहीं हो पाता, western side में क्यों है, जैसे eastern से, आपके समुंदर से, वो moisture लेके आ रही है, west तक आते आते, खताम हो जाता है moisture, तो desert बनते हैं, ऐसे ही cold currents, हमारे जो है, west side of continent में बहती हैं, आप इन सारों का example देंगे, तो cold current जो है, वो desiccating effect रखती है, उसकी वज़े से भी desert आपके, गड़ पड़ जाता है, सारा का सारा सुबर, ठीक है, तो देखिए, hot deserts, they are characterized by lacking of the moisture, hot waves, high temperature, dry weather, scandy rainfall, and sandy soil, ठीक है, example हमारे क्या रहेंगे, सारा, अठाकवाम, पेटकोनिया, reason, number one, एक तो subtropical, high pressure belt है, air subsidence रहती है, ठीक है, ट्रोपिकल में तो उपर जाएगी, यहाँ पर नीचे की तरफ आएगी, नीचे की तरफ आएगी तो anti-cyclonic conditions, इससे rainfall नहीं होता है, जबकि ट्रोपिकल में उपर जाती है, ठीक है, cyclonic conditions rainfall होता है, heavy, ठीक है ली चीज़ दिये, second, it is under the effect of north east trade wind, which are already becoming dry, है, क्योंकि vast stretch of land बे बैके आ रही है, west तक आते हैं बिल्कुल ही खत्म, third, cold current, जैसे California current, Canary, Sahara में, यहाँ पर कम moisture रहेगा, humidity कम रहेगी, तो यह भी आपका desiccating effect रखेंगे और यह, vast stretches of the land, and hence, may be far from ocean influence, जैसे कि थार है, Sahara है, ocean से बहुत दूर है, rainfall कहा होगी, नहीं होगी, ठीक है, mountain के leeward side में भी हो सकते हैं, example, Rockies, ठीक है, Rockies जो नौर्थ अमेरिका में है, यहाँ पर हमारे deserts है, and these में हमारे desert है, Atacama, उसका mention कर सकते हैं, these kind of things, ठीक है, what are the three main reasons, shrinking of the air, नीचे, less rainfall, offshore winds, dry winds, cold current, desiccating effect, और leeward side, तो यह three main reason होईगे, leeward भी mention कर सकते हो, especially in North and South America, ठीक है, yes भार्ती, तो एभी एभी करके ही बहुत है, आप bring out the causes, for the more frequent occurrence of the landslide in the Himalayas, than in the Western Guards, यह सवाल मैंने शायद आपको दिया था पहले भी, ठीक है, तो यह रहेगा हमारा, अब देखो इसमें क्या है, obviously, Western Guards थोटा सा stable है, और हमने एक Eastern Guards, Western Guards, गाट का comparison भी देखा था, टैद, exactly same question ही था, क्या, Eastern Guards और Western Guards का, अपनने क्या देखा था, river से संबंदित कुछ था, या फिर, land slide का ही same question, आया हुआ था जोग्रफी में, शायद, if I'm not wrong, देखो, वही कताएंगे, location, अब यहां पर convergence जो हो रही है, उसकी वज़े से, convergence, convergence, continental, continental, earthquake तो आएगा, earthquake आएगा, तो land, slide, ठीक है, deforestation जो heavy हो रहा है, urbanization जो हो रहा है, उस आरे अपन ने Western Ghats के तो, मलब हिमाल्या के तो लिखे दोगे, Western Ghats में क्या है, वही चीज, थोटी सी stable है, उटना नहीं है, ठीक है, same question, so land slide, and this is this, they are young, still rising, unstable, Western Ghats stable and old, human encroachment and deforestation, unscientific construction, river bed, river flow disturbed location, आपकी earthquake की है, हिमाल्या की है, taller and steeper, हिमाल्या है, loose soil, mightier river, ठीक है, तो यह हो जाता है, अब Western Ghats में क्या है, deck and plateau, earthquake नहीं है, erosive factor काम है, lesser rainfall है, human disturbance भी थोटी सी काम है, तो यहाँ पर land slide, comparatively कम देखने को मिलती है, question number 22 कभी, there is no formation of delta by the river of the Western Ghats, why, चोटे-चोटे से तो इनको course है, ठीक है, breakdown उतना करनी पाते है, साथ में वो लेके नहीं आते है, बंदब जो भी sediments और वो सब है, ठीक है, narrow valley में चल रही होती है, table आपका सारा का सारा part है, इस वज़े से आपका, यहाँ पर delta नहीं बनते है, estuary बनती है, जो कि हमारा eastern guards में क्या बनते है, delta, ठीक है, अब देखो, delta के आप, explanation देंगे, triangular depositional land form, जो हमारा बनता है, now देखिए, river flowing west, flow in the narrow rough valleys, so they do not have scope to widen, and form delta, बहुत ही narrow flow करती है, यहाँ के जो coastal strip है, वो भी narrow है, सारे के सारे हमारे सीधे, यही आजाते हैं, ठीक है, east वाली तो हमारी, बहुत ही broad है, discontinuous है, यह continuous और यह narrow, यहाँ पर, sediments तो आई नहीं पाते, scope of delta formation, very come, most of the sediment are carried by western flowing river, are already deposited, and fill in the gap of their narrow beds only, ठीक है, माल लो कुछ fissures वगएरा है, वही पर बढ़ जाता है, flat to region stable है, इस्षवरी बनती है, in place of delta, यही सारी बात है पर लिखेंगे, छोटा सा diagram बना सकते हैं, that's it, फिर से और भी, इन्होंने तो हद्धी कर दी, SK, HCS 2023 का notification, maybe by the end of December, or early 2023, this is what is expected, ठीक है, 23A, do you agree, that there is a growing trend, of opening new sugar mills, in southern states of India, yes, location के base पर ही पुचा गया था, अब सारी चीज़े, जो अपन ने, अब यह आप ही answer करेंगे, मैंने पांच चीज़े आपको बताई हुई है, majorly, location के पीछे, अब आप बताओ कि, वो बस पॉइंक्स मता दो मेरे को, I will be very happy, comment करो सारे के सारे, you have one minute, आज हमारा GS paper 1, complete हो जाएंगे, nine years, करेंगे, देल्ली वाला एक्जाम्पल में दिखाना चाहरा था न, एक्जाम्पल में अपने नोट किया था उसको एन्वारमेंट में नोट किया हुगा शायर यह थी, coming soon, an app-based bus service, यह वाला एक्जाम्पल आप कोट कर सकते हैं कि public transportation, उसको जितना अच्छा बनाएंगे, तभी अपना काम चले लिए ठीक है, market, transport, raw material, labor, commercial, crop, land availability, दो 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 ठीक है, land, labor, ठीक है, market, transportation and all these things, अब देखो, yes there is a growing trend, जैसे कि चैनी कोई बिटो रूम आपने जा रहा है, manpower, skilled and trained है, weight losing industry है, sugar is a heavy weight losing, 90% हमारा lost हो जाता है, so sugar meal, close to the source of kale, जो baggages है, इसको यह use कर रहा है, electricity बगारा बनाने के लिए, so again यहीं पर रहते है, climatic condition ज्यादा favorable है, sweet ज्यादा मिलता है, sugar यह ज्यादा sweet रहता है, tropical atmosphere, closer to the ocean, air carries moisture, higher sugar content in the kale, temperature remains warm throughout and hence, better growth, close to the ports, export कर सकते है, government policy, favor कर रहे है, infrastructure connectivity, very good, ठीक है, in terms of road then, UP Bihar, ठीक है, so cane shifting towards आपका south, map बना सकते हैं, जिसमें कोई बटूर और इन सब को दिखा सकते हैं, ठीक है, coming to the B, analyze the factor for highly decentralized cotton textile in India, decentralized मतलब, अलग अलग जगह चल रही है, ठीक है, तो same सारी चीज़ें अलग अलग तरीके से चलेंगे, देखो, cotton textile, second largest आपका employer है, लगबग लगबग 10 million आपके employment है, इसमें, it is neither a weight losing nor a weight gainer industry, तो कहीं भी बना सकते हैं, depending upon market, policies and all the things, location close to raw material is not needed, जितना है, उतना weight तो रहता ही है, अब देखिए, क्या-क्य factors रहें, जैसे कि historical factors, गांदी जी थे, चर्का पर emphasis करते थे, villages में remote में आपके हुए, specially गुजरात में भी, government policy, आपके handloom को favor करती है, तो फिर से decentralization, ठीक है, अभी तो powerloom पर focus हो गया है, रूरल population, cheap labor है आपका, यहां से मिल जाता है, specially women labor, तो यह rural areas में भी है, textile handloom, family labor, आपका ज़्यादा तर use किया जाता है textile में, like agriculture, women जो हैं, they pick up necessary skill, और family में ही काम करती रहती है, specially जैसे हमारा गुजरात महाराश्टर है, वहाँ पर आपके large industries हैं, बट उसके अलावा, ज्यादा तर अपना rural area में ही है, due to better infrastructure and location, close to the major cities and port, capital requirement जो होती है, जैसे पैसे चीए, तो better opportunity का है, अमदबाद को एंबटूर, ठीक है, manchester of India, किसको बोला जाता है, which country, which state बताओ, sorry, which city, capital, land, labor, market, question number 24, with growing scarcity of fossil fuel, the atomic energy is gaining more and more significance, discuss the availability of raw material required for generating atomic energy in India and whole world, इंडिया में कहां का पाया जाता है, वर्ल्ड में कहां का पाया जाता है, तोड़ी सी बात इसके बारे में करेंगे, कि हम fossil fuel धेरे देरे अपन कम ही कर रहे हैं, अभी तो हम 2% ही है nuclear पे, इसको बढ़ाना चाहते हैं, बट अभी हमारा focus सारा का सारा renewable पे हो गया है, अब हम इसमें क्या है, जैसे आप बता देंगे, हमारे जो raw material है, उनके बारे में बताएंगे, प्लस, कहां कहां आप इसको करते हैं वो, ठीक है, तो यह सारे के सारे साइट, जैसे thorium, जो हमारा nuclear fuel यूज किया जाता है, यह uranium में convert होता है, energy generate करता है, कहां मिलता है, monosite sand of Kerala, uranium, naturally occurring, uranium 235, uranium 238, ठीक है, तो it contains only 0.7% of uranium 235, जो हमारा feasible होता है, availability कहा है है, देखी, इंडिया में तो uranium कम ही available है, जैसे आंदर परदेश, तुलापली, माइन्स, जार्खन, जदुगड़ा माइन्स, और हमारा मेगाले भी, ठीक है, मेगाले भी याद रखेंगे, उनका भी आप mention कर सकते हो, केरला वाला पूछा गया था, कोस्तिल वाला, वर्ल्ड में कहां कहा हैं देखो, नाइजीरिया, उस्टेलिया, उस्टेलिया से हम इंपोर्ट करते हैं, कैनाड़ा से हमने agreement किया, कजाकिस्तान के साथ अपनने agreement किया, the major uranium producer and exporter, beside these, अपने वाफ पासवर कौन है, USA, China, Russia भी uranium produce करते हैं, बट वो खुद ही consume कर लेते हैं, क्योंकि उनके पास demand ही बहुत ज़ादा है, ऐसे ही, देखिए उस ताइम पर shale gas बहुत news में चल रहा था, question 25 देखो, it is said that India has substantive reserves of shale gas and shale oil and gas, which can feed the need of the country for quarter century, 25, however, tapping of the resources does not appear to be high on the agenda, discuss critically availability and the issues involved, कहां कहां available है, कैसे कैसे, वो अपने को discuss करना है, और issues, क्या है, क्या हमारे पास वो technology है, क्या हमारे पास वो skill manpower है, आप develop कर सकते हैं, क्या आपके पास वो risk है, आपने assess किया नहीं मिली, तो capital है, policy है, अभी तो policies काफी हद तक align होगी है, पहले नहीं थी, ठीक है, यह सारी च is the oil and the gas located in the hard shale rock bed, inside of the earth, these are very tough to crack, यहाँ पर एक technique होती है, hydraulic cracking, ठीक है, उसके लिए पानी भी बहुत जाद ही, यूस किया जाता है, हमारे पानी पीने के लिए नहीं यूस किसे करेंगे, ठीक है, availability, ठीक है, various estimates जो है, including of the leading firm, putting Indian reserves, जैसे कि Indian oil and the gas at larger number, more widespread than natural oil and gas, कहां कहां मिल र map जरूर बना के आना है, एसे, ठीक है, अगेन, देखो, five seconds, टक, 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 यह, यह, ऐसे, ठीक है, अब यहाँ पर अपन मनाएंगे, गुजरात, राजस्तान दिखा दोगे, कृष्णा गुदावरी बेसिन दिखा दोगे, Central India दिखा दोगे, बेयो पंगाल के offshore द resources बहुत लगेंगे, पानी बहुत ची है, है यह नहीं, groundwater, contaminate हो जाएगा, इन सब से, तब क्या दिकत, earthquake की भी, आफ रेकिंग करेंगे तो earthquake भी आ सकता है, risk है, जैसे hydroelectric, जो हमने projects बनाये, बड़े-बडे उन में भी रह, many areas of shale oil are located, जहां पे natural oil or gas है, so exploring license, जो NELP वाला जो to let two separate miners work in the same area, उसको सारा का सारा मिल गया है, उसको explore करने दो, एक जो natural gas पर काम कर रहा है, एक shale gas पर, एक यह एक issue था, एक ही जगह पर आपको एक common license मिल गया है, तो अलग-अलग अगर आके काम करना चारह है, मालो आप नहीं करना चारह है, आपके बस license है, और जो काम करना to resolve some issues, आपकी announce करी गई थी, जहां पर, initially only PSUs were allowed to explore, आपके pre-NELP blocks, ठीक है, बाद में private sector allow करे गए, and shale gas, natural gas will be kept at arm length distance, की मनलब, जो price बगरा है, वो सब इसी साब से रखना है, ताकि profit अच्छे से हो सके, revenue sharing model, जैसे ही, instead of cost recovery, जैसे ही आपको revenue आने लग गया, 20 रुपे कमा है, 40 रुपे कमा है, तभी से आपको share करना पड़ेगा, 2%, ठीक है, तो दो के दो, 4.4 रुपे, इसके 2.8 रुपे, जितना कम होगे, इतना share करना पड़ेगा, revenue sharing आपको करना ही करना पड़ेगा, this is it, ठीक है, यह हमारा हो जाएंगे, that's it, यह आपका हो गया है, यह हमारा क्या था, 2013, so UPSC means GS paper 1, 2013, we have completed, so we have done with paper 1, all the paper of the 9 years, next, tomorrow we will be doing, आपका GS paper 2, 2021, ठीक है, now we will start with 2021, paper 2, then paper 3, then paper 4, ठीक है, so a very congratulations to all the students who have been regular and watching these videos, record it also, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अचलिये, anything else, if you want to say, please comment, and else, we will wind up the session, तुबे मॉर्निंग में अपने हिंदू, स्वरी, न्यूस्पेपर क्लास रहेगी, यूपे से समाचार, इंडियन एक्स्प्रेस, हिंदू, एंड पी आईईए, ये तीन सोर्सेज अपन रखेंगे, that's it. विकास, अभी मॉर्निंग में एक अपता तो अपन यही टाइम रखेंगे, 6.30 वाला, उसके बाद अपन लास्ट में एक डिस्कुशन कर लेंगे, और फिर अपन टाइमिंग अगर चेंज करने होगी, तो विविल चेंज दे टाइमिंग, ठीक है? कर आपे ताम स्कुरास darf का अपन लास्ट में ओि अपता। इपस्क्रशन कर टाईमिंगा, तीक है? हाए हाए ठीक है? और रखेंगे चेंगे अवर इं। पर जाइन देक सिम्रान, okay okay, though not very useful from the point of view of connected okay, संगम period is believed to be in between 2nd, 2nd, 3rd, 3rd चलता है majorly, 3rd century BC to 3rd century AD, as far as I remember इसको एक बार ओर थोड़ा सा कर ले, ठीक है पड़ा उपनीचे रहता है बठाँ, ठीक है, this is said as संगम, as there were 3 associations taking place during this time period, Tamil poets were met for discussion their संगम, संगम at Madurai it is believed that in this संगम God and legends were met, no record of this संगम is found, आप ते पहली संगम के बारे में बताया है, ठीक है second में, तौलका पीम वस रिटन, talks about human psychology, socio-economical condition and is the 3rd अगस्था वाली जो थी, 8 अट्टवई अट्टवई, जो हमारी 10 ideals, पटपट्टू, ठीक है, पथ, पथ, पथ is 10 hence दीज संगम लिटरेचर इंक्लूद बोथ, तौलका पीम, एट्टवई और ये and 2 epics, शिला पधिकरम and मनी में ले, they provide valuable detail about the social quality, for example military achievements, यहां पर, संगम लिटरेचर बिलकुल सही, ठीक है, इनके बारे में रहेगा, यह आपने बना दिया good and during the Sangam period, hereditary monarchy was the form of government, तो यह आपने government की form भी बिता दिया है, ठीक है, whereas the Sangam literature portrays socio-economical condition with remarkable vividness such as, तौलका पीम में 5-fold division of the land and forecast भी है, women poets like Javier, Nacher, ठीक है, they contributed to Tamil literature, it means that a lot of information is available in, understand the position of the women also, three women were, three women were allowed to choose their life partners, ठीक है, economical क्या है, agriculture है, handicraft है, ornaments है, beads है, ivory है, internal external trade है, was at peak support city of Puhar, major exports were important, freebies, spices, where major imports were horses, ठीक है, gold, sweet wines, yes of hands, the Sangam literature, pottery is remarkable, women is तोड़ा सा जादा detailed हो गया है, मतलब जादा ही हो गया है, मुझे नहीं लगता की, real time में इतने points जो है, वो याद आपाते हैं, but I think, you have done a very good job, very nice answer, और लगबग सारे points ही cover कर दिये हैं, ठीक है, बड़ थोड़ा सा word limit का भी धियान रखना, अगर यह answer 250 words में होता है, 200 words में, 250 में, तो good enough answer, बड़ अगर सो में, देड़ सो में आगर आपसे पूचा जाए, आपको उसी ही सापसे answer करना है, always, always stick to the world limit, never ever go beyond that, ठीक है, tell you that's it, तो आज का अपना हो गया है, we will meet tomorrow morning, till then a very good night to all of you, take care, good bye. 2023 वाली वो आपने चाहद पहले भी पूचा था, तो उसको अपन देख लेंगे, oh, okay, okay, तो यह तो हमारे ही sailor है, संदीब ठीक है, okay, now let us start, 2014 का first mains मेरा यह था, 2014 वाला, तो इसको अपन देखेंगे, ठीक है, next time के लिए मैं आपको बता दूँगा, just wait, एक महिने में अपन प्रिवेस एर पेपर कर लेते हैं, उसके बाद सारा का सारा 2023 पर ही focus रहेगा, अब तक HCS mains भी हो जाएगा, तो अभी focus थोड़ा से उस पे चल ले, ठीक है, don't worry, देखें, अब हम आते हैं, 2014, पहले question अपने हैं, उसके बाद अपने answers रहेंगे, यहाँ पर क्या है कि 25 सवाल पुछेगे, ठीक है, वैसे अपने देखा था, 20 सवाल अपने चल रहें, इस बार 25 सवाल मिलेंगे, 10-10-10 के, तो यहाँ पर 25 लुखने दे या नहीं, डाइसो, माकस का तो है, ठीक है, तो अब हम आते हैं, question number one पे, देखो, अब यह सबसे पहली चीज़ जो आपन पढ़ते हैं, देखें, to what extent has urban planning and culture in the IVC provided inputs to the present day urbanization discuss in Denmark, तो जो भी हमने, IVC का urban planning और वो था, culture था, वो काफी extensive था, और आज के time पे काफी useful भी है, तो हम उसको link करेंगे बस, ठीक है, जैसे माल लो, उन्होंने जो roads बना रखके थे, जो cleanliness थी, tanks थे, grainry थी, ठीक है, storage के लिए, तो आप हर चीज को mention कर स सकते हैं, houses के context में, जो privacy थी, ठीक है, तो आप इन सब चीज़ें को बता सकते हैं, फिर जो world city थी, city लोगो सब, तो ये सारी के सारी चीज़े, आज के time पे हमारे उतनी ही applicable हैं, और हमने copy inputs लिए भी हैं, तो ये इस तरीके से आप इसको mention करेंगे, five, six points में आप अगर comparison करते ह हैं, तो good enough, दस नमबर में अपना हो जाएगा, देखे, अब थोड़ा सा आप introduction में तो वही कि भई, IBC उसके बारे में कि one of the longest surviving आपकी civilization है, आप इसमें time period भी, जो है वो mention कर सकते हो, ठीक है, तो ये आप लोग comment करेंगे, what is the time period of IBC, now, next हमारा है the urban planning and culture of IBC provided input for the present, many way, देखो सबसे पहला अपना क्या रहा हैगा, town planning में ही, अगर अपन देखे, देखो, political, economical, अलग तरीके से भी अपन इसको mention कर सकते हैं, number one, planning, देखे, सीटा डल है, तो हम आज की time पे अपना ये भी कर सकते हैं, upper town, lower town, ठीक है, sophisticated technological advancement evident in the IBC, देखे, quality of the municipal town planning suggest कि जो knowledge है, urban planning की और efficient municipal government की, placed high priority on hygiene, आज के time पे भी अपने को करना चाहिए, और roads है, verticals है, horizontal है, यह आपका rectangular इस pattern में होते थे, जैसे कि हमारा जैसे मानलो चंदिकट बना रखा है, और मनलब जो planned हमारी cities हैं, तो उससे काफे input अपन ले सकते हैं, economy का जो trade है, जैसे outside भी trade चल रहा है, तो यहाँ पे advanced in the transport technologies, इसे port भी बना रखें, lotal वगेरा हो गया, ठीक है, तो उस हिसाब से अपने को, इसको link करना चाहिए, leverage drainage system, मनलब बहुत ही high quality का होता था, hydraulic engineering, तो वो हम आज के उसमें ले सकते हैं, जैसे great bath, greenery, conference wall, यह सब अपन बना सकते हैं, जिसमें public, जो है, वो मिले, बैठे, बात कर है, एक interaction, social interaction भी अपना, अच्छे से चलता रहे है, दीक है, social cultural में जैसे secular, pottery, dancing, जो अपनी girl है, ठीक है, ब्रॉंज में, jewelry, ornaments, जो उन्हों ने use करी, farming के जो practices है, worship of the female deity, पाशुपती, आज के time पे भी हम, जो worship हमारे चल रही है, वो भी अपना इसी सही related है, ठीक है, privacy aspect of the housing, य highlighted which influence IVC on the modern urbanization, whole structure जो है, of modern urban center, similar symmetry, in the terms of pattern of the settlement, similarly, economical activities have diversified in the modern area, जैसे के trade, manufacturing remain important, like that of IVC, so you just have to compare on various possible parameters, जो हमारे अर्बन सिवला जैसे, related रहेंगे, ठीक है, okay, next, okay, uh, Pooja, good evening, and Harshit, ठीक है, thank you Harshit, we have to keep our spirits always high, because this is life, पार्थी, good evening, विकास, good evening, रवीद, राइसो से लेके 17 सो तक रहेगा, कोई बात ने, बिलकुल सही है, ठीक है, विकास, फाइन लगा दे, water storage system, बिलकुल, ठीक है, वो भी अपना mention कर सकते हैं, विवेक, very good, now, देखे, question number second, HCS history means, ठीक है, तो वैसे GS में भी आ सकता है, very very important, हमारे गांदार, मतुरा, and अमरावती, इन तीनों का मैंने आपको comparison भी करा रखा, art and culture वाले उसमें, ठीक है, यहां से भी आप देख सकते हैं, now, look, question क्या है, गंदारा's culture, owned as much as to the Romans, as to the Greeks, तो यह शायद अपने पहले भी discuss किया था, कि कुछ elements जो इसमें वहां से लिए गए और कुछ Greek से लिए गए, I think यह question पहले आ गया था, अपना 2019 में आया था, यह फिर 18 में आया था, यह से कुछ आया था, सेम, इसी से ही repeat हुआ था, तो यह देखो, हम बात करेंगे कि भाई इसका time period क्या था, गंदारा का अपना कुछान के time पर यह लगबग रहा था, 1st to 5th century AD, initially, Greek and Roman Buddhist arts से ही यह influence है, गंदारा जो हमारा है, यह आपका crossroad of the cultural influences, यहाँ पर Rome, Greek, West Station influence अपना रहेगा, ठीक है, it is, in its interpretation of the Buddhist legend, देखो, इन्होंने जो किया था, उसकी जो standing sculptures बिनाए जाती था, यह muscular है, bearded है, और, मतलब, drapery कैसे रखे हुए है, Greek की तरह, Greek God, Hercules, उनकी तरह representation जो किया जाता था, ठीक है, सारी की सारी चीज़ है, curly hairs है, बड़े-बड़े कुंडल है, sharp nose, long ears, यह सारी की सारी चीज़ है अपने इसमें mention कर सकते हैं, जो Greek and Roman influence अपना रहेगा, ठीक है, तो देखे, so incorporated many motives and techniques from classical Roman, including जैसे wine scroll, cherubs, garlands, pretons, contours, basic iconography, जो है वह आपकी Indian ही रही, ठीक है, मतलब, represent तो अपने बुद्धा को ही किया है, देखे, element taken, तो गंदारा sculpture drew upon anthropological tradition of Roman and Greek religion, and represented बुद्धा जैसे muscular body, youthful, upon a light face, spiritual बुद्धा, calmness represent करी गई थी, ठीक है, bearded, mustache, wavy hair, इसमें, जैसे मैं जब बना किया था, तो मैं तो diagram भी बना किया था, ठीक है, ऐसे दिखाया, यह दिखाया, फिर ऐसे muscles भी दिखा दी, तो एक अच्छा सा आप diagram भी बना सकते है, if आप बनाना चाहें, तो अभी तो थोड़ा सा representative में बना रहा हूं, but ऐसे, ठीक है, उसमें ही diagram में ही मैंने mention कर दिया था, कि यह यह pictures अपने मिल रहे हैं, dressed, फिर left side, यह drapery जो रखते हैं, तो यह आप इसमें भी बना सकते हैं, ठीक है, so now the sculpture under Gandhara made a close resemblance to the Roman, Greek images of the God, Greek sculptures जो हैं, वो believed in mythological and idealistic statues, Roman थोड़े से realistic ज़्यादा होते थे, जो मैरा Gandhara है, वो इन दोनों का hybrid characteristics पे आ रहा है, ठीक है, तो यह हम सारा का सारा mention कर सकते हैं, देखें, गांदारे में, अच्छा यह बताओ, आपके लिए सवाल है, गांदारे में जो हम stone use करते हैं, वो हमारा किस type का stone है, वो बताइए, ठीक है, shining face, curly hairs, yes, Simran, good evening, वईबातनी Simran, welcome, चलो, अब हम आता है, question number three पे, देखो, यह पूछ रहा है, तक्षिला यॉनिवर्सिटी, हम तक्षिला और नारंदा के बारे में ही ज़्यादा पड़ते हैं, अब देखो, बड़ी सारी statement है, कि बड़ी तक्षिला यॉनिवर्सिटी वाज वज वन फे ओल्डेस्टी इन दे वर्ल, विच वर असोशिएटेट, अनमर अब रेनॉंड, लर्न परस्नालिटी उफ दिफरेंट, इस ब्रेटिश्टी लोकेशन कोस्ट इस वेम तो प्लॉरिश, बट अनलाइक नालंदा, अनलाइक नालंदा, इस नालंदा और इसमें आपको एक कंपरेजन करना है, नालंदा एक्चुली क्या है, वहाँ पर डाइवर्सिटी और सब्जेक्ट बहुँ ज़्यादा थी, कोई भी यूनिवर्स्टी अच्छी या मोडरन सेंस में कब समझी जाएगी, यास ग्रे सेंस्टोन वेरे गुड चलो, अब हम आगे देखते हैं, देखो, तब से पहले क्या है कि आपका जैसे कि यहाँ पर डिसिप्लिन्स, टीचर, जैसे इसमें NCRT में भी में मेंचन किया हुआ है, कि जैसे नालंदा में जब अडमिशन होता था, तो क्या है कि हमारे यहाँ पर बाहर एक आपका वो रहता था, गाड बैठता था, वो गाड आपसे क्योशन बूशता था, पर इसको सही लगता था, तो वो आपको एंटरी देता था, यानि एडमिशन का एक प्रोसेस रहता था, लिमिटेड नमर ओफ एडमिशन थे, लिमिटेड नमर अव स्टूडेंट, स्टूडेंट्स की डावरसिटी बहुत ज्यादा, बाहर से भी स्टूडेंट आते थे, डिस्पलेंज बहुत ज्यादा थे, तो वो ज्यादा एक आपकी उनिवर्सिटी, तो यनिवर्सिटी का नाम क्या है, मतलब यूनिवर्सल, अलग अलग जगे से फिल्द, उसे आदमी आ रहे हैं, यह सारी चीज़ है, ठीक है, बट, तक्षिला में उतना नहीं है, तक्षिला में थोड़ा सा, तक्षिला हमारी बोर्डर पर थी, नालंदा आपके जैसे भीहार में वो होगी, तो नालंदा में उतना ज्यादा, जो हमार influence है बाहरी का नहीं हुआ उसको preserve करना easy रहा तक्षिला में उतना नहीं रहा attacks भी है बार से तो यह संच ठीक है अब देखे अब देखे अब देखे अब लोकेशन ऑफ तक्षिला made it popular यह आपके passage पे था passage पे था passage फिंडिया from Central Asia foreign rulers scholar attracted towards it because of its location resulted into flourishing main reason that it is not considered in modern sense because देखे नारंदा में हमारे various disciplines आपके astronomy mathematics politics science जबकि तक्षिला जो है वो mostly आपकी वेदिक literature art skills जैसे archery और hunting को ज़्यादा focus करती थी modern आपके disciplines नहीं पढ़ाया जाते हैं ऐसे ही नारंदा में हमारे जो ज़्यादतर students है वो Korea, China, Japan, Tibet, Persia से हैं तक्षिला में इंडियन जन्पद और adjoining only यानि limited number of student ऐसे ही अगर आप teacher और student ratio की बात करें तो इट वाज आईडियल इन नालंदा I think लगबग 20 to 1 का रहता था था इसको बता ही है अब यह हमारो जाएगा so it is considered standard in the modern concept also dormitories होती थी meditation rooms होती थी separate classroom huge library इसके आग भी लगए थी ठीक है so it is uh it made नालंदा closer to the concept of the modern university expenditure जो नालंदा में है वो आसपास के सो गाहों से revenue लेके किया जाता था तक्षिला के जो economy है वो rulers पर डिपेंड करती थी मतलब independent नहीं थी ठीक है तो except this so notwithstanding of its strategic location उसकी वज़े से थोड़ा से flourish होई it cannot be considered as modern ठीक है तो यह हमने वैसे इसमें फिटास और कर लिया है सारी modern facility थी entrance test होता था यहां नहीं था जो मैंने द्वारपाल वाला भी बताया अटनोमी थी यहां नहीं थी patronize the defined curriculum है यहां पे no plant system of teaching science पड़ाते है विदिक पड़ाते है ठीक है तो यह एक छोट ऐसा अपका tabular form में भी हो गया है तो यह अपना हो गया ठीक है question no.4 very very interesting इसका सवाल आपको ही देना है read the question write the answer I will not speak anything अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें question तो बताओ पहले ठीक है and यह वो तो बुद्धा in standing position like teacher yes puja ठीक है standing sitting बहुत ही मिलते थे silk route more discipline ठीक है humanist scholars ठीक है अच्छा no idea सवाल क्या पूचा अधा जयाद करने दा सवाल हाँ अच्छा यह ठीक है 20 is to 1 ही यह यह लग भुद्ध इसका answer करें third battle was fought in 1761 why there were so many emperor shaking battle fought in वारे बता UPSC एसे सवाल पूछती जप सुछती नहीं common sense ठीक है तो इसमें अलग-अलग आप बताएंगे एक छोटा सा मैंने इसमें डाइग्राम बनाया था ठीक है दिल्ली और अपना हर्याना दिखाते वे पाने पत फिर हम इसमें सारी चीजे explain कर सकते हैं कि आप तब तक answer करें उसके बाद मैं आपको discussion में बताऊंगा कि ऐसे करके इसमें बताया गया और फिर उसको थोड़ा-थोड़ा सा अपना आगे भी लेके चले ठीक है इंट्रेंस टी इंडिया प्लें ग्राउंड रिचेज येस ठीक है तरसे पहले बुझे को पानिपद पानिपद की location ठीक है डेली के पास पावर स्ट्रगल प्लीन एरिया है आराम से सेना आएंगी बैठेंगी करेंगी ठीक है जो मतलब आपकी पावर का पता चलेगा वो यही से पता चलेगा गुरिला वार फेर तो एक अलग पैटरन हो जाते बर साथ में सामने में खड़े होके जब आप लड़ते हो तो आपको पता चलता है कि वैसे तो गुरिला भी है पर यह भी ठीक है अब यहां पर रिसोर्स भी है अग्रिकल्चर वाला रहता था प्लस कि एक इनवीजन बाहर से उत्ते थे तो यहां पर जो अमारी जंता है अर्याना वाली वह और इस टाइप से रहती थी ठीक है यह सारे के सारे हैं क्योंकि यह सारे कर लिए जाएगा यह सांचिए एक है फ्लस टू डेली कापिटल टू मस्ट इंपोर्टेंट यह इंडस प्लाइन गंगा बिल्कुल एक है देखो थर्ड बेटल पानिवित 14 जन्वरी 1761 एट पानिपत बिट्विन दर फोर्स ऑ माराथा एंड एहमद शाह अब्दा है तो जिसको भी मिल गाए अगली टर्ट़ाहन की डर्ट्रेन आप कहात थे में पानिपत में पहुंसते हैं है प्लाइन से तुन धूरिशू बीं आरेJustom डिया हमारे एवन पार और प्लन lengET因ंग्डमं बेस्वें काबूल और पुने चूस to send huge armies to Delhi though the investment was thought the investment was worth it conflict that uh long drawn-out wars like google campaign in the Deccan often became watershed battle in the north because Delhi agra were the big time seats of the power and peaks were always high ठीक है यह मारा सिंपल था हो गया यह पन इसमें लिख सकते है ठीक है बारती बलकुल armie geographical condition weapon very good इसलिए हर्यानवाले ज्यादा aggressive है ठीक है stereotypical presentation of Haryanmi people Haryana people are not aggressive वैयसे वो aggressive लगते हैं ठीक है seems to be aggressive question number five आप आपन आप डिसकस करते हैं देखे सूफी यह हमारी again भहिती भक्ती आया चुका है सूफिजम सेम पे ही चल रहा है अपना ठीक है and the medieval sense failed to modify either religious ideas and the practices or the outward structure of Hindu Muslim society to an appreciable extent comment अब yes they have no they have not और यह कर रहा है कि failed to modify तो इसमें इसी के बारे में आप ज्यादे लिखेंगे कि कैसे अलब आइधर जैसे Hindu Muslim के जो थे majorly तो वही चल रहा है इन्होंने एक supplement सा प्रोवाइड कराया ठीक है उतने ज्यादे लोगों को यह attract भी नहीं कर पाए universal brotherhood इन सब चीज़ों पर इन्होंने बात करी वट जो कोर है जैसे caste system हमारा है ठीक है division of labor का जो system था ब्रह्मन च्छत्रिय वैश्य उस पे भी उतना impact नहीं कर पाए इन्होंने खुद भी modify करके आपका भक्ति वाला वो ले आए devotion और वो सुब तो इसको supplement भी कर दिया वो भी alternative इन्होंने suggest करी दिया था तो उतना appreciable extent तक लेको percentage of sufi medieval और उनके जो disciples है वो कितने ही है hardly one less than one person तो हम कह सकते हैं कि उतना extent नहीं है बठा उनकी values एक समाद यह भी पूछा गया था कि भक्ति और इनकी values जहां आज की टाइम पर कैसे relevant है तो अपन इस तरीके से भी बात कर सकते हैं तो ना देखिए इसके पीचे reasons क्या हो सकते हैं देखो अब यह जो सुफिजम थे एक तो खुद मतलब जैसे मानलो limited number बेते यह खुद ही थे अब जो आदमी बिलकुल ही हताश है वही इनसे आटाइच होता था इनके जो rules regulations है या फिर जो मॉडस अपरंडी है वो थोड़ा से इस टाइब का है कि काम वग्यरा ना करना प्यार से रहो गाना बजाओ और यह सबसें पर उससे आपका लायलिहूड तो नहीं हो पाता और जिस टाइब की structures हमारे हिंदू मुसलिम में है कि प्रॉपर temple institutions हैं mosque institutions हैं यह उतना नहीं कर पाए इनकी सुरूं से population ज़्यादा थी state भी sponsored था ठीक है उतना सुफिजम के साथ नहीं हो पाया स्टेट से लिंक एक ही सुफी वाला वो जो हमारा सिलसिला है कौन सा वाला था बदाइए ठीक है तो वो भी एक reason रहा यह गुमते फिरते ज्यादा रहते थे तो एक settled भी नहीं थे और preach करने के लिए आपको settlement भी जरूरी होती है वो भी रहेगा ठीक है So, now let us talk कि जासे सुफी and the medieval scent emerged as a reaction to what growing orthodoxy, superstition in the Hindu religion, amniak introduction in के origin के बारे में बता दिया and decided the degrading situation, decried the degrading situation of the social order. This generation of Sufi scent represent an important aspect of the medieval time in India and analysis of this, of the impact of these scents failed to mark a significant change in social order because number one, nomadic culture, ठीक है, they propagated their idea by singing, preaching to the local population, while their message received a good number of audience, memory, ज्यादा नम्बे time तक लास नहीं कर पाए क्योंकि वो चले जाते है, ठीक है, institutional structure नहीं था, message propagated, failed to mark a long term change, क्योंकि बिना organized structure के, ऐसा बोले जाता है, cult, sect, denomination, ठीक है, और फिर हमारा religion, ऐसे बनते हैं, CSD, CSD religion, तो आप जब cult होते हो, sect होते हैं, तो थोड़ा सा, जो mainstream religion है, उससे आप बाहर निकलते हैं, ठीक है, आप अपने rule regulation बनाते हो, denomination क्याता है, आप institutional structure provide कर आते हो, एक proper hierarchical positions होते हैं, maintain करते हैं, कोई preach करने वाला लगता है, वो इनके पास था ही नहीं, alternatives, देखो, जो सूफी preach कर रहे थे, वही बक्ती सेंद भी करने लग गे, तो सूफीयन, सॉरी, बक्ती सेंद, और ये आपस में हिंदूईजम वाला ही थे, ये बोथ failed to offer a proper alternative to the social custom, that they attacked, absence of alternative के वजए से, they left the status of traditions, unaffected, ठीक है, social issues में अगर आपन देखें, तो most of the followers, जो सूफी और बक्ती के थे, वो lower status से आते थे, तो lower status से क्या है कि आते हैं, तो वो resources भी supply नहीं कर पाते, उतने हैं, उनके पास पैसे ही नहीं है, तो it was difficult for such section to break the cycles of the religion, social custom और एक नया बनाना उनके लिए थोड़ा तो मुश्किल हो जाता है, ठीक है, अनदर वाज, geographical reach was very very limited, तो इन सारे चीजों के वज़े से हम कह सकते हैं, और there also existed great factionalism among the बक्ती सेंट अलसों, ठीक है, as well as sufi order also, पापस में ही अगर आप लड़ रहे हो, कर रहे हो तो फिर गड़बर हो जाएगी, these groups could not form a unified order, the idea of these sense were often different to each other, ठीक है, तो जब तक alternative नहीं होगा, uniform नहीं होगा, institution नहीं होगा, हम इसको नहीं कर सकते, प्रीच, ठीक है, यह मारा हो जाएगा, several river, वो वाला answer, किसी नहीं किया, कौन सा, जो सिलसिला है, वो कौन सा है, ठीक कर अभी, कांची, hello sir, will you provide detailed explanation of HPSC 2019 GS paper as well, yes, कांची, we will, and soon, we will provide that, maybe next week कर लेंगे, test series शुरू होने वाली, तुस्से पहले, I will be taking a session, रपनस्वे प्रवाइट कराएगे, 2019 वाला paper discuss कर लेंगे, आराम से एक दिन, बाट के, most probably, Saturday, next Saturday, रखलेंगे, ठीक है, कदारी, सिलसिला, सिर्म्रन, बारे गुड, onisa sahaja, सिर्म्रन, रखलेंगे, किसे याद किया, सुर्वधी और स्सूर किसे अपनने, याद किया थे, याद आगे आब भार्ती, डिक हो, क्टेक है? की स्ंप्रम्र20, क्योंसे किसे याद गया है? किसे याद किया था, सुर अऑर सुर्वधी, डिक है.. अब यहां पर सारे आपन बता सकते हैं, ठीक है, MIF, Mercantile, ठीक है, और यह Financial था और बीच में अपना क्या था यह, जिसमें Industrial, ठीक है, Mercantile, Industrial and Financial, तो पहले तो मर्केंट की फॉर्म में आये थे, मर्चेंट थे, ठीक है, आके आने लगे, ट्रेड करने लगे, फिर इंडस्ट्रीज एस्टाबिश करने लगी, फिर यह investment करने लगे, capital limit, बेजर ली यह हमारे तीन है, इनके बारे में आप लिखोगे, उनसे क्या किस किस तरीके से यह operate करते वो सारी चीज़े अपने को बतानी है, यह एक स्पेक्टरम के चेप्टर में आपकी सारी की सारी चीज़े देही रखी है, यह मैंने आपको बता भी रखा, ठीक है, तब चलेंगे, next, देखिए, introduction के बिटिश कॉंक्वेस्ट और उसके बाद कैसे दीरे दीरे इन्होंने आपने 1857 रिवोल्ट और लेटर और आपका कॉंग्रेस और बाद में इंडिपेंडेंस स्ट्रगल, आपको इंडिपेंडेंस तक की बात करनी है, इसमें, over a period of their rule, इन्होंने काफी चेंज़े करे, depending upon the time and need, अब देखिए, various aspects क्या रहेंगे, 1750 से 1750 से 1750 से 1750, सब सब से पह हुआ, इनको दिवानी राइट्स मिले, मिंटिंग के राइट्स मिले, टेक्सिंग के राइट्स मिले, इनका जो transforming its structure from merchant to revenue collector, अब यहां से East India Company begin to profit from trading as well as revenue collection, एक यह रहा, first policy, पैसा आया, आर्मी रखी, control किया and all these things, फिर देखो, agriculture में इनकी economical policy, जो हमारा क्या है, permanent settlement, महलवाड रायतवाडी, तो यह हमारा सारा का सारा agriculture में चला, आप सिर्फ और सिर्फ economy में तो देखो, सिर्फ industrial ही नहीं, agricultural policies के बारे में भी अपन बात करेंगे, ठीक है, तो देखे, in the period of second half 18th century, हमारे number of reform Indian revenue में क्या रहे, various land revenue में, जैसे जमितारी, permanent settlement, रायतवारी, महलवारी, यह रह था, आपका village तक, आपके global market से link हो चुके थे, ठीक है, cotton, cash crops, nail की खेती, यह सारा का सारा कराया जाता था, sugar cane, तो यह हमारा चली रहा था, commercialization of agriculture, British molded, जो हमारे various form of traditional agriculture था और plantation था, as per their need, इन्होंने large plantation crops, cash crops, इन पर ज़्यादा focus किया, तो यह रहा, इससे हमें क्या नुक्सान हुआ, हमारे पास food की कमी हुई, food की कमी तो famines आई, ठीक है, यह किसका implication रहा, और इनको तो फाइदा मिल ही रहा था, de-industrialization जो हमने एक सवाल और किया था, हमारी जो traditional handicraft और यह सब थी, उनका de-industrialization हुआ, were not well received by the English, क्यों, अब जैसे यह वाले थे, यह rural area में चले गे, तो हमने क्या देखा था, क्यों, rural economy और उस पर इंपक्ट रहे, ठीक है, उस पर pressure भी बड़ा, वो भी नहीं कर पाए, और उसके अलावा जैसे policy of colonization में, अगर आप tax लगा रहे हो, uniform taxation, Indian, अगर अपना बाहर, बेटे में बेच रहे हैं, तो उस पर tax ज़्यादा है, जबकि comparatively हमारे आपे premium कर देते थे, plunder बहुत किया इन्होंने, ठीक है, लास्ट में 1857 के बाद, इन्होंने investment करने शुरू करी, specially agriculture में, आसवरी, railway में, telegraph में, और वहां से, इन्होंने क्या कर था, वही 5% आपको return मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है, और बाहर से फिर, capitalism भी grow कर रह बहुत ज़ादा investment होने लग गया, ठीक है, और यह जो 5% return था, यह drain of wealth की form में बहाँ जाने लग गया, ठीक है, तो यहां से क्या करते थे, जो भी revenue collect कर लेते थे, वो आपका as a return चला जाता था, सारा का सारा खर्चा कौन भी रिख कर रहा था, इंडियन, ठीक है, तो यह गड इंटाइल पाले रहे थे थे, फिर इंडुस्री पर फोकस किया, और लेटरों, फिनसे यहनी, यहनी, capitalism, capital investments में इन्होंने ज्यादा फोकस किया, agriculture, always neglected, ठीक है, अब देखिए, question no.7, समझ में आ रहा है, how is it going, speed कैसे ही चल रही है, बताओ, जिस्टेए, एक रही है, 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 ओके ठीक है ओके थैंक यू अब हम आते हैं नेक्स पे क्यूशन नमबर सेवन देखे अब यह वाली अपन बार बार पढ़ते ही हैं देखे इन वाट वेज दिद दे नेवल मुटिनी प्रूव तो बी दे लास नेल इन दे कॉफिन अब बिटिश कोलोनियल एस्परेशन इन इ कि देरे देरे तो आपको पता चल गया था कि अब आप यहां से जाने वाले हैं ठीक है पीपल आर अगेंस्ट यू सारे के सारे पार्मार इंडस्ट्रियलिस्ट सब के सब आपके अगेंस्ट हैं आपकी खुद के गवर्नमेंट ओफिशिल्स आपके अगेंस्ट हो चुके है ठीक है रिजाइन करने लग रहे हैं, प्रोटेस्ट चल रहे हैं, गांधी जीवी वाइलेंस को थोड़ा थोड़ा लाओ कर रहे हैं, देरे देरे ट्रांसफर भी हो रहा है पावर का, वल्ड वार टू के कारण भी आप थोड़ा से ब्रॉक डाउन हो चुके हो, सब कुछ होने के बाद, अब ब्रिटेन को यह तो लग गया था कि गड़बड हो चुका है, निकलना तो पड़ेगा, आओ, इन वाट वेज नेवल मिटिनी, नेवल मिटिनी इस लाइग, कि बाई देखो आपके पास आर्मी होती है, नेवी होती है, इस टाइप के इंस्टिटिशन होते है हैं, जो हमारे हमीचा कंट्रोल में रहने चाहिए, जब यही इंस्टिटिशन्स, रिवोल्ट करना शुरू करें, प्रोटेस्ट करना शुरू करें, इट मेंज, आपका कंट्रोल कंप्लीट तरीके से खतम हो चुका है, जो हम बात करते हैं, सौवरेनिटी की, ठीक है, या फ ठीक है, हैदराबाद, और कॉलकता, यहां, सौरी, बंबे, ठीक है, तो यहां पे हुई आइनस तलवार लिख दिये गया था, तो उसके बाद तो यह समझ में आ गया, कि अब और जगह है, कुछ भी नहीं हो सकता, और यह सारा का सारा, इस से रिलेटिड कि भई, फिर आर्म 1946, 1947, मैं उन्होंने, Mount Wedden Plan के साथ, आपका Transfer of Power और Independence of India Act के साथ, आपकी सारी चेज़े, ट्रांसवर कर ही दी थी, ठीक है, तो यहां अपन इस तरीके से बात करेंगे, ठीक है, तो यहां अपन इस तरीके से बात करेंगे, ठीक है, देक है, दर रोयल इंडिया नेवल मुटिनी यही पर किया था, इस, इस, इस इस इट एक्षोज रियल फेस, अफ बिटिश एम्पेरियलिजम बाइड श्राइक अगेंस, इस इस तरीक है, अगेंस, इस तरीक है, एक तो पॉब्लिक सपोर्ट बहुत है था, और डिसकंटेंट चली रहा है, कॉमन लोग जो है, वो भी पर लोग जो है, अब डेखें, नेवल मुटिनी जो है, नेवी इनकी काफी, मनलाब, वो थी, 1857 में आर्मी मुटिनी हुई, ठीक है, सिपोई मुटिनी, अभी यह ररेस्ट रिस इंसिडेंट था, वेर आपार्ट अपार्ट अवी औश्राइए, नेवी औजिलन मुटिने in agitation against British rule and exploitation. So the call for the strike and violence rapidly caught fire और ये हर जगे फैल गया इतनी तेजी से फैला फिर आपका खतम हो गया इंडिया का जो लेडरिशिप है उसका भी रोल in controlling the mutiny proved that the control of the Indian politics has finally shifted from the English to the Indian hands. ठीक है मतलब जो इंडियन लीडर्स बोल रहे थे वो तो ये लुक सुन रहे हैं उनके जो खुद के Britishers बोल रहे थे कि कि इस टाइम पर तो ये Britishers के अंडर ही थे तो वो आपके नहीं सुन रहे. So these factors were a direct hint कि भई आप तो days are over in the India and the तो इसमें थोड़ा से conclude करते वे आप मांट वेटन प्लान के बारे में बताते हुए conclude कर सकते हैं कि अब तो सब गए है. ठीक है? ठीक है? आइनस तलवार. येस. ग्यारा सो शॉल्जर्स. वारी गूट हुए. विवेक. चल. अब देखिए question नमबर 8. अब ये direct spectrum के ही हैं. देखो. simple सी चीज़ ये है कि spectrum और विपिण चंदरा से बाहर सवाल नहीं आते. आपके modern history में ठीक है? ये चीज़ ध्यान रखें. What were the major political, economical, social development in the world which motivated the anti-colonial struggle in India? देखो world के बारे में बात कर रहे हैं. अब world में political developments देखो. तो वैसे तो हम जैसे 1919 के बाद से ही, world war 2 के बाद से ही, सारी की सारी चीज़ों के बारे में बात कर सकते हैं, जिन्हों ने हमें inspire किया. ठीक है? तो जैसे देखे, the number of the event जो रहेंगे इनको पन डारेक्ली देख लेते हैं, इसमें जादा कुछ है नहीं. German Italy Unification. तो यहां से भी इंडिया inspire हुआ कि हमें भी unified इंडिया आपका बनाना है number one. World war 1 हुई ठीक है? वहां से भी इनको लगा, पता चला colonialization का भी realization हुआ, ठीक है? तो उसका भी पता चला, तो इसके against काफी कुछ होने लगे था, और खिलाफत movement, treaty of severus, वह सारे के सारे, वर्सालिस, ठीक है? तो उसमें against में, हमारा non-NCM भी शुरू हो गया था, तो यह world war 1 के time पे, world war 2 बे भी अपने फाइदा उठाने की कोशिश करी थी, but quit India movement के साथ, वो थोड़ा सा अगे रहेगा, ऐसे ही, rise of USA, बहुत बड़ा event है, क्यों? क्योंकि पहले British ही एक power रहता हुआ, but after world war 1, जब USA rise हुआ, तो USA ने भी independence के लिए काफी बोला और promote के कि भई, अब जो colonies हैं, उनको छोड़ दिया जाए, क्यों? क्योंकि अब US से भी market ढूंड रहा है, British control लखेंगे तो British के पास ये सारा market रहेगा, तो ये भी रहा, और ये एक era of decolonization चली रहा था, since 1920s से लेके 1970s, 80s तक तो चली रहा है हमारा, ठीक है? तो ये सारा का सारा है, ऐसे ही what were the economical factors देखे, पहला great economical recession जो हमारा 1929 में रहा, उसके वज़े से क्या था, inflation बहुत heavy रहा, तो और जो हमारी governments और ये सब हैं, ये manage नहीं कर पा नहीं, तो एक जो discontent है, वो बहुत ही ज़्यादा heavy, ठीक है? role of Indian expatriates, जो बाहर से लड़-ल़ क्या expatriate क्या होता है, पहला तो ये ये सारा का सारा रहेगा, also, अब देखे, जो हमारी दूसरी वाली जो है, जैसे मालो जापान है, जापान ने, USA ने, आपके, और जो other powers हैं, तो इन्हों ने भी एक opportunity दी, जैसे जर्मानी, ठीक है? कि Indians to increase their international engagement with the rest of the world, ठीक है? तो यहाँ पे जो English पे हमारी dependency थी, वो भी हमारे खतम होगी, ठीक है? तो ये सारा का सारा हमारा रहेगा, और जैसे हम इसमें उसका भी role दे सकते हैं, गदर party वगएरा, जो हमारी बनी, ठीक है? उन्होंने काफी resources भी supply करे और आपको मोटिवेट भी किया, तो ये सारे का सारे रहेंगा, ठीक है? ऐसा ही देखो, ये political में भी रहेगा हमारा, जैसे french revolution है, यहाँ से हम liberty, equality, fraternity, western education, अगें, liberty, equality, fraternity, democracy, secularism, तो ये सारे के सारे चीज़ है हमारे आने लगी, communist movement, इससे revolutionary idea बहुत सारा है, USSR से, ठीक है? Ireland, home rule, movement ने भी हमारा जो anti-colonial struggle है, उसको भी inspire किया, there are many things, आजार, हिंद, पोज, yes, obviously, Singapore, उसको भी mention कर सकते हैं, यहाँ पे, ठीक है? outside the native country, बाहर वाले जो होते है, expatriate, ठीक है? जो बाहर से आते हैं, या फिर बाहर रहते हैं, वो हमारे जाएंगे तो अलग-अलग events है, जिनने, हाँ, inspire किया हमारे यहाँ पे, इनको आप mention कर सकते हैं, numerous examples, you can quote Okay, 19, ठीक है, ठीक है, चलो, अब, moving to the next, question number 9, तेखे, एक है कहे रहा है, What were the events that led to sewage crisis in 1956, how did it deal a final blow to the British की self-image as a world power, ठीक है, तो यहाँ पे, दको इसको तो पड़ी लेते हैं, यह सवाल है directly, world history की NCRT से, पूरा का पूरा यूं का यूं दिया हुआ है, तो सबसे important world history के लिए हमारे क्या है, old NCRT, ठीक है, सारे सवाल world history के लग-बग-बग, वहाँ से हमारे बन रहे है, इसको तो we will just read it out, देकि 1956, एजिप्ट जो है, decided to nationalize the sewage का ना, तो देको एक threat होती, it posed a threat to the commercial interest of British, French, Israel, ठीक है, क्योंकि भाई, कंट्रोल अगर एजिप्ट के पास आजाए तो तुम क्या करोगे, तो they decided to use force to maintain their interest, एजिप्ट में, एजिप्ट का एक non-aligned country थी, needed significant aid, but was not able to secure it from any major power, that's the plan to nationalize sewage canal was proposed, इसको हम nationalize कर देता है, earlier sewage canal आपके French company के पास है, उनको 99 साल का इसका lease का मिला हुआ था, however, जब Egyptian army ने इसका control ले लिया, तो Britishers ने decide कि इसके against a military action लेते हैं, against Egypt, but it was opposed by USA, यहाँ पर conspiracy करी गई, British, France, Israel द्वारा, so against Egypt, October 29, 1956, Israel invaded Sinai Peninsula in Egypt, so in response, UK और France जो है, threatened कि भई वो भी intervene करेंगे, अगर Egypt and Israel did no withdraw from the canal region, दोनों को ही बोल दिया, Israel के साथ मिलके, यहाँ विड्रो करो, British and France arrived there, ठीक है, अब यहाँ पर देखो, इससे पता क्या चल रहा है, इसमें एक तो इनके authority यहाँ पर कम हो गई, ठीक है, क्यों, क्योंकि जो US से है, उनके भी अपने interest है, USSR and UN भी आपके आ चुकी है, तो इन्होंने इसको oppose किया, ठीक ह पावर क्योंकि America का pressure आ रहा है, और Britain को मानना पड़ा, और विड्रो करना पड़ा from Egypt, ठीक है, तो यह सारे के सारी authority इनकी अब lose हो चुकी है, ठीक है, so because of these diplomatic and the military setbacks, to which Canada crisis dealt a final blow of the British की world power की जमेसी, वो आपकी चलेगी, ठीक है, अब दो आपकी आ रही है, USA and USSR, ठीक है, यहाँ चलेंगी, तिल 1991, और इसके बाद, single power, multipower, multipolar, ठीक है, यह events ही है, जिनके बारे में आपको mention करना था, कि what were the events, and how did it, तो last में यह अपना हो दया, ठीक है, दोनों points आपने mention कर दी है, major तरीके से, HCS में world history नहीं आएगी, yes, HCS में world history उतना नहीं है, common history, GSM, now, coming to the question number 10, देखे, यह भी, the new economical policy of 1921 of Lenin, had influenced the policy adopted by India, soon after independence, ठीक है, त्रेक है, त्रेकों Lenin ने क्या किया, Lenin planned economy में अपना आगया था, बटा बटा bird eye view देता हूँ, एक तो planned economy, agriculture में, इन्होंने cooperative agriculture और cooperative farming पे ज़्यादा focus किया, और ऐसे ही industries जो इन्होंने बनाई, वो भी state controlled थी, तो वो क्या, यह काफी अच्छे तरीके से grow करे, industrialization बहुत ज़्यादा हुआ, और जो 1929 वाला crisis आया, उसको भी Russia survive कर पाया, इन सार चीजों से influence होके, देखके, इंडिया ने 5th year plan आपका start किया, और जो अभी तक हमारा था, 2014-15 तक, ठीक है, तो इसको हमने influence हुए, तो हमारे जो leaders थे, वो Lenin के ideology से भी inspire थे, तो हम ideology के context में भी बात कर सकते हैं, ठीक है, तो इन्होंने जो socialist और जो communist ideology थी, उसको follow भी किया, welfare state वाले concept को भी follow किया, ठीक है, state controlled major जो चीजे है, वो state के पास ही रखी, यह सारा का सारा रहा, इन्होंने influence किया, adopt भी किया, और हमारी सारा का सारा time 5th year planning की बात कर ले, ठीक है, और industrialization की बात कर ले, import substitution की हम बात कर ले, तो हो सारे के सारी policies हमारी कहां से आई, Lenin से ही inspired रही, ठी ठीक है, यह हमारा रहेगा, इन सारी के सारी चीजों को अपन mention करेंगे, including 1929, देखे, अब हम इसमें background में बता सकते हैं, Russian Revolution 1919, led to the establishment of communist government in Russia, यह introduction हो जाएगा, led by Lenin, तो इन्होंने NEP, to reshape the Soviet economy and transport in the line of socialist model, the policy in the longer term influenced the policy adopted by India, सबसे फहले, communist policy, हमने क्या किया, mixed economy, कुछ control state के पास, complete capitalism, जो British और USA का था, हमने उसको adopt नहीं किया, cooperative farming, तो जो land reforms इन्होंने करे थे, ठीक है, commune system जो इन्होंने बनाया था, Indian policy makers also went for the massive land reforms and dismantling the जमिदारी system, ठीक है, तो इन्होंने इसको भी खतम कर दिया, और जो land reforms हुए, tenancy reforms हुए, ठीक है, तो वो सारे के सारे किस से influence ने हमारे, एन E.P. से ही influence है, पर second, agriculture के अलावा, industrialization, at industrial front, जो reform थे, independence India के, they had a close appearance to Soviet Union, कि भी state ownership of major industries and planned economical model, Indian economy made advances into industrial world, the policy that made Soviet one the major power in the world, worked for Indian economy also, ठीक है, जो पर अन बात करी, सारे के सारे इन्होंने भी apply करना शुरू कर दिया, ठीक है, देखो, उस टाइम पे जो private players है, उनके पास पैसा भी नहीं था, देखो, जो हमने dams बनाए, temples of the modern India, IIT, ठीक है, IAMs, या फिर, जो आपने road, rail, infrastructure, सारे के सारे बनाए, atomic energy, ठीक है, इन पे जो हमने investment किया, किस ने किया, state ने, ठीक है, सारे के तारह, state के पास था, planning model भी हमारा इसी से inspired था, five year planning, import substitution, ये सारे point आहीं गए है, import substitution क्या होता है, कि मालोग इंडिया है, कुछ import कर रहा है, उसमें import करोगे ता पैसा खर्च करोगे, अगर आप import को रोग दोगे, पैसा बचेगा, उस पैसे से domestic industries को हम grow कर आए, basically that is import substitution model, ठीक है, ये हमारा हो जाएगा, इंडिया के जो land reforms है, उनके बारे में एक trick आपको बता देता हूँ, no down कर लेना प्लीज इसको, trick क्या है, land reform में क्या क्या हुआ, ये भी आपका सवाल आ सकता है, specially sociology में भी और DS में भी, देखो, अतरू, अतरू, अतरू गया था, अतरू C2, अतरू C2 क्या है, is abolition, abolition किसका क्य हमने जमिदारी system का, तो पहले हमारे जो जमिदार होते थे, उसके वज़े से absentry landlordism, उसको अपन ने खतम कर दिया, R, ठीक है, reorganization, ठीक है, सारा का सारा, जो आपके lands और ये सब थे, records से, इनको reorganize किया गया, ठीक है, ये मानलों किसे के पास कहीं है, और वो सब, मतलब completely reorganization, T is ten tenancy reforms, पहले tenant होते थे, उनको higher wages देने पड़ते थे, higher rent पे करना पड़ता था, इंडिया के reforms पे इस rent को control किया गया, एक limit set करी गई, U is upgradation, upgradation of records, पहले record maintained नहीं थे, इनको किया गया, अब तो हमने इसको digitalize भी कर दिया है, ठीक है, C2 क्या है, ceiling, land ceiling इननोंने लगा दी, उससे उपर जो आपके पास जमीन होगी, सरकार ले लेगी, C is consolidation, kind of reorganization, आपके पास तीन अलग अलग जगे किल्ले हैं, उनको consolidate करके एक जगे आपको एक बड़ा किल्ला दे दिये, ठीक है, तो उससे कहा है, resources बहुत अच्छे तरीके से हमारे maintain हो पाए, यह सारे के सारे point आप question number 11 को पढ़के क्या मेरी बात याद आए, यह बताओ, how does patriarchy impact the position of middle class working woman in India, क्या कोई भी एक paper ऐसा गया है, जिसमें woman और Gandhi जी नहीं पूछा गया हो, ठीक है, no, तो अब देखो इसमें, पर यहाँ पर आपके एक चीज़ ध्यान में रखनी है, middle class working woman पुछा है, यही, मैंने आपको already discussion में सारी चीज़ बता दी, working woman, तो आपने क्या देखा था, एक को काम कर रही है, उस पर dual burden आ रहा है, घर का भी काम कर रही है, बाहर का भी कर रही है, घर पे काम करते करते ठक जाती है, फिर भी decision making में कोई ज़्यादा हाथ नहीं रहता ठीक है, तिल, plus B है, यह पूछ रहा है, पेट्रियार के कैसे इसको कर रही है, पेट्रियार के मनलब male dominance, पहले तो आप पेट्रियार के उपको explain कर सकते है, ideology of male dominance, देखो, working class, middle class में, अब जैसे, यह आपकी यहाँ पर चली जाती है, ठीक है, काम करने गई, तो वहाँ पे जो transformation बढ़ रहा है, बट wages कम है, glass selling अपने देखी धी, ठीक है, glass selling मतलब आपको एक particular step के बाद promotion नहीं मिल रहा, ठीक है, या फिर sexual harassment हो रही है, pink collar jobs है, कुछ ही particular section में आप confined है, यह सारे की सारी problems क्या है, because of patriarchy, crime against women in the public sphere बढ़ रहा है, क्यों, because of patriarchy, तो पहले, घर पे जो decline कर रहे हैं, ठीक है, तो यह सारा का सारा violence जो है, उसकी dimension change हो रही है, ठीक है, यह आपका रहेगा, अब इसमें अलग-अलग तरीके से अपन बात करेंगे, यह हमारा है, इसमें आप अलग-अलग dimensions को include कर सकते हैं, पेट्रियार्की आपकी decline तो हो रही है, but then again, थोड़ा सा है, अब middle class working woman, अगर शादी करेगी, शादी लेट हो रही है, प्लस डवरी ज़्यादा भी देनी पड़ रही है, यह तो डॉक्टर हो ठीक है, यह फिर civil servant हो, तो वो उसी हिसाब से फिर डवरी भी कई पर ज़्यादा देनी पड़ती है, इसमें पड़ती है तो देखें, तो यह जो hardships हैं, यह बड़ी रही हैं, जैसे domestic sphere में, dual burden of child rearing and working as well as home expected to be performed, कि भी घर का काम भी करेगी, बाहर का भी करेगी, care nurturing without any compromise, इको तो फाइदा ही हो रहा है, ठीक है, बाहर भी, political में less participation, 11% ही आपके MPs में women हैं, ठीक है, economical sphere में देखें, undervalued हैं, underpaid हैं, low paying jobs हैं, less value jobs हैं, labor force participation, 27% के आस पास था, अब तो 25 से भी कम हो गया, wage gap high, 30% से जादा wage gap रहता है, glass ceiling, promotion, उतना नहीं होता, sexual harassment, अचाहिए यह बड़ाई, sexual harassment के लिए हमारे पास कौन सी app है, या फिर मतलब जो portal है, what is the name of the portal, जिसमें sexual harassment की आपकी complaints करी जाती हैं, बताओ उसका ना इन पर additional burden जो है वो आता रहता है, women पर restriction चलती रहती है, जैसे, in terms of mobility, social life, supposed to compromise with their professional life, dressing, lifestyle question, जैसे नहीं पहनना, जैसे नहीं पहनना, जैसे नहीं पहनना, ठीक है, फोड़ा फोड़ा तो चलता ही है, अब पुराने खैलाद भी चलते रहता है, parallel नहीं चलता है, सारी चाहिए ठीक है, ये सारी की सारी चाहिए जनको फेस करना है, finally, the labor of the woman is not recognized as income, specially, जो home labor है, ठीक है, and it is often treated as additional income only, thus the concept of the woman as a bread winner, has been unable to find its place in the society, ठीक है, विशाखा, India's rank equality 136, विशाखा guidelines रभी, वह शी बॉक्स, क्या दा रहा है, अब देखो, question number 12, why do some of the most prosperous reasons in India have an adverse sex ratio, इनको वोलते डिमारू state, हमारे sociology में सवाल पुछा गया था, जैसे बिमारू state है, वैसे हमारे डिमारू state है, डेली और या आसपास वाले reason, जहाँ पे sex ratio कम है, even पैसा बहुत है, give your argument, देखो, यहाँ पे, अगर आपन देखें, पहले तो आप इन regions को mention कर सकते हैं, Punjab, Haryana, Delhi, Western UP, ठीक है, यहाँ पे ऐसा क्यों हो रहा है, सबसे पहले, यही सारे reasons है, नीतिया आउग ने भी mention कर रहे है, पहले तो आप sex ratio के बारे में बता सकते हैं, कि भई, females per thousand, there is no direct reason, कि भई, उनमें adverse sex ratio है, exist as a number of social, cultural reasons, मनलब एक आरण नहीं बहुत सार, पैसा है, तो अब अलग से ही सोचो, historical reasons क्या है, यहाँ पे, patriarchal mindset और historically, यह बहुत अलग तरीके से इन्होंने देखा है, तो वो आज भी continued है, patriarchal की आज भी continued है, जो रही है, बार-बार attacks होते रहे हैं, तो sun preference ज्यादा रह ही है, ठीक है, फिर हम बात कर सकते हैं, family में, inheritance जो है, ठीक है, यह जो structure जो है, कि take care कून करता है, male, रहेंगे किस के पास, male के पास, उसकी बज़े से भी male preference बढ़ती गई, ultrasound, USG, technological, sorry, access, क्यों है आपके पास ज्यादा, पैसा है तो technology, access भी बढ़ेगा, science and track की, ठीक है, यह, और फिर हमारी government जो है, उनके context में भी आप बता सकते हों कि उत्रा, अच्छे से implement नहीं कर रही है, उनके behalf में भी करी बढ़ चल रही है, यह सारे हमारे हो जाएंगे, तो simple simple point, multiple points, देखे, patriarchal mindset, sun meta preference, नीतियायोग ने यह term use करी हुई है, इसी को आप mention करेंगे, religious ritual जैसे, माल देख हो जाती है, तो बेटा ही सब कुछ करता है, तो बेटा होना बहुत जरूरी है, डावरी, domestic violence, ठीक है यह भी आपका बढ़ता है, यह भी रहेंगे, security woman की कम है, society में, तो आप male को ही prefer करते है, education, cultural progress कम है, malnutrition का rate बहुत जादा है, उस वज़े से भी, male labor, migration भी बहुत जा है, availability बढ़ी है, तो यह भी रहेगा, what is the way forward, हम इसको mention करेंगे ही, करेंगे, आपको current, जो schemes है, उनके ना mention करने है, प्लस, पुराने वालों के इसाब से भी बात कर सकते हो, बेटी पचाओ, बेटी पढ़ाओ, सुकरने समर्दी, PCPNDT, ठीक है, इसके context में भी मोल सकता है, कि बढ़ी, PCPNDT जो है, वो उतना strict implemented नहीं होता, ठीक है, how often do we listen, कि बढ़ी, कोई पकड़ा गया, डॉक्र पकड़ा गया, वैसे तो बहुत कम sex determination होता है, but still होता तो है, ठीक है, specially illegal वाला, जिसमें, कि बढ़ी, हाँ, infanticide करवाने के लिए कर लोग करवाते है, ठीक है, वो एक Edward ह उसमें नहीं पकड़े जाते है, बहुत कम आपका चल रहा है, वो भी है, आप recent data के बारे में बात कर सकते हैं, but positive example भी दे सकते हो, कि हरियाना में बहुत ज़्यादा improvement भी हुई, 920, 922 तक अपन पहुँच गया है, in the last 2021, 2020, ठीक है, तो improve भी किया है, हरियाना है, हरियाना में यह सवाल पूछा जाना is very very expected, ठीक है, क्योंकि अपना इस state है, सबसे low पे, यह भी हो सकता है, ठीक है, फिर यह ही पूछ ले जाए आप से कि भी हरियाना में ही, adverse sex ratio क्यों है, what are the implications also, consequences also, यह भी हम बात कर सकते हैं, ठीक है, meta preference, yes symptom, ठीक है, now, let us see, देखे, question number 13, the life cycle of a joint family depends on economical factors, rather than social values, social values मतलब आपने कह तो दिया कि भई सब लोग साथ रहे हैं, क्यार से रहे हैं, ठीक है, ध्यान रटना है, यह सब वो सब, ठीक है, वो तो सब ठीक है, but economical factors पे जादा depend करती है, देखो, जैसे joint family से migrate होके जाना पड़ता है, because, कि भई, गाओं में जो भी नहीं रही, क्या factor काम कर रहा है, economy, joint family में चार लोग रह रहे हैं, दस लोग रह रहे हैं, उनका खर्चा निकालना is difficult, earning करने वाला one है, वो तो अगर अपनी family पर focus करेगा, चार लोगों पर focus करेगा, it will be easy for him to maintain, अपने बच्चों को अगर good health and education आपको देनी है, तो आप क्या प्रेफर करेगे, nuclear family, ठीक है, फिर burden जो बढ़ता है, कि भई, मानलों अपने चाचा ताओ की बेटे हैं, उनका भी ध्यान रखना है, बड़ों का भी ध्यान रखना है, वो सब, उसकी वज़े से भी, मतलब, life cycle of joint family, किस तरीके से evolve होगा, कि joint family continue रहेगी, या फिर खत्रम होगी, तो वो किस पर depend कर रहा है, हमारा majorly, economical factors पर, ठीक है, मानलो, गाओं है, गाओं में ही अगर आपने industry लगाना शुरू कर दिया, ठीक है, तो वहाँ पर लोग क्यों migrate करेंगे, again, economical factor, तो यह सारे के सारे कप होता, तो three or more generation living together under one roof, common kitchen, economical cooperation, ठीक है, दो देकिए, इसमें, economical, social values भी अपने role play कर रहे हैं, जैसे, individualism की जो value है, उसकी वज़े से भी हम जा रहे है, equality की जो value है, ठीक है, पेट्रियार की जो challenge कर रहे है, वो भी इसको कर रहे है, standard of living, yes, ठीक है, तो standard of living पे भी आप focus कर रह है, comparatively, nuclear को, ठीक है, बट, दोनों के अपने plus minus हैं, ठीक है, अब देखिए, दो the practice in the tradition of such society, largely governed by social cultural norm, in practice, they are majorly depending on economical, जैसे की, अगर large size है, तो burden on earning member, जिस पर food or living habit आपकी depend करती है, कमाने वाले कम, खर्चने वाले जादा, अगर वो अपनी family, जो मैंने उपर बता है, performance of social cultural practices are often decided by economical condition, जैसे prosperous family, can afford to undertake ceremonial practices, जो poor है, वो नहीं कर पाती, ठीक है, they have to adjust to the need of the time, ऐसे ही globalization का जो impact हो रहा है, it affected the joint family by changing their taste and the preferences, इसमें जो हमारा materialism की तरफ जो हमारा inclination हुआ, ठीक है, उसकी वज़े से और ज्यादा joint family prefer नहीं करी जारी, today people aspire to fall attestment practices reflected in the media, they neglect the value and the practice of joint family, agriculture decline हो रहा है, agriculture में ज्यादा जरूरत होती थी, labor चाहिए joint family, changing nature of job, आपको migrate करना पड़ता है, emergence of new family structure, family nuclear, ठीक है, बट सिल, अभी भी इंडिया में 55-60% तक joint families ही है, ठीक है, in one way or another, गाओं में भी है, rural में especially, urban में भी, अब जैसे एक interesting इसमें example आता है, कि मालो जैसे बैंगलोवर का हम example देखते है, मालो software engineer है दोनों के दोनों, ठीक है, अब बच्चा हुआ, बच्चे को पालाइगा कोन, ठीक है, कभी husband के मापापा के रह रह रहे है, कभी wife के मापा के रह रहे है, kind of jointness जो है, वो maintained रहती है, ठीक है, मीगू, ठीक है, मारा मीगू की बात करेंगे, migration, industrialization, globalization, urbanization, ठीक है, मीगू वाली trick याद रखेंगे, the social values are still important paradigm guiding the life cycle of joint family, kinship network, social obligation, often dominate the relationship, social behavior and the choices of the people, but, देखो, अभी जो majorly आपका, contact है, kinship system से, family system से, वो mostly ritual रह गया है, festivals में मिलेंगे और वैसे मिलेंगे, normally, उतना नहीं रहा है, ठीक है, definitely, विवे, एक rural area में तो जादे रहेंगे ही रहेंगे, ठीक है, चलिए, अब हम आते हैं next, question number 14, देखे, discuss the various economical and social cultural factors that are deriving increasing feminization of agriculture in India, पहले तो इस तर्म को समझे, feminization of agriculture मतलब, feminization is like increase in the participation of the female, especially agriculture में क्यों हो रहा है, देखो, agriculture हमारा जादे तर कहां practice होता है, rural area में, rural में, agriculture में, already हम disguised employment में है, unemployment में, जहां पर दो लोग काम करने चाहिए, दस लोग काम कर रहे है, बाकिया आठ कहां जाएंगे, they started migrating, male जब migrate हो रहा है, तो यहां पर बचे का कौन, female, तो female agriculture में ज़्यादा फोकस करने लगी है, ठीक है, गाओं में जो push factor है, आप उनकी बात करेंगे, opportunities नहीं है, skilling नहीं है, health नहीं है, education नहीं है, वो सारा का सारा pull factor कहां पर काम कर रहा है, urban area में, ठीक है, तो यह इस वज़े से तो जा ही रहे है, social cultural forces, जिनकी वज़े से करना पढ़ रहा है, कि मान लो, गाओं में है, सारे की सारा burden जो है, वो किस पर आएगा, female पर, ठीक है, तो उनको काम करना ही पड़ेगा, ऐसा तो है, नहीं neglect कर लें, तो again, वो भी double burden कर रहे है, ठीक है, इनको बाहर नहीं जाने दिया जा रहा है, because of patriarchy, गाओं की गाओं में तो रहने दिया जा रहा है, migrate नहीं कर रहे है, marriage करके आई हैं, तो family का भी ध्यान रखना है, तो गाओं से बाहर नहीं जाने दिया जा रहा है, तो again किसमें रहेंगे, agriculture में रहेंगे, ठीक है, traditional अपने काम जो चला रहेंगे, तो majorly जो हमारा है, मतलब patriarchy की वज़े से ही, social culture में हमारा patriarchy ही major factor रहेगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, जूस आ गया है, शादे के side effects, now let us start, ठीक है, number one, पहले हम explain करेंगे, feminization of agriculture, ठीक है, positive side effects, so most of the time we have to focus on the positive side effects, ठीक है, ठीक है, अब feminization of agriculture, जो मैंने आपको बताया है, कि it is a recent phenomenon, defining by the rising rate of participation of the woman in agriculture than men, ठीक है, बिलकुल भारती ही पॉसितिव बगवान की दया से अभी तक तो पॉसितिव ही चल रहा है अच लो अच्छा ही होता है बतलब इस बहुत ही तो इस विद रहा है तो इससे बडर क्या हो सथा है अब लेड अच्छा ही सब्सक्राइब करें देखें एक कनोमिकल फैक्टर सबसे पहले तो रूरल अरया में लाकव पर्चुनिटिटीश लाक लेबर फोरसे number of state sponsored welfare program है तो male member जो है enrolled for the state area activity the task of farming किस पर आएगा women pay increasing urbanization industrialization MIGU ठीक है इसके वज़े से migration male handles the responsibility to the female starting working at the industrial sector for the better pay yes social cultural में patriarchy not allowed to migrate women relatively lower level of education in the training of the skill तो इनके पास भी employment opportunity ही नहीं रही ठीक है यह भी रहेगा forced with no other option but to work in unskilled jobs जैसे agriculture और यह और क्या issues नहीं इनको land rights नहीं मिलते काम करते हैं बट उसकी ownership नहीं मिलती technology में जाते tractor बड़े बड़े tractor बने हुए है female कैसे चलाएंगी भई technology भी आपकी female oriented नहीं है then security नहीं है ऐसे sexual harassment rape की cases भी बढ़ रहे हैं ठीक है suicide cases भी बढ़ रहे है alienation loneliness यह भी अपना रहेगा now देखो यह वाला काफी है यह भी मालों mail चला गया बाहर तो ऐसा दो होई जाता है structure के कारण ठीक है way forward government policies need to accommodate the changing need of the time इसमें बहुत सारे अमरलब specially focusing on the female participation on आपका agriculture agriculture में हमारी policies है उनको हम उस तरीके से थोड़ा सब modify करें वैसे करी रहे है government जैसे dbt वगरा जो transfer है emails के account में करना और यह सब ठीक है और technology है उसमें तो आपका private players अपने आप करने लग जाए ठीक है छोटे-छोटे ट्रैक्टर्स भी आने लग गए है वह भी रहेगा okay future में भी and married for six years it is still same amazing going I completely agree Bharti and it all depends there are two three things how understanding you are okay so this is the most important thing you have to understand differences will be there okay the more you are able to understand each other the more beautifully it will evolve and sometimes like compromise okay and it is not like compromise is a bad thing actually क्या है कि हम compromise word को negatively convert करते है ठीक है but it is not like that what are the things which you are valuing ठीक है उसमें अगर किसी चीज को कम value दे रहे हैं और किसी चीज को जादा value दे रहे हैं ठीक है जिसको जादा दे रहे हैं उसके क्या है ठीक है चलो question number 15 देखो ये वाला सवाल अपनने कर लिया अल्रेडी तो इसको we will not repeat how do Indian debate on secularism differ from the debate on the west ठीक है इसको directly I will read it out ये अल्रेडी हम discuss कर चुके है तो आप देख रहे हैं same question is asked again ये वाला भी रहेगा देखे हम introduction में कि हमारा preamble secular country है defined as basic structure of the constitution originated in the west की भी separation of the religion and the state west में क्या है complete है इंडिया में क्या है complete नहीं है तो major differences का है देखो west complete separation of state and religion इंडिया में not compartmentalized positively भी force करते है negatively भी जो चीज़े होरी है उनको stop करते हैं rather state is seen as a protector and regulator of various religious community जैसे article 25-26 में हमारे जो restrictions है formal health formal health क्या है public order morality and health इसको अगर आप disturb कर रहे हो तो आप पे रोका जा सकता है ठेक है ऐसे ही देखे है secularism in the west evolved in temporal sense that is because of out of the influence of the religion in India it is entwined with the concept of religion ठीक है खुद religion में ही है secularism जैसे कि the concept of universalism सर्व धर्म संभव ठीक है तो हमारा उतना separated नहीं है शुरू सही state और religion साथ साथ भी रहे है deep interlinkage between relation and culture also ठीक है तो ये तो politics को भी कर ही रहे है गंदी जी ने भी कहा था politics और religion को अलग अलग करना इंडिया में बहुत difficult है so it is hard to define secularism on the line of the west in India it is defined in the term of rights of the individual in the community secularism in India does not stop the state from managing and regulating the affairs of the religious groups ठीक है तो वो करते ही है example भी अपनने देखे थे अच्छा जो दो तीन example अपनने पहले discuss किये थे please comment आप लो comment करेंग उसके बाद मैं पतारूंगा consideration itself provides for the rights of religious community in relation to individual and other community in the state itself पत्चिस से लेके 28 तक है 29 और 30 में भी है ठीक है protection of the social religious minorities also हमारा तो अलग ही चल रहा है सट्च्छ्ट बारती 6 साल शादिक हो गया है पांच अपके attempt बचे हुए है बीस साल में शादिय होगी ठीक है तैल्ड मेरेज करवादी तुमारी है न ठीक है ओके आओ नव कमिंग तो नेक्स वन क्रेशन नबर 16 देखिये बताओ आपका जो नेगटिव थिंग्स है या पॉजिटिव थिंग्स है जिनको स्टेट स्पॉंसर कर रहा है है इन रिलिजिन है नहीं नहीं थिक है मैं नेक्स क्यूशन पर बढ़ता हूं तब तक तुम लोग आंसर करो most of the unusual climate happenings are explained as an outcome of El Nino do you agree most और El Nino रहेंगी काफी बट और भी चीज़े हैं जो इंपेक्ट करती है ठीक है तो बेसिकली आपको El Nino के बारे में पता होना चीए El Nino, La Nina these are the very important concepts ठीक है दो ही चीज़े हैं जो इसमें थोड़े से रहती है नेक्ली मैंने इसको कैसे याद किया हुए जैसे वर्ल्ड का अपन ने बनाया था मैं दो ट्राइंगल एक आपकी कुल्फी के उपर topping के यहां पर side में ऐसे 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 और यहां पर अपना India और यह नीचे छोटो सा और यह यह अस्ट्रेलिया ठीक है तो जो अस्ट्रेलिया है यहां पर अस्ट्रेलियस हो लिए जो है इसका यह जो है यह हमारा Western वाला ऑली यह पर वाला अब यह तो इधर है यहां पर अपन इस सौ ऐसे तो बना सकते हैं ठीक है South एक नहीं अंसर किया है सिक्षिम देखो हमने क्या देखा था एनिमल स्लॉटर जिसको बैंड किया गया वेरियस अदर जो आपकी प्रैक्टिस जैसे हज वाली है उसको स्टेट करता था स्पॉंसर अब नहीं करते बट अब अबनात यात्रा और यह सब इसमें अपन जाते हैं या फिर अगर कुछ भी नेगेटिव चीज आपकी रहेगी जो आपकी पबलिक ओडर को डिस्टर्ब कर रही है तो उसको भी आप इसमें कंट्रोल कर सकते हैं अब यहां पर जब लो प्रैशर चीज़े क्रेट होती है तो आपके हाई प्रैशर टू लो प्रैशर हमारा यह एगा ऐसे साइकल वाकर साइकल और यह सब कुछ बोलते हैं इसको इसमें आप डियाग्राम यह बना सकते हैं बेसिकली यहां पर जो रेंफॉल है लो प्रैशर वाले में यहां पर बड़ेगी फैरू में बड़ेगी ऑस्ट्रेलिया वाला जो है यहां पर आएगी ड्रोट ठीक है इंडोनेशा और इधर भी ड्राय तो हमारा आपका फॉर्स फायर बढ़ने के चांसे तो यह इंपक्ट रहते हैं ठीक है अब अनिनो क्या है हर तीन से पांट साथ साल में आता रहता है जाता रहता है और उसकी वज़े से यह फिनोमेना रहता है कि इंडिया में ठीक है बट क्या हम सारे के सारे अन्यूजल क्लामेट हैपनिंग इसके कर सकते हैं नहीं उसके लावे भी हमारे बहुत सारे कोज़े रहेंगे जैसे नैचुरल एंट्रपॉलोजिकल अपन बात करके इंडिस्ट्रिलाजेशन ठीक है उसके वज़े से जो कार्बन इंक्रीज है ख्लामेट चेंज है ग्लोबल वार्मिंग है ठीक है उन सारे को भी अपने से लिंक कर सकते हैं अब देखो इसको कर लेते हैं एक बर अल नीनो इसन एटिक वेदर फिनमेना क्रेक्टराइज भाई लो प्रेशर इन परविन कोस्ट यह ही याद रखना बस ठीक है वार्मिं जो है वो बहुत कम हो जाती है तो काफी प्रोडक्शन डिक्रीज हो जाता है इट लीडस तो वाट देखिए पैरू में तो आपके वेस्ट कोस्ट में रेनफॉल बड़ेगा बट अस्ट्रेलिया इंडिया इंडोनेशिया ड्रोट एंड फोरेस्ट फायर तो मैनी क्लामिट हैपनिंगा रिलेक्टि तो अलिनो बटा ब्रोडर एंड डीप लुग इस डिफरेंट फेचर बिकॉस जैसे अलिनो जो है वो तीन से पात साल में आता है रेगुलर नहीं है लिमिटिड रीजन में ही इंपक्ट होता है और इसका रिवर्स भी है लारीन जिसमें उल्टा भी हो रहा है तो जो इंपक्ट हुए वो वैसे भी होगे अधर फेक्टर क्या रहेंगे जैसे की अन्यूजल क्लामेट हैपनिंग के स्पेशल अंत्रपॉलोजिकल इंडिस्ट्री पॉलिशन क्लामेट जेंज ओशियन असिटिफिकेशन निच्रल में अर्थक्वैक वोलकानों इस काइड देखते हैं अब सबसीडी इस्लामिक असेंशल अक्टिविटी ऑफ रिलिजिन याट्राज इस्लामिक असेंशल अक्टिविटी ऑफ रिलिजिन यस ठीक है समयम गोड रवी जाने हमकेशन नुम नबर 17 क्यों इसको लिंक करना जो आफ ये पुराना पढ़ा था Y are the world's cold mountain system located along the margins of continent, क्यों, Continental Convergence Continental Drift Theory तो यह हमारे रहेगा Oceanic Continental Convergence दो यह हमारे हैं इसलिए आपका मिल रहे हैं Bring out the association between Global distribution of the fold mountain and the earthquake and the volcanoes ठीक है Basically आप से सारा का सारा पुछा है जो भी हमारे Convergences है ठीक है तो जहां जहां mountain हमें मिल रहे हैं तो यह सारे के सारे आप explain कर सकते हैं, Rokies Indies, Alps, Himalayas, How Himalaya, Aral and Indie, Aral, Ural ठीक है, Ural और Atlas ठीक है इनको भी आप mention कर सकते हैं तो जैसे हिमालया में अपना क्या रहा Oceanic, Oceanic Convergence था फिर Continental Oceanic Convergence Continental, Continental, Sorry ठीक है, जैसे Rokies और Indies में क्या है Oceanic and Continental Convergence Ural में क्या है, Continental, Continental इनके वज़े से क्या है कि Ranges है, बड़ी बड़ी Ranges है, ठीक है तो यहाँ पर आपको Earthquake भी मिलता है ठीक है, और आपको Fault Bountains भी मिलते है Volcanoes हमारे का है, Oceanic, Oceanic Convergence में, बीच में, ठीक है वहाँ ज़्यादा मिलते हैं, comparatively Oceanic और Continental में भी आपको मिल जाते हैं, comparatively But Continental, Continental में Volcanoes नहीं मिलते हैं, ठीक है, तो जहाँ पर Ocean है, heavier है, नीचे जाता है comparatively, magma आएगा, उपर आएगा तो वहाँ पर थोड़ा सा हमें देखने को ज़्यादा मिलता है, Volcanoes ठीक है, ठीक है, ठीक है जो heavy वाली ही वो नीचे जाएगी नीचे जाने वाली अगर ocean है, जादा heavy है, तो वो magma आएगी, उपर आएगी Volcano बनाएगी, ठीक है, ठीक है, ठीक है This can happen, when two Continental plates move towards each other, और Continental Oceanic move towards each other So, the movement of the two plates Jो है, forces sedimentary rocks upward into a series of fold So, fold mountain आपके बनता है, ठीक है usually formed from sedimentary rocks usually found along the edge of the continent because the thickest deposit of sedimentary generally accumulate along the edges of the continent तो वहीं पर यह सारे के सारे बनते हैं देखें most non volcanic activity and earthquake occur along the converging plate boundary converging हो या parallel हो वहाँ पर आपकी activity ज़्यादे होती है divergent भी नहीं होती है divergent में आपका क्या बनता है जैसे African Rift Valley nascent sea ठीक है और Rift Valley यह हमारे बनते हैं क्योंकि हमें कर्विन जट की ही बात करनी है तो देखें जैसे converging plate margins mid oceanic ridges जहां पर rising limb of the convection current within the earth mental meet a striking close agreement between volcanic and earthquake zone of the earth which indicates that there is a definite relationship between the two phenomena ठीक हो नीचे जाता है अब example देख लो देखो continent और ocean का Rockies, Andes, Atlas of Africa continent, continent लिए लिए हाओ हाओ क्या है Applation है Applation, Eurail and Himalayan तो यहाँ पर earthquake मिलते हैं जब कि यहाँ पर earthquake plus volcano मिलते हैं cold mountain तो यहाँ भी cold mountain यहाँ भी ठीक है ocean और oceanic में हमारे camera लेंगे majorly आपके volcanoes और mountain volcanic mountains ठीक है वहाँ पर भी ranges मिलेंगी बड़ discrete, continuous नहीं होती ठीक है वो जो mental plume वाला question था उसके हिसाब से ठीक है atlas yes oceanic continental बिल्कुल सिम्रण संथारा ठीक है mid oceanic, atlantic ridge ठीक है ठीक है यह वाला सवाल फिर से आगया जो हमने mental plume और जो pacific वाला देखा था explain the formation of the thousands of the island in the indonesian and philippine archipelago तो यहाँ पर majorly जो हमारे oceanic continental तो यह oceanic oceanic जो convergence है और नीचे conveyor belt की तरह चलता रहता है आपका hotspots ठीक है यह हमारे majorly रहते हैं जिसके बज़े से आपका continuous ranges of islands हमारे यहाँ पर बन रहे हैं ठीक है तो इनको ही अपने explain करेंगे यहाँ पर let us see यहाँ पर diagram जरूर रहना नहीं है यहाँ पर diagram जरूर रहना है the group of islands and island arc can be of volcanic origin it is formed along the convergent margin of two oceanic तो यहाँ पर oceanic oceanic है the origin of thousand of the island of this can be explained of the same line पहला oceanic oceanic convergence जो आपने देखा मीचे जाएगा volcanic बनेगा volcano or discrete तक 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 ऐसे बनेगे island arc convergence between oceanic plunged into another oceanic जो हैवी होगी वो निचे जाएगी उसे मगमा बनेगा लावा बनेगा as a result the plate of greater density plunges beneath the ocean floor crust loaded with sediment subducts the rock on the continental side of the trench become metamorphed under high pressure and temperature after reaching a depth of hundred kilometer plate melts और यह मेंगमा आता है उपर की तरफ उपर आएगा तो वलकान बनेगे continuous piling of the rock raises above the oceanic crust ultimately exposed them to form island arc ठीक है अब यह यहाँ पर देखें in case of Indonesia and Philippine island arc are formed along convergent boundary of Indian ocean and the Pacific ocean आपकी plate ठीक है यह हमारा है आप इसमें hot spot वाला भी डाल सकते हैं दोनों ही तरीके से कुछ-कुछ island वैसे भी है ठीक है question number 19 देखे again geography इस बार geography थोड़ी से ज़्यादा है comparatively but question is standard tropical cyclones are largely confined to South China Sea, Bayo, Bengal and Gulf of Mexico basically क्या है कि जो tropical cyclone है यह हमारी earth है 0, 23 इसी के बीच में ज्यादा रहते है tropical में ठीक है क्यों रहते हैं affected तो वही है देखो पहला तो sea surface temperature आपका 27 degree के असपस यही मिलता है South China, Bayo, Bengal और Mexico क्योंकि इसी के अंदर direct insulation sun rays और यह इसको बनाएंगी sea surface temperature low pressure area यहां पर generate होता है ocean बड़े बड़े है इनको energy यहां से मिलती रहती है यह कारण हो जाएंगे फिर आप इसमें सारा का सारा जो इसकी moment है और थोड़ा से इसके बारे में बता सकते हैं कि इसमें आई होती है landfall होता है ठीक है यह सारा का सारा हम इसमें बताएंगे एक छोटा से diagram बनाके कि why it is confined to tropical cyclone this region कि जो condition है जो इसके लिए required होती है तो सारे की सारे यहीं generate होती है अब big large amount of water body low pressure sea surface temperature 27 energy source ठीक है moment के लिए और यह सा तो वो देरे-देरे क्योंकि पानी से gather करता रहता रहता ना तो cyclone बनने मुसको time लगता है तो वो सारी चीचे इनव देखे लिए इस लो प्रेशर रीजन करेक्टराइज वा हाय मुमेंट दो विड्स एक्वेंसी जो है ओवर नोर्थ-वेस्ट पैसिफिक इस क्वाइट है अटिफाइफ परसेंट ग्लोबल एवरेज रहता है नोर्थ-वेस्ट में यह ब्यो बंगल को भी इंफुलेंस करता है हमारे यहा एक्स्टापिकल है वह वेस्ट से इस्ट की तरफ जाते हैं फिर वाइ लोकेशन अनली मेंशन पर याता है सी सर्फेस ट्रफेस ट्रफिकल इस्टरली जो हमारा इसके बीच में ही रहती है तो आपको ट्रॉपिकल रीजिन में ही मिलेगी ठीक है तो 23 डिग्री नौथ और 23 ड और 28 डिफ्लेक्ट करता है उसको मुवमिंट ज्यादा रहेंगी लैंड मास मिलता है इस्ट कोस्ट अफ़ दो कंटिनेंट पर मॉस्ट अधी तर जैसे इंडिया में ओडिस्टा और यहीं आते हैं आल देस कंडिशन आर एविलेबल इन इस रीजिन ओली तो हम यहीं पे ही इ अब देखिये अ अब देखिये अ अब देखिये अ किम्रण थैंक यू चालों चुन नमों टौडी बिगलर दे रेलेशनशिप बत्वीन। बिविन रिंगिंग ऑ ग्लेसर अंद तॉंत दिय्ट। गयू देखियो श्रिंकिंग ऑ देखिये अफ देखिये पहला तो Industry आई Pollution आया Temperature बड़ा climate change and shrinking of the glaciers अब shrink हो रहे हैं चोटे हो रहे हैं या नी melt हो रहे है melt होने के बज़े से what are the symptoms rainfall, flood, rivers में ज़्यादा पानी, flooding आसपास का जो urbanization है उसको भी effect करेगा sea level है वो बढ़ेगा ground water है वो impact होगा population वहाँ पे जो रह रही है उसको भी पाने के access नहीं मिलेगी तो वो impact होगा यह सारे की सारी चीचे अपने रहेंगी यह सारे अपने इसे में है अपने mention कर सकते हैं एक flow chart भी बना सकते हैं और जारा इसमें कुछ है नहीं यही रहेगा देखो अब देखिए के बना सकते हैं वही नहीं तेखिए पर देखिए प्रैश जारे के लिस्चे कर देखरी की तो . नहिमार्यन, Glacier, relationship between these can be brought by following deco shrinking glacier heavy water in river, flood heavy rainfall, monsoon erratic, glacial lake, outburst GLOF, glacial lake, outburst, flood climate change, rising temperature Migu, pollution, greenhouse gas Migu क्या है अगें, migration, industrialization उसके वज़े से pollution और greenhouse दुबारा से, टेक है, so both are affecting each other, उससे वज़े से अपने impact किस पर राएगा, human population life, livelihood, living standard agriculture, production, ठीक है काम हो जाएगा, क्योंकि damage हो सकता है flood की वज़े से, atmospheric stability, कम देखने को मिलती है, policy planning भी गड़बड हो जाता है, refugee crisis climate refugees ठीक है, sea level अपने देखा, तो उसके वज़े से इंडिया ही नहीं, आसपास भी के जो है, कहा migrate करेंगे, अंदर की तरफ migrate करेंगे रहना तो सबको है, जेवन तो सबको चाहिए, ठीक है, सुआएगे तो crisis होगा, उससे भी गड़बड होगी now question number 21 समझ में आ रहा है ठीक चल रहा है, सो तो नहीं रहे करेंगे ठीक ठीक, चल ओके समझ में लेखें, whereas British planters had developed tea gardens all along the Shivalik and the Lesser Himalayas from Assam to Himachal in effect, they did not succeed beyond the Darjling explain, तो उसके पीछे बहुत सारे reasons होगे एक तो उसकी location उसका climate वहां के लोगों का resistance, native लोगों का ठीक है, soil, rainfall, सारी की सारी चीजें, ठीक है, Britishers की खुद की policy, और वहां के जो kingdom थे और native थे उनके बारे में पन ने बात कर लिए, ठीक है, पिर जो labor वगर आपको पहले मिला, क्या वहां पर मिला, ठीक है, attachment management, यह सारी की सारी चीजें आपन बोल सकते हैं, basically what is the question, location of the industries, इसमें मारा क्या रहता है, land है क्या, labor है क्या, market है क्या, दूरी है, transportation हो सकता है क्या, difficult terrain, तो इस वजय से वहां से आगे नहीं पहुँच पाई, especially after Darjeeling, देखे, India is one of the largest producer and the consumer of the tea, thanks to the British, but not beyond, number one, climatic conditions, cooler, उतनी stable नहीं है, low gradient, ठीक है, तो इसमें, इसमें, देखो, succeeded in the Darjeeling तक क्यों है, वह इवे मैं सोच रहा था, Darjeeling तक क्यों, climatic conditions अच्छी है, suitable है, कुलर, gradient low है, तो आरम से कर सकते हैं, आप उगा नहीं सकते हैं, almost पूरे साल rainfall चलते हैं, cheap level मिला, good, उस दूसरे में क्यों नहीं हुआ, climatic condition, not so suitable, rainfall, humidity, temperature, soil type, terrain difficult, transport not so possible, ethnic tribal community, difficult to control, उनको नहीं कर सकते, low skilled manpower, distance from the seaport और बढ़ गया, यानि economical नहीं रहा, तो यहीं तक रहें, यहीं तक कर पाएं, और यह सब चीज़, ठीक है, structure, difficult terrain, सारी चीज़ें, सारे पाइंट लगबग लगवा रहें, आ गये हैं, इन्हीं पर यह अपन बात करेंगे, that's it, ठीक है, question number 22, देखो, जोग्रफिय के बहुत थे, why did, green revolution, इंडिया virtually bypass the eastern region, despite fertile soil and good availability of water, तो green revolution के पीछे reason क्याता है, एक तो government की policy, government ने focus यहां पर किया, प्लस यहां के जो farmer थे, they themselves were quite, मतलब हम बोल सकते हैं, capable to invest, ठीक है, फिर यहां पर, उसकी वज़े से canals इन्हों ने बना दी, high yielding variety आगी, factors आगे, तो बहुत सारी चीज़े रही, historically भी बन देखें, तो यहां पर अब देखो, जो अपन ने अत्रू सीटू देखा था, land reforms, वो यहां पर ज्यादा अच्छे से हो पाए जबकि eastern region में नहीं हो पाए, जमिदारी system अभी वी still very prevalent there, तो उसके वज़े से यहां पर क्या हुआ कि, जो हमारा, green revolution वाला रीजन है, पिजाब हर्याना वेस्टन यूपी, land reform अच्छे से रहे, लोगों को जमीन मिली, उन्होंने इन्वेस्ट किया, canals बनी, fertilizers मिले, high yielding variety मिला, technology मिली, tractors मिले, सब कुछ रहा, government policies रही, MSP मिला, तो उसकी वजय से, यह इधर हो पाया, और वहां पर, यहां पर corruption कम था, comparatively वहां पर ज्यादा था, तो यह सारे factor रहे हैं कि, eastern region, जो कि अच्छी fertile soil और water होने के बावजूद भी, bypass हो गया, with these reasons, ठीक है, that's it, और अभी जैसे MSP मिलातन है, ठीक है, वो तो यही कहते हैं कि, green revolutions, जो है, ठीक है, it is an unfinished agenda, कि अभी भी उतना हम नहीं कर पाएं, जतना अपन ने सोचा था, land reforms हमारे unfinished है, hardly हम 2-3% ही effective implementation कर पाएं, कहीं कहीं 5-6%, बंगाल और केरला में 10% तक, बट अभी भी बहुत कम, ठीक है, तो, there is also a lead of land, need of land reform 2.0, उस बारे में भी बात करी जा सकती है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, now look, Green Devolution 1960, led by M.S. Vaminathan, यह मान introduction हो जाएगा, आपने time period के बारे में बात कर ली, किसने करा, made India self-sufficient, in food production, but criticized, for rising regional inequality, क्योंकि एक में जादा होगे, per capita income वाले state बन गए, तो इसके पीछे क्या रहे, देखो, geographical factors, अब eastern में frequent flood आती थी, comparatively यहां उतनी नहीं आती, canal and channelize, यह absent है यहां पे, so resulted into unavailability of the water, यह rainfall पे ही depend होगे, even though rivers है, but rivers से directly irrigation करना is not easy, irrigation के लिए आपको canals तो चाहिए ही चाहिए, टेकनोलोजी देखो, led to यह भी primitive mode में ही कर रहे है, तो per production per hectare कम है, अभी भी राइस पे ज़्यादा focus है, green revolution mostly wheat पे ही था, rice पे भी था, MSP इन दोनों को ही मिला, awareness देखिए, farmer में उतनी HIV हचाहिवी कहा रहा हूँ, HYV और chemical के लिए कम रही, टेक है, अलसो जो land reforms का point मैंने बता है, वो भी add कर लेना इसमें, कि अभी तक वहाँ पे नहीं हो पाया है, यहाँ पे हो गए, government policy अगर आपने देखे, inappropriate government support, institutional उतना नहीं है, farmers away from collection of the required finance, and developing scientific method, historically भी deprived or exploited ही रहे है, Punjab-Ariana में क्यो रहा, infrastructure, industry, subsidy and these, way forward is NG, BG, NAR, second green revolution in national, जो हमारे ये backward region जो है, तो इसमें green revolution अपने लेके आना चाह रहे है, यह अपकर रहेगा second, ठीक है, in eastern and north, north eastern region, ठीक है, उसके लिए हमारा है, second green revolution, इसकी आशकता हमें है, question number 23, हमने देखो, steel वाला देखा दा न, account for the change in special distribution of iron and steel industry in the world, actually world में पूछ रहा है, ठीक हो पहले अलग अलग जगह पर होती थी, ठीक है, जहां पर raw material ज़्यादा मिलता था, industries थी, बाद में raw material के बजाए, आपका market access, ठीक है, technology, इन सब पर ज़्यादा होने लग गया, तो यह shifting होने लग गी, पहले आपका जैसे USA, USSR इन में ज़्यादा था, यूरोप में ज़्यादा था, अब छोटे छोटे बने लग गए, चाइना, इंडिया, जापान यहाँ पर ज़्यादा होने लग गया, तो धीरे धीरे labor की, सारी चीज़ वही रहेंगी, land की availability, capital की availability, labor की availability, market की availability, पहले आपका grow कों कर रहा था, Europe, USA, अब grow कों कर रहा है, India, China, तो वो shift अपने आप हो जाता है, ठीक है, यह रहेगा, आपन इस के बारे में बात करेंगे, देखे, earlier, iron steel industry is located near the mines, required for the production of the steel, but, with the advancement of the transport, network, modern technology, इनकी location जो है, change होई है, देखे, पहले काहने है, जैसे, Asia में, China, India, Russia, Japan, Europe, Germany, France, South America, Brazil, Venezuela, South Africa, Kenya, यहाँ पे है, तो यह किसकी presence से decide होती है, जैसे कि industry, यह shift होगे towards the market, जहाँ पे demand जाद है, जैसे new urban centers, specially China, India के, location, एक transport hub है, towards international harbors, तो जहाँ पे steel produce होता है, उसको export करता है, raw material import किया जाता है, जो industries है, वो जहाँ पे technology अच्छी वहाँ पे बन रही है, the industrial hub, produced steel can be consumed by other industries, जैसे automobile, ham engineering, जहाँ पे यह industry होँगी, वहाँ पे steel वाली भी आएगी, ऐसे land, labor, human resource, new technology, electricity, government policies, import export policy, इन से भी जो हमें support मिल रहा है, उसकी वज़े से यह आपकी जा रही है, ठीक है, question number 26, is it repeated, हमने क्या देखा था, blue economy, वाला आप से सवाल आया था, ocean resources जिसमें आपको बताया ही था, उनी पे हमारा क्यों ज्यादा focus चल रहा है, ठीक है, तो यह भी देखे यही question है, critically evaluate the various resources of the ocean, which can be harnessed to meet the resource crisis in the world, resource crisis तो कुछ भी हो सकता है, resource मतलब food, fuel, minerals, majorly, तो यह सारे चाजह में ocean में मिल रहा है, food in the form of algae, fish and other animals, fuel in the form of oil, natural gas, mineral, poly metallic nodules, exploration, इनको assess करना है, evaluate करना है, कैसे harness किया जा सकता है, बहुत सारे हमारे examples है इसमें, कि हम कर भी रहे है, coastal area में चल रहा है, trolling चल रहा है, aqua culture अपन कर रहे हैं, Bombay High और ocean में exploration कर रहे है, polymetic nodule इनको हम extract कर रहे है with development of the new technology, यह सारे का सारा, और required भी है, क्योंकि land resources हम कर चुके है, और next हमारा इसी में ही चलेगा, ठीक है, resources अपने आगे, food, living, fish, crab, energy वाले, shale, wave, tidal energy, thermal energy, mineral with diamond, sodium chloride, magnesium, ठीक है, calcium carbonate, यह सब भी अपने हो जाएंगे, pearl, issues क्या है, major issues इसमें रहेंगे, जैसे maritime dispute, example दे दो, India, Sri Lanka, China, Japan, EZ का issue, China, Vietnam, Japan area, environmental pollution, और यह सब तो हुई रहा है, great garbage, plastic, ठीक है, dead zones, जो आपने पढ़े थे, वो भी rise हो रहे हैं, because of exploitation, sea floor को damage कर रहे हैं, oil spills हो रहे हैं, marine diversity, बहुँ जादा effect हो रहे है, plastic pollution, microplastics, in every ocean, useful नहीं रहा, तो यह सारे के सारे हमारे इसके impact हो जाएंगे, ठीक है, नहीं, coming to the last question of today, how does, sea weed, sea grass, yes simran, ठीक है, देखे, how does India, its position in economical space, of rising natural resource rich, अफरीका, अफरीका में सब लोग compete कर रहे हैं, हमें वहां से बहुच सारी चीजी मिलेंगे, जैसे लेंड, लेंड पे आप क्या कर सकता, agriculture, fuel, ठीक है, natural gas, oil, sports, transportation, market, very very important, labor, यहां पे भी आके काम कर रहे हैं, वो सारी चीजी, अफरीका तो ग्रो करी रहे है, अफरीका विच विच वन इस continent of dark hope, ठीक है, यह दार्क कॉंटिनेंट, अब क्या है, continent of hope, यह सारी के सारी चीजी हैं, ठीक है, वहां पे हमारे बहुत सारी लोग जा चुके हैं, इंडियन डास्पोर अभी आपका जा रहा है, यह जो हमारे प्रोजेक्ट चलते हैं, इंडिया इंवेस्ट कर रहा है, अफरीका में बहुत जादा, ठीक है, बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स, इंफरस्र्ट्रक्चर डवलप्मेंट के वह भी किये जा रहे हैं, यह सारे के सारी चीजे हैं, इसचीज का, ठीक है, यह सारी सारी चीजे अपनी रहेंगी, तो, specially इस्ती में ही क्यों, इंडिया की क्यों नीड है, क्योंकि चाइना है, नहीं तो वह सारे का सारे लही जाएगा, चाइना अलरेदी बहुत सारे पोट्ड़ डवलप्र कर चुका है, चरने लाए, पर दिखक्यम है थाक है, तु यह सारे की सारे पर नाई लेके Now, लेके, लेके, natural resource rich, geostrategic location of Africa, many of the developed countries that are resource scale, putting up efforts to tap upon the vast resource wealth of Africa, yes, India, making political economical strides to fulfill her interests through the opportunity available in Africa made a significant presence, but still lagging behind USA, China and European Union on general. On a contrary, the number of development are high. जैसे की, Indian diaspora बहुँ ज़्याद है कहां कहां पे, South Africa, Zimbabwe, Kenya, Mauritius, considerable level of Indian entrepreneurship, especially agriculture में इंडिया की ज़्याद है. Agricultural presence of Indians in the library area, economical ties, जैसे की, empirical union, trade union के साथ अपनने कर रखा है, custom duties, other measures, अपनने free trade between India and Africa काफी हाथ तक established कर रखा है, फिर जैसे soft capital के पनन बात करते हैं, जैसे soft power India की बहुत अच्छी है, as compared to other countries, ज्यादा prefer भी करते हैं, हमारा social cultural लगवल लगवल सेम साही हो जाता है, जैसे इंडिया ने में से यो फ्रिकन भी है, ठीक है, the number of social welfare program granting aids, जो इंडिया एक्टेंड करता है हम इंडियन सपोर्ट, यहां से soft power, among the African country, as a result, इंडिया is able to create good images, तो हमारा जैसे BRICS, IPSA, यहां पर भी हम इनके साथ काम कर रहे हैं, ठीक है, बोथ are growing, तो देखें, support each other, FZAC, FZAC क्या है? इंडिया-Africa growth corridor, against BRI, यह हमारे इंडिया-African economical ties कर रहेगा, Indian companies कौन-कौन सी है, जैसे ONGC, Tata Group, इनको आप mention कर सकते हैं, यहां पर आप जो news बगेरा पढ़ेंगे, उससे बहुत सारा input हमें वैसे already मिल जाए, ठीक है, तो, very congratulations, 2014, आपका complete होगे, जो नहीं student है, and those who are, who will be watching this video after some time, like this video, subscribe the channel, so that's all we have to say, and अभी, आप लोगो को कुछ कहना है, कुछ शेयर करना है, तो, बताइए, otherwise, आप एक बार यह देख लेता हूँ, रवी का आए हुआ है, सिम्रन का आए हुआ है, क्या, ठीक है, ये वाल आपने discuss कर लिया था, रवी वाह, इस बार राइडिंग, और जाए अच्छी लग रही है, लेकिए to what extent urban planning और ये, the most, इसमें कैसे लिखा जा रहे है, unique feature of IVC was development of urban centers, which were planned, efficiently implemented, the practice of civilization are still prevalent, जैसे की, grid pattern, yes, material used, brick standard, limestones, drain channel, देखो, इसका फायदा क्या है, जैसे इन्होंने ये अच्छे लिख रखा है, तो एक teacher आराम से देख लेंगा, point देख लेंगा, drainage, sea drains, sewage, transportation और ये बहुत अच्छा हो गया, ठीक है, water conservation, tanks, pond, ये भी आपन यूज़ करें, domestic architecture जैसे की, residential building, rooms, great bath, storage house, ये भी है, food and agriculture में, barley rice, और grainry बगएर आपने कर रखे हैं, ठीक है, फिर pottery, sculpture है, जो आपन store करने के लिए यूज़ करते थे, paracoda bull, seals, dancing girl, religious worship, पशुपती और ये लगवख सारी चीज़ा अपने इसमें लाई सकते हैं, एक conclusion और add कर देते हैं रभी तो और अच्छा हो जाता, इमरं का भी देख लेते हैं, लो एक एक answer तो आप लोगों नहीं लिखा, I'm very happy, both very good, okay, press the bell icon, yes, Ravanda only 3000 Indian people origin, but bike it and several other field dominated in the Africa, okay, this is kind of like a new imperialism, okay, but because of capitalism, free flow, अब को आपको force नहीं कर रहा, but still आप इसमें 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 कर पा रहा है, ठीक है, चलो, ठीक है, ठीक है, ठीक है, रही, good writing को maintain करो, और थोड़ा सा बस input में वही है, और अपने discuss तो अल्रेटी करी लिया है, conclusion हमेशा दे, ठीक है, वेख रोट की तर्म में, example ही दे सकते हैं, ठीक है, जो, अर्याना कही अपने, example देख चंधिकर वन आपने, best example, ठीक है, फिलिंकरते है, next, ठीक है, रहा है, सिम्रण, पत्रियर्की and working, ठीक है, recently, W.E.F. ranked India 135, Global Gender Gap Index, simply it indicates, there is a still gender inequality present, one of the reason is patriarchy, where male consider themselves, more dominant than female, this बिस बदे, very good, आपने पता ही भी ठाद ही बता ही रा प्रमें पूने खी कि भीक था लूई जियो dois, Hm तैटन चीजंड ने से राकल राकलो कर उसा से डिरो इसमे दिसचेखा कर कह 새्या हो पुराऋ हुर से कर दिसचेखागा से बिह ज्म点े को क is फीरो ग्लास में पूरिष क कर कि यह से stereotype they are poor at decision making to impact their position women are more caring nurturing to pink colorization of work pink color jobs ठीक है तो वैसा ही हो रहा है example दे दो यहाँ पर ठीक है nurses receptionist example जरूर दो examples are very important division of labor women having soft skill so there are more jobs in the sector where these skills are required nurses ठीक है यहाँ दे दिये तो ठीक है women are considered as weak passionate and dependent symbolism uh women as self-sacrifying very good ठीक है as pariah then hence woman male has to take whole family objectification commodification for example advertisements ठीक है education system due to lack of gender friendly perpetuates religion patriarchal construction of the social practice was legitimized by religious institution यह भी सही है male authority अपकी maintain रहती है these are some of the reason कि patriarchy impacted middle class working this and taken by government legislature mindset इसकी बज़ाए और जो example हमने schemes के example दिये थे उन schemes के नाम लिखके हम इसमें conclude कर सकते हैं good enough ठीक है अच्छे point लिखे हैं बहुत अच्छा ठीक है तो दोनों के अच्छे answers है keep on writing keep on ठीक है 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 तोड़ा सा tribe करो अभी एक ठीक से structure बनाई जाए answer की ठीक है ठीक है उसके बाद आप focus करें यह हमारा चले तो अब आपन conclude करें हाज के session को good morning hello ठीक है तो now let us start देखें again 2015 इसमें भी अपना mixup सा चल रहा था तो यहां पे भी जो आपके questions थे वो 12.5 ते और वर्ड लिमिट आपकी 200 वर्ड की दी ठीक है तो देखो इन जर्रल अब जब इस तरीके से होता है मालो 20 questions है आपके पास ठीक है और हमारे पास है 180 के आस पास minutes तो आपके पास आते है 9 minutes ठीक है इस 9 minute में अब आप सोचोगे भी मालो location पढ़ेंगे एक minute समझने में लगेगा brainstorming करेंगे तो दो मिनिट तो लग ही जाते हैं तो साथ मिनिट में आपको लगबग लगबग 200 वर्ड लिखने होते हैं approximately 30 words ठीक है पर मिनिट तो ये एक अच्छे खासी speed होती है इसी पे ही आपको काम करना पड़ता है अब इस वाले को time को जब ये दो मिनिट वाला time है इसको अगर आप एक पे लेके आ जाते हो तो it will be good कि भी 30 seconds पे पढ़ा और उसको स्ट्रक्शुराइज किया चलते चलते मेजर एक ब्रीफ जो हम आप बर्ड आई ओवर्यू की जो अपन बात करते हैं तो उस तरीके से स्ट्रक्शुराइज किया and then आपका यहाँ पे आगे अपन प्रसीड करते हैं ठीक है कि भी फिर आप answer लिखना शूरू करो और दूरिं में अगर 15 मारकर है तो उसमें आपको 12 मिनिट्स के असपास मिलते हैं अप्रॉक्सिमेटली ठीक है बुरे एग्जैक्ली नहीं लगबग लगबग 12 मिनिट्स ग्यारा बोल लो ठीक है रवीन गुड़ बॉनिंग नेचर और वैदर इस अलसो ब्यूटिफूल येस बिलकुल अच्छे ही हैं बिलकुल मैं अभी खड़ाई वहाँ एक मिनिट नेचर के चक्कर में पानी किर जाता है ठीक है तो अब हम इसको शुरू करते हैं अपने आज के डिस्कुशन को 2016 सो वी अर गेटिंग क्लोजर एंड क्लोजर 2015 ठीक है 15 एंड 14 देखते हैं आज 14 है तो चलो ठीक है 15 में यह अपन कर लेंगे आज तुम लोग कहोगे तो तीन क्लासेज लेके कल एक छोटा सा ओफ रख लेंगे 15 के नाम का इवनिंग का बाकी आज तीन क्लासेज करके इसको कंप्लीट कर सकते हैं हम if people agree ठीक है चलो देखो question number one ancient civilization in Indian subcontinent differed from those of Egypt, Mesopotamia, Greece in its culture, traditions have been preserved without a breakdown to the present day comment देखो थोड़ा सा मतलब अतीशोक्ती अलंकार हो जाता है हां बट काफी हद तक यह वाली civilizations तो continuous way में सर्वाइव नहीं कर पाई ठीक है बट हमारी कर पाई तो हमें बताना है कि ऐसी क्या चीज़ें थी तो basically you have to talk about जो unique हमारे culture और traditions थे आई वी सी के ancient civilization के that's it ठीक है तो हम इसी बारे में ही बात करेंगे सारी चीज़े आप लिख सकते हैं हमने बहुत सारी चीज़े जितने भी आई वी से में पड़ी हुई है ठीक है सब जो वहां प female उनके बीच में के interaction रहता था वो सारी की सारी चीज़े है अपन इसमें लिखेंगे देखेंगे now introduction ऐसा था हम मानते ही है कि Indian culture एक आपका enduring character है despite major changes and upfill significant threads of the continuity raised throughout the course of the Indian history right up to present day ठीक है so remarkable feature क्या है देखें जैसे along with the continuity आपका changing भी चली रहा है देखो कभी भी society में या फिर anything चेस हम बोलते ही है कि change is the only thing which is constant तो उसके बारे में यह तो रहेगा ही रहेगा now we have to talk about कि वो अगर constant है change तो हो ही रहा है तो continuity भी है तो it goes both ways some features will be constant some features will be new and some features will be modified जो आपके चल रहे है उसे को ही आगे करते हुए ऐसा आपना चलेगा ठीक है so a remarkable feature along with the continuity जैसा कि अपना basic spirit of our culture continued disregarding what becomes irrelevant in the modern ages simple हम बात कर सफेज जैसे love tolerance इनकी ही हम बात करता है हमारे society में तो यह अभी तक basic spirit है चले आ रही है respect ठीक है तो यह जो हम रखते है तो life forms living non living everything ठीक है तो यह हमारे रहेगा ठीक है कुछ जो अभी तक practice किये जा रहे है जैसे worshiping of mother goddess पशुपती nature worship जो पहले भी होती थी आज भी हम करते हैं तो वो भी अपना रहेगा ठीक है यह हमारा है ऐसे ही जैसे वैदिक, बुद्धिस, जैन, many other traditions followed even today, continuity, changing, आप religion के context में बता सकते हैं, practices के context में बता सकते हैं, temple going, ठीक है तो यह सारी की सारी चीज़ें आपकी हो जाएंगी, other than that हम बोल सकते हैं कि there are number of moments, ठीक है, ग्रोन and reforms इनके बारे में हुए हैं, जैसे कि reform moment in the वैदिक religion brought out by जैनिजम and Buddhism 6th century, कि उसी की ही जो problems थी, उन्हीं को ही address करने के लिए हमारे यह दुनों evolve हुए थे, and the religious and the social awakening in 18th century, 19th century, वहाँ से बहुत सारी चीज़ें आपकी change हुई, ठीक है, जो practice, जैसे मालो, ब्रह्मन, छत्रे, वैश, शुद्रा, ठीक है, वहाँ पे, अब जैसे पहले practice करे जात अब हम challenge भी कर रहे है, कुछ बच गये है, कुछ हमने उनको change कर दिया है, article 17 change कर दिया है, ठीक है, but still there are approximately 50% of the villages जहाँ पे, in one form or another, आपका practice भी किया जाता है, ठीक है, a few examples when revolutionary changes are brought about by Indian thought and practices, ठीक है, अब देखो, all these civilization except of India, institutional slavery, India lagged any such exploitative system at large scale, social outcast and untouchable, but even their status was much better than slaves elsewhere, ठीक है, अब आप उनको compel नहीं कर सकते की, तू मेरे लिए काम ही करेगा, slavery is a altogether different kind of institution, ठीक है, bonder, यहाँ पे हाँ, काम कर रहे हैं, because they do not have other means of survival, but if they want to move somewhere else, they can move, ठीक है, they want to marry somebody else, they can, ठीक है, और ऐसे देखा भी जाता है, upper caste, lower caste में marriages भी थी, उन्होंने mention भी कर रखा, eight kind of marriages and all these things, ठीक है, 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 अब यही institution, से हम इनकी बाते कर सकते हैं, जैसे planned civilization अपनी थी, तो वहाँ से भी काफी चीज़े, अपने आज के बारे में बात करें, civarage system, घर, privacy in houses, ठीक है, ठीक है, ठीक है, यह दो-चार feature आप उस तरीके से भी mention कर सकते हैं, ठीक है, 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 ठीक को है, culture and tradition में और जो respect elderly लोगों को हम देते थे, पहले से ही रहती है, ठीक है, age और experience को respect दी जाती है, वो हम आज भी देते है, एक different kind of respect, ठीक है, ठीक है, second, ये art and culture का था, ठीक है, mesolithic rock-cut architecture, rock-cut, ठीक है, not only reflects the cultural life of times, but also reflect the fine aesthetic sense, comparable to the modern painting, critically evaluate this comment, critically evaluate, yes, और some features of, जो में भी आप बात कर सकते है, the point is, अब इसमें सारा जो examples हैं वही आपको देना है, अब हमने देखा था, rock-cut architecture में, जैसे, temples, ठीक है, वैसे, mesolith के बात करेंगे, megalith, जो storms, हमारे आते हैं, mesolith के, ठीक है, अब rock-cut में, अब जो caves हमें मिलती है, jainism, ठीक है, buddhism, इनके जो caves हैं, उनके बारे में आप mention कर सकते हैं, या फिर जो पुराने time पे, जो caves के अंदर, जो paintings बगएरा बनाई जाती है, उनके बारे में आपन mention कर सकते हैं, ठीक है, यह हमारी रहेंगी, अब buddhism, jainism वाली तो, मिलती की नहीं रहेंगी, वो तो modern time period की ही आ जाती है, उसमें, हाँ, इसको अपन compare करेंगे, अपना modern वाले से, ठीक है, देखो, अगें, इस वाले question में, ज़्यादा कुछ लिखने का होता नहीं है, जैसे, हाँ, नर्मदा और वाले जो अपना है, नर्मदा वैली, सोहन वैली, ठीक है, और एक अपनी उत्राकंड की है न, कुन सी caves है, उत्राकंड वाली, जो हमारे mesolithic और इस time period में हम discuss करता है, basically आप पहले तो इस time period की बात करो, कि it, mesolithic art refers to what, uh, central, all arts in the craft created between the end of the paleolithic, जो 10,000 BCE से चले आ रहे, the beginning of the farmer and the neolithic age, so the art of that period mostly created on what man lived, the classical art, यह जो से, क्या मैं देखता था, ठीक है, and the modern art depicted what man thought, यह एक major difference है, जैसे उन्होंने hunting scenes बनाए, ठीक है, society के scenes बनाए, कि भई कैसे societal gatherings होते हैं, animals बनाए, ठीक है, गोड और इन सब के भी बनाए, वहाँ पे भी थोड़ा सा हम बोल सकते हैं, कि जो उनके दिमाग में था, वो भी, but majorly what he depicted, what he, so, ठीक है, earlier art form में, closest to the nature, deep aesthetic sense, अभी, जैसे modern art form है, उसमें nature नहीं, आपके thought processes में, जो भी चीज आ रही है, उसको आप मनाते हैं, explain करते हैं, जो चीज समझ में नहीं आती, उसको ज्यादा पैसे दिये जाते हैं, ठीक है, यह हमारा इसका है, mesolithic sites, they painted social life, sexual activity, childbirth, rearing, burial ceremony, most of the painting depicted nature and the around the man, ठीक है, तो यह हमारा रहेगा, Now, the early modern painting जो है, उसमें हम बोल सकते हैं कि artificial है, ornate है, lagged aesthetic sense, ठीक है, मतलब, aesthetic is like everything seems to be symmetrical, perfect, और समझ में आने वाली चीज, ठीक है, aesthetics को तभी आप appreciate कर पाते हो, ठीक है, modern painting को not everybody can see and appreciate, aesthetic is like, just a beauty, ठीक है, तो उसको कर पाते हैं, symmetry, symmetry is a form of beauty, मतलब, जैसे माना जाता है, कि जैसे हम देख रहते हैं कि what is beautiful or what is not, so it is not about the color or something like that, even in various civilization, ठीक है, वहाँ पे भी some people are considered beautiful, some people are considered not so beautiful, what is the reason behind it, so when, once I was searching about it, I found the symmetry, ठीक है, the symmetry of the face और वो जो चीज़े होती है, that seems to be, मतलब, one of the reason, ठीक है, sharpness, यह universally थोड़ा-थोड़ा माने जाते हैं कि हाँ, यह रहेंगे, ठीक है, तो ऐसे यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं होता है, यहाँ पर समझ ही नहीं आता, ठीक है, जो हमने देखा है, उनके बजार वाले scenes रहते हो थे, ठीक है, या फिर, कालिघाट paintings की हम बात करें, जो मैंने आपको बताया था, ठीक है, जो NCRT में जैसे mention है, आप इनके example डाल सकते हैं, और जो हमारे 19th century modern painters है, राजरवी वर्मा, अमरिता शेरगिल, बंगाल school of painting, नंदलाल बोस, अबिंदर राद बोस, जैसे इन्होंने भारत मात्रा की painting बनाई थी, इतने हाथ थे इसमें, ठीक है, यह चार हाथ है, अलग-अलग में अलग-अलग चीज़े हैं, यह हैं, अल्मोस्ट, अट्मोस्ट रियलिज्म, विजोलिथिक में, यहाँ पर उतना नहीं है, मतलब थोड़ी सी यह भी बत्रे कर सकते हैं, कि हाँ, यहाँ पर वो भी था, एस्थेटिक उतना नहीं है, कि बिल्कुल ही नहीं है, ठीक है, बट पुराने वालों में थोड़ा सा ज़्यादा है, कमपेरेटिबली, ठीक है, यह, कुछ एग्जाम्बल्स देंगे, कुछ तर मिजलिथिक, मुसली इं सेंट्रल इं साउथ, यह, वार रोक्स इन भीमबेट का, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही है, लाकु दरियार, यह, लाकु दरियार इस राइट, उत्राकर्ण, गिव आईडिया वाउट वाउट देंगे, यह आई गये हैं, ठीक है, चलो, बहुद ब गिव में दा अंसर, ठीक है, इस वेरी थॉट प्रोवर्किंग क्षिएं, हाओ डिफरेंट, वोड हाव बीन, अचीवमेंट, ओ इंडियान इंडिपेंदेंट्स, विद आउट महात्मा गांधी, डिस्कॉस, ठीक है, तो किस तरीके से, मतलब महात्मा गांधी के आने से, इंडियान नैशनल मोवेंट में क्या हुआ, वो चीजें का डिफरेंट्ट्टी होती है, आप लोग अंसर करें, I am waiting one minute for this, एंडि मैंने कहा था न, एक गंधी जी पुछे जाते हैं, एक वुमेन पुछे जाती हैं हर बार, पावर्टी, हंगर, कॉमन तीम्स, झाल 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 Okay, without Mahatma Gandhi, India might have been fragmented further, okay, first essay के रहे हैं कि more violent agitation, more extremist tendency, social integrity, विल्कुल, before arrival of the Gandhi, freedom movement restricted to the upper educated, हाँ तो हम इस बारे में भी बात कर सकते हैं, mass movement के बारे में हम बात कर सकते हैं, yes, armed revolutionary movement could have been prominent, डांगी, no movement, भारती, Hindu-Muslim unity, yes, essay, moment video, so these are the common things, देखो, सबसे पहले तो, it is very difficult to say, और we can say, it is very unimaginable thing, कि यार, विना गांदी के Indian national movement कैसा होता, how different would have been the achievement, तो, जैसे, इन्होंने Britishers, क्योंकि without understanding, तो वो काम ही नहीं करते थे, जैसे उन्होंने understand किया, पाया, यार, Britishers के पार, सारी चीज़े बहुत ही जाना है, strong है, तो हमारा violence से तो काम नहीं चलेगा, तो, जो उन्होंने values दी, ठीक है, truth की, non-violence की, ठीक है, वो आज भी हमारी society में बरकरार है और उस टाइम पे भी, society, social integration के लिए उन्होंने काम किया, women, patient, ठीक है, farmers, each and every section of the society, industry, सब को साथ में लेके, चले गांदी जी, untouchability के लिए जो काम हुआ, हो सकता है, ठीक है, जब इतने बड़े stretcher का leader काम करता है, तो, it becomes entirely different thing, but, अगर आपको, इस टाइब को, और कोई leader, ठीक है, में भी हो सकता है, कि गांदी जी नहीं होते है, तो, some other leader would have been doing things in a different way, ठीक है, वो भी हो सकता है, पर, इनके वज़े से, जो हम कह सकता है, कि, we achieved our independence, quite like, जैसे माल लो, 1915 में, अफ्रिका में तो कह रहे रहते हैं, 1915 से लेके, 1945 ही माल लो, 47, तो, 47 में 32 years हो जाते हैं, ठीक है, 32 years के अंदर, he organized various Mars moments, and we achieved independence, what can be, ठीक है, अच्छा कासा है, बाकियों के struggle को देखे, countries के, colonial struggle को, तो वो थोड़ा सा मश्किल है, ठीक है, पिर जैसे इन्होंने पंचायत्स पर बात करी, ठीक है, schedule caste, schedule tribe, अपलिफ्टमेंट के बात करी, और social levels में भी, alcohol, ठीक है, उस पे ये बोलते थे, तो ये सारे के सारी चाहिए, मीटना खाना और ये सुब हो सुब, तो वो सारे के सारी चाहिए, एक अलग ही, ठीक है, ये भी हमारे independence के achievement है, एवन दो partition, partition के time पर थोड़ा सा गटबट रहा पर, other than that, हमने जो political, ठीक है, economical या फिर जैसे social, welfare state की जो हमने बनाया है, ये सारा का सारा, pace, जिस pace पर अपनने independence अचीव करी, these would have been different, the participation would have been different, religious factions would have been different, ठीक है, ये सारा का सारा, ऐसा है ये आपन बात करेंगे, ये आपन आराम से लिख सकते हैं, एक बस खलका सा discussion कर लेते हैं, गांधी जी, general figure, international movement, plays major role of, of attaining the independence, a preacher of non-violence, non-violence, a dominant of Buddha, गांधी, first leader, leader to use, instrument for attainment of Kavaraj, a strong moral force, against mighty British empire, देकि बिपोर गांधी कहा चल रहा है, started by the Congress, एक थिंक मोड था, दो segment बन चुके थे, दो ideology थी, moderate and extremist, गांधी जी ने दोनों को unite किया, first thing, second mode of struggle, गांधी जी ने इसको completely civil disobedience, ठीक है, वो भी चुक चाप, नहीं मानेंगे भाई, कर लो क्या करेंगे, ठीक है, इसको activist mode में लेके आए, तो our Congress getting mainstream popularity, became vanguard of the movement, so Congress का भी transformation किया, जो आज तक चला रहा है, बट अभी क्या हाल थे, that is the different thing, ठीक है, integration, all segment, caste, class, ठीक है, uniform integration, horizontal integration, vertical integration, ठीक है, उपर चले के नीचे थे, और horizontal integration, सब कुछ इना ने किया, leadership quality, not merely a political leader, he was a spiritual figure, young leaders inspired होता थे, Indian muscles के, ठीक है, added full vigor to the fight of independence, everybody respected him, not only in India, outside the India also, but unfortunately, or fortunately, we can say, कि, there are certain sections of the society, those who disagree, that is a fortunate thing, कि disagree, but those who hate also, but that is very unfortunate, कि, मतलब, people can hate a leader like Gandhi, everybody has their own, मतलब, plus and minuses, voices also, किया, या कुछ भी हुआ, for some reason, जो उन्होंने खुद, अपनी books में भी mention किया है, या माना है, है, he wanted to give a lesson through those, uh, incidences, but they were taking entirely wrong way, और उसके वज़े से गड़ बर चल रहा है, ठीक है, यह हमारा, religious unity, खिलाफत movement, connected, तो हम सारे के उसके बारे में बात कर सकते है, है, ideological change, ठीक है, सवराज, इन्होंने complete independence में बना दे, इप, गांदी जी, not have been present, than our nation, more divided in communicable, and caste angle, ठीक है, तो definitely यह सार, positive not पे ही अपन बात कर सकते है, वैसे इसके अलावा अपन ऐसे कि भई, मतलब, even without गांदी जी, हम कह सकते हैं कि time थोड़ा सा हो सकता है, ज्यादा लगता, ठीक है, to understand, एक ऐसा leader evolve करने में, नहीं भी हो सकता है, differently चीज़े होती, ठीक है, और वैसे तो और कोई leader उस type का उस time पे दिखी नहीं रहा है, तो यह सारे चीज़ें हम discuss कर सकते हैं, ठीक है, emancipation सबकर साथ, सबकर का सर, can we write that at India's literacy rate was just 2-3% and Gandhiji taught lower class the meaning of the freedom, definitely डांगी, you can write, ठीक है, it is a very good point, कि भई illiterate masses, ठीक है, पहले तो क्या सोच जाता था, यह यह intellectual freedom, rhythm की बाते कौन करेंगे, समझ में ही नहीं आ रहा, just आपके masters change हो गये है, ठीक है, पहले आप पे caste, upper caste mastery कर रहे है, अब Britishers mastery कर रहे है, kind of I'm just trying to give an example, कि भई, मोटे-मोटे तोर पे उनको समझ नहीं आ रहा, उन तक यह सारे चीज़ें पहुचाना, कि यह, मदलब उन्हें तो यह था कि यह चलो ठीक हा, BMI वाप है, तो वो सारा का सारा angle, घंडी जी नहीं सुंझा है, harmony may not be the method of the protest against colonization, सतेग रहा है, was method which was used in Africa, so it was used similarly by Gandhiji, yes Simran, ठीक है, तो यह सारे की सारे चीज़े रहेंगी, देखिए, अब Gandhiji second time पूछ लिया गया है, this is very very important, जैसे हमने last time क्या देखा था, Gandhiji and Subhash Chandra Bose, ठीक है, दोने एक दूसरे को respect भी कर रहे हैं, but their opinions, तो Gandhi जी की तो UPSC ने बिलकुल ही मिल्लब सवाल बनाने में कसर नहीं छोड़ रखी, देखो, up question number four, Mahalma Gandhi and Dr. Bhim Rao Ambedkar despite having divergent approaches and strategy had a common goal of amelioration of downtrodden elucidate, elucidate मतलब yes, इसको मान ले, बिलकुल ठीक statement है and just try to explain कि कैसे उनकी different approach थी divergent strategies थी but they had common goal, देखो, sociology में जब हम इसको पढ़ते हैं तो मैं इसको आपको एक बार समझाता हूँ, कि exactly what is the reason behind this, देखे, social background, Dr. Bhim Rao Ambedkar different Meher caste, so he was himself belonging to the caste, those who are facing social outcast differentiation, ठीक है, so he had the first hand experience, तो उनका जो agitation strategy approach थी, वो entirely different थी, कि गांदी जी belonging to upper caste उनका उतना नहीं था, ठीक है, तो ये तो untouchability को लेके, specially untouchability को लेके, Bhim Rao Ambedkar was very very against it and कहते थे कि बिलकुल इसको abolish ही कर दिया जाए, बिलकुल खतम ही कर दिया थे, जबकि गांदी जी इसको division of labour के context में लेके, कहते थे कि भई, ये कोई काम गलत काम नहीं है, sanitation, maintaining sanitation, clearing your own dirt और whatever, ठीक है, साफ करना, toilet साफ करना, तू खुद भी करते थे, दूसरों को भी प्रेरित करते थे, ठीक है, ऐसा नहीं है कि उनके दूसरे करना है, ठीक है, तो ये सारी के सारी चीज़े, ये तो काम ही बिलकूल ही गलत है, ऐसा कौन कर सकता है, नहीं कर सकता है, जैसे कि मालो, इस इन देट सिनारियो, गांदी जी स्वाइंट सेम्स मोर बेटर, गंदगी तो होगी, सफाय तो करने पड़ेगी, कौन करे, खुद करे, ये कोई भी ना करे उससे तो, ठीक है, तो फ इसको reform करना चाहते थे, कि as a division of labor तो ये maintain रहे, बट इसको totally abolish करना चाहते थे, structure को ही, Hinduism को भी बाद में उन्होंने reject किया, क्योंकि वो उसको reform नहीं कर पा रहे थे, and then he converted into Buddhism, इनके जो matter थे, जैसे agitate करना चाहते थे, थोड़ा सा strong, ठीक है, educate करना चाहते थे, गांदी जी, more like symbolic ज़्यादा रहता था, मुझे जो लगता है गांदी जी का temple entry, इन्होंने भी करी, भीम्राव बेट करने भी करी, ठीक है, rather than नाम बगेरा चेंज कर दिये, हारी रिजन बोलेंगे, ठीक है, और ये सब उसको, तो इनके अपनी importance है, I am not denying that, ठीक है, but majorly, अब जैसे reservation की बा joint electorate मिले, तो इसमें गांदी जी वाला थोड़ा सा मुझे बैटर लगता है, भीम्राव बेट कर से, ठीक है, तो ये मोटा मोटा है, कि भाई ये rap, but common goal तो यही था, इसको खतम किया जा सके, and after 1947, article 17, Ambedkar जी ने वो करके दिखाया, ठीक है, तो ये हमारा लाएगा, इसको कर लेता है, then I will take the comments, देखे, गांधी आध नमेर कर थोट, though had a common objective of uplifting the downtrodden, they approached with different strategy, both the leader wanted to change the condition of the downtrodden, their approach was different, while गांधी had evolutionary अप्रोच तो इसमें देखे गांदे जी का फेट था वर्णा सिस्टम में इनका नहीं था ठीक है एंपैथिक थे एम एंपैथी तो हरीजन इन्होंने बनाया टेंपल एंटरी रिपोर्मेटिव रिफोर्मेशन पे जाना फोकुस था वर्क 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 इस इंफिरियर क इन्होंने बॉला एक परिवलेशन इन्होंने किया एंड यह बोलते थे जो प्रेस्ट जो है वो स्टेट को अपॉंट करने चाहिए रेदर दें एक प्रिक्लर कास्ट से सेपरे इलेक्टरेट भीए योवाला पॉइंट अपना आ गया है गांधी in favor of decentralization to empower the villages. Ambedgar strongly opposed as he was afraid कि village headman जो assuming more power would further exploit the underprivileged section. ये वाला point आता है कि वह वह वन of the leader prominent leader who opposed वंचाहिदे राज institution वाज आपके Ambedgar and why he did so, ये अपनने देखा common goal, pain और suffering ही करेंगे आज भी वही process चलता आ रहा है चलो. Now taking to the comment, Praveen देखें HCS के सावाल अपनने देख लिए it is not about the level of question it is about the level of answer तो आप अगर UPSC level के answer लिखेंगे, you will be definitely getting more marks than any other people who will be writing common things तो don't ever think about कि किस level के आएंगे even, let us see again simple, अगर question आए, what are the objectives of Chandrayaan 2 तो आप Chandrayaan 2 के बारे में what बताएंगे objectives भी लिखेंगे for example life expectancy in India इसमें सिर्फ इतना लिखने से काम नहीं चलेगा कि life expectancy in India is 69 years why it is so how can we improve it and compare it with 30 years of life expectancy at 1947 तो जब आप ये dimensions लिखेंगे इस वाले में even one marker में तभी आपको एक mark मिलेगा और ये एक एक mark करके आप 70 तक पहुंच पहेंगे और अबाउ 70 ठीक है it is about the answer HCS के question already देखा आप जो आपकी test series रहे है कि उसमें practice करेंगे this is for UPSC student and if you अगर आप चाहते हैं कि भई आप अगर आप Hindi English में अपनी energy लगाना चाहते हैं as compared to this तो आप वहाँ पर भी time दे सकते हैं and optional also ठीक है यहां पर कोई मतला वो नहीं है आप कर सकते हैं अरब से next is यह तो हो गया demanding Gandhi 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 चलो ठीक है Gandhi वाले और यह वाले मैं नहीं ले रहा और कोई है ही नहीं क्योंकि अपनने सारा का सारा देख लिए कुछ important point मिलेगा तो अपन देख लेंगे Gandhi जी was influenced by जयनिजम वायल बीमरा अमबेटकर वास गुर्दिस वेरी गुड दांगी ठीक है अमबेटकर ठीक है Gandhi वास सौफ्ट ऑन वार्ना बट यह स्रोंगले पोस्ट और्गनाजेशन भविस्कृत इतकरनी सभा यह गंदी जी ब्रिंगेंग दर तो पॉलिटिकल स्फियर यह तो होई गया है ठीक है आई धिंक बोर और लेस सारे किशन हो गया है एंड अगें आइम ट्राइंग तो से जैसे माल दो आईटी सिटी इन इंडिया आगया है अब क्या लिखेंग उसमें इसमेंपल्स वाई आई आई इस सिटी इस आग्रोईंग वाट दो प्रॉब्लम्स दे आर फेसिंग एंड वाट दो सॉलिशंग यह प्रॉइस को कोमा कोमा लगा के लिखें उतना एजी लगते हैं सारे किसारे सभाल यू पेसी इस ओल्टोगेदर इडिफेंट इंग वो एक अपन है ठीक है वो तो मैने कहा ही था यू पेसे का सबसे इसी क्शिशन HCS का सबसे tough क्यूश्य, ठीक है, नव लट आज लोग क्यूश्य नम्र 5, इसको आप आराम से कहल सकते हैं, 1935 उसके प्राविजिन बहुत सारे जो हमने Independence of India में लिए, वहाँ से तो experience अपने को मिला ही मिला, ठीक है, अगेन, एक इस टाइब की चीज़ की आप बिना, पॉसिबल नहीं था, 1935 के बिना, पॉसिबल नहीं है, तो वो सारे के सारे चीज़े, अब इसमें मैं डारेक्ली आपको बता ही देता हूँ, क्योंकि इसमें सारा ताइम फिर लगेगा, ठीक है, तो हम सीधा-सीधा, तो हमारे इसमें लिए, इसमें रखेंगे, ठीक है, किना टाइम लिया, दो महिने, गैरा टो यहर, गैरा गैरा महिने, सत्रा, सत्रा दिन, सत्रा दिन, फट्रा दिन, 18 तथेंगे, एक टिन देखेंगे, are to complete its historical task of drafting the constitution, for independent India, during this period, 11 sessions covering 165 days, now देखे, in the absence of 1935 legal document, which could serve as a basis for draft, उनने सो पैथिस एक्ट जो है, अर्लियर कोई लिगल डोगमेंट था अपने पास रानी कॉंसिटेशन जैसा, तो उनने सो पैथिस एक्ट एडराफ्ट, अप्रेहंसिट लिगल डोगमेंट यह था ही गवर्नेंस के लिए ओरडी हम कर रहे रहे हैं, एगभी विवर वाइट फ कि नोन मचेन एडवांसे ठीक है जैसे सेंटर स्टेट रिलेशन तीन आपकी लिस्ट पहले से ही थी यह सारे के सारे हमने इन ही से ही लिये है यह सारे ही बाते हैं इसमें कर सकते हैं 1935 जो है उसने एक स्ट्रॉंग फॉर्मडेशन आपकी प्रोवाइड करी तो हमने करें इसमें अकॉर्डिंग टुद एस्पिरेशन ओफ पीपल इंडिया डेड नोट हैव तस्टार्ट फॉर्म बेगिनिग तो हम कह सकते हैं कि definitely हमें काफी कुछ तो यहां से मसाला मिल ही गया था बाकी मसाला हमने कहां से लिये है मैं इन इन इडिशन हमने जैसे बिटेन युएस आइरिश कनेडियन से लिये ठीक है 19 से पैथिस मैं इडिटेर्ट प्रोविजिंस बिजर्वड इंटेक् बाकी है घ्यौिट क्या में निटेसी नियु यहां लिये इन इनी जैसे लिये बिटेक्श से अएरिशलाग अरिय ले जैसे बि erm आत। NoЙ् comparalism ने मिल है आप दीन हो में प्रोविल में दॉक हो सारे चुछे एडस तो कोपी नहीं करी, ठीक है? Yes, 18 days, final feature, yes, ठीक है? तो यह हमारा हो जाएगा, इसमें तो कुछ जादा है नहीं, आपको समझ में आगा, आपको, easy peasy, ठीक है? Now, let us see, question number six, देखे. Why did industrial revolution first occur in England? Discuss, quality of life of the people there during industrialization, how does it compare with India at present? वहाँ की भी discuss करनी है, at present आपको compare भी करनी है, new NCRT, ठीक है? उनमें ये सारी की सारी चीजे discussed है, there is a chapter, England, उसकी industrial revolution और वहाँ सारी बाते बता रखे हैं, देखो, उसमें सबसे पहले क्यों हुआ, जैसे वहाँ पे, England जो है, जैसे माल लेते हैं, बेजर चीजे, वहाँ पे agriculture, जो revolution है, जैसे machine, जैनी, जैनी, जैनी का नम तो उसका भूल गया है, तो spinning wheel और ये सब उन्हों ने जो इन्वेंट कर लिया था, agriculture revolution हुआ, agriculture revolution से आपके पास आया है, पैसा, अब agriculture में तो उतना invest नहीं कर पारे, देरे देरे फिर आपने industries में लगाना शुरू किया, manufacturing में लगाना शुरू किया, अब जब आपने manufacturing करी, तो आपको profit मिला, profit मिला तो फिर पैसा आया, फिर मजाया, अब England तो छोटू सा है, इसको बाहर जाना पड़ेगा, तो इसने देरे देरे बाहर जाना शुरू किया, तो वहाँ पर गए colonies बनाई, colonialization भी इसी का ही एक reason है, ठीक है, colony बनाई, तो फिर औ और पैसा आया, और पैसा आया, फ्लेंडर भी किया महां से, तो और ज़्यादा इन्होंने इन्वेस्ट किया, इस तरीके से industrialization और sea voyages जो हुई, ठीक है, navigation और इन सब में इनकी जो navy थी, वो बहुत ही अच्छी थी, strong थी, यही एक कारण रहा की, यह colonies भी established कर पाए, तो these are the major thing, ideological point of usage जैसे freedom किये बात करते है, capitalism की जो thinking शुरू से ही चली आ रही थी, उसने भी revolution, industrial revolution, पहले England में आने में help करी, ठीक है, democracy, जो इनकी political structure थी, उसके वज़े से भी यहां पे आई चीज़े, ठीक है, लोगों की बात सुनते थे, citizen का जो concept है, वो इंडिया में नहीं था, even though India was more advanced, ठीक है, और resources भी थे, but वो industrial revolution उतने लेवल पे नहीं लेके आपाए, ठीक है, यह अपन बाते करेंगे, और quality of life तो आपको पता है, pollution और इन सब के वज़े से गर्वट थी, urbanization, plums वहां पे भी थी, filth, सब कुछ था, ठीक है, TB, plague, यह सारी चीज़े थी, और आज यह यह यह अपन कंपेर करेंगे तो, आज हमारी cities में, मतलब वही हालत चल रहे है, को कि यह अपन यह से कंपेर कर सकता है, आज लेके, industrial revolution characterized by changing mode of the production, and relation of production, mode of production, आप machines पे आगे, earlier human, animal labor, it was replaced by machines, hereditary labor by contractual relation, यह यह क्या होता था, जया से माल दो, animal वगेरा से अपन काम करते थे, खुद भी काम करते थे, specially अपन agriculture field बे, ठीक है, कोई चोटमेटा काम किसी के शेर करता था थे, contractual relation, sorry, heritage tree, अचा ताओ, ममा भाई, यह सब आके काम कर रहे है, ठीक है, now you need machines, machines को operate करने वाले, operate को उन करेगा, skilled, skill क्या सबके पास है, no, आपको contract अपन काम करेगा, हाँ, जी करूँगा, ठीक है, industrial revolution started, अब because of the following factors जैसे, पहला, agriculture revolution, जो मैंने आपको बताया है, जैसे उन्होंने consolidate कर दे थे, land holding, new agriculture instrument, जैसे कि iron and steel, block share, ठीक है, एक वो spinning wheel वाला भी रहेगा, increase in the productivity, ensure, जो available raw material और labor है, वो आपका industrial revolution के लिए आ जाए, ठीक है, सारे लोग agriculture करते थे, बट अगर same productivity, जैसे आज अपन बात करते हैं, disguised employment की, तो वो, कि भाई, same productivity, चार की जगा, अगर दो से मिल रही है, अभी यह जो दो free हुए, यह सोचेंगे, कि मैं क्या काम करूँ, तो इन्होंने क्या सोचा, जो भाई, industries बनाते हैं, manufacturing करते हैं, सोचा machines बनी, चोटी-चोटी बनी, बट बनी, तो वहाँ से industry revolution शुरू हुआ, ऐसे ही British mercantilism, इंक्रीज डिमांड अफ दे बिर्टिश गूट, थ्रौट दो वर्ल्ड, rich merchant, accumulated capital, again invested, जो सारा cycle मैंने आपको बताया, आप उस तरीके से भी mention कर सकते हैं, proximity of the iron and steel mines, उसकी वज़े से भी transportation cost वगेरा बच गी तो इन्होंने और जादा किया, और जैसे political factors, कि भी stability अच्छी खासी थी, citizens थे, civil liberties थी, तो thought process उतना ही अच्छा हो जाता, ठीक है, legal protection थी to the landowners, ऐसा नहीं है कि राजा ने आया और चोरा लिया, नहीं, legalities, contractuals, ठीक है, तो ये political factor हुआ, जो कि एक state और citizen के बीच में relation के कारंट, इनमें development में help मिली, social और religious factor, इनकी thinking, liberal, progressive, liberty, equality, fraternity और ESF, ठीक है, under the influence of enlightenment, led to many breakthrough inventions, जैसे की, weaving machine, steam engines, ठीक है, unlike continental Europe, the society was free from social conflict, जितनी stable society, उतना ही ज्यादा chances के भी ग्रो करेंगे, impact on quality of life देगी, positive impact, keep goods आपको मिले, boost मिला, urbanization को, nuclear families, ठीक है, cut rain आया, social mobility हुई, lower से अपपर की तरफ गए, पैसे आया, more emphasis on achieving status, ethical, moral foundation, weak हुई, children को काम करना पड़ता था, येंगेज पे, ठीक है, pollution के आप बात करेंगे, ठीक है, river pollution, वहाँ पे भी वह ज़्यादा था, slums थी, ये सारी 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 चीज़े थी, NCRT में already chapter में सारी चीज़े mention है, compare करेंगे तो देखो, इंडिया, embarked on the journey of the plant industrialization on socialist pattern, comparatively, अगर आप worker का exploitation देखोंगे तो थोड़ा सथ कम है, ठीक है, working class, money labor, social institution, marriage और family, transform हो ही रहे है, rural urban migration, ये भी देखने को मिल रहे है, slums आ रहे है, poor hygiene conditions आ रहे है, pollution आ रहे है, ये कुछ common है, ठीक है, so there are common things which can be compared, there are some different thing, ये हमारा रहेगा, okay, बिलकुल, Indian society capitalism तो शुरू होई गया है, British time से ही, अभी उसको continue करी रहे है, abolition of federalism, paved the way for availability of skilled and semi-skilled worker, बिलकुल से, ठीक है, ये सारी चाज़े हैं, आप mention कर सकते हैं, इसमें good, हमेशा, जब भी point सोचने हैं, तो आपके पास वही जो 4-5 dimensions अपनी होती है, क्या कोई political dimension है, economical dimensions है, social dimension है, cultural dimension है, international dimension है, science and technology की dimension है, क्या कोई historical factor है, क्या कोई geographical factor है, तो मोटे-मोटे तोर पर जब भी factors को आप analyze कर रहे हैं, तो if we say, जैसे, तो आप इसमें आ सकते हैं, जैसे GS paper 1, क्या कोई history का factor है, history ने support किया हो, क्या कोई geography का factor है, location, उस particular country की, या फिर उसमें पूछ रहे हैं, जिससे, ठीक है, क्या कोई social factor है, जो paper 1 की हमारे हो गए, ठीक है, paper 2 से क्या लेंगे, या क्या पोलेटिकल factor है, international relation का क्या factor है, economical क्या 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 है, 3 में क्या लेंगे है अपन śże e, science and track का क्या factor है, ठीक है, environmental क्या क्या factor है, पीपल, लोगों का कोई factor है, institution, administration, legislative, executive, अब जैसे political, legislative, executive, judiciary factors, बाग की अंदर जाके तो आप अलग-अलग चेज़े सोच सकते हैं, broad overview ये रहेगा, ठीक है, question number seven, to what extent can Germany be held responsible for causing the two world wars discussed critically, अब जैको world war one, world war two, दोनों के context में अपने को बाते करनी है, इसको अपन डिरेकली पढ़ी लेते हैं, चेक है, ethical also, yes, ethics वाले को भी आपको add करना है, ethical angle, ठीक है, योग अंदर हम भी कॉम किये हैं, क्या हम भी कर सकते हैं, बिलकुल कर सकते हैं योग अंदर, ठीक है, इंसान जो भी चाहे है, सब कुछ कर सकता है, इसमें कोई doubt नहीं है, ठीक है, it is all about the intention and the right path, देखो, now let me say, देखो, इसको तो directly अपने यही देखेंगा, क्योंकि बहुत सारे fact है, वो मुझे directly recall नहीं होंगे, तो अपने इसको तुरंत ही देख लगता है, basically आपको world war one में Germany का क्या रहा, वो बात करना है, world war two, Germany की defeat हुई, treaty sign करेगी, humiliation किया गया, and that was the main reason, कि जर्मनी में जो nationalism डवलप हुआ, और world war two उससे आई, ठीक है, तो world war one, leading to world war two, link of Germany, और ये सारी के सारी चाज़ा, आपको explain कर दी है, इसी process में, ठीक है, तो आप ये रखेंगे, और किस extent तक आप इसको responsible ठहराएंगे, खोड़ा सा ठहरा सकते हो, बट circumstances की भी responsibility अपने को देखनी पड़ेगी, ठीक है, इस नोट लाइग के सब कुछ अच्छा ही था और जर्मनी ही खराब था, इस लाइग, बाकी देशों ने भी अतना responsibility काम ने किया, league of nation and all these things, तो उसकी वज़े से भी कहीं ने कहीं, गड़बड काफी हुई, तो नव लाइट उस लुक, देखे, the first world war result of the development on the political military front which were taking place after the exit of Bismarck, the new king Kemmer William was young, impatient and his foreign policy divided Europe into two hostile blocks, ठीक है, so there was an end to French isolation, nine alliances आरे थे वर फूम्स बत्वें जैसे, France, Britain, France, Russia and also triple entity, ठीक है, यह हुई है, the immediate reasons were, यह World War I के पीछे तो क्या था, arm race, diplomatic humiliation of Germany during Moroccan crisis, etc, Austria, Hungary, जो है, they wanted war to settle Serbia challenge forever, और यहीं से ही आपकी वो शुरू ही थी, Serbia wanted a war to attract attention of the big power to its Serbian cause, interference of the Germany in the Ottoman Empire to infrastructure development created doubts about the intention of the Germany, फिर यहां से जो शुरू हुआ, उनका जो यह है, देखो, योगंदर, I would request, just please wait for some time, and एक बार, lecture जो है, वो complete हो जाता है, उसके बाद, I will be answering your question, so please wait till 8.30, 8.30 पे lecture complete हो जाएगा, then we will discuss, टिक है, और you can come at 8.30 if you want, अब देखे, Germany defeat हुआ, वर्ड वर वर वन में, force to pay heavy repartations to the victors, severe inflation, depression, टिक है, यह तो इसके वज़े से जर्मिनी ने बहुत सफर किया, तो वहां पे फिर nationalism भी आया, और अलग तरीके का nationalism, टिक है, fascism, तो वो ग्रो किया, treaty of Versalus, यह आपको mention करनी है, economical disasters, German people became very resentful towards the victors of World War I, जैसे कि France, Britain, Germany started the first, the fight against them in lieu of conquering Europe, and gaining the pride back, World War II तो हम कह सकते है कि कही न कहीं, बट इसके पीछी reason majorly यह है, treaty of Versalus, economical disaster, inflation, and इनका resentment, ठीक है, जैसे Hitler defied Versalus, ठीक है, Locarno treaty, by re-militarizing the Rhineland, इनको बोलना सा, military एक particular से ज़्यादा नहीं लिखोगे, इन्होंने बढ़ा ली, encountered little opposition from other European power, पट इस ताइम पर यह चल रहा था, थोड़ा सा opposition, थोड़ा सा allow करो, थोड़ा सा opposition, थोड़ा सा allow करो, क्यों, इन्हें क्या लग रहा था, रश्या ग्रो करेगा, तो एक जर्मनी को उस तरीके से बफर के तरह देखा जा रहा था, बट गढ़ बढ़ ज्यादा होगी, ठीक है यह एंड जर्मनी इटली फॉर्म रॉम बर्ले लेक्सिस, जर्मनी जापान साइंड एंटी कोमेटरियन प्रैक्ट इस और लेट वर्ड वर्ड टू, तो इन्होंने सारोंने मिलके कर ही लिया था, तो इसमें भी अगेन हमारा NCERT आप पढ़ें, और इसमें जो व्ल्ड वार वन, व्ल्ड वार टू कज चैप्टर है, उनको आप देखें, वेरी वेरी इपॉर्डेंट, ठीक है, तो यह हमारा रहेगा, नव आप कमिंग टो relative significance in building national identity, अब यू answer, I want answer from all of you, what four cultural elements would you identify, which you think, कि भई national identity बनाने में उन्होंने help करी है, ठीक है, बताओ, comment, उसके बाद आपने इस question को discuss करते हैं, आगे इन्दे को culture, और cultural identity, और diversity, और identity, national identity, इस type के question बार-बार आ रहे हैं, पहले भी, यह दुबारा से भी आया है, अलग तरीके से, ठीक है, German attendant, Poland, yes, चलो, I am waiting for some time, 20 seconds, आप बताएं, पिर आपन उनकी significance भी देखना है, देखो, Mayor mentioning the point does not suffice, कैसे उसने national identity बनाई, वो भी आपको बता रहे हैं, ठीक है, ठीक है, linguistic, ethnic, religious, racial diversity, absolutely, ठीक है, अब यही रहेंगे हमारे, देखो, सब से बहुत, अब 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 बात कर सकते हैं, Indian society, characterized by coexistence of various diversity, the mutual respect for the diversity, among the people and the state, helped in evolving national identity, आप एक दूसरे को, देखो, language आपको respect करने पड़ेगे, क्योंकि हमने देखा रहा, उसके basis पे reorganization हो रहा था, जब तक आप respect नहीं करेंगे, तो दूसरे में, factions आने के chances ज्यादा रहते हैं, ठीक है, तो वो आपको, आपने करा उसको, आप इसी में, relative significance, जैसे, बाला, कि भाहि, language is a source of culture and diversity as well as unity, contributes to collective identity and even to the conflicts, major languages have regional and dialectical variations, fundamental unity in the idea and the themes expressed in the language and the grammatical structure, आपने respect कियार वो सब किया, जैसे मालो Hindi वाला जो episode चल रहा था, तो इसने build-up करने में, help करे, as a Hindi भी और as a different languages भी, जैसे South India के जो languages है, उन्होंने इसके खिलाफ agitation करके, अपनी उसको भी assert किया, और एक common identity, जब उनको respect मिली तो वो एक common identity की form में भी आया, ठीक है, ऐसे ही ethnic में अगर अपन देखें, article 29, 30 कि वही आपकी जो भी culture है, ठीक है, आपकी religion है, जो भी जिसका preserve, protect करना चाहते हैं वो हमें मिला, इनको दिया गया specially in the context of northeast, ठीक है, Central India या फिर South India, हम बात कर सकते है वो जो एथनी city है, तो हमारे पास rich variety of races, physical feature, complexion different from reason to reason, विडिल 56, विडिल tribes 29, 30, 371 371 क्या है, बताइए, इनके through protections दी गई और इसको एक identity बनाने में help बिली, basically जो भी differences है, उनको आप respect देते हो, protection देते हो, तो वो लेटर होन हमारी national identity में evolve होता है, ठीक है ऐसे ही देखिए, caste भी है caste throughout the India present है, तो उसको positive discrimination की form में reservation दिया गया political mobilization किया गया, untouchability population किया गया, reservation in MP, MLA panchayati raja institutions and all these things, उसने भी help किया, एक national identity की form में ये भी अपन डाल caste भी डाला जा सकता है, ठीक है और religion तो ये तो रहे गई, हम Muslim religion की बात कर लें, Hinduism की बात कर लें, Sikhism की बात कर लें ठीक है, इन्होंने भी और mutual respect और इन सब की वज़े से हमने इनको again अपना यहां पे evolve करने में help करी, ठीक है, जैसे खालिस सां की बात करो, एक अलग nation बनाना चाहते थे, but we contained it, but also respected Sikhism तो उस तरीके से, ठीक है ऐसे ही partition भी हुआ, पर India ने secular तरीके से protect किया, आज हमारी एक national identity है, religion एक personal devotion है, the temporal aspect of the religion related with the group identity and the solidarity is maintained by what? religious ritual and the community belief different religious group differ from each other, respect and the tolerance towards different religion leads to national integration, okay but in spite of these diversity, unity is among the people, associate them as Indian, rather than regional identity, positive note, even court, ठीक है language, religion, family values, mixture of old and new yes, डांगी, बिल्कुल ऐसा ही है ठीक है, एक्चुली यही तो बात हुते है differences, ठीक है, कि बाई, इस four factors are also responsible for division special status 371, नागलेंड and all these things ठीक, मारा श्टाय बुजरात अलग-अलग मैं है, उसमें A, A1 और उसके बाद में बेपन चलंग A, B, C, D, B है हमारे पास, ठीक है तो देखो, divide भी यही करते हैं unite भी यही करते हैं unity in diversity क्यों होता है, diversity है differences है but जब differences को हम respect देते हैं, ठीक, agree to disagree you and me will be very diverse different, but अगर मैं आपको respect देता हूँ, आपके differences को सुनके, अगर मैं hate कर रहा हूँ, that is a wrong thing उसी की वज़े से division होगा पसंद नहीं आएगा, ठाँ differences को recognize कर लो, ठीक है यार तो अपनी जग है मैं अपनी जग है, ठीक है तो वो एक अच्छी चीज़ हाँ, now question number 7, देखिए sorry 9 critically examine whether growing population is the cause of poverty or poverty is the main cause of population बढ़ती है, resource पे demand बढ़ती है, demand बढ़ती है आपको नहीं मिलता वो resource नहीं मिलता तो आप poverty की तरफ जाते हूँ जितनी poverty resource की access comes to a Freddie near Robe education नहीं रहे गी, skill नहीं रहे गी skill नहीं रहे गी तो आपको काम नहीं मिलेगा पैसा नहीं मिलेगा तो पैसा नहीं मिलेगा तो पिर आप सोचोंगे कि कैसे हम और ज्यादा पैसा कमाईद आपको लगेगा जैसे काम करने से मिलता है एक आदमी 10 रुपे लेकर आ रहा है तो चार आदमी हो सकते 40 लेकर है तो पॉपुलेशन ठीक है इलिटरेसी भी रहती है हेल्थ केर अफोर्डेबल नहीं होता ठीक है तो जो मेजर्स वगेरा या फिर उन्हें गुम्रा भी किया जाता है जैसे कि भई स्टर्लाइजेशन वगेरा नहीं करवाते तो यह सारी कि सारी चीज़ इसका एक्जाबल आप दे सकते हैं कि हमारे जो पूर स्टेट्स है विह इस बोथ हर एक दूसरी से करते हैं बट स्टिल देर अधर अधर फेक्टर जो जो पॉपलेशन कंट्रोल में या ग्रोथ में हल्प करते हैं वो से यह एक सब स्ट्रॉक्ट्चर होगी है नव लट अस लोग देखें अ यून एमन राइट कांसल देफान पार्टी अस हमन standard of living, other civil, cultural, economical, political, social rights, UN Human Rights Council के definition आप इसमे डाल सकते हैं, World Bank वाली भी बठाँ, देखो, नौन को लिंक करो, population and poverty, population growth, major region of poverty, कैसे high population, below poverty, illiteracy, poor health care, administrative problem, poor access to resources, low per capita income, यानी poverty, proper awareness, education, contraceptive method, poor lifestyle, high morality, particularly among children, so, high fertility rate, okay, so, overall it is a vicious cycle, eight minute, okay, क्या हो गया है, इस तो कैसे अटाए है, तो, इस अगेन, common-sensical question, यह वाला आपका आ सकता है, है, अच्यास में, ठीक है, perfectly, अब देखे, overall, एक second, मुझे इसको बंदी करना पड़ेगा, मुझे लग रहा है, तो, देखो, अब यह दो ऑई गया, overall, it is a vicious cycle, जिसके बारे में, आपने बात करी, cannot be determined, कि, what is leading to what, देखो, cause and effect, ठीक है, तो, यह सारे के सारे चीज़े, कि वही, कौन किस चीज को cause कर रहा है, उसी से effect हो रहा है, उसी से cause हो रहा है, ठीक है, तो, दोनों, कई बार, होते हैं, consequences में, the focus shall be on the regulation and the control of the, both of the phenomena, explain with the help of latest data, जैसे की, fertility rate, 2.1, हमारा पहुंच गया है, उससे उपर, कुछी states का है, जो, पूर भी है, wave forward क्या रहाएगा, कैसे solve करेंगे, जैसे government policy, DBT आपने transfer किया, पॉर्टी को solution, family planning, अच्छा, family planning में हमारा कौन सी scheme है, बताओ, कौन सा mission है, PV, full form बताइए, इसकी, national social assistance हम दे रहे हैं, society में, social moment करो, self-help group बनाओ, awareness करो, NGO, देखो, अब ये जो keywords हैं आपके, इनके, इनको uses कर पा रहा है, आप, देखो, executive, legislation हम लेके हैं, जिसके आज के time पर बात चल रही है, ठीक है, population control का, legislation to social security, labor codes की बात हो रही है, वो सब, ठीक है, तो poverty को solve करने के लिए भी, population को solve करने के लिए भी, execution हो, बहुत अच्छा, वो help करेगा, ठीक है, ये हमारा रहेगा, and many other things, ठीक है, ये, various examples हो जाएंगे, इस तरीके से बन लाएंगे, high population, increased pressure, this or this, yes, we can say, population poverty sparrow, population increases poverty, poverty increases population, yes, it strains the ability of the government to provide for every citizen, functionalism causes effect and effective cause, can we use social term in GS paper, no, dhangi, don't do that mistake, GS एक बहुत ही common सा पेपर है, social, अपनी optional की knowledge, कोई किसी भी optional का हूँ, मत दिखाना, ठीक है, it will backfire, you may ruse, ठीक है, then, mission परिवार विकास, ठीक है, विकास कहां गया, अफिदेर से विकास का मेसेज नहीं आ रहा, चांद बैठ गया कहा, ठाना बन रही है, विकास, चलो, and now, let us look at the next question, ठीक है, how do you explain, the statistics, that show, sex ratio in tribe, is more favorable to women, than sex ratio in scheduled tribes, basically, मतलब, एक तो आपको इसके बार में, थोड़ा सा पता हो, तो it will help more, जैसे की, overall sex ratio 9.40 है, schedule, उसमें, overall population का है 9.40, schedule tribe का है 9.90, ठीक है, basically sex ratio क्या होता है, females, per thousand males, तो ये दिखाता ही है, कि जितनी हमारी present है, it shows your social development, कि बाई किस level of development पे, आप हो, ठीक है, अब देखो, schedule tribes में क्यों है, how do you explain, अब क्या को historical reasons है, क्योरू से ही, उन्हें फरक नहीं पढ़ रहा था, male है, female है, क्योंकि वो isolated रहते थे, ठीक है, तो कोई ऐसे specific requirement नहीं आ रही थी, कि male child को preference दे जाए, जो, अरियाना पजब जैसे states में देखने को मिल रही थी, ठीक है, ठीक हो, sex ratio वाला मुद्दा जाता था इधर ही चलता है, but now again, जब आपको एक ही बच्चा चाहिए, there are also because of the social structure, people who want male child, Kerala is an example, educated but still sex ratio is declining, because of declining fertility, people are preferring more male child now, ठीक है, तो यह हो जाएगा, अब इसमें देखो जोग्रफी कोई reason है क्या बिलकुल, again उनका जोग्रिफिकल आइसोलेशन, technology की access ही नहीं है, technology में reason हो जाएगा, access ही नहीं है, पता कैसे करें, ठीक है, ethics, ठीक है, उनकी values, equality, यह सब values की बात करेंगे, ठीक है, यह migrate हो चुके है, ठीक है, तेख रहे है, वो schedule tribes पे उतनी नहीं पढ़ी है, they are isolated, यही सारी चीज़ रहेंगी, आप social, political, economical, और यह जो अपन ने बात करेंगे, इस तरीके से बात कर सकते हैं, अब लेट एस सी, देखो, reason behind it, social structure, tribal, never discriminated, matriarchal society भी है, Karo, Kasi, Jain, Tia, Kerala, ठीक है, they do not go for sexual determination, whereas in scheduled caste, discrimination is present, यह देखने को मिलता है, ठीक है, यह है, in absence of any interference, and excess of male mortality, during infancy, also, क्योंकि females, ठीकि female fetus and female infant is biologically stronger, deal की mortality ज्यादा रहती है, ठीक है, comparatively ऐसा देखने में मिलता है, तो जितनी भी females है, be proud of yourself, ठीक है, you are stronger, you are strong, you will be, यह हमारा रहेगा, ठीक है, security aspect, कि भई, आराम से रह रहे हैं, तो इनने कोई दिक्कत होई नहीं, ठीक है, अब हमारे यहां पर देखो, security concerns थे, इननोंने और डावरी जैसे चीज नहीं है, जो हमारी डावरी है यहां पर, उसकी वज़े से भी, पहली चीज तो male preference क्यों हो रही है, वो वाली चीज यहां पर highly, और female preference क्यों नहीं होनी चीज़े, ठीक है, marriage rules जो आपने देखा, यहां पर एक concept होता है, bride price, ठीक है, तो जैसे डावरी देते हैं, वैसे ही female वालों को पैसे देने पड़ते हैं, जैसे अर्यान है मैं आज की ताइम पर खरीद के लिए के आ रहे हैं, that is the different thing, but bride price is like, डावरी given to the female family, आप अपनी बेटी दे दे तो हम आपको इतने पैसे दे देंगे, ठीक है, तो जो rules हैं वो rules है, ठीक है, economical roles, यहां पर कहा है कि economical role male और female का almost equal है, but schedule caste में change हो चुका है, वो बाहर जाकर रहने लग गए हैं, काम करने लग गए हैं, कमाने लग गए हैं, तो females का comparatively role उतना नहीं रहा economically, they are just confined to the houses, उसके वज़े से उतना preference नहीं रहेगा, government का role भी, ठीक है, तो यहां पर जो policies वगएरा बन रही हैं, tribal, जो protection, schedule 5, 6, ठीक है, उसके थुरू जो हमने protection दी, तो government इनको protect कर पाई, तो हमने उनको interfere नहीं किया, तो वो भी, ठीक है, तो अभी भी काफी हद तक, there are many tribes जो अभी भी globalization की जो, effect है, उससे बच्चे हुए हैं, ठीक है, now what is the way forward, health facilities दो, ठीक है, क्योंकि इनके पास वो नहीं है, इनकी life expectancy बढ़ानी है, बेटी पचाओ, सारी चीज़ेंगी, legislation को अच्छे से implement किया जाए, ठीक है, executive, judiciary का role, but इन में से एक आदे की ही बात करो, social moment, NGO, इनकी बात करो, ठीक है, funding की बात करो, funding of the NGO का रिजए, जो इस area में काम कर रही है, ठीक है, various type you can talk about, ESM, North East में है, उनके घर से, एक काम करने वाला member, जा रहा है, तो उनको भी कुछ मिले बिदले में, ठीक है, वैसे हमारे यहां पर, घर पर, जैसे सुनने में आता है, कि, जैसे लड़कियों को शादी के बाद, थोड़ा से ज़्यादा काम करने पड़ता है, घर समालने का, comparatively, ठीक है, comparatively, अब बाहर वाला काम, males देखते हैं, घर वाला काम, females देखते हैं, it is the division of labor, ठीक है, but feelings तो आती है, क्योंकि घर पर, males काम करते हैं नहीं देखते हैं, और बाहर जो काम कर रहा है, वो तो दिखता ही नहीं है, ठीक है, so it's like that, so division of labor तो चली रहा है, so before marriage, what most of the parents do, is like, वो ज़्यादा काम नहीं कर वाते हैं, अपनी बेटियों से, उन्हें लगता है कि, जा के काम कर रालेंगे, but that is a wrong thing, ठीक है, एक बच्पन से ही, मरलब, it is not about male or female, I am saying, बच्पन से ही काम कराना चीए, उसका जो attitude है वो उसी तरीके का डवलब होगा, काम को लेके, काम करने, पैदा किस लिए हो है, काम तो करोगे ही करोगे, ठीक है, वो तो रहे गई, यह सारी कि सारी चीज़ें, ठीक है, the idea behind is, we are giving one of the resources, so we are to, ठीक ठीक समझ रहे हैं सारी चीज़ें, बट वो जो आदमी जा रहा है, उसका भी तो वहाँ पर फिर खर्चा पानी कोन करेगा, वो करेंगे न, तो वो भी तो चीए, अब दूसरे तरीके से, हम आपका एक मेंबर ले रहे हैं, ठीक है, तो वो भी चले गए, कि यार, बट ले रहे हैं तो इसका खर्चा पानी कोन देगा, तुम दो, on a funny note, ठीक है, दखे, I don't, जिस टाइम पर सोसाइटी में ये चीज़े चल रही थी, उस टाइम पर they had their relevance, ठीक है, it was not like कि कोई चीज़ बिना relevance के शुरू हो जाती है, देखे, हमारे पास क्या था, कि हमने जो social structure बना रखी थी, it was a very beautifully knit social structure, कैसे, देखो, male जो है, वो parents का ध्यान रखता है, throughout the life, क्यों, क्योंकि parents, उसको inheritance जो है, वो parents के तुरू चलती थी, खादी तो होगी, अब इस जो marriage वाले institution को stable करने के लिए, इसको कैसे stable किया जाए, आप खुद सोच के देखो, देखो, अभी थोड़ा सा थोड़ा प्रोसेस अपने चलाओ, एक marriage institution जिसमें एक male है, एक female है, male की family है इधर, female की family है इधर, क्या सारे मिलकर रह सकता है, नहीं, अगर मालोग male को इधर भेज़ दिया, हो सकता है, ये भी एक काम हो सकता है, कि males को इधर भेज़ दिया, तो ये जो female है, वो अपनी सारी की सारी family की देखवाल कर रही है, यानि, आप female की family में जाकर रहे, और female वाले को आप देख रहे हो, अब इधर जो है, इधर जो female है, तो वो अपनी family की देखवाल करेगी, क्योंकि वो भी किसी male को बैके लेके लेके आएगी, the same thing, अब जो अपनी पूरी family की parents की देखवाल कर रहे है, क्या उसको resources चाहिए, बिल्कुल चाहिए, तो उसको resources कहां से मिलेंगे, inheritance के थुरू, वो मिल गए, तो वो अपनी पूरी family की देखवाल कर रहे है, अब जिससे आप शादी करके गए हो, वो भी तो एक male ही है, उसको भी तो resources inheritance में मिले हैं, और उसको जो resources मिले हैं, वो आपके नहीं है, वो है, तो ये जो सारा system है, ये stability के लिए था, कि भी जो females जा रही है, male जाओ female जाओ does not matter, जिसवे side जा रही है, एक side inheritance रखो, male को inheritance दे रहे हो, तो male को inheritance देओ, अब सारी responsibility male side की, आप शादी करके ले के आ रहे हो, female वहीं आके रहेगी, बट अगर female को दे रहे हो, तो male आके रहेगा, घर जमाई वाला concept, तो आप इसको भी रखो, ये दोनों चिज़े stability के लिए help करती है, ठीक है, बट हुआ क्या, कि after, अब जो societal changes हुए, individualism और ये सब वो सब, ठीक है, पहले हम collective way में रहते थे, आराम से रहते थे, खुश रहते थे, ठीक है, बट अभी individualism जारा ग्रो किया, females जो है, they wanted कि हमें थोड़ा सा और freedom मिले, ठीक है, and they also wanted कि हम भी equal child है, तो वो सब बट उसकी वज़े से, जो disturbances आ रहे हैं, disabled society में, that are also quite, वो तो शादी करके चलीगी, अब वो inheritance में अगर अपना हिस्सा मांग रही है, अब होता क्या है, कि inheritance male को दे दी, तो female को एक gift दिया जाता था, शादी के टाइम पर, अच्छा खासा, कि भी आप अपने घर जा रहे हो, कि आपको भी एक हम इस्सा दे रहे हैं, प्रोपर्टी का, जो आप अपने घर लेके जा सकते हो, आपको घर बसाने में help करेगा, क्योंकि आपका जो male partner है, उसके पास already उसकी inheritance है, यहाँ वाले जो male हैं, आपके भाई हैं, उनके पास कुछ भी नहीं है, युसरों को support तो करते हैं, that is a different thing, बट अब यही सारी चीज़ है, ठीक है, मतलब एक type inheritance, एक type की preference, अगर male को inheritance मिल रहा है, तो definitely male preference हुई, बट इन्होंने यह नहीं सोचा, कि male preference रख रहा है, इनको शादी किस से गढ़ आओगे, वो गढ़ बढ़ होने लग गई, ठीक है, तो इसलिए फिर दूसरा आ गया, मोटे मोटे तोर पर मैं आपको यह समझाना चाहरा हूँ, कि डॉबरी वाज नोट बैड इन्स्टिटिशन औल टुगैदर, सिंस जब वो स्टार्ट हुआ, बट लेटर ओन जब सुसाइटी में चेंजिस होते हैं, इसलिए आज के टाइम पर हम इसको चैलेंज करते हैं, अब देखो, पहले क्योंकि घर पे काम करते थे और अलग-अलग स्ट्रक्चर था, मेल बाहर काम करता था, अब दोनों equally काम कर रहे हैं, जब भी इक्वल काम कर रहे हैं, इक्वल एजुकेटेड हो, वोट इस पॉइंट ओफ डोरी, आप रहेंगे, आप घर को समालेंगे, आप इस तरफ हैं, तो इधर भी आप वहीं होने लगें, सिमेट्रिकल फैमिली अर कमेंग इंटू पिक्चर, सिमेट्रिकल फैमिली मतलब, कि दोनों में इक्वल पावर इक्वल रहेगी, अब डिसिजन में भी लग बराबर रहते हैं, उनका कंसेंट भी लिया जाता है, बोले जाता है, समझा जाता है, पहले ऐसा नहीं होता था, फिमेल्स घर के डिसिजन्स लेती थी, उसमें मेल का कोई इंटरफेरेंस नहीं होता था, ठीक है, क्या बनाना है, कैसे बनाना है, घर का दियान रखना है, बच्चों का दियान रखना है, मेल डिड नोट इंटरफेर मच, बाहर के डिसिजन्स मेल लेता था, females के interference नहीं होता था ठीक है तो यह सारी चीज़ें हमारी इस तरीके से थी खोटा सा मैं एक्स्प्लेइन कर दिया है चलो Now, coming to the question number 11, देखे discuss the change in the trend of the labor migration within and outside India in the last four decades यह actually क्या है कि बहुत सारे articles आते रहते हैं, report और यह सब यहाँ पर दिखाया गया था कि इंडिया में कैसे migration pattern change हो रहे है UP से मारास्था, केरला, विहार, within the countries migration, within the cities जो migration है IT software, एक तो urban-urban migration, rural-urban migration, rural-rural migration, rural-rural किसलिए, marriage के context में, ठीक है, तो यह हमें change के बारे में बताना है एक तो इंडिया के अंदर अंदर और एक इंडिया के बाहर तो इसको आपन देख लेते हैं migration refers to, simple आप explain कर सकते हैं कि movement of the people, like animal and the bird आपको article 19 and 21, 19 आपको within the India घुमने की आजादी देता है 21 आपको outside the India घुमने की आजादी देता है now let us see trade of migration within India ठीक है अब विदिन इंडिया अगर आपन देखेंगे first interstate migration east to west जैसे eastern part से यूपी भिहार उडी से बंगाल से हमारे कहां आ आ रहे हैं महारास्ट गुजरात तमिलाडू क्योंकि एक regular phenomenon है employment opportunity, regional, initially महारास्ट गुजरात कलकता favorite destination होते थे बट जैसे कलकता की industries कम हुई during communist green revolution आया तो पंजाब डैली इंडिस्ट्रिल ग्रोथ हुई पंजाब डैली हर्याना में तो लोग कहां आने लगे NCR डैली पंजाब अब major destination हो गया है एक major change यह देखने को मिल रहा है एक है short term temporary migration भी होता है जैसे green revolution वाले एरिया में construction sector में जब भी आपको requirement है आप आओ काम करो और चले जाओ female migration gender में ठीक है it surpassed the male migration rate in both rural and urban area क्योंकि अब female participation in employment बढ़ गया है और female में पहले जो main reason रहता था वो था marriage the reason behind migration but now employment also अब दो-दो reason है वो और ज्यादा काम करेंगे ठीक है यह हमारा हो जाएगा तो यह है आउटसाइड इंडिया देखो पहले सिर्फ USA में ही जाते थे ज्यादा तर अब और भी country में migration हो रहा है मारा अपरिका में भी आपको migration देखने को मिल रहा है Australia Canada ठीक है तो यह पहले UK यूएस ज्यादा जाते थे यह एक major trained है Gulf region में नहीं जाते थे अब ज्यादा ज जा रहे है major migration तो यह आप बात कर सकते हैं तो आप थोटा से west और developed के बारे में बता रहेंगे international migration इंडिया US UK Canada जा रहा था continued for a long time but rate जो है increased after globalization number of Indian immigrating to these nations increased especially after 1991 Middle East oil prices 73-74 में जो बड़े उसके बाद इन्हें explore करना था तो semi-skilled और unskilled worker चीए थे तो जो लेबर्स है South Arabia UAE में जाने लगे more than 60% of the viker आपके कहां के हैं India Kerala Tamil Nadu, Andra, Punjab यह dominate करने Middle East को ठीक है Immigration from India in the recent year, Phenomela increased to Malaysia also, international migrant bisexual also nearly equal आपके चल रहा है पहरे females उतनी नहीं होती थी अब equal चल रहा है ठीक है तो एक तो region के specific आप बात कर सकते हैं क्या-क्या changes हो रहे है within the state or outside the state एक चोटा सा डाइग्राम भी बना सकते हो, टाइम है तो ठेक है बखी इतना हैं लास्ट फॉर डिकेड या निए उनीसो सुसुत्र के असपास क्या स्पास क्या चल रहे था साथ क्या चल रहें हैं समझ में आ रहे हैं पील ठीक चल रहे है सेशन ठीक चल रहा है प्लीज टेल अगंग है अग माइग्रेशन इन दिकोविट टाइम और उस त्रेंब फे देखों फुराद से वह बोल सकते हैं जो माइग्रेशन की वैज़े से , specially जो हमारे उसमें रहते हैं तो उनको थोड़ा सो जदा फेज करना पडता हैised, Lower class वाले में जदा फेज करना पडते हैं ٹट Helpman ती कि हमारा रहएगा ओके, Thank You Bharti And Bharti And Bharti Payper 1 देखो, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे, उतना ही ज़्यादा एजी लगेगा, ठेक है, पेशली, पेपर टू और थ्री में थोड़ा सा ज़्यादा रहता है, जहां पर किश्ण समझने में प्रॉबलम आती है, हलकी भूलकी, सहीरी कर रखी होती है, तो समझ में आ जाता है, ठेक है, डिके, डिसकस, पॉस्टिव और नेगेटिव एफेक्ट ऑफ ग्लोबलाजिजेशन और वुबन, ठेक है, यहां पर अलग-अलग चीज़ें के बारे में बात करेंगे, ट्रिनिटी, मैट्रिक्स, हमारे ट्रिनिटी, डांगी जैसे फ्लो के लिए सिंपल है की राइट आंसर्स, ठेक है, मैंने टेलेग्राम गुरूप डाल रखा है, शेयर यूर आंसर्स देर, आई विल चेक यूर आंसर्स, एंड सी की बाइक महां पर क्या कुछ इंपूट आंपूट दिया जा सकते, इसमें कुछ नहीं है, अब इसमें सिर्फ इसको डिवाइड कर दो, प्वालेटिकल, एकोनॉमिकल, सोशल, कुल्च्रल, पार्टिस्पेशन, पॉब्लिक स्पेस, ठीक है, तो all these things, patriarchy, ठीक है, यह सारा का सारा, तो यहां पर positive, बहुत सारी चीज़े है, negative भी चल रही है कुछ तो, globalization के कारण, तो दोनों ही बाते करेंगे, यह आप आराम से कर सकते हैं, but let us discuss, globalization का है, moment of the organization, ideas, discourses and the people across the transnational boundaries, जैकि positive impact, jobs, ज्यादा करेट हुई, which resulted in rise not only for the working men, but also women, new jobs, new opportunity, higher pay, more confidence, independence, but wage, अभी भी उतनी नहीं मिलती, low मिलती है, pink collar jobs है, तो यह negative impact भी रहा, ठीक है, higher pay can also promote equality between the society, ऐसे link भी कर सकते है, ठीक है, तो क्या हुआ, कि इनकी जो struggle चल रहा था, वो थोड़ा सा कम हुआ, ठीक है, and globalization, जैसे कि, has the power to approve the traditional treatment, towards the women to afford them, as equal stance in the society, अले उतना नहीं होता था, ठीक है, they have developed entrepreneurial capabilities, आज के ताइम पर आप देखेंगे, बहुत सारे entrepreneurship में, moms आ रही है, mom बतलब, जैसे females आ रही है, ठीक है, अलग अलग में, तो इनके अंदर confidence आया, equality आया, education, has penetrated deep, उसके भी benefits में लए, ठीक है, social political में, इसमें major league, political participation बढ़ा है क्या, yes, ठीक है, MP, MLA's, protest, movement बढ़े है, globalization के कारण, they are more right assertive, ठीक है, तो यह सारी बात्य अपन कर सकते है, social cultural equality बढ़ी है, ठीक है, justice, इनने मिल रहा है, आज के टाइम पर ज्यादा comparatively, सुन रहे हैं, more, able to listen, listen क्या कहेंगे इनको, make their voices heard, ठीक है, अब देको negative impact क्या है, देखें, globalization के वजए से, एक तो इनको jobs जो है, वो limited मिली है, ठीक है, pink collar वाली, सबसे जल्दी जो fire होती है, वो women होती है, ठीक है, work place जो conditions है, condition of work place, वो भी इतनी अच्छी नहीं है, ठीक है, work place पे भी, इनको जो crime और वो से face करना पड़ता है, पेट्रियार्की, sexual harassment, वो एक negative point है, ठीक है, night shift वगरा में गरबट होती है, वो एक point है, ठीक है, और क्या negative impact हो सकते हैं, जैसे politics में, participation बड़ा है, बट power अभी भी husband के पास है, ठीक है, यह आप बोल सकते हो, अल्सो, यह सारी की सारी चीजह हों की, public patriarchy, ठीक है, dual burden, एवन दो काम करने लगे हैं, बट का काम भी यह कर रही है, तो basically काम ही बढ़ गया है, ठीक है, यह globalization का negative impact, ठीक है, competition बहुत है, uncertainties बहुत है, mental tension, social relationship strain हो रही है, psychological problems, chronic fatigue, depression, commonly, increasing day by day, ठीक है, S E Z, E P Z are breeding grounds for the women exploitation, no labor laws, these don't prefer hire women, because more docile, more productive, exploitation भी जाद होता है, ठीक है, global technology led to technological advancement, job of law, जैसे handloom industry, जैसे में बहुत है, women अखती थी, उनका भी loss हुआ, patriarchal society है, double stress, professional में भी देखने को मिलता है, personal में भी देखने को मिलता है, glass ceiling, rise of the call center, night jobs, sexual harassment, sexual harassment is a common thing, 96% of the women employed in the unorganized sector, so they have no social security, no job guarantee, physical mental health पर pressure पढ़ रहा है, biology, reproductive role भी प्ले करना पढ़ रहा है, जोब लोज भी हो जाता है, बाद में experience कतम हो जाता है, तो उनको फिर market में जोब भी नहीं मिलती, यह सब, ठीक है, first woman, CJ justice, Nagaradana, ठीक है, अभी अगर अगर आपन देखे, participation of women in judiciary, very low, parliament, very low, civil services, only 10% women, IITs, only 10% women, doctor में तो फिर भी है, nurses में ज्यादा है, चलो, ठीक है, now, देखे, question number 13, debate the issue, whether and how contemporary moments, for assertion of Dalit identity, work towards annihilation of caste, देखो, किन की बात चल रही है, पहले तो अपन थोड़ा से brief overview देखे, बात कर लेंगा, अभी अपनने काफी कुछ पढ़ी ही लिया, contemporary Dalit moment, जैसे आपने देखा, भीम आर्मी, तो यह है, political empowerment के लिए, reservation, political mobilization, also, capitalism, stand up India, तो यह किसमें, empower कर रहा है, economically empower, ऐसे ही, there are many moments, जो आपके social empowerment के लिए चलते रहते हैं, ठीक है, यह सब भी, जैसे भीमार में भी चलाते हैं, social, temple entry, public access, इन सब के लिए भी चलता रहता है, होता रहता है, ठीक है, उसके against, अवाजे उठती ही रहती हैं, बार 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 बार, तो यह सारे की सारे चीज़ें, कहीं न कहीं, देखो, क्या यह annihilation कर रहे हैं, कास का, कुछ हद तक, yes, इनको empower कर रहे हैं, but on the other hand, यह इसको strong भी बना रहे हैं, identity को, दलित identity को strong भी बना रहे हैं, ठीक है, आप identify कर रहे हो, as a दलित, आप mobilize कर रहे हो, as a दलित, आपके पास capital आ रहे है, as a दलित, तो देको promote करने के लिए तो किया गया, इसमें रूरल, अर्बन में बात करेंगे, अर्बन में identity उतनी strong नहीं है, रूरल में थोड़ी से ज़्यादा है, and it will take time, energy, effort, थोड़ा थोड़ा देरे-देरे हो जाएगे, इस तरीके से अपन बात करेंगे, ठीक है, देखें, अनुबह, गुद मॉर्णिंग, सबसे पहले, के बारे में बता है, कि पर इट इस अ क्लोज सिस्टम और फैरार्की अर्रेंजमेंट, सेग्मेंटल दिविजिन, एंटगायमी, उंटचिबिटी जो आपन ने बताया था पहले, अनुदूदेट, चाराइको ने ने आपन देखेंगे, कि सने अनुदूरायास करी, रचुदू भीम राभ अमेर्का, दूलत का मतलब था अपरेस्ट, ब्रोकन, नौन आई शुद्रा, So, the term Dalit become a political identity, जैसे जैसे अफरिकन अमरिकन in the United States moved away from the use of the term Negro, to use the term black or Afriko-American, Dalits today use the term Dalit as the belief, it is more than being broken, it is an identity born of struggle and assertion, so क्या ये इनकी identity को काम कर पाएंगे, जादा कर पाएंगे, जादा कर पाएंगे, more receptive हो रहा है, more identity moments, जैसे कि हमारे Dalit consciousness strong होती जा रही है, political awareness होती जा रही है, collective identity का notion आता जा रहा है, among the diverse Dalit communities, so the identity resulting into positive discrimination, affirmative action, जैसे कि reservation is the only reason why the caste identity is recorded and maintained by the government, government भी काम करे, today the identity pervaded so deep, even in the case of non-discrimination, identity is highlighted, leading to further stranding of the system, for example, media reporting incident as religious and the caste identity, and also there are negative examples also, जहां पर इसा इडिटिटिटी का misuse भी किया जा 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 रही है, सिकित, ST ST Act, we see many incident, incidences ठीक है, वो भी आपको देखना है, मदलब कहीं न कहीं यह identity और ज्यादा असर्टिव होती जा रही है, इसके positive भी बहुत सारी चीज़ए है, कुछ negative भी है, जो आदमी फियर में रहा है, उसके लिए एक different scenario होता है, हमारे लिए कहना एक easy चीज़ होती है, तो आज भी अगर अपन देखें तो जो schedule caste है, they are in really really poor condition, economically poor, they do not have the resources, अभी maybe education system में, I do feel, कि भी जो affordable education होई है, they are able to compete, they are able to fight, but not on equal footing still, तेक है, देखो क्योंकि जो gaps होते हैं, ठीक है gaps तो रहेंगे, वह और जो gap है, वही differences create कराते हैं, जैसे माल लो आज के time पर content available है सबके पास, ठीक है, but guidance, जिसको अपन बोलते हैं, जैसे mentorship, अब mentorship जो है वो आपकी costly हो गई है, पहले यह चीज costly थी, content costly था, मैं example दे रहा हूँ, जैसे अपन civil services के त्यारी कर रहे हैं, उसी का ही, mentorship costly होगी है, अब यह जो चीज costly होगी है, क्योंकि जो अच्छा mentor है, वो मिलना मश्किल है, वो जब आपको guide करेगा, तो आप easily qualify कर जाते हो, अब जिसके पास पैसे हैं, वो mentorship लेके qualify कर रहे हैं, उनको content पर नहीं करना, content हर जगे available है, तो यहाँ पर एक फाइदा इससे हो जाता है, पर अब एक mentor है, वो limited number of student को ही mentor कर सकता है, ठीक है, यहाँ पर यह भी चीज आएगी, बट एक अलग तरीके से पर इससे कम से कम यह तो हो है कि जो खुद, एक direction, जो common direction, देखे, 90-95% चीज़ें, आपको पता है, ठीक है, जो gap रह जाता है, 5-10% का, उसके लिए आपको help की जरुरत होती है, ठीक है, यह सारी चीज़ें चलती है, जो खुद से, इस 5-10% gap को fill up कर लेते हैं, they will get selected, ठीक है, तुदे की major में, attitudinal changes, educational awareness अपने को चाहिए, और यह सारी, common change, done, put up पी चलो, misuse during elections, yes, annihilation of class, उसका mention कर सकते हैं, बिल्कुल, बिल्कुल बारती, ठीक है, Now coming to the question number 14, speed ठीक चल रही है, speed slow है क्या, कही देर बोलते बोलते थोड़ा से लगने लग जाता है, मुझे, Question क्या है, Explain the factor responsible for the origin of ocean current, इसे पहले भी आया था, अपने देखा, How do they influence regional climate, fishing, navigation, तीनों के बारे में बात कर सकते हो, ठीक है, देखो, ocean current, factor कौन responsible होगे इसको, current की moment के लिए, आपका wind, temperature, humidity, coastal line जो है, वो भी responsible होगी, ठीक है, Slow, ठीक है, तो थोड़ा सा fast कर लेते हैं, मुझे भी लग रहा था, ठीक है, अब क्या है कि समझाने के चक्कर में, आरम आरम से समझाने के चकर में slow हो जाती है, अब आप एक्स्प्लेन करेंगे, भई, ocean currents क्या है, क्या चल रहा है, उससे साब से, अब देखे, simple से बता दो कि general moment of the mass of water in a definite direction, या तो हम कहां से कहां जाएंगे, polar से इधर जाएंगे, दर से इधर जाएंगे, तो वो depend करेंगे temperature पे, ठीक है, for the ocean current, steams made up of horizontal and the vertical component of the circulation of the water of ocean, ठीक है, उपर भी जा रहा है, और नीचे भी चल रहा है, इस तरीके से, कौन-कौन से factor responsible है, देखो, number one, pressure gradient, ठीक है, high pressure, low pressure, ये तो अपना चलता ही है, आप move करते है, high pressure to low pressure, wind, wind भी आपकी moment में help करते है, coriolist force, ये भी आपको deflect करता है, अच्छा, ये बताइए, northern hemisphere में coriolist force, आपको right side deflect करेंगे है, left side, बताओ, जैसे water की density और salinity, इस से भी अपनने link किया था, वो नीचे जाएगा, moment करेगा, post line की shape, ऐसे है तो ऐसे ऐसे moment होगी, current modification factor, including configuration and relief, ठीक है, ocean का सब चीज़े influence कर रही है, now देखो, कैसे अलग-अलग जगे पे हमारा जैसे regional climate, क्योंकि जो cold current है, उसकी वज़े से जैसे desert बनते हैं, ठीक है, hot current है, उसकी वज़े से आपका low pressure area बनेगा, moment of window होगी, fishing, cold और hot जहां पर मिलते हैं, fishing ground बनते हैं, जैसे आपने क्या देखा था, जैसे तीन-चार एक्जामपल है, जापान, Canada, ठीक है, newfound island, बाया बलंका, ये सब, navigation में कैसे करते हैं, current के साथ साथ चलके आप easily navigate कर सकते हो, these kind of things, ठीक है, अब देखें influence, cold current, presence of peru current, तो यहां पर ph phytoplanktons, fish catch, अच्छी हो जाती है, on the west coast of South Africa, warm current, जैसे east Australia में, temperature आपका बढ़ता है, तो tropical cyclones आते है, because of low pressure conditions, तो दोनों आपने देख लिए, also, fog आता है, हाँ, hot और cold जहां पर मिलती है, fishing ground, good, but fog generate होता है, तो fog से navigation पर effect पड़ेगा, ठीक है, ये सारी चीजे, बड़े-बड़ आइसबर्ग है, cold current इनको लेकर आती है, damage कर देते हैं, जैसे labrador, flatland current इनको लेकर आते हैं, diagram आपको बनाना ही, बनाना पड़ेगा, very, very important, ठीक है, तो हम subheadings में यही रखेंगे, और इसको अपने और भी points में आपको बता रही है, desert वाला, fishing वाला, fog वाला होई गया है, ठीक ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक हो, north में आपका right side होता है, right side deflection, south में left, ठीक है, good, now, coming to the next one, ठीक है, Mumbai, Delhi, Kolkata, are the three mega cities, but the air pollution is much more serious problem in Delhi compared to, why, because of location, number one, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, क्या history एक रीजन हो सकता है, भई, historically, Delhi एक बड़ी city रही है, as compared to, Capital रहा है, लोग ज़्यादा रहा है, Pollution ज़्यादा रहा है, Geography, उसकी Location, Continentality, Delhi और कलकत्ता Coastal है, Bridge चलती रहती है, Cleaning चलती रहती है, दिली में हो पाता है कि No, थेक है, फिर Population, Population Density, Industries, ज़्यादा है, Slums, यह पंजाब, हरियाना, Agriculture, Stubble Burning, Winter, प्यार तेरा दिल्ली की सर्दी, यादव हो गाना, ठीक है, तो ऐसे ही, दिल्ली की सर्दी जो पढ़ती है, उनमें Winter, Tag Nation, तो तुरंत हमारा दिवाली के बाद यह सब होता है, ठीक है, यह सारे एक्जाम्पल अपने इसमें देह सकते हैं, देखे, Pollution Problems, प्राप्रेटिबली कंचेटा ज्यादा क्लीन मिलते हैं, ठीक है, वेरियस फेक्टर क्या है, ट्रेफल बानिंग, नोस कोस्तल, लोकेशन, हायर वीकुलिल कंजेक्शन, हायर पोपॉपलेशन देंसिटी, कोल्ड विंटर, ट्राफिक, वेफर रोड क्या रहेगा, हम कर रहे हैं but electrification is like shifting the population location pollution location ठीक है awareness आप लोगों में लेकर आओ campaigns वगेरा कर रहे हैं ठीक है कि भई बत्ती चालू engine बंद old even rule अच्छा example है strict implementation punish करो apps बनाओ ठीक है carpooling जो आज के आपने चल रहे हैं ठीक है आप इसमें ये भी डाल सकतो big data जो हमें Google lunar in sub ketheru मिल मेला है manage the traffic manage the pollution manage the industries ठीक है ठीक है ठीक है these kind of thing just say KMP one of the major example Haryana बही वामरा बन रहे ठीक है तुही है सार का सार sì temperature traffic investment good question number sixteen Ttego india is well undoing with freshwater resources yes particularly examine while it still suffer water scarcity and demand हमारे पास fresh water resources but can you are you managing them good enough management, logon ka attitude waste करने से related और economical reason क्या हूई हुआ है growing country, we need more water, so scarcity, demand बहुँ जादा है, interstate disputes, इसकी वज़े से भी scarcity रहती है, ठीक है, manage नहीं कर पा रहे हो, northeast, plenty of water, but no management, waste, ठीक है, recharge, recycling, नहीं करते हैं हम, that is the reason, so there are man, various reasons, जो इसकी scarcity के लिए हमारे रहेंगे, monsoon, कुछ ही महीनों में पानी आ रहा है, बाके बें नहीं आ रहा है, तो को manage करना पड़ेगा, these kind of things, ठीक है, तो देखो, इसमें introduction में आप बता सकते हैं कि इंडिया में, जैसे, India not inherently water short country, हमारे यहाँ पर average annual rainfall लगबग, to meet the country's critical need, India has enough fresh water to meet its need, but the problem of unequal distribution and the sporadic nature of the monsoon, जैक हो, और क्या रहा हैगा, pollution जो हम कर रहे है, ठीक है, तो सारी की सारी चाहिए हमारे है, हम यूज नहीं कर पा रहे, तो यह अपनने पहले भी देख लिया था, इंडिपेड़ेंस के time पर availability 5000, अभी 2000, अभी 2000, what are the reasons, environmental, monsoon, कता ये, and how much, polygore administrative क्या है, management अच्छी नहीं है, आपने legislation अच्छा नहीं बना रखा, जैसे water, ground water के जो rules है, आप follow नहीं कराते, national water policy बनाने की बात चल रहे है, उसके implementation करना चाहिए, ठीक है, desilting नहीं कर रहे है, ratipism है, project delay होते है, pollution होता है, these kind of things, ठीक है, नमामी गंगे, corruption, करनी पारे, कुछ भी गलीन, what is the way forward, देखो, जैसे agriculture है, drip irrigation, micro irrigation, save the water, ठीक है, fertilizers का use कम करो, clean, solid waste management, gray water, अपने जो management देखा, अरियाना, उसका example देखो, watershed development and management, निरांचल, community development program, ठीक है, Bengaluru Lake regionization, interlinking of river, जो अपने अलग अलग चीजे पड़ी, वही अपने इसमें रख देंगे, ठीक है, primary, increasing geogenic ground water pollution, yes, 80%, 70 to 80% of your water is used in agriculture, ठीक है, tidy cultivation and this, 80% of the water is used in agriculture, ठीक है, done, देखे, question number 17, easy again, state of JNK, Himachal, उत्राखंड, are reaching their limits of ecological carrying capacity due to tourism, critically evaluate, आप बताएंगे, why it is happening, ठीक है, ecological carrying capacity को define कर दो, why it is happening tourist की वज़े से, ठीक है, और solutions, eco-tourism के अपन बात करते हैं, और वो सब, ठीक है, ठीक है, पर देको इन तीनों को ही address करना है, कि फिर टूरिजम की वज़े से, कुछ फायदे भी मिल रहे है, critically evaluate, ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ नुकसान ही है, एक balance बनाना जरूरी है, ठीक है, जैसे example, अभी recently कहा था कि Venice has started imposing एक fees, city में enter करने के लिए, तो वैसी fees भी लगाए जा सकती है, ताकि revenue भी generate हो जाए, और आपके tourist भी थोटे से कम आए, ठीक है, carrying capacity क्या होती है कि एक system की, उसमें कितने लोगों को maintain कर सकता है, तो यह पहुँच चुके है, तो उसके विज़े से बहुत जादा problems हो रही है, ठीक है, तो यह सारे की सारे अपन देखेंगा, देखो, दाहिली state of this is this, endowed with beautiful natural land, potential to attract tourism from all over the world, mountain, magnitude for tourism most rapidly growing industry in the world, but they have reached the example, context भी बता सकते हो, जैसे Shimla, वहाँ पे for weeks, water shortage हो गी थी, ठीक है, तो उसके वज़े से बहुत गरबड होई, उन्होंने का कि यह वाली news के context में भी आपता सकते हो, कि ऐसी frequently news आती रहती है, तो उसके वज़े से गरबड है, how tourism is affecting, लोगों का flow, stress on the resources, और वहाँ पर आके pollution भी बहुत करते है, tourist, वेहिकल आते है, प्राइवित लेकाते है, congestion, pollution होता है, deforestation होता है, क्यों कि उसके लिए आपको अलग-अलग hotels बनाने पड़ते है, restaurant बनाने पड़ते है, sites बनाने पड़ती है, episode, urbanization, development of the road, bridges बनाने पड़ते है, waste, disposable, garbage, उतना अच्छ station करें, restrict करें, unusual activity को, जो pollution कर रही है, scientific, sustainable measures को promote करें, awareness लगाओ, लोगों को, community को जब तक अवेर नहीं करेंगे, ठीक है, eco-tourist का concept, जो लोग बिलकुल ही healthy ecosystem को maintain करके ही रखते है, उनी को allow किया जाए, ठीक है, अगर मालोग कोई लोग ऐसे हैं, जो फैला रहे हैं, उन पे heavy penalty लगाए जाए, capacity building, training of the stakeholders to manage the system, ठीक है, एक particular limit भी हम लगा सकते हैं, ये होएगा आपका, ठीक है, Now, coming to next question, question number 19, how far do you agree, that the behavior of Indian monsoon has changing, due to humanizing landscape, Indian monsoon वाला पहले भी अपने देखा था, South Asia के context में पूछा गया था, क्या factor change कर रहे है, which is feeding 50% of your population, फिर से पूछा गया, बट अभी क्या पूछा गया, what are the anthropological TJ, जो impact कर रहे है Indian monsoon को, basically बात ये है, ठीक है, humanizing landscape यानि उसकी बज़े से क्या फरक पड़ रहा है, इसको आप easily थोड़ा सा monsoon का introduction देखे, उसकी बज़े से जितने भी impact हो रहे हैं, जैसे, what do you mean by humanizing landscape, changing the natural landscape architecture as per requirement of the human being, जैसे urbanization, industrialization, three-fourths of the total environment rainfall, जो है आपकी southwest से आती है, normally onset होता है 10th of zone को, और 92 cm के असपर से हो जाती है, थोड़ी मोड़ी जो बसती है, 10-15 वो बात में आती है, ठीक है, now humanizing landscape से जैसे industries हमने बनाएं, urbanization किया, industries से, pollution, climate change, urbanization cities expand हो रही है, concrete के use कर रहा हूँ, deforestation करना पढ़ रहा है, for expansion of primary, secondary, tertiary industries, wetland, urbanization के लिए हमने water pollution, decreasing water in the water bodies, ये भी एक हमारा चल रहा है, global warming, climate change, इसकी वज़े से गड़ बेड हो रही है, greenhouse gas emission कर रहे है, तो सारी की सारी चीज़ें, आपके monsoon को impact कर रही है, देखो अब impact क्या रहेगा, impact onset पे हो सकता है, इसके advancement पे हो सकता है, और retreatation पे हो सकता है, तो देखो, बहुत सारे breaks देखने को मिल रहे है, which is unusual, frequency बढ़ रही है, फेरले दो तीन breaks आते थे, अब 5-6 breaks आ रहे है, example के तुपर ठीक है, onset दीरे दीरे delay होता जा रहे है, फेरले 5 को आ जाता था, अब 10 तक पहुंच चुका है, erratic rainfall बहुत ज़्यादा एक साथ हो गई, फिर बिलकुल नहीं होई, dry high spells, wet spells, weak monsoon, El Nino के द्वारा और ज्यादा accentuate कर दिया जाता है, El Nino आपको पता होना चीए है, जो नए student है, ठीक है, untimely hill storms, ये भी हमारा इसको impact करते है, impact तो है, retreatation पर भी impact है, सब जगे impact है, तो उसकी वज़े से, घडबढ हो रही है, how far do you agree, yes there has an impact, इनके चीज़ों का इन सारी चीए है, ठीक है, like Bhutan, obviously, अब देखवा आगे, question number 19, smart cities cannot sustain without smart village, discuss this statement in the backdrop of rural urban integration, या migration, या को जो की term use करें, आपको वही use करना है, smart city वाला चीज़ पूचा गया था, अपनने इसको conclude गया था, smart village से, आप पूचा गया है कि क्यो smart village चीए, देखो, population, villages में approximately 65-70%, agriculture, industries, service sector, वहाँ पर बनाओ, या कि वो लोग sustain कर पाए, migration की वज़े से, over urbanization, under urbanization, इंडिया में problem जो चल रही है, वहाँ पर अलग problem आ रही है, pollution, slum, crime, political crisis, ठीक है, exodus, migration, वो नहीं होंगी, अगर आपके पास smart cities है, smart villages है, ये compliment करेंगे एक दूसरे को, ठीक है, आज के time पे, with the advent of internet, connectivity, ठीक है, technology, सब चीज़े तो गाहों में मिल ही रही है, why are you coming to the share, no point, ठीक है, तो ये सारी चीज़े हैं, आपका explain करने है, इसकी वज़े से क्या होगा, आपका एक integration maintained रहेगा, गाहों में, लोग गुमने जाएंगे, शेरों में लोग गुमने जाएंगे, बट रहेंगे, वहीं पे, काम भी वहीं पे करेंगे, and they will be sustaining the economy, देखे, currently 31% आपक चालिक आएगा है, यहाँ पे आजाएगा, we are witnessing a loop-sided integration of rural urban, जो की impact दोनों को ही कर रहा है, देखो, city पे का impact है, influence of the migrant, crime, unplanned development, slums, spattles, civic avenidity, overburden, overcrowding, pollution, stress on infrastructure, impact on village का है, देखो, village में, agriculture output decrease हो रहा है, क्योंकि skilled human resources यहाँ से चले जा रहा है, leadership crisis, feminization of agriculture, male जा रहा है, urban area में, उसके वज़े से female रह रह रही वहीं पे, अब वो काम कर रही है, ठीक है, they are also getting exposed to the new threats, poor rural industrialization, village desertries हो चुके है, ठीक है, खाली पड़े है, वो भी चीज concerning है, need of the archaideco, smart villages, पूरा, ठीक है, provision for urban, rural, urban amenities in rural area, ठीक है, urban mission, आप जो भी देखो, need, क्या होती, health, education, skilling, ठीक है, इन सब चीज़ों के लिए लोग जाते हैं, jobs, अगर वही सारी चीज़ें, गाउं में आ जाएंगी, तो क्या गाउं हमारे grow नहीं करेंगे, बिल्कुल करेंगे, food processing आप industry इनमें लगाऊ, leather industry, woman centric industry, ठीक है, वो भी हम इनमें फोकस कर सकते हैं, textile industries, agro processing, employment opportunity generate करो, infrastructure, social physical, इसको strengthen करें, agriculture extension services को बढ़ाएं, transport communication को बढ़ाएं, ठीक है, handicraft, cooperative, rural, self-help group, NGO, इनको बढ़ाओ, ताकि लोग जाये ही नहीं, smart villages बनाओ, it is possible, ठीक है, world economical forum has suggested के जो technology है, इसको leverage किया जा सकता है, to empower villages and promoting entrepreneurship and innovation using cluster system, smart village can lead to balance regional development and will be beneficial for overall economical growth and the development of the country, good enough, ठीक है, पंजू, जया हिन्द, जया बढारत, in the cities, uncontrolled migration, एक to the crime, yes yes yes, self-help group, good. last, question number 20, what are the economical significances of the discovery of oil in Arctic Sea and its possible environmental consequences, आप देख रहे हैं कम से कम चार बार पुछा जा चुका लग-लग तरीके से इंडिया का इंट्रेस्ट, मेल्टिंग और ये सब वह सब ठेक है this is I think the fourth time Arctic Sea उसमें oil के discovery और इसके consequences अब वहाँ पर मिला है देखो एक तो हमें oil मिल जाएगा resources का crunch चल रहा है oil के price कम हो जाएंगे, economical growth में help कर देगा and all these things ठेक है development हो जाएगी industries और all these things positive भी है negative है mainly environmental consequences आप इसको explore करोगे तो जो untouched Arctic के वाला area है उसको आप effect करेंगे, melting होगी ठेक है, जितनी ज़्यादा industries और ये pollution ज़्यादा melting ठेक है, तो cycle से हो जाएगा और यहां पर race सी चल जाएगी between the countries तो वो सारा impact भी करेगा so there can be various consequences, social economical consequences also but आपको environmental consequences पर ज्यादा focus करना है और economical significance now let us see, आर्किक सी in the nethermost part of the world, covered by water frozen in most of the area according to the US geographical survey, यहां पर 90 billion barrel oil, 44 billion natural gas आपकी है और coal, zinc के resources है, what is the significance, लेकिए, जो developing और low income countries है, जैसे इंडिया, उनको cheap oil मिल जाएगे gas, they can develop more increase availability will enhance world GDP, yes, will serve increasing demand of energy, increasing population के लिए तो उसको भी support करेगा, employment बड़ेगा, transportation sector बड़ेगा, especially water transportation, वहां पर भी लोग जाएगे, एक्स्पोर करने के लिए, वहां से भी यहां आएगे, ठीक है oil spill होने के chances है, fire के chances है, marine, continental environment, सब ते गढ़बढ है, competition among the countries भी बड़ेगा, ठीक है recent IPCC report highlight how disturbing sensitive can prove to be an setback, ठीक है, to effort to put in place our climate change fight, यह गढ़बढ होने के chances है, यह हमारा रहेगा, ठीक है so that's it, किसीने अगर question लिखा है, तो I will be looking at the question ठीक है, ठीक है, ओके, नव अज येगा देख लेते है, ठीक है ठीक है, एक किशन देखता है, ठीक है, एक किशन देखता है, ठीक है ने लिखाव है, बाक्की लोग भी रहे लिकालो, लिखलो, एक दो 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 लिखो, दो लिखने में क्या जवर पतता है क्यूशन नव जवरार फå है किशन देख, ट। हैंन लीख़ली वाला करत की न zachुन है यह सी साधर किया थेक है, was in touch with other civilization through port cities of Lothal, this land shows emergence of Vedic period around, जुंगा और यह ठीक है, पट इंट्रड़क्शन बहुत बड़ा हो गया है, ठीक है इसको trim करें, Mesopotamian आपने diagram बना दिया, good enough, आगे देखते हैं, यहाँ पर दिखा दिया, यह दिखा दिया, Greece दिखा दिया, यह पर दिखा दिया, पर दिखा, हो इंटेंट कन्टिवूटी, पहला, religious practices, people used to worship tree, nature, parashupati, तो वो conclude हुआ, Indra Yagnani ये भी conclude हुआ, Mesopotamia Egypt also used to worship many major, minor god, but not the cultural setting has changed for this area, but now the cultural setting has changed, ठीक है, okay, painting and art की अगर अपन देखें, lot of evidences, जैसे की rock painting, Ajanta, Elora, भीमबेट का अभी भी अपनी है, Rajasthani, Madhuguni, Hindustani, have passed generation to generation, evolved, carnatic, no such continuity, found in this, ठीक है, independence of merchant, agriculture in the ancient time, dependence of the port like Lothal और ये, आपराइस, millet, economical survival, which is true every today, later, we saw emergence of the port cities in South India, such as this, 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 बहुत जादा एक्जाम्ब्स देदी है, ठीक है, अच्छी बात है, but still, old social structure, यभी हमारे यहां पर Republic होते थे, जनपद होते थे, like Mala, Vajak, यह होगे, marriage institutions, यावना, ठीक है, Sanskrit language, land of diverse thinker philosopher, Buddha, Mahavira, यह हमारा हो गया है, यह है, लेटर, growth of Vajshnavist, ज्यादा ही हो गया है कुछ, still respected, hence, we can say, Indian subcontinent has some continuity in its culture, tradition, till today, so many foreign texts started, this, this, ठीक है, आपने explain तो कर भी है कि कहां कहां continuity है, कैसे है, good है, ठीक है, थोड़ा इतने exam, diagram की need नहीं थी उतनी, ठीक है, बट फिर भी, depending upon marks, time कितना लगता है, इस type के answer लिखने में तू मुच, इसको थोड़ा सा brief करो, एक जगे सारे के सारे points को करके, आप नाराम से भी कर सकते हैं, bullet point बना सकते हैं, इतने लंबला में paragraph की बजाए, फिर आप फोकस कर सकते हैं, कि, how it happened, ठीक है, इन वेल्यूस की वज़े से, अभी तक continued है, उनके बारे में भी बात कर से, ठीक है, अभी तक, है, how difficult would have been Achievement of Indian Independence. Indian Independence Movement gathered Pace around 1857, 15 First War, the Indian society was divided into इस इस, hence no major movement took place after this. From Zamitari ऐस इस इस अर्लिटी, Indian King Congress, इसा बिर्कूल नहीं डालना है, यह unnecessary stretching, हिनोंने जयसे, how difficult would have been the achievement, यह आप Gandhi तकी लेके आरें, अब्रेवाब बितक, थेको, how Congress contributed before arrival to Gandhi, no need, initially Congress represented elite, upper section, presented enrollment nowhere, main thing, could not result in success, okay, minor one, consulate करावरियस वोसब, what Gandhiji arrival in the police changed, after 1905 Gandhi's partisan extremist has empowered moderates in setting direction, or this independence, but India was lacking in nationwide participation, this, who could appeal to all section youth, और ये, और ये, less and minimal violence agenda, Gandhiji had all, this quality evolved through South Africa, ठीक है, independence without Gandhiji, main अभी आया है, उतना ज्यादा stretch up करने की जुरूत नहीं थी, कि हम सारे की सारे गांदी, आप उसको heading बना के गांदी जी से लाके फिर content ये ही है, बट उसको organize करना है, ठीक है, सारी बाते आप इसी heading में कर सकते थे, independence without Gandhiji, congress without Gandhiji, ठीक है, freedom struggle without Gandhiji, armed revolution prominent रहते, good, Gandhiji की non-violency constructive program थे, उन्होंने focus किया, NCM quit India, joining all section Dalit woman, without this India could have been realized Indian independence dream, any sooner, with handful of the client, no, could not, ठीक है, salt सत्ते गरह, इन से feeling आया, integration की, ability to mobilize, lot of pressure on British government, call for Swadesi, ये सर्भ, Gandhiji's acceptance structure, innovative methods could not be matched by any other leader, very good, ये आपने बहुत अच्छा answer किया है यहां पर, ठीक है, पुराने वाले points को brief करके, अब तुरंद यहां पर है, आप जोनों ही answers में introduction बहुत लंबा कहचा है, वह ज़्यादा explained है, उनको थोड़ा से brief करो, time नहीं मिलेगा, ठीक है, history tells us that he had everything, he did everything, we had independence in best possible way as per his experience, based on teaching a man like Gandhi ji, we might have waited for much longer but the country also need fragmented in many more ways, ठीक है, very good answer, very good conclusion, ठीक है, but introduction और इसको brief करो, that's it, चल, तो आज का हमारा हो गया है, अब अपन योगेंदर का देख लेते हैं, बेकॉम से कोई problem नहीं होती, आप graduate किसी में भी रहें, आप subject, general studies सबको सेम ही पढ़ने हैं, आपको एक optional चाहिए, आप अपना commerce optional ले सकते हैं, ठीक है, एक बार आप थोड़ा से सर्च करो, क्या subject है, क्या लेबस है, online, then you will come to know, योगेंदर, ठीक है, थोड़ा से सर्च करने चाहिए, तो, आहा, that's it, today's lecture, अब हम मिलते हैं, अब मुझे ये बताओ, दिन में करना है क्या, 2014, next timing क्या रखें, 224, और evening वाला ही रखना है, 730 to 930, PGT के लिए, PGT के लिए, मुझे कोई idea नहीं है, यार, please comment, कर दो दो इंग्लिश हिंदी और सोशों का जल्दी ही एक दो-चार दिन में यार मंडे से वीडियो में डाल दूँगा ठीक है बाकी इंग्लिश की जैसे प्लिंस टू पैरमांट है प्रिविश एर पेपर देखो और हिंदी में तामाने हिंदी नालंदा पॉब्लिकेशन प्रिविश एर पेपर उनका अनलाइज करो और उन्हें चीज़ों को पढ़ो नालंदा ठीक है तोशों में प्रिविश एर पेपर करें एट्सियस वाले 6 साल के वहां से सारा पेपर आही जाएगा तक इमस पर फोकस करो बस ठीक है बटा मटा मैंज हो जाएगा सूश्वारा से सब्गेट वाहिज जो भी मेंशन है सारी की सारी कर लें यू पियस से के परिविश से कर सकते हैं पर ते स्वेश एंडिविश एर डियुकर आथता So meet in the evening 7.30 10th के बाल कुछ भी नहीं अभी उठाला डांगी, it is very very important Vivek, IR के लिए, अगर आपको सिर्फ IR के नोट्स चाहिए तो आप एक बर कोल कर लेना 999633709, ठीक है, अगर एक ही नोट्स की रिक्वार्मेंट है, I will provide you IR नोट्स, don't worry, ठीक है ज्यादा टेंशन लेने की जरुखनी है, जो बना रखे हैं, जितना आएगा लगबख लगबख हो जाएगा, ठीक है, मतलब ब्रीफ हैं वो, important points उसमें included है बारती GS4 ले लो, बारती आपका mains है, UPC mains है क्या है झाल heritage सब्सक्राइब ने ने ए산कोत क्या है वो, बारती सब्सक्राइब टेंगह जायरन वीकाण Rebecca elektris profession जाल the अ bath higher जाएगा है, इसमNING क्या मतलहा है जां कि अटकैम कर विक्षक्ते लो, जागप ब्रेक रिक्षक्तरभर e सम्झुराबग। ओके चलो ठीक है so that's it I think भारती थोड़ी देर में नहीं sir थोड़ा अलग सा सब्जेक्ट हो जाएगा जी जीएश पेपर वन एक बर कंप्लीट हो जाएगा फिर पेपर टू है उसमें बहुत सारी चीज़े रहे गए पिर थ्री रहेगा ट्री रहेगा एक्शुली क्या है कि पहले अपन पेपर वन्टू ठीक कर लेते हैं ताकि जो एच्छेश वाले हैं उनका भी काफी कुछ हो जैसे तो एस चीज में इधी है पर फिर भी देखो पेपर 2 वो जो जीस ही साब से तयार हुए है हम भी उसी साब से कर रहे है पहले पेपर 1 तयार किया फिर 2 तयार किया फिर 3 और फिर 4 ट्राइटू फाइट दो मोनटोली दूसरे भी चीज आप पढ़ रहे हो तो उससे कर लो जैसे न्यूस पेपर चल रहा है बाकी चीज चल रही है उससे मैनेज करे थोड़ा सा एक्सरसाइज कर ले ठीक है बस इसमें थोड़ा सा पॉसिबल नहीं है वह तो क्योंकि वह गड़ सेशन ठीक है चलो आए चलाग ओल फाइन वीडियो येस फाइन ओके टीक है सिम्रान गुड़ इवनिंग चलिए लेगो यह हमारा कौन सा है एक्स मैंस प्रिवेश ये पेपर दोजार सोला ठीक है तो दिस वाज मैंस जो दिया था ठीक है अब देखिए यहां पर अगीन यहां पर ने क्या देखा था इससे पहले घैन मार्कर और फिर अपने देखे थे फिफटीन मार्कर ठीक है ऐसे रहेगा कि अधिक है हमान्शू स्टेडी मिटीरियल भी शुरू करा सारा का सारा उसका कोर्स भी मैंने डाल दिया है हमान्शू एक पर देख लो सारी PDF 300 टोपिक प्लस 1.5 यर के करेंट अफेर वह भी मैंने डाल दिया है बस एक करेंट अफेर 1.5 यर कर रहे गया है वह अपन कल करेंगे उसमें अभी देख रहे हैं थोड़ा सा ठीक है उसको कैसे करना है उसकी वीडियो का कैसे करना है वो थोड़ा सा रहेगा बाकि स्ट अपने को किस तरह के से रखना है एक मिंट रुक हो एक पर मैं मोबाइल में कनेक्ट कर रहता हूं जिस्ट गिमें वान सेकेंट अब तक आप लोग यह रखें विवेक गुड इवनिंग चलो देखो हम दन नमबर वन अरली बुद्धिस्ट स्टूपा आर्ट ठीक है वाइल डेक्टिंग फॉल्क मॉटिव्स एंड नेरेटिव्स सक्सेस्फुली एक्सपाउंट बुद्धिस्ट डीटेल्स ठीक है तो इसमें बेसिकलिए आपको बुद्धिस्ट आर्ट के बारे में बात कर है जिनसे आपको की बुद्धिस्ट डीटेल के बारे में पता चलता है देखो वहां पर अपने क्या देखता है नेरेटिव आर्ट आपके मिलती है अमरावती में भी या फिर जो हमारे स्टूपाज है ठीक है आपके सारनात के स्टूप होगे साची का स्टूप होगे आहर जग है वहां पर बाहर भी जो आपके तोरण है और वहां पर थोड़ी थोड़ी नारेटिव आर्ट फॉक माटिव मिलते हैं तो बाहर जो दिखाया जाता है वह सारे का सारत अपना रहता ही है तो अब आप देखो इसमें स्टूपा आट के बारे में बात करना है कैसे वह ब प्रिजेंट करती है आपका बुद्धिजम को जो लाइफ है लाइफ के शन भंगूर होने को मुमेंटरी लाइफ ठीक है यह कभी भी खतम हो सकता है उसके उपर तीन हमारे वो थे नौलिश फेत कंड़क्त तीन स्टूरी यह नौलिश फेत कंड़क्त तो ज्यानिजम के हैं इसमें क्या था बीडियेस Negro घ्चामी दैडणमjasणows घ्चामी शंगमशणनव घ्चामी तो यह सारे के सारे रहेंगे बाहर जो आपके पास तोरन में पांच वो हैं वो आपके 5 स्टेजिस को रिप्रेजेंट करते हैं तो यह सारे के सारे ठीक है तो हरे की क स्टूप जो है वो बनाए गया थे और अशोका जो है वो बुद्धिस्ट के जो आइडियल से उनसे काफी इंफ्लेंस भी थे ठीक है तो इसमें जैसे बुद्धिस्ट स्टूपा ट्रांजेंट्स प्रेडिससर इसमें जो बरियल मोड है ठीक है यहां पर जैसे आर रेलिक्स इन्होंने डाल रखे थे बाइशिफ्टिंग थे एंफेसिस फ्रॉम में पर्टिकुलर रेलिक्स तू हायर ट्रांसेंट्रेंटल एक्श्वालिटी एज रियलाइज वाइब बुद्धा और बुद्धास अनलाइटनमेंट तको अब इसमें अलग-अलग तरीके की यह होते हैं स्थूप जैसे जिसमें किसी में तो बुद्धा के बोड़ी पार्ट्स या फिर एशेज वगेरा रखे जाती हैं या फिर उसमें उनके जो मेटीरियल उनने यूज्ज किया था वो रखा जाता है कहीं पर कोई उद्धेशक होते हैं जिनमें कोई भी आपने बोला था व हर्मिका क्या होती है जो आपके चारों तरफ हम बनाते हैं मतलब बिल्ट उन टॉप ऑफ दा ओवल शेप स्तूपा ठीक है इसके उपर रहती है यह ऐसे मतलब तरकुलर फैशन में उसको कवर अप करते हुए मेधी क्या है इसका इलिवेटेड पाथ इस पर चलते हैं यह हमा की यहाँ पर स्कॐल्ट्चरा देखने को मिल्ती है तोरण पर अपने क्या देख़ा था सेलभंजीका हुआ प्रदर्क्षिन पत् हमारा होता है जिसमें चारो तरफ आप आप सर्कुलेट करते हैं तो पाथ होता है प्रदर्क्षिन पत् इसमें चारो तरफ रेलिंग भी होती है प्रोटेक्ट करके रखती है अब यहां पर हमें पता है कि जैसे जातक स्टोरीज बताई जाते हैं जिसमें बुद्धा और उसके अलग-अलग सारे के सारे जो हमारे वेरियूस मानलो अलग-अलग जो जीवन उनके रहे जनम जो उनके रहे उनकी जो भी आपको कथाय है वो सुनाए जाती है यही आपके मतलब इनहीं के थुरू सिखाया जाता है जो भी उनकी टीचिंग होती है लेसंज ओफ कर्मा संसार धर्मा सब का सब यहीं से बताया जाता है कि संसार में कैसे अपन चलेंगे आपका सोल ट्रांस माइगरे बुद्धा जो है it's like enlightenment जो आपकी होती है निर्वाना ठीक है उससे पहले का जो experience हम बहुत सकते है मतलब experience before reaching enlightenment ठीक है तो और भी बुद्धा होते हैं ऐसा निये कि वही थे अब देखे हिनेयाना बुद्धिजम जो कुशान की टाइम पर आया था पर ने कैसे याद किया था स क不起 कोरेफिगे शू के माहयाना ये कर दो है इनेयाना में वह ऑड़ वर्ट शपर वह सब और जिस एक मिनित हां स्वरी उल्टा हो गया है सुकू यह हिनेयाना हिनीयाना तो फेले वाला था जिसको यह हीन मांते थे कि बढ़िर जो पुराना है और महायान थी ठीन का इ開व आक के सुंगाज के टाइम पर आपका यह है ठीक है और इन्हों ने इंस्पायर किया था जो चानीज ट्रैवल वगरा थे वह आये थे बुद्धिज्म की जो टीचिंग्स हैं उनको यहां से लेके गए थे ठीक है तो बेसिकली हमारा कि कैसे स्टूपा आर्ट और उसमें सारे के सा को गई थी कि अ और विवेइक भारत सर हिंदी में भी है का है मेटिरियल आ यस विवेक जोडूर का मैटिरियल है आथें सव टोपक का जो पहले हो चुके हैं वो तो हिंदी इंदी में भी ये बट जो लगबग लगबग एक साल का जो करेंट आफेयर का रहेगा व फिर्फ psychology तो वह आप देख सकते हैं बट अगर आप वीडियो के साथ करेंगे तो वह मैनेजबल हो जाता है बट वह हिंदी थोड़ी सी ट्रांसलेटेड़ है मतलब मैं भी खुद शोर नहीं हूं कि कितनी यूसूर वपाएगी आप उसको देख सकते हैं अगर आप चाहें तो एक बार क बोल करके इंस्ट्यूट के नंबर पर उसको देख लेना ठीक है बारती गुड इवनिंग कोई बार नहीं बारती तोरण कंडेंज आतक यस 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 सुंगा ओके ओल्डर वैसल ही नहीं आना और जो हमारे नहीं वाले हैं वह आपके क्यों जाएंगे महायान बट ऑल्सओ ग्रेट पेक्टरन ओफ लर्निंग अंद लिट्रेचर डिसकस पतलब यह देखो जो यहां पर इसके वेरियस जैसे कोर्ट में जो भी रहते थे राइटर्स थे फिलोसोफर्स थे तो लर्निंग लिट्रेचर या प्रकृत या फिर वहां पर जो लोकल लेंगव जिसे उनकी development के लिए हकाम किया तो उनको यह patronage देते थे येस ठीक है ऑल्सो खुद भी एक scholar थे राइटर थे वह भी अपने को ध्यान में रखना है ठीक है काफी बड़ा रूल रहा है इनका जो हमारी कनड लेंग्विज रहेगी उसकी development में तो हम थोड़ा सा introduction रख सकते है विजयन अगर अंपायर के बारे में बताते हुए 14th century 1336 के आसपास जो है अपना वो शुरू होता है around 1330 ठीक है कृष्ण देवर आया जिसको अपन कनड दरिया श्री करंत का महाईशा कनड राज्य रामगर है इतना याद नहीं रखना है इस रूल prosperity of the South India culturally and materialistically यह हमारा पर क्या है कि जो यह अपन ऐसा नहीं है कि यह answers जो है these are like the best answers this is like कि मतलब minimum possible words में हम dimensions discuss कर रहे हैं इसलिए मैं आपको अलग-अलग जो points है वो भी साथ-साथ में बताते हुए चल रहा हूं ठीक है वैसे अगर बाकी सब अपने-अपने inputs से दें तो maybe हो सकता है कि और भी better answer हो स सकता है बट आफ्टर अर डूइंग दीज यूपसी प्रिवेसीर पेपर अपन और भी अलग तरीके से preparation में किस तरीके से excel किया जा सकता है उसको अपन complete करेंगे and I will tell you how we will proceed ठीक है चालो एक मिनिट यहां पर कड़वड हो रही है थोड़ी सी ठीक है तो यह आपका हो तेलगू स्वरी करनड में बोलका तेलगू यस तेलगू में बोल लिखते थे ठीक है तो यह हमारा है तेलगू वर्क अमुत्य मल्यादा ठीक है यह इन्होंने लिखा था यह डिरेक्ली सवाल भी पूछा जाता है अमुत्य मल्यादा एक संस्कृत प्ले इन्होंने दिखा जम्बावती कल्यान फिर हमने साउथ में एक ये भी चीज़ देखे थी कल्यान मंडपम ठीक है फिर देखे इनके कोर्ट में जो हमारे एट ग्रेट स्कॉलर्ड होते थे अस्ट दिगज जिसमें हमारी अलसनी पेदना इनको आपका बोला जाता है आंध्रा कवीता पिताम हैं इनकी जो फेमस बुक्स हैं मनू के रित्रमू अनदर फेमस वर्ट जैसे नंदी थिमना यह आपके परिजात परामनू इनके आपके उतर थे देखो सब कुछ तो याद नहीं रहेगा अमुत्य मल्यादा याद रख सकते हैं जब जम्भावती कल्यान यह दो जैसे हमारे प्वाइट्स वगरा हैं उनको रख रख था था ठीक है एमिनेंट लिटररी लुमिनेरी जैसे की तैनाली रामन इनकी स्टोरीज अपन देखते हैं कुमार दुर्जती राम राजभूशन देखो कुछ नाम एट लीस्ट थ्री फोर नेम्स आपको ध्यान रहें तो गुड़ एनफ एक्जाम में आज नहीं आते हैं ठीक है तो इन्होंने कुमार व्यास ने फ्यूर करी थी पेदना तेलगु पर्ड जे इनको भी परस्नली इन्होंने ओनर किया है और इस प्रोफिशेंसी इन तेलगु एंड संस्क्रिट इंपिरियल कोट में रिप्रेज तेलगु कनड तमिल कनड भी है बिट मेजर ली वास लिक तेलगु ठीक है तो यह हमारे रहेंगे और इन्होंने अलग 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 लिटरेचर में बहुत ज्यादा कॉंट्रिबीट किया दो तीन पोईट्स के नाम दो तीन उनकी क्रेशिंस के नाम दैट्स एट ठीक है तो इस्ट्रिट यह एक मोडल आंसर है ऐसा अंसर एक्जाम में बिल्कुल नहीं लिखा जा सकता है नोट अट रोल पॉसिबल ठीक है बट स्टिल ठीक हमें समझना है इससे आप इन्पुट लेके चलें दाट सब्सक्राइब कि ऐख चलें आराहूल अंथर करीदिया है यह तो अपना अंध्रपरदेश वाला है वह वाला नहीं है ठीक है ठीक है अंसर चेक कर देना ये सरभी अंसर चेक कर देंगे आजाब ही चेक करेंगे अपन एक बार कंप्लीट होने के बाद जिन जिन ने भेजा है ठीक है अब आजाओ देखो थोड़ा सा फिर से अपना कॉमन वाला स्टफ आएगा जो आप अपन ने पड़ा है देखे एक्स्प्लेइन हाओ अप्राइजिंस ओफ 1857 constitute important watershed in the evolution of British policy towards colonial India ये question में आपको ही दे रहा हूं ठीक है तो इस question में आप क्या करेंगे आप mention करें मुझे you have one minute and I want everybody to contribute little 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 जितना कर सकते हो उतना प्लीज राइट ठीक है I will also feel happy ठीक है इसमें ऐसे ही चलेगा I want you also come simple सी बात है कि कैसे 1857 के बाद उन्हों ने सारे जो changes करे administrative, political, army point of view से ठीक है तो जो भी changes थे secretary of state का बनाना या whatever controls related वो हम इसको यहां पे mention करेंगे क्योंकि वो appraising से घबरा गये थे और फिर नहीं चाते थे दुबारे से वैसा हो, then they made this change, तो यह अपने को देखना है ठीक है I am noting down the time in जो अपना YouTube का time कल रहा है यहां पे class में दिखता है मेरको, 16, 25, 26 से अपन शरू हुए, अब यहां तक After 1857, administrative, control, direct under the queen, yes number one, Vikas, very good, end of the year of mercantile, yes beginning of direct crown rule, yes absolutely right, capitalism का start हुआ हमारा यहां से, ठीक हा, financial, जिसको अपन बोलते हैं Simple सा question है, हम प्री में यह सारी चीचे पढ़ते हैं, 1858 Act, 1861 Act, आप इनके ही provision mention कर दोगे, that's it, ठीक है, how it is, क्योंकि बहुत ही have a shift, ठीक है, gave up policy of subordinate isolation, participation of Indians, yes, not to interfere, absolutely yes, okay, now let me start, देखो, अब अपन अलग-अलग topics में बात कर सकते हैं, जैसे देखे, British policies controlled, East India country expansion, earlier were modified after 1857, आप थोड़ा सा earlier के बात कर सकते हैं, जैसे doctrine of lapse, subsidiary alliance, तो उनकी वजय से, या फिर जो सब हमारे अलग-अलग, पीजेंट्स हैं, जमिदार्स हैं, ठीक है, farmers हैं, ट्राइब्स हैं, तब की ऐसी तैसी कर दी, British ने, तो everybody kind of revolted, और 1857, आर्मी में भी गड़बड होगी थी, तो इसी लिए उनको change करना पड़ा, और 1857, crown rule was established, government of India structure, policies, significant change, पहला तो देखो, administrative, एक तो हमें पताईए कि आपने directly किसको दे दिया, इस टीने company से, British crown को, आपने क्या बनाया है, secretary of state, 15 member की उसकी council दी, support करने के लिए, 1861 में हमने governor council, imperial legislative council बना दी, इसमें 3 plus 3 plus 3 अपना चलता है, तीनों को decentralized कर दिया, बंबे, कलकता, मदरास को power restore कर दी थी, इन्होंने, तीन आपके जो legislative councils इन्होंने बनाया थे, ठीक है, I think, बंगाल, आगरा, नोर्थवेस्ट, फरंटियर, पटियाला, इस टाइप से कुछ था, ठीक है, अभी exactly आपनी आया है, तो वो वाला भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, तो दिनकर राओ, बनारस, पटियाला, यह तीनों को nominate किया गया था, ठीक है, आगरा, नोर्थवेस्ट, फरंटियर, परविंस और एक और था, तो वो, इन्होंने, वो किया, इसको legislative powers भी दी, provinces, यह पनने देखे लिया, इनको divide किया, divide and rule वाली जो पहले वाली policy थी ठीक है, उसमें जो subordinate isolation वाला था, उसको दबा के रखने वाला, उसको करके अब साथ साथ participation करने लगे, जमिदार जिन्होंने इनको काफी support किया, उनको इन्होंने rewards भी दिये, और जैसे permanent settlement और उसकी वज़ेसे जो दुखी थे, उनकी problems भी solve करी, तो देखे, after the revolt, they suppressed, Muslims, इनकी property confiscate कर ली, land properties, large scale पर, Hindu's को favorite declare कर दिया, क्योंकि Muslims के पास उस time पर power थी, after 1870 इसको reverse किया गया, क्योंकि, जैसे हमारे वो बनी थी, आपकी Congress, ठीक है, relations Brahmins, तो उसके against, भी इन्होंने, जैसे Muslims के against, वो किया गया, ठीक है, Muslims को nationalist movement के against कराने के लिए भी इन्होंने use के divider rule तो चली रहा था, तो government, government cleverly used attraction of the government services to create split between both the communities, आर्मी में, जैसे European proportion है, वो काफ़ी हद तक इन्होंने increase कर दिया था, up to 50%, 33 to 50% कर दिया था, branches, artillery, tanks, armored corps, CN को दे थी, ठीक है, और जो India है, strictly excluded from higher post, उन्हीं तक रह गया था, princely state वाले देखो, loyalty वालों को reward दिया गया, right to adopt hires दिया गया, क्योंकि उसी कविज़े से problem हुई थी, respected integrity of their territory, guaranteed against future interaction, आगे बिलकुल नहीं करेंगे भई, हमारे साथ रहो, मिलकर रहो, good on, ठीक है, so the uprising of 1857, important mark from which British government started consolidating its hold over India, with an aim for having long lasting empire, यह समझ में आगे था, कि जिस तरीके से हम चल रहे हैं, उस तरीके से, का फिर लंबे टाइम तक नहीं चल रहा है, क्योंकि इतना बड़ा revolt, इतने multiple places में, भले ही वो localized रहा हो, पर उसका एक तो उनके दिमाग में यह चला गया, कि अगर यह हो रहा है, तो इसका बड़ा version भी हो सकता है, but they successfully maintained for 90 years की, ऐसा कुछ नहीं हो पाए, ठीक है, हुआ भी बट वो उसको अतकता हो लट तो नहीं कर पाए, ठीक है, now tell me what thing do you remember, यह कहां से आ जाता है daily, ठीक है, देखो, अब हम इसमें बात कर रहे हैं, देखे, question number four, क्या याद आ रहा है, इसको देखके मैंने क्या कहा था, discuss the role of woman in the freedom struggle, especially during Gandhian phase, अब हम देखो, non corporation से लेके, CDM, fit India moment, उसके अलावा बीच में construction program जो हमारा चल रहा है, ठीक है, and आपका इस बार तो again, Gandhian woman को ही मिला दिया है इनोंने, ठीक है, यह भी हमारा जाए, there are many things, जो हम इसमें बात कर सकते हैं, देखे, अब यहां पर जो term लेकिए, especially during, तो आप brief, pre-Gandhian भी mention कर सकते हो, brief में, ठीक है, then आपके पास बहुत सारे रहेंगे, Sarojini, Naidu, ठीक है, से लेके, आपका जैसे, फोटी सी Indra Gandhi भी जो थी, उनका भी आप mention कर सकते हो, मंजरी से ना और वो सब ठीक है, एलकोहोल की जो आपकी वो रहती थी उनकी पिकटिंग, foreign cloth, by court, ठीक है, construction work बहुत किया गया, sanitation में बहुत करी, marriage वाला जो issue आया था, जैसे वो तो अपना African phase में आया था, and पिट इंडिया में उशा मैता, and all the things, फिर आपके जो revolutionary moments थे, उनके भी रोल को आप mention कर सकते हैं, एक ठीक है, क्योंकि हमें गांधियन phase के बारे में बताना है, specially गांधियन phase is like, 1915 से लेके 1947 तक जो जारा बता सकते हैं, देखो, introduction, freedom struggle, with significant participation, pre-Gandhiyan limited था, post-Gandhiyan widespread, reform movement in the 19th century, presented the image of ideal breaker, private life shape, public में entry आपकी वहीं से ही शुरू होती, especially 1920s, ठीक है, 1930s में बहुत जारा, ठीक है, during Gandhiyan struggle the image of the woman, change from motherhood to sisterhood, Gandhiji presented example of Sita and Dhammuvanti, देखो, पहले वाले क्या रोल्स हैं, जैसे अपने reform movement वाला भी देख लिया था पहले, सती, window, remarriage, child marriage, 1857 revolt, Rani Lakshmi भाय, local uprising, Rani Chanamma, ठीक है, स्वादेशी में, बंगाल, by court, foreign cloth, picketing and all these things, उसके अलावा, अब हमारा जैसे दुरिंगान, So you have multiple things to mention, but, देखे, positive of the time, and keeping in mind, जो हमारा साड़े बारा number का question है, 200 word में आपको लिखना है, तो थोड़ा से explain भी कर सकते हैं, और नाम भी अलग अलग लिख, जैसे, एनिवेसेंट, जो हमारा reward सकते हैं, होम रूल, लीक के थरो, उन्हों ने participate, अब यहां पर थोड़ा सब बता सकते हो, कि भई, जो बंगाल और, sorry, बंबे और वो सकते, उनके अलावा, जितनी भी provinces थी, 200 प्लस इन्हों ने branches बनाए, उतनी successful नहीं रही, बट प्रेजिदेंट महात्मा गांधी, I think, sorry, Jinnah, Jinnah is a brand ambassador of Hindu-Muslim unity, who said this, पता ही है, ऐसे ही revolutionary है, हमारे कल्पनादक, बेनादस, point blank, बंगाल के गवर्नर को बेनादस ने शूट कर दिया था, दुर्गा भाभी, HRS से, ठीक है, इस सारे के सारे आप मेंशन कर सकते हैं, and also देखिए, अनुशुरिया band, जो आपकी textile, meal strike में हमारे गई थी, end of a meal strike, ठीक है, 1918, वो भी हमारा mention कर सकते है, secret messages, ठीक है, women participation across the boundaries, gender, age, religion, secret messages कैसे जाता था, flowers के थू, कपाती, खाने के थू, ठीक है, या फिर जो protest के लिए, जैसे हमने देखा था, वानर सेना, मंजरी सेना, ठीक है, मंजरी के अपन बात कर सकते है, women में, women not only like girl का भी participation, ठीक है, girl child participation, तो उनके बारे में बात कर सकते है, यह हमारा रहेगा, यह तो अपना होई गया है, अब देखिए, question number five, a very very commonly asked, देखो, अब क्या है कि freedom struggle और उससे related important personalities, तो हमारी है इसमें, गोपाल कृष्ण गोखले, 1817 भीमा भाई, पता नहीं, मुझे तु सरोजनी नाइडू याद आ रही है, मैंने यह सवाल इसलिए पूचा था, क्योंकि सरोजनी नाइडू यहाँ पे थी, and he said, जिन्ना is brand ambassador of Hindu-Muslim unity, बाकि गोखले काफी लोग कह रहे हैं, इमानशी दुरगा भाबी का concept एक लाइन में ब्रीफ कर दो, concept in a sense what, लेक देखो, जो सौंडरस मडर केस था, उन में HRSA की मेंबर थी, बगत सिंग और उनके साथ मिलके यह थी, दुरगा भाबी जो मारा इसमें भी represent किया गया रंग दे बसंती में, ठीक है, तो उनका यह participation थ और उसके अलाबा ज्यादा मुझे उतनी knowledge है नहीं यार, इतना ही मैंने पढ़ाया है इसके बारे में, ठीक है, ओके, गोकले and this is this, ठीक है, काईराइर्जम, अब यह तो हो गया, देखे, highlight the difference in the approach of Subhash Chandrabos and Mahatma Gandhi in the struggle of freedom, basically difference, देखो, Subhash Chandrabos young थे, ठीक है, जवान खून था, बिल्कुल non-violence पर तो यह बिल्कुल ही वह नहीं करते थे, violence भी होन अच्छी है, शगल भी होन अच्छी है, यह सारी की सारी बात है थी, Mahatma Gandhi की जो philosophy है, उनसे कैसे different रहते हुए, communist philosophy पर बात करते थे, Mahatma Gandhi socialist, ठीक है, फिर ऐसे ही ज आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है, अबलग अबलग तरीके से हम बता सकते हैं, देखो, अप्रोच जो होती है, इसको लेके, National Movement को कैसे लेके चलना है, Mass Movement कैसे बनाना है, या फिर, कब call-off करना है, नहीं करना है, इन सारी चीजों में थोड़े-थोडे differences है, हम, क्योंकि, देखो, age में difference है, एक senior leader है, एक young leader है, तो वो रहे गा ही रहेगा, और later on जैसे हमारा, आ, INA, Singapore, Army, Germany, ठीक है, तो उस वाले angle को भी आप लेके आ सकते हैं, जो गांधी जीज का बिलकुल ही opposite है, यह हमारा रहेगा, देखिए, freedom struggle in India, various methodologies, but ultimately with one goal, freedom, Mahatma Gandhi, and Subhash Chandra Bose, दोनों ही legendary personalities थी, gigantic, in their political, moral, and ethical stature, let's see, two prominent leaders, इनके differences, पहला देखो, truth, and non-violence, uncompromised, but यहाँ पे कुछ नहीं होगा, non-violence, earlier, but was again withdrawal, after the, चौरा-चौरी, इसे ही बहुत दुखी हुए, ठीक है, and he also said, के गांधी जी, as a leader, failed, Mahatma, as a leader, has failed, इनका विश्वास था, masses में, ठीक है, तो यह लाइन cloth वगएरा पहन के भी चले गए थे, विश्वास थे, सुभाष चंदर बोस का भी था, but यह चाते थे, एक particular train करके, आर्मी तियार करी जाए, और उस तरीके से अपना खरा जाए, ठीक है, देखे, analysis of the matter before participation, जैसे, कंपारान, एहम्दबाद, खेडा, तो पहले ही सब कुछ द versus complete independence में, earlier गांदी जी जो है, वो domain status पे थे, later complete independence पे, ठीक है, और जो हमारे नहरू और यह है, यह शुरू से ही complete independence की बात कर रहे हैं, no violence, चौरा-चौरी में, बट उससे वो काफी दुखी रहे, was against Germany fascism, बट जर्मनी से, इन्होंने help ली, social reform पे focus था, जबकि इनका political reforms पे ज़ हमारे major differences हो जाएंगे, ठीक है, तो देखे, Germany, Japan's help, imperial form, political reforms पे ज़्यादा focus है, इनका social पे है, communist, with, जहार, लाल, नहरू, ठीक है, Congress, socialist, किलावत, party, और forward block के हम बात, ILP, ठीक है, Independence of League, ठीक है, India League, वही थी थी ना, शायद, नहरू और इनकी क्या थी, बताएं, क्या क्या, कौन candidate थे, गांदी जी चाते थे, क्यों को बनाया जाए, कौन थे वो candidate, बताइए, forward block इन्हों ने बनाया, ये सारी की सारी चीज़े, ठीक है, world war two के time पे इन्हों ने का था, attack किया जाए, बट गांदी जी उस time भी ये बोल रहे थे, नहीं नहीं, attack करने की कोई जरूत नहीं है, आप, फाइदा बाद में उठा सकते हैं, अभी नहीं, it will be morally not right, ठीक है, despite there I look, देखो, conclude ऐसे ही करना है, कि भी दोनों spoke highly of each other, महात्मा का टाइटल भी इन्हों, sorry, वो तो उन्हों ने दिया था, बापू का टाइटल, ठीक है, बापू का टाइटल बोस ने दिया, महात्मा का पाइटल गॉंड़ गांधी जी फॉर its success in the involvement of women in the freedom struggle, ठीक है, ठीक है, 350 इडपधेंडिया लेग पत्ता भी इस तरह में, absolutely right, ठीक है, IAL, Independence of India लेग इन्हों ने बनाई थी, and पिंगली बन का हिया, पिंगली बन का हिया क्या है विकास, अब यह बता कि, पिंगली बन का हिया, क्या है उनने क्या किया था father of nation बापु यस ठीक है तो now question number six देखो अब अपने state वाला देखा था देखो state उनका formation पाइदे हुए नुक्सान हुए state से related cultural pockets है क्या है इस टाइब की सवाल अपनने देख लिए सारे पहले अब हमारा जो आ रहा है flag absolutely right very good patriot of patriot to boss बाय गांदी जी इन दोचार facts को भी आप mention कर सकते है इट विल है तेक है नव देखे has the formation of linguistic state strengthened the cause of Indian unity अब इसमें हम अलग-अलग बाते कर सकते है आपको दोनो तरीके से बाते करनी है कि भई कहां पर strengthen हुआ कहां पर नहीं हुआ ठीक है आउट इंडिया नोर्थ इंडिया वो सारी चीजे या फिर विदिन दो रीजिन भी आउट इंडिया में जैसे रम तमिलाडो और अंदरा की बात करते हैं महाराश्टा गुजरात की बात करते हैं पंजाब हरियाना की बात करते हैं इन से मेजरली क्या हुआ है कि एक लोगों को आइडेंटिती मिली है उन्हें रस्पेक्ट मिली है उसके वज़ए से और ज़्यादा पार्टिस्पेशन बढ़ा है कहीं ने कहीं वो जो पर्टिकुलर स्टेट है वो और अच्छे से प्रफॉर्म कर पाया है तो उससे इंडियन उनिटी को फायदा ही मिला है अब यह तो बात कर रहा है formation of linguistic formation की वज़े से हम बात करते है domino effect की अभी उसके वज़े से क्या है कि और भी पॉइंट्स में या फिर language वाले पॉइंट में भी कि आपकी demand बढ़ रही है कि यार और स्टेट बनाया जाए और स्टेट बनाया जाए ठीक है उसके वज़े से कहीं ने कहीं हम कह सकते हैं कि थोड़ा सा हमारा unity पे question mark भी आता है जैसे borderline बाला है और आप बोल सकते हैं ठीक है थोड़ा सा इससे भी related तो अब आप दोनों बाते अपन कर सकते हैं देखिए सबसे पहले जो आपका recognition हुआ था वो आपका तिलक के टाइम पर home rule league में हुआ था then later on जो हमारे डीजे लीफू जो अपने देखा था डीजे लीफू क्या था Dominion status, joint electorate, linguistic and fundamental rate डीजे लीफू हुआ रहा था नहरू report में उसके बात नहरू report में आपके आया थे ये चीजे ध्यान रखनी ठीक है तो थोड़ा सा chronologically आप इसमें बता सकते हैं later on अपन चलेंगे demand of the linguistic state precedes India's independence registered by the national leaders in the early years of independence नहीं लगता था की तूट जाएंगे ठीक है but the demand of the separate state along with linguistic line would endanger the unity नहरू नहरू ने बात करी थी DJ Leifu, he talked about language as a basis but partition की वजय से drop कर दिया गया criteria by FSA and JVP both but last में Faisal Ali, हमने कैसे याद किया था सब का बजला रहेगा Faisal, तो वो कैसे language language बहुत strong use है उसमे Faisal Ali ने सब से फ़ेल accept किया था but language can be one of the criteria not can be the sole criteria one criteria अपना रहेगा तो उस पर आपन focus करेंगे ये चीज़ आपको देखा में रहेगा तो ये हमारा है now let us look now it has strengthened the cause of national unity how? देखे, people are attached they feel respected administrative convenience है, better governance देखे, आपको local language मिलती है, Gujarati मिलती है, Marathi मिलती है अब माललो इतना बड़ा state होता एक ही language होती ही, तो कैसे चलता? यार, administrative convenience which is very important, देखे, एक बहुत ही अच्छा example में आपको देता हूँ Nawazuddin, Siddiqi उनकी में एक shorts ही देख रहा था, ठीक है? YouTube एपन देखते ही है तो अपनी shorts में कहते हैं कि जो South Indian Directors है ठीक है? या फिर original languages उनका आज की टाइम पर successful होने का reason क्या है? वो कहते हैं वो local language में बात करते हैं उनका casting director, actor, vector सब आपस में local language में बात करते हैं ठीक है? करनेड़े करनेड़े में बात करेंगे तमिले तमिले में बात करेंगे, the point is you feel connected फिर जो चीज़े भाहर आते ही मालो आज, अब maximum मालो student हर्याना के होते हैं और अपन हर्याना में पढ़ रहते हैं कि भई लोग जो हैं वो मालब राजी फील कर रहे हैं या फिर इसटे हिंदी, English, हर्याना के अपने mix कर लेते हैं सरकार चलान में असानी हो जाए है तो यह सारी की सारी चीज़ें तो अब होता क्या है कि में भी हो सकता है बहुत सारे लोग इस चीज़ को समझ भाए हिंदी है हम हिंदी से करेक्ट कर पा रहे है यह ठीक है तो यह जो प्राइड है वो भी and second कि भी convenience है इससे जो output होता है वो एक अलग ही आता है ऐसे ही more autonomy मिल रही है तो developmental work भी जादा होगा further strengthen the course लेंग्वेज की वज़े से जो हुआ उसकी वज़े से भी आगे अपने को फाइदा मिल रहा है language formula tolerance आती है diversity recognize होती है culture को respect मिलती है ऐसे ही देखे हिंदी जो है official language बनाएगी थी ना कि national language यह चीज याद रखनी है English non-hindi के साथ अपन communicate करने के लिए यूज करते हैं तो ऐसे national unity को अपनने बचाया कौन-कौन से बनाएगा जैसे यह example मैंने अल्रटी बताई दिये तिनों के तिनों but in the hindsight instead of being a force of division language has proved to be a cementing and integrating influence तो यह चीज आपको ध्याद में रखनी है के भाई भाशा की वज़े से मतलब फाइदा गहना होया है और नुपसान गाट अगा है सिंपल सी अपनी अर्यानवी में अपने ऐसा भी बोल सकते है स्वादसा आगया मो जागी ठीक है ठीक है अपना हो जायेगा भारती it somehow made the politician believe that the language and the culture was secure and now they did not have any problem with the other language adding to the unity of the nation ठीक है तो बारती बीचेज गाएख थो अपना हो जाएगा बारती अब फॉर्या हो बिलीचेज़ याद आराहे बारता है आपना हो बारता हो वर लेड़ बाई न्यू इलीट अफ वेस्टन एडुकेटर अफरीकंस एग्जामिन इंपल सी बात है जब मैंने यह आंसर लिखा था मैं इसको किस से लिंक कर पा रहा था एको अफरीका इंडिया एशिया लगबग लगबग सेम सी ही चीजे हैं रूल करने वाले फॉर्नर्ड्स, प्रेटिशर्स, येरोपियन अब उनके न्यू इलीट हमारे यहां पे भी मिडल क्लास इंटेलिजेंस या न्यू इलीट हमारे डॉक्टर्स, जर्नलिस्ट ठीक है प्रेस वाले हो गए और भी बहुत सारे थे ठीक है प्रोफेसर्स, टीचर् इंडिया में अलग-अलग तरीके से इंस्पायर होके पॉलिटिकली, एकनोमिकली, सोशली, रिफॉर्म्स करें तो उन्होंने हमारा इंटिकोलिनल स्ट्रगल लीड करके यह किया ठीक है बट वहां पे जो रोल हमारे यहां पे गांदी जी ने प्ले किया वह हम कह सकते हैं कि मंडेला आफरीका करेंगे यहां पर वैसे वेस्ट अफरीका की बात चलना घंड़ी इतना वेस्ट में क्या है कह नहीं है तो वैसा ही हमारे यहां पर आ रहा है कि कहीं न कहीं यह लिंक कराना चाहरा है न्यू इलीट से तो हम सिंप्ली देख लेते हैं देखिए वेस्टर अफरीका कॉलोनाइज बाइन यॉर्पन पाउड अब वहां पर जब वो विड्रो करें थे तब भी बहुत दिक्कत हुई थी उन्होंने स्ट्रेट स्ट्रेट लाइन बना रखे हैं यह भी सवाल आता है कि वो जो डिविजन हुआ बाउंडरी जा स्ट्रेट लाइन दिविजन उसकी वज़े से आज भी कितने सारे पावर स्ट्रेगल चल रहे हैं Kenya, Somalia, Sudan, everywhere तो वो गड़बड है तो यहां पर 20th century, like India, education जो है, used to meet western in taste and attitude ना इलाइट अमर्ज हुआ, and they led anti-colonial struggle, जैसे देखिए, history of Indian nationalism, ऐसे कुछ था वो भी मुझा, हाँ, social background of Indian nationalism, ठीक है, तो उसमें अपन यह भी पढ़ता है कि कैसे नई industries develop करने में, जो नई elite हुए, उन्हों ने यहां पर काफी कुछ किया, one second, यार, ठीक है, एक मिनिट रुको, ठीक है, विकास मैंने आपको as a moderator add किया है, ठीक है, तो विकास आगे, मतलब इस टाइप को कोई message दिखे न, जो spam वाला हो और इस टाइप को हो, तो मतलब you will be having that authority कि आप उसको अपने level पर delete कर दे, आगे एक बर इसको try करके देखना, मैंने अभी तो message अटा दिया है, ठीक है it happens, यह चलेगा ही चलेगा, मतलब आजकल क्या हो गया है कि bots और यह सब ठीक है, multiple channels create हो जाता है, और यह सब और सब काफी चलता रहता है, ठीक है, यह तो मनुष्य नहीं कर रहे हैं, यह machines कर रही है, अपने आप ही आप से हैं यह सारे चीज़े है, ठीक है, तो please look into that, ठीक है, the same कि हमें भी वो चीज़े दी जाएं, ठीक है, उन्होंने expose किया, जैसे हमारे आप economical plunder था, वैसे ही यह है, ठीक है, फिर, they inspired the masses, mass movement हुआ, they publish the newspaper, journals बगएरा, जैसे कुछ examples है, JT Jababu, established the press, native opinion, Lagos weekly record, founded by John Payne, Jackson, American librarian, आपके journalist है, awareness फेला ही इन्होंने, ठीक है, ठीक है, they realized the true nature, and they were against racial segregation policies, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो यह सारे के सारे रहेंगे, ऐसे ही देखो, हमारा Gandhi और Nehru का भी influence रहा था, and later post worldwide 2 decolonization यहां पे होई गया था, more or less, ठीक है, तो इसमें अपन यह भी कुछ fact, ठीक है, ना तो हमें नहीं पता होता, बट फिर भी ठीक है, the Gold Coast Aboriginal Right Protection Society association formed in 1880's, 1891 में ARPS, ठीक है, यह है, successfully sent a petition to the London to address issues with land bill, later for repealing the Town Council ordinance, तो ये कुछ एक झाइम्पल यहननों ने बताया है, ऐसे ही National Congress of British West Africa in the Gold Coast, considered of African, consisted of mostly African intellectuals, ठीक है? चलो अब इसमें ये हमारे रहेंगे तो ये देखो इस ताइप में दिल से नहीं लगा ना कि शर पता ने कितना लिखेंगे कितना नहीं लिखेंगे Indian elite just replace it by western elite अब Indian elite में कितना example डाल सकते हो उसमें वहां पर इतना तो लिखिया हो at least 2-3 number तो मिलेंगे, ठीक है कुछ तो, something is always better than nothing, वो ये भी दिखाएगा कि at least आपने अपने दिमाग का तो काम किया, ठीक है, okay Vikaas, done, remove, very good, Malaysia, Senegal, French, Sudan, French, Guinea, yes, Upper Walter, ठीक है, Niger, today French colony, very good Vivek, कैसे याद है Vivek, कितना history optional है, या फिर आई आर, या फिर इंट्रेस्ट, ठीक है दो तयांती, जो ही होती है हमारी, जलो, अब देखो, question number 8 को देखके क्या पता चल रहा है, To what extent globalization has influenced the core of cultural diversity in India, explain, कई जगे हमने, देखो, Socialology का concept समझाता हूँ, आपकी culture है, उसमें ये बीच वाली चीज़े ये है, ये है हमारा periphery, ये है आपका core, किसी भी culture का, अपना भी core होता है, ठीक है, ये हमारा है, तो periphery में challenge करना easy होता है, मान लो बाहर से globalization, industrialization, इनके वज़े से जो हमारे पास idea आते है, technology आती है, ठीक है, कुछ भी, और ideology, idea, इनमें जो changes होता है, देखे, periphery में changes easy है, periphery मतलब, जैसे मान लो हमने computer, online lectures, ये सब adopt कर लिया, technology, laptop, high-end technology हम use कर रहे है, most of the time, गड़ बड़ चीजी चल रही है, ठीक है, तो जो society की core values, जैसे मान लो, religion के factions, caste के factions, gender के factions, ये अभी भी चल रहे हैं, तो आपके जो core values, जैसे की religion में, caste में, patriarchy, gender में, ठीक है, तो ये सारी के सारी जो हमारी चीजें हैं, उन पे हमें ध्यान रखना पड़ेगा, कि भई ऐसे हो, ठीक है, तो ये आपका रहेगा, तो core values पर देखो, core values बहुत ही ज़्यादा आप attach होते हो, आप identity आपके पास होती है वो, तो हम उसमें क्या कर सकते हैं, कि उसको change करना इतना easy नहीं होता, जितना easy हमारा, इनको change करना होता है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, ये है आपका, जैसे, अब हाप हर चीज में बात कर लो, जैसे, आदेको, dress को change करना easy है, वो, डियाबिट्स को change करना easy है, बट क्या आप marriage को उतना easily change कर पाए, नो, कुछ हब तक, बट not exactly, काफी हब तक, family system को कर पाए है, बट modify सा हुआ है, काफी हब तक, religion आज भी बहुत बड़ी importance रखता है, Indian society में, caste आज भी बहुत बड़ी importance रखती है, ठीक है, तो ये सारे के सारे हमारे मुद्धे हो जाता है, ethics, respect to the elders, ठीक है, हमारे prime minister भी, अपने elders के पार्च होते हैं, these kind of culture we have, ठीक है, तो ये सारे के सारे, काफी हद तक, जैसे goods है, हम iPhone use करेंगे, BMW लेकर आओगे, but BMW का जो tire है, पहली बार जब चलेगा, तो निम्बू मिर्च के उपर ही चलेगा, ठीक है, तो ये सारे के सारे चीज़ेंगे, मतलब इन ही सब चीज़ों से अपने को पता चलेगा, ठीक है, तो ये है, अब आपन देखो, globalization को आप simply define कर सकते है, free flow of the good, service idea, people across the countries and world, economically, culturally, technologically, जोनों भी influence रहेगा, core and peripheral values, peripheral पर जादा, core में देखो, जैसे religion, religious festivals are fully exploited by the corporate houses, in the name of God and goddesses, all kind of concessions are offered, attracting gullible people to buy them, new TV channel have come across into existence to cut up the spiritual need of the people, marketing ends, of MNCs, in Hindi we have asked the sanskar, तो देखो, चल वही रहा है, but use क्या कर रहा है, नहीं technology, ठीक है, ऐसे ही, अब देखो, the point is, इसमें अलग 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 चीज़े होती है, ठीक है, आपको बहुत सारी चीज़े देखने को मिलेंगी, आप जैसे, मतलब, independence दे है, मैंने भी कहा कि ब established in market, ठीक है, और वो established because of the psychology of citizens, ठीक है, या जो भी वहाँ पर रहते है, resident हम बोल सकते है, तो वो जो psychology है, उसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है, I have interacted so many students, ठीक है, तो एक जो discount होता है, discount is like, even मैं भी जब student था, तब मुझे भी ऐसा वक्टाता है, कुछ discount मिल जाए, यह psychology में होता है, ठीक है, तो वो offer किया जाता है, बट कई बार आपको मला बाला गलाग तरीके से यह चीज़े offer करे जाती है, जो आदमी जिसी चीज से attach कर पाता है, it is not about right or wrong, ठीक है, it is about our core values, ठीक हो, our core values is religion, our core values is nationalism, हम अपने nation से attach कर पाता है, यह हमारी core value effect नही हुई, even though capitalism has entered, even though we are using all kind of technology, but हमारा जो core value हो अभी भी चाली रहा है, ठीक है, तो यह सारा का सारा रहेगा, ऐसे जैसे देखो family, basic unity society की what not only individual but joint family, अभी हम इंडिया में बोलते हैं spirit of jointness, आज भी हम अपने गाउं में जाते हैं, घरों में जाते हैं, मिलने जाते हैं, ठीक है, उ तो उतना western countries में नहीं देखने का मिलता, तो यह है, तो since independence, our society has undergone continuous, changes, great change in every walk of life, family is becoming progressively weak due to globalization, individualism आपका grow करी रहा है, नहीं form of family आ रहा है, single parent, live-in families, ठीक है, weekend families, LGBTQ families, ठीक है, बहुत सारी, adoptive families, यह अपना चलेगा, the family bonding and the ties are reducing, it affected the notion of the family as caring, nurturing unit for the children, sick and elderly, ठीक हो, effect तो हुआ है, ठीक है, but still, we are in a phase of survival, जो लोग इस चीज़ को समझ पाए हैं, that is what I believe, मैं भी, if I tell you, जब मैंने रहन सब चीज़ों को शुरू में देखना, समझेना चाहा था, जब आप 11-12 में होते हूँ, you feel fascinated by these ideas of individualism and the freedom, but you fail to understand कि, what is real freedom, ठीक है, real freedom is like also taking care of the person who belongs to you, उनको छोड को यह जा के भाग नहीं सकते, ठीक है, तो वो भी रहेगा, and sometimes, ठीक हूँ, साथ रहते है हैं, तो families में problems भी होते हैं, वो भी रहता है, पर उन चीज़ों को recognize करके ही, आप समझने की कोशिश करते हैं, understand करते हैं, it takes time, but do, ठीक है, तो वो भी रहता है, देखे, ऐसे ही role of woman देखो, उनको rights से अवेर करा दिया है, stepping out of the house, not only schooling, higher education, जो patriarchy, influence is decreasing, leading role of wife, political, economical, social roles, but, दो नही professional segregation था, वो lost हो चुका है, relevance ही, अपन देख चुके है, untouchability हो चीज़, lifestyle, food, एक टार्म, जो मैंने पहले भी होता है, Macdonald, bonalization, एक है, ये चीज़, तो वो तारी, सल्वार कमीज ने skirt, pant, jeans की जगे ले ले है, but, मुझा, what I feel is like, ये भी ठीक है, pant, jeans, इन से जादा comfortable, अपका कमीज, या कुडता है, एक है, अब, मुझा, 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 म जो दोती कुडता पहले पहनते थे, दोती का तो I don't know, but, कुडता और पजामा, it's very comfortable, ठीक है, I know, but, आजकल तो कुडते पजामा में भी चिपके चिपके वाले पहनते है, अब, ना चाहते वे भी कई बार आपको लाने परते है, तो वो भी रहता है, ठीक है, तो, it happens, तो, स language में भी जैसे English, favorite most communication है, यही बात चल रही थी, English वाली, कि जो वो Bollywood movie वाले था न, कि बही, South India में तो क्या है कि वो अपनी local language में बात करते है, but, Bollywood में क्या है, वो, Hindi वाले होके भी English में बात करते है, एक दूसरे जो, so that becomes English, very good, English जो है, it is a good, अपन भी अब जब चल रहा complete शुद दिन चलेगा तो अपने को समझ नहीं आएगा भी, ठीक है, वो चलेगा तो अपने को नहीं आएगा, ठीक है, चलो, ठीक है, Ankit, thank you, Indo-Western, Fusion, Correction, Commitification, दे-दे-दे, Kujab, Good Evening, ठीक है, Breaking Glass, English, yes, Simran, yes, definitely हो सकता है, अभी, you do feel, but, uh, talk to me after 10 years, and then we will, uh, talk about it, कि, what more comfortable you feeling, pajamas, और jeans, ठीक है, we will see, there was the time, ठीक है, जब मैं भी jeans में, मतलब, it was not like, comfortable feeling, but you, kind of feel, adjusted, अराम से, क्योंकि वो आपके life का एक हिस्सा बन जाता है, but, अब मेरे पास सिर्फ एक ही jeans है, ठीक है, जो मैं regularly थोड़ा-थोड़ा पहनता हूं, ऐसा ही चलता है, ठीक, पहले बहुत सारी थी, ठीक है, अब बाग क्योंको पहनने काई मन नहीं करता, एक पहन लते है, वो भी modern medicine ये भी रहेगा, ठीक है, night suit holiday, absolutely, what is wrong in that, ठीक है, एक stage of evolution में होता है, it happens, तो एक meme में देख रहा था, let me just share, की suit boot में, मतलब, I am just trying to give you a portrayal of new class entrepreneurs today, they don't care about all these things, seriously, जैसे, मान लीजिए, suit boot में लोग रहते हैं, आप suit boot वाले को देख के impress होते हैं, but today, who is the boss, boss is sitting in pajamas, ठीक है, in shorts, वो आराम से घर पर बेटा काम कर रहा है, उनको control कर रहा है, बता रहा है, ठीक है, these kind of things, it is just an example, but अलग अलग जगह की साब से अलग अलग हमारा होना ही चीए, that is a different thing, ठ question number 9, मैंने क्या बताया था, poverty and hunger are one of the most important themes which are asked again and again, ठीक है, the essential condition to eradicate poverty is to liberate poor from the process of deprivation, substantiate with suitable example, अब जैसे deprivation को अटाने से कैसे हम इसको liberate कर पाएंगे, इसमें आपको एक चीज बतानी है, ठीक है, पहली चीज, deprivation के अलग अलग examples, अगर हम उसको economical deprivation से निकालेंगे, उसको पैसे मिलेंगे, ठीक है, तो definitely उसकी choices भड़ेंगी, अमरितर सेंज जिस concept की बात करता है, तो वो कहीं ने कहा है, हम political eradicate कर रहे है, political deprivation जिसको वो feel कर रहे है, participation है ही नहीं, उसको जब हम soul करेंगे, तब हम उसको और participate कर पाएंगे, policies, उनके हिसाब से बने इंगल, installation उनके हिसाब से बनेगा, तो these kind of things, ठीक है, तो वो और ज़्यादा help करेंगी, ऐसे ही मालो social deprivation, कि आपको access नहीं दी जाती, public places की, या फिर आपका social boycott किया जाता है, उसको आपको solve करना है, इनका participation बढ़ेगा, in the social, cultural, festivals and all these things, वो चीज़ भी इनको upliftment में help क करेंगी, ठीक है, तो poverty, देखिए, poverty is not only about कि आपके पास पैसा नहीं है, poverty is also about their various kind of deprivation, जो हम face करते हैं, because of lack of money also, ठीक है, तो आपको हर तरीके से काम करना है, कुछ example दे सकते हैं, positive examples, जैसे stand-up India, financial inclusion, जन्दन योजना, economical examples हो जाएंगे, ठीक है, interest subvention, housing for all, ये भी हो जाएगा, ठीक है, also, जैसे हमारे पास jam trinity के अपन बात कर रहे थे, dbt, political में, reservation, to schedule caste, schedule tribes, OBC, ठीक है, poverty, woman poverty, feminization of poverty, ठीक है, तो उसमें, woman reservation, वो जब political leaders मनेंगे, तो क्या वो problem को soul नहीं करेंगे, बिलकुल करेंगे, ठीक है, तो ऐसे ही social में, जो हम social awareness campaign चलाते हैं, including religious leader, political leader, वो भी help करते हैं, ठीक है, तो यह अलग-अलग example हम इसमें दे सकते हैं, there are various schemes जिनका आप court कर सकते हैं, SDGs को आप conclusion में डाल सकते हैं, देखो, poverty defined as the condition in which living, in which substandard compared to the average member of the society, people depred of what food, clothing, shelter, income, कुछ भी हो सकते हैं, to eradicate the poverty providing people education, equipping them with skills, to sustain a livelihood, providing them healthcare services, to make them physically fit, also to work, education देना पड़ेगा, health देने पड़ेगी, देखो, poverty education program and policy जो हमेरे पहले चे चले, ज्वाहर ग्राम समरिद्धी योजना, meaningful employment for unemployment, underemployed rural area, मन रेगा, जिसमें हमने 100 days का दिया, unskilled work, उससे भी आपको jobs मिली, पाईसा मिला, ठीक हैं, ऐसे ही, NRLM, AGV का, यहाँ पे भी rural poor का, हमने monthly basis पे income generate हुई, national rural livelihood program, self-help groups पनाए, प्रदानमंत्री, कोशल विकास योजना, skilling करी, ठीक हैं, तो there are various ways, credit आप कैसे दे सकते हैं, प्रदानमंत्री, किशान समान निदी, जहाँ हम 6000 की वो दे रहें, तो कहीं नहीं कहीं हम poverty को address करी रहें, जंदन योजना, financial inclusion, DVT, rural development program, housing for all, and all those things, ठीक है, from process of deprivation, this deprivation can be talked about in various dimensions, ठीक है, and eradication and can also be talked about in various dimensions, की बही, इस तरीके सेपन, कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अगला अपना हा रहे है, tääक है, Thank you Vikas, चल, question no葉 10, डेखे, tribals, these are the areas UPyC is really concerned about, ठीक है, क्यूंकि इनकी जुरुवत है उनको अपन करते हैं ठीक है? कि भई जो हमारे विकर एरियाज है उनके इसाब से हैं Now let us see, देखे Question number 10 Why are the tribals in India referred to as scheduled tribe? ठीक है? Indicate the major provisions enshrined in the constitution of India for their upliftment ठीक है? तो ये चीज़ हमें देखनी है number 1, देखाओ इसमें तो अपन बहुत सारी चीज़ें वैसे बता ही सकते हैं सिधा-सिधा सवाल क्या है? कि कैसे scheduled tribe अवो जो scheduled tribe देफिनेशन अपन देख रहे था 346, 5 something था ही ठीक है? तो basically क्या है कि उसमें अपन ने जिनको include कर रखा है they are scheduled tribes scheduled tribe by definition was included in the constitution to address definational problem मुझे लगा विकास ने बीच में कर दिया है तो मैंने भी अपनी तरह से delete कर दिया उसको I think it is deleted now बारती ठीक है schedule not only schedule 5 लेखो now देखिये scheduled tribe definition address to the definational problem actually tribes के साथ problem क्या है हमें पता नहीं के actually tribe क्या है ठीक है तो हमने उसको अलग अलग तरीके से characteristics of tribe geographically they are isolated politically उनका जो system होता है equality based होता है socially, culturally also elders की respect करना family system अलग तरीके से चलता है ठीक है यह हमारा ऐसे रहता है इसलिए अब उनको किस तरीके से define किया जाए इसलिए उन्होंने कहा कि जैसे कि इनकी कुछ particular characteristics है उनको हम और प्लस economical और educational बैक्परने सब चीजों को मिला के हम schedule tribe को डाल देंगे और जो st मतलब reservation को इनको दिया जाते है जो tribe आपके schedule में added है उनको ही आप reservation देते है not every tribe ठीक है तो schedule tribe our definition was included in constitution to address the confidential problem categorized, defined area tribal communities in the country suffering from extreme social education economical backwardness arising out of coronary isolation and certain अधियर यह हो गया नव देके these communities notified as schedule tribe as per the provisions of the constitution of the schedule order 1950 passed by यह article 342 of the constitution president in 1952 में जो पास किया था उसके हिसाप से ठीक है यह हमारा रहेगा नव देखे अब देखो constitution में कॉंसे special provision है multiple schedule 5 schedule 6 तो है 15 ठीक है यह हमारा क्या था caste, sex उनके basis पे इन पे reservation में जो exception schedule tribe की article 46 243 अब यह थोड़ा थोड़ा सा देख लेंगे इनको ठीक है अब यह मुझे exactly सारे के सारे तो याद है नहीं ठीक है वह यह बस अपने mention कर दिये है 37, 371 तो 389 उनके बारे में अपन देख सकते हैं national commission for schedule tribe ministry of tribal affair ठीक है introduce किया हमारे सविधान में पंचायत extension of schedule area इन्होंने भी development करी ठीक है upliftment of tribal areas हुआ इन सारे कि आप बात कर सकते हैं 243 yes d pri absolutely right बाती ठीक है चलो yes परने 73 हो गया है ठीक है आप हम आते हैं आगे now let us see last question हो गया है ठीक हो question number 11 क्या कह रहा है write a brief background of the quality of the urban life in India introduce the objective and the strategy of smart city program simple and sweet question smart city के objective आपको लिखना है और strategy किस तरीके से वो बनाना चाहता है और यह सब हो सब basically smart city अब schemes तो आती हैं 2-3-2-3 अलग-अलग तरीकी से पूछी जाती हैं इनोने directly पूछ लिया स्टेंप बहुत जादा नियूज में चल रहा था तो यह ज रहा है ठीक है बार्ती वेरे गॉड 330 reservation in लोकसबाद 32 reservation in this special tribal areas हाँ हो भी है हमारे ठीक है एक निट तो आपको पहले तो quality of urban life देखें एक simple सा कि भाई या तो आप मैंने इसको शुरू किया था नीतियाग में एक term थी अच्छा यह वही लिखे हुआ है मेरे वाले introduction है यह ठीक है अब यह मेरे ही notes है इनको digitalize किया गया था और इसमें काफी चीचा एड भी करेंगे तो कहीं कहीं मतलब जो है मेरे notes रहेंगे 60-70% और बाकी एड भी करेंगे हैं यह देखो इसमें क्या है कि जैसे इन्होंने कहा था कि जैसे मालो 33-30% हमारी इंडिया में जो problem है नितिया केटेगरिकली talked about की over urbanization, under urbanization एक तो बाकी developed countries से compare करो तो हम under urbanized हैं सिर्फ 35% over कैसे हैं जहां पर urban area है वहां पर population ही 10 million million तक भी है ठीक है तो यह भी रहेगा 1 million population के बहुत है आस-पास रह रहे हैं ठीक है now brief background आपको quality का देना है आप positive negative दोनों ही देंगे जैसे hypercapita income Delhi, Mumbai, Chandigarh but high population density also stack wrappers है, housing complex है but slums भी है world class hospitals है, education institutions है public school hospital very bad sanitation road infra अच्छी भी है traffic pollution भी है, ghito's भी है public spaces अच्छे है power shortage भी है water supply drainage गदबड भी है ठीक भी है तो यह सारी चीचे फिर आप simply इसके बारे में बात करके देखो तीन section बन रहे है इसके कि what is the quality of life objectives, strategies फिर आप इसको link करेंगे क्या हम इसको achieve कर पाएंगे to improve the quality of life of urban जो इंडिया है तो देखे कि objective क्या दे सो स्मार्ट सिटीज बनाना with smart infrastructure physical, social, economical इसमें mobility ability हर चीज में connectivity यह सारे के साथे ATVT सारे चलते हैं इसमें तो यह इनको बढ़ाने थे making cities sustainable for all not only for the upper class but also for each and every class यही चाहते हैं इसे फाइदा क्या होगा देखो जब सारे connectivity होगी बढ़िया होगी economical आप अच्छी growth कर पा रहे है governance बहुत अच्छी रहेगी control अच्छा रहेगा quality of life अच्छी रहेगी wastage और यह सब बहुत कम रहेगा ठीक है affordable basic services जो है उनके भी provisions इसमें दे कि सब को मिल पाए strategies क्या दे देखो IT और इन सब का use करके हम इसको करना चाहरे जैसे हमारे पास example के दे तोर पे देखो smart meters जितनी चाहिए electricity उतनी ले लो बाकी मतलो ठीक है ऐसे ही big data के through better planning and administration अभी हमारे पास क्या है national urban जो हमारे पास digital इनकी वो है ठीक है एक mission चल रहा है data exchange वाला भी urban data exchange ठीक है digital mobility mission इस टाइब का भी कुछ चल रहा है दोचीज आप mention कर सकते हैं यहाँ पे ITA का बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहा है physical में smart city में भाई देखो road infrastructure, metro, regional, rapid RITS, flower, underpass सब कुछ बनाना चाहते है ताकि seamless connectivity economy में better opportunities लाना चाहते है specially focusing on MSMEs high skill job, service sector social में ज्यादा awareness tolerance between the community ताकि social media के use ठीक ठाक है but मतलब उसका misuse ना हो ठीक है riots ना हो these kind of things ठीक है तो यह हमारे रहेंगे 70% population still in the villages so we need to complement with the smart villages as said by our PMO smart villages भी आपको बनाने है यह चीज़ आप ध्यान में रखें ठीक है yes बारती absolutely no problem वैसे भी 5-6 यह बच्चे-बच्चे है कल morning में लेने के session बताओ पिर से आठ हो गए ठीक है अगर ऐसा भी कर सकते है पर यार अभी अपन कौन से कुश्चन पर आगया अभी बारवे पर ही आए हम ऐसा भी कर सकते है morning में half session और एक session morning में एक session evening में कल वाला half session morning और evening का full session डेड़ हो जाएगा बट फिर भी अपना एक बच्चेगा ठीक है पर वो एक आप पर कर लेगा है वह लग मौडल एस तो अपन पास में पहुंची गए 2015-16 14-13 बचेंगे दो बचेंगे चलो करी लेते हैं यार ठीक है morning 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 भारती कह रही है continue कर लो सर चलो कोई नहीं ठीक है अपने पास ठीक है मैं आराम से तुम्हारा करवा दूँगा कोई वो है नहीं ठीक है sir we are working time हिमांचू तो भी time मिला है हिमांचू कोई नहीं जैसे mostly अपनी यही time रती है morning 6.30 अपन मिल सकते हैं आराम से 6.30 से लेके अपन थोड़ा सा अच्छे से ले लेंगे ठीक है तो वो भी हो जाएगा बाकी चलो ठीक है अभी फिर से 13 आगे हो चलो तो अब मैं फिर से डायलमा में आगे हूँ ठीक है चलो continue कर लेते हैं अभी अपने इसको finish ही करके उठते हैं ठीक है अगे यह है क्या कि आरे इसी वेब साइट से ही आ रहे है अधिक है ठीक है ठीक है ठीक है आप कोई नहीं बात में देख ले ना ठीक है का आखी लोग आगे है 10 प्लस हैं तो आई शुड़ कंटिनुड इसको भी कंटिनुड करते हैं तक यह भी हो जाएगा और अपने उससे स्टिक भी रहेंगे से देखे एक एक विच में इस टाई की बाते आते हैं तो मेरा भी मन जो है वो बहक जाता है ठीक है ठीक है ठीक है अब इसमें बात क्या चल रहे है अब इसमें बात क्या चल रहे है रिजनलिजम बिसिकली क्या है कि आप एक पटिकुलर रीजन से अटाइच करते हैं गांधी जी ने जैसे कहा था कि नेशनल अटाइच्मेंट तो एक अच्छी चीज है बट रीजनल जैसे आप अपने रीजन के लिए काम करोगे देखो देखो तो स्फियर ओफ इंफ्लेंस हर आदमी का अपना अपना होता है मैरीजन ने क्यों हें फैंली गांओं से खैस्मेंट होती है यह चीज आपको ह हो सकती है या फिर administrative basis हो सकता है इनके वज़े से यह क्या सकते है ethnic basis भी हो सकते हैं जिनके वज़े से यह लोग demand कर सकते हैं कि हमें अलग वो बनाया जाए regional tendency कि हम अलग है आप अलग हो इस टाइप से ठीक है historical reasons हो सकते हैं ठीक है geography एक basis हो सकता है इसमें अलग-अलग examples हम कह सकते हैं इस डैट अनेकल distribution of the benefit of the development eventually promotes definitely yes इसमें तो हो है ही नहीं ठीक है eventually यह तो करेगा ही माल लो उसी की वज़े से जारकंड बना उत्रकंड बना 2000 में सारे के सारी वह ही थे कि भई आप एक जो है वो फायदा रहा है दूसरे को मिली नहीं रहा ठीक है इसमें पन कह सकते हैं simply आप इसको define कर सकते हैं phenomena people's political loyalties become focused upon a region example दे सकते हो positive conclusion में आप example दे सकते हैं as said by गांधी जी I'm a proud gujrati I'm proud Indian geographical basis जैसे princely states after independence integration of a princely state resulted in merger of smaller state into big तो दो पहले तो छोटे-छोटे से वो अलगला लगी feel करते थे अब भी अगर अलगल feel कर देखा अभी तो 75 years होगे अतना नहीं करेंगे बड़े पहले करते थे तो जो लोयालिटी इस थी वो थी old boundaries के लिए and new territorial structure के लिए time लगा वो भी एक reason रहा historically क्या रहा जैसे history supported regionalism with cultural heritage, folklore, myth, symbolism जैसे DMK, AIDMK, TDP टेलकुदेशं, द्रवेड मनेत्र कंगम, तमिलाडू, आंद्रपरदेश इन्होंने अपने history का यूज करते हुए regionalism को promote करा है language example language को दो बहुत सारे है महराष्टा गुजरा जो आपने उपर भी देख लिए language as a criteria वह पेंशन कर सकते है प्रहप बी मोस्ट इंपोर्टेंट मार्क यही है ठीक है क्योंकि देखो एक particular region में रहने वाले लोग एक common language तो बोलते हैं कहीं न कहीं ठीक है वही attachment होती है OC से ही identify कर पाते है इसको चैलेंज भी कर रहे है एकनोमिकल बेसिस क्या है देखे दा अर्स्वाइब मोमेल ओफ जैसे हमारे उत्राखंड हिल दिस्टिक ओफ यूपी जारकर निकला बिहार से ठीक है बॉडरलेंड की दिमाड हो रही है असाम से यह एकनोमिकल बेसिस भी प्लिटिकल बेसिस पे जैसे महारास्टा में है सब्सक्राइब मोमेंट तो भी एक रिजनलिद्म का बहुत अच्छा एक्जाम्पल है ठीक ह यह भी है पॉलिटिक्स एच सच डिनोट क्रियेट रिजनलिजम इट ओनली एसेंच्छुएट रिजनलिद्म पॉलिटिक्स तो चली आ रही है ठीक है जूस बहुत अच्छा बना है बीच-बीच में थोड़ा-थोड़ा सा मिल जाता है न कभी जूस मिल जाता है कभी वो क्या आता है रुवावजा वो मिल जाता है तो चाय मिल जाती है तो यह अच्छा है तो यह ठीक है तो यह प्रेशन नेश्चा है अच्छा है तो यह possible हो पाया, but जिसके पास नहीं है, definitely वो तो एक detached feel करेगा, और वहाँ पे conditions आएंगी भी, जैसा तेलंगाना और यह सब, तो the British administration responsible such wide regional variation due to their need, आप administrative trade और यह सब, इन्हों ने यह करी दिया था, और बाद बे, यह हुआ भी, ठीक है, जैसे successful demand of तेलंगाना is a manifestation of, जो question ठीक है, हाँ, thank you, विकास आपका thank you पुचा देंगे, ठीक है, अगले सवाल पर आपने देखो, question number 13, अब यह है जोगरफी का सवाल, direct, अब आपने एक सवाल हमने क्या देखा था, water moss, and currents, ठीक है, वो वाला सवाल अपने देखा था, जोगरफी का, तो आप जोगरफी में भ है, जो कोर-कोर, broad concepts है, वो आपसे बार-बार पूचे जा रहा है, ठीक है, climate change, air mass, water mass, ठीक है, currents हो गए, और melting, Arctic, locations, जो उन्होंने लिख रखा है, मुटे-मुटे तोर पे, वही चीज़ें आपसे पूचे जा रही है, ठीक है, तो यह रहेगा, अब हमारा रह, देखे, what is the concept of the air mass, explain its role in macro climatic changes, simple terms में, जैसे air mass, मेरे 4 तरफ एक air mass है, वो अपनी height, breadth, length, जहार तक वो air mass है, it will represent a unique temperature, pressure variations, नहीं होते है, temperature, pressure, लगबग, लगबग, same रहता है, humidity, same रहती है, तो वो एक air mass की तरह काम करता है, now, there are many things, जैसे अपन बात करते है, cold air mass, hot air mass, एक दूसे रही पर चड़ जाते है, ठीक है, तो मालो, जिसके speed जादा है, तो वो उपर चला जाएगा, hot वाला, drizzling होती है, ठीक है, जो हम देखते है, tropic, extra tropical cyclones, वो cold और इनके interaction से आते हैं, ठीक है, cyclones के बारे में, जब आपने study करते हैं, there are many many things, जैक है, जो आपके air mass से related हैं, कि वो एक particular area के climate को तो effect करेंगे ही, करेंगे, उसको दूर भी लेके जाते हैं, spread भी करते हैं, rainfall spread हो गया, उसकी वज़े से agriculture, agriculture के वज़े से divan civilization, उसकी वज़े से again हमारा climate का effect, industries बनेगी, हो सकता है, deforestation भी हो जाए, तो multiple things, आप ऐसे इसको link भी कर सकते हैं, ठीक है, और pressure variations, high pressure, low pressure, उसके व it is defined as large body of the air having little horizontal variation, मतले है, variation बहुत कम है, in the temperature, in the moisture, ये, कैसे बनता है, जब stable atmospheric condition रहती है, for the origin, जैसे मालो एक land mass है, desert का land mass है, बहुत लंबा, तो वहाँ पर वो air mass बने की समभावना ज़्यादा है, जो नीचे वाले land की property होगी, ऐसे ocean पे भी बनता है, ठीक है, ocean की जो tutorial में अलग बनेंगे, polar में अलग बनेंगे, सब क्या अपने अपने हो है, ठीक है, तो देखो, where they are formed, अभी ये, NCRT और इन में, examples भी दे रखें, जैसे, polar, sub-polar region due to the sinking of the air, subtropical high pressure by due to subsidence of the air, ये भी चल रहा है, ठीक है, roll का है, देखो सब से पहला, they carry the moisture, precipitation करेंगे, बिल्कुल सही, cyclones, extras, tropical storms बनाता है, contact zone between the, fast contact, slow contact, उसी हिसाब से, also, drought भी रहेगा, hot और dry air mass रहे तो, जैसे हमारा sahara, sahil region, जिसके अपन बात करते है, ठीक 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 है, एक link भी establish कर सकते हो, पंदरा marker है, तो, rainfall, rainfall से agriculture, agriculture से primary industry, secondary industry, उससे human life, economy, human economy, उससे फिर अगेन, deforestation, climate change, ठीक है, ये भी रहेगा, ठीक है, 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 हर्मतान, हर्मतान, एक अपनने याद किया था न, डॉक्टर, टॉक्टर विंड हर्मतार थीक है? डॉक्टर से याद कर रहा था मैंने? उसकी ट्रिक याद है? डॉक्टर हर्मतार सारा में हो टॉक्ट विंड ऐसे भी याद कर से चला है अब हम आते हैं next, yes, simran, extra-topical, syroco, yes, देखो अब आजाया लगला अब इसमें क्या है? question number 14 देखे, the Himalayas are highly prone to the landslide, discuss the causes, suggest measures, देखो, मैंने क्या कहा था, causes आते ही, anthropological, natural, सबसे बहले हैंगे, natural causes, natural में देखो, अब Himalaya है, continental, continental convergence, तो हमारा यहाँ पर, पहला तो यह ही हो गया, देखे, आपके आ रहे है, long chains, और यह सब earthquake यहाँ पर आते हैं, अर्थ को एक prone है, तो landslides आएंगे, ठीक है, फिर, majorly तो यही है, उसके बाद देखे, अब आलो, rainfall ज़्यादा हो गया, उसकी वज़े से landslide हो सकते हैं, melting of the glaciers है, उसकी वज़े से भी landslide देखने को मिलते हैं, ठीक है, rain वाले season में ज़्यादा होता है, man-made activity में, anthropological में क्या कहा सकते हो, deforestation, urbanization, unplanned, ठीक है, siltation वगएरा कर लेते हैं, cloud burst, yes, pranay, good, ठीक है, यह अपना हो जाएगा, यह सारे के सारे अपने से बना सकते हैं, newly found mountain, very good, because यह सारे के सारे अपन चलेंगे, देखो, अब इसमें यह रहेगा, एक छोटी से diagram बनाना चाहओ तो बना सकते हो, various majors ह हम इसमें use कर सकते हैं, जो जो रहेंगे, देखो, natural को तो तरह नहीं कर सकते है, but detection, prevent कर सकते हो, netting कर सकते हो, policy level majors रहेंगे, urbanization level majors रहेंगे, plant होना चाहिए, forestation, afforestation करो, ठीक है, और अपन क्या कर सकते हैं, netting वाला जो आपने बताया है, या फिर जैसे यह बना दिया जाते ह है, कई पर, Kinwadi, ठीक है, वो वाली चीज होगी, netting में अपने क्या, geotextile, बहुत important इसका use रहेगा, geotextiles आपके पूछे के इस बार, so maybe HCS में सिर्फ geotextile, आजाए, उसके application के बारे में पूछ लिया जाए, numerous application, in many fields, वो अपन कर सकते हैं, ठीक है, so देखो, simple terms में, landline is the mass moment, जहाँ पर, debris आपको मुव करता है, किसके बज़े से, rainfall, river stream, earthquake, as per GSI, 12.6% of the land is prone to the landslide, because of Himalayan region, ठीक है, यह ही हमारा रहता है, now, causes क्या रहेंगे, water, flooding, plate moment, earthquake, young falls, slops, gorges, wildfire, and the deforestation also, क्योंकि plant जहाँ, वो stable रखते हैं, कतम होगे, तो chances रहेगा, also anthropogenic जैसे, unplanned construction, highway activities, tourism, HEP, unscientific agriculture, and what not, ऐसे ही, what are the impact, impact देखा हमेशा, impact, मेरे उपर कोई effect है क्या, as a आदमी, as a human, as a society, as a life, as a nature, animals पे, plants पे, forest पे, यह सारे आप बता सुते हैं, property, यह सब रहेगा, ठीक है, तो life and property, के दरनात वाला हुआ, उत्राखंट वाला mention कर सकते हैं, और हमारा जो भी पूछा गया था, वो mention कर सकते हैं, infrastructure, खतम, agriculture, vegetation, loss, destruction हो जाता है, agriculture land का दुबारा नहीं कर पाते हैं, तो यह, ठीक है, बट इसके फायदे भी हैं, कई बार, वो easy भी कर दोता है, ठीक है, now, let us look, way forward क्या सकते हैं, यह सारे मैंने बता दिया है, वो brainstorming अपने करे था कि, afforestation, grazing को restrict करो, animals के context में, scientific, sustainable agriculture लेके हैं, awareness program, community को, individual level पे भी आप बता सकते हैं, ठीक है, जैसे एक news में था, एक 14-year-old बच्चा था, जिसने लेक conservation पर काम किया था, ऐसे ही, जैसे हिमालयन conservation पर, तो यह सब आपन बता सकते हैं, ठीक है, जो prone है, ज्यादा prone है, वहाँ पर, traffic moment को, for some time, रोग दिया जाए, ठीक है, चलो, बाकी, हाँ, सब लोगों ने कर दिया, answer, damn hydro, ठीक है, good, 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 ठीक है, damn planning हो सकती है, बिल्कुल, swana, mana swana, damn, बिल्कुल, resource, induced earthquake, हम इनको बोलते हैं, वो अपने रहते हैं, onksuk warm blue, very very important example, डाल सकते हैं, ठीक है, okay, ठीक है, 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 गैद्गिल panel, recommended, planned inclusive development, sustainable local support करता है, which will result in reduced landslide on the western guards, actually, यह गैद्गिल panel का mention कर दिया, पता नहीं कैसे आगया, हमें, ठीक है, focus रखना हैं, हमाल्या पर, ठीक है, western guards में भी landslide है, वो सब थोड़तः तो रहते हीं, जदा नहीं आपता, पिर भी, anthropological जदा है, ठीक है, यह मारा हो गया, And now moving to the next one, question number 15, effective management of the land and the water resources would drastically reduce human misery, UPSC is all about analysis, UPSC is not about intelligence, so आपको GS में यही चीज़ समझने है, सबको बता है, कि management of the land resources और यह आपका human miseries, पहले तो कौन सी miseries? Land resources की विज़े से कैसे effective management की क्यों जूरुत है, अभी हम effective नहीं कर पा रहे, land से क्या मिल रहा, agriculture, industry, service sector, water से क्या मिल रहा, सब कुछ, जीवन ही water पे है, demand, supply, interstate water dispute and all these things, हमारी बहुत सारी miseries इनहीं पे ही depend करती है, देखो, miseries हमारी need पे, हमारी luxury, demands पे, ठीक है? नहीं मिलेंगे अभी तो misery feel होता है, अभी मिलता कहा है, resources कहा है, land or water में, यह तो manage करना ही पढ़ेंगे, जो कुछ मिल रहा है, ठीक है? fishery, animal, everything, livestock, corticulture, all resources, ठीक है? अभी इसमें थोड़ा सा हम, इसमें context बता सकते हैं, जैसे, नितियायग वाला बता सकते है, water availability, जो decrease हो रही है, independence के time पे, more than 5000 था, अभी, as in 2000 हो गया है, also नितियायग ने एक graph भी दिया था, आप इसको search कर सकते है, water availability का graph, and एक इस रोकी भी report आई थी, more than 30% हमारी land, degrade हो चुकी है, उसका pension कर सकते है, due to what, over exploitation, infrastructure और यह सब जो हम बना रहा है, pollution, ठीक है, इसके बज़े से, causes क्या है, देखे, water, causes of human misery, water pollution, पीने के लिए पाने नहीं, disease हो रही है, deforestation, air pollution उसके बज़े से हो रहा है, तो गडबढ़ हो रही है, ठीक है, urbanization के विज़े से, जो leading to decrease in the cultivable land, urban heat islands बन रहे है, climate change की विज़े से, monsoon जो है, उस पर भी impact पढ़ रहा है, land productivity कम हो रही है, आपके पास पैसे कम आ रहे है, ठी economical miseries, इनके अपन बात कर सकते है, because of, अपका resource mismanagement, soil erosion की विज़े से, wasteful हो जाता है, water resources, ठीक है, insecticide का यह आप use करते हो, way forward क्या हो सकते है, देखो, water को manage करने की बाते करेंगे, land को manage करने की, and how these are helping in, you're reducing the misery, drip irrigation कर लो, sprinkler, groundwater preservation, rainwater harvesting, यह अपन ने वैसे भी पढ़ लिया था, grey water management, ठीक है, यह वाला हो जाएगा, बहुत सारी चीज़े अपन बता सकते हैं, इसमे, urban flooding और उसके context में भी आप इसको डाल सकते हो, land में, देखो, agroclimatic planning, wasteland को use करो, dry land farming करो, and fertilizers का कम use करो, organic farming करो, यह सारे हमारे points इसमें हो जाएगे, ठीक है, Now, IR, वैसे IR का तो कही है, हाँ, IR generally paper 1 में तो नहीं आता, बट यह यहाँ पर शायद पूछ लिया गया था, South China Sea has assumed great geopolitical significance of the present context, comment, ठीक है, South China Sea, कोन कोन है, China है, कहीं न कहीं रश्या है, Japan है, Korea है, big big powers, ठीक है, और बाकी यह तो है ही है, यह सारा का सारा यहां पर कैसे आ रहा है, चल्टो, देखते हैं इसको, yes, प्रणे, हम उसको डाल सकते हैं, यह तो कुछ ज़्यादा ही हो गया, जिसका, आप लोगो ने जो भी मेंचिन किया है, equally valid, electrical, fertilizer, all those things, ठीक है, चल्टो, अब, 60% trade in this area, very good, विवेक, ठीक है, chalk point, बिल्कुँ, ठीक है, chalk point तो later on रहेगा, South China में तो यतना, मैंलब, हाँ, आप जैसे US आ गया है, US fleets आ गया है, तो definitely एक chalk point आपका रहे जाएगा, वो भी रहेगा, ठीक है, ठीक है, इसकी significance हर तरीके से है, economical, resources भी यहाँ पर है, वेतनाम और वो सब भी explore कर रहे है, इंडिया भी वहाँ पर जा रहे है, सब, ठीक है, आपके natural gas, oil, all kind of resources, oceanic resources, ठीक है, फिर trade वाला जो यहाँ से चल रहे है, चाइना का सारा trade, global trade, import-export, सारा, ठीक है, not only China, Japan, Russia, India, ठीक है, सब चल रहे है, तो यह भी रहेगा, तो हम इसमें यह सारी चीजे mention कर सकते हैं, देखो, यहाँ पर मुद्धे क्या चल रहे होते हैं, जैसे US की presence, ठीक है, geopolitical, क्योंकि सब power चाहते हैं, Korea के context में, Japan के context में, ठीक है, वितनाम और इंके context में भी रहेगा, also, हम इसमें और क्या बात कर सकते हैं, कि भी कैसे, एरक्राफ्ट, एरप्लेन एकोनोमिकल जोन्स, ठीक है, टाइवान यहाँ पर है, तो चाइना के साथ जो गर्बड करी जा सकती है, वो भी एक हो जाता है, यहाँ पर, ठीक है, तो देखिए, चाइना इस दे वर्लस अमर्जिंग, आँ, ग्लोबल सुपर पावर, साथ चाइना सी, रिसेंट्ली हैं, ग्रेट जोपलिटिकल सिग्निफिकेंस, मार्जिनल सी है, पैसिफिक ओशिन में, पैटिस लाक किलमेटर स्क्वाइर का, देखो रीजन का है, सबसे पहला, चाइना खुद का जो इंपिरियलिस्ट एक्सपेंशन ब्या रहा है, और आर्टिफिशल आइलेंड से कर रहा है, यहीं पर, इस फिफ्टि पर सेंट फिफ्टि फ्लिपीन के बन रहा है, नेचरल गैस, प्ट्रोलियम, सी लान फ्क्मुनिकेशन, ताउच आउथ कोरिया, नॉर्थ कोरिया, नुकलिय पावर, जापान, चाइना, पार्सल, पार्ट्ली आइलेंड का जो इसई चल रहा है, शिनको कू आ इडिया वेटनाम के साथ करी रहा है, रश्या का सेखलीन आइलेंड वाला हो जाएगा, USA का फ्लीट हो गया है, टु प्रोड़ेक्ट जापान और यह सब मिल्टराइजेशन हो रहा है, South China covers 12% of the global fish product, ठीक है यह fact भी ध्याँ रख सकते हो, what is the way forward, हमेशा, डायलोग, political dialogue, विल्टरी मतले क्या हो, respect करो, mutual respect, punch, shield की जो हमारी सारे के सारी philosophies है, respect करना, ठीक है, assertive नहीं होना, peaceful coexistence, ठीक है, यह सारे के सारे चीन है, क्या आप mention कर सकते हैं, while the geopolitics indicates, geographical relation with the politics, also has strategic importance, the power politics, military interest, have made South China see, important, the concept of EEZ, could be another conflict is known between the neighbors, so definitely yes, ठीक है, ठीक है, को रगर बढ़ हाई नहीं इसमें तो, SIDS वाला भी example, हम डाल सकते हैं, ठीक है, अभी तो काफी वो होगया, ठीक है, हाँ, ONGC, Chalk Point, Connectivity, Indo-Pacific, yes, Nine Dash, Global Route, small, absolutely, ठीक है, तो यह हमारे हो जाएंगे, these are the, हमारा South China के context में, देखे, major cities are becoming vulnerable to the flood condition, ठीक है, अभी 2016 में हैं, अब देखोगे, दो बार पूचा गया था, यह, पेपर 2 में भी मिलेगे, 3 में शायाद, Urban Flooding, यह अपन शायद कर चुके है न, यह अपने पहले भी आया था क्या, हमने बहुत सारे एक्जामपल देखे थे, I-Flows देखा था, permeable नहीं है, deforestation कर दिया, wetland को consume कर लिया, ठीक है, एक छोटा से diagram बना सकते है, आप एक city का, यह तो Urban Flooding है, इसी को discuss करना है कि why, the problem, what are the solutions, that's it, so Urban Flooding, देखो, and why it is relevant, भाई, 35% of your population, 60% of your GDP is coming from these areas, तो यह आप धहर में रखेंगे, देखेंगे, urban flooding refers to the inundation of the land and the property in urban environment, opening to increasing rainfall आपका बढ़ जाता है, ठीक है, example, चैनाई, Delhi, Mumbai flood, cause क्या है, यह तो पानी ज्यादा आ रहा है, यह जा नहीं रहा, चौक होंके बैठ गया, drainage system, गडबड, IIT Delhi की study mention करेंगे, Delhi की study करते हो है, कि भी drainage बहुत कुराना हो चुक है, ठीक है, realistic boom, rampant construction, water bodies पर भी, ठीक है, wetland आपने encroach कर ली, Bangalore, good example, lakes तो सारी खतम होगी, ever growing, population climate change, more erratic, urban heat island, yes, way forward क्या रहाएगा, structural measures, ठीक है, तो redesigning, आप करो existing system की, drainage बहुत अच्छे से करो, concrete को, आप replace करें, sponge से, sponge city वाला, non-structure, early warning system, rainfall होने से पहली, दोको जो low-lying area है, ठीक है, अले भी चल सकते हो, क्यों नहीं, environment impact assessment करें, real estate का artificial wetland, develop करें, जो हैं, वो दो दो नहीं नहीं जा रहें, ठीक है, यह, urban planning agency, जो उनका role, low in sub में, रखेंगे, conclusion, way forward की तरफ से कर सकते हैं की, it is very much needed, ठीक है, अदर्वाइस, efficient good word हो सकती है, ठीक है, yes Vikas, बिलकुल drainage, communication, yes Vivek, planning integrated, yes definitely, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अब हम आते है, question number 18, direct question, present an account of Indus Water Treaty, examine its ecological, economical, political implication, in the context of changing bilateral relation, उस टाइम पर थोटा कर पर चल रहा था, Indus Treaty के साल, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, एसा division सा कुछ चलता है, complete, ठीक है, यह हमारा है, World Bank के साथ अपन ने इसको करा था, एक इन्होंने permanent group भी बना रखा है, उसको बार-बार होता रहता है, मीटिंग्स होती रहती है, पर अगर इसमें इन्होंने कुछ भी करी या फिर मालों इंडिया उस टाइम पर कर सकता था, ठीक है, अब यह कह रहा है कि examine इसके ecological, economical और political implications, अगर आप जैसे है वैसे maintain कर रहे हो, good enough नहीं कर रहे हो, ठीक है, तो इंडिया पानले इसको वो करके, इंडिया बहुत सारा पानी उस कर सकता है, पाइदा भी होगा, ठीक है, पाकिस्तान में ड्रोट भी आ सकती है, लॉस भी हो सकता है, बाइडाविस्टी लॉस, economical क्योंकि पानी पे ही dependent आपकी इंडिस्ट्री इस अगरिकल्चर, वो तो हो गई होगा, पॉलिटिकल्ट इंप्लिकेशन क्या है, देखो, इंडिया पाकिस्तान की रिलेशन तो खराब होंगे होंगे, चायना का रिलेशन हो सकता है, इंडिया के साथ खराब हो जाए, क्योंकि चायना पाकिस्तान का दोस्ट बन चुका है, ठीक है, यह इस तरीके से भी बाद कर सक इंडिया जो इतने लंबे टाइम तक जो मॉरल रस्पोंसिविलिटी बना के रखे हुए है वह बाद में डैमेज हो जाए ठीक है तो भी हो जाएगा ठीक है ठीक है फोटा सब ब्रीफ इंडस वाटरी टीटी उनिस सुसाथ नहरू आयूप खान ने साइन करी थी 80 परसेंट फ ब्यास रावी सतलूच का मिला पाकिसान गौट कंट्रोल अवर इंडस चिनाव जहलं इंडिया जो है वोड यूज वाटर ओफ इंडस चिनाव जहलं और नोन कंजुम्टिव प्रोसेस मतलब कंजूम नहीं कर सकता रेन ओफ वाटर प्रोडेक्ट्स जो है ठीक है जैसे वहा वाला भी एक पॉलिटिशन थे आई डों नो विच पार्टी एंग कॉंग्रेस पार्टी के तो वो ऐसे बोल रहे थे आपने टरबाइन लगा के पानी से बिजली तो निकाल ली ठीक है अब पानी में क्या बचा हमारे पार जो पानी आएगा वो कैसे अगरी कल्चर के लिए काम में लें उसको तो देव अलसो टॉक अबाउट इस कंट उन्हें यह नहीं पता जो मेकनिकल एनर्जी है उसका यूज करके आपनी एलेक्टिसिती बराई है ठीक है देखो तेमार हो गया पर्मेनेंट इंडेश का मेशन जो आपका डिस्प्यूट सॉल करता है तो बाते क ठीक है नैशल पार्क ये सारे एफेक्ट रहेंगे एककनोमिकली हमारे पास बैटरी सोर्से बैटरी उसे हैचीपी ज्यादा एलेक्रिसिती इरिगेशन फिशरी इंडिस्री अग्रिकल्चर टॉरिजम राफ्टिंग बहुत बना सकते हैं प्लिटिकल में एंजिन इस ब्रस्रीन पिशरी पुर्ट खेंट ब्रस्त्रीं लिटरिकल्चर बढ़ें के लिए प्लिटर ट्रीट इंडिस्थ इंडिसरी अधर इंडिस भीडिट आपने खिना आपने ब चला गया किया होगा। so the treaty has been blockered by World Bank abrogation may lead to Pakistan taking India to international dispute settlement but it it would affect India's chance of diplomatic isolating Pakistan and India's image of a global leader, no leader would act like this, टेक है, वो immature behavior है, you have to act maturely, हैसा नहीं कर सकते है, so India may face environmental challenges if it decides to scrap the treaty and start its building dam, natural implications हो जाते हैं, उनके बारे में भी बात कर रही सकते हैं, one of the most respected treaty, dialogue peace, stopping terrorist activity, उसके बात की domino's effect भी हमें नहीं पता, पानी नहीं मिलेगा, तो लोग क्या करेंगे बात में, जो नहीं terrorist बनने वाला था वो भी बन सकता है, ठीक है, now are coming to the 19th, problem and the prospect of inland water transport in India, क्या याद आ रहा है, HCS का paper याद आ रहा है, let me show you, पहला ही क्यूश्यन, ठीक है, यह देखे, क्यूश्यन नुबर वन A, discuss the effort and the prospect of river waterway in India for tourism and transport, ठीक है, so inland waterway transport, problem and prospect, same, kind of, ठीक है, यह आपका सवाल पूचा गया था, यहाँ पर 7 नमबर, यहाँ पर 12, अच्छा है, ठीक है, यह हमें ऐसे ही रखना है, अब देखे, now, इसमें तो अपन वैसे भी काफी चीज़े हम discuss कर चुके हैं, problem, हमेशा, इंडिया में problems क्या है, geographical problem, कि भई, river है, depth है, वो सब्थ, inland waterway में, historical problem, क्यूरू से ही neglected है, inland waterway, political problems, ठीक है, administrative problems, execution, ecological problems, ठीक है, damage भी देखना को मिलता है, pollution और यह सब भी होगा, prospects हो बहुत है, keep है, pollution कम है, 40% less than your road, ठीक है, यह हो जाएगा, fast भी ठीक ठाक है, connectivity to the ports रहेगी, ठीक है, there are many things, यह फायदा भी रहेगा, pollution, comparatively, कम करता है, आपके road rail से, वो भी आप बता सकते हैं, फिर आप इसमें, inland waterway authority of India की जो establishment है, more than 100+, हमने inland waterway बना दिया, जो बन गे, उनके बारे में भी बात कर सकते हो, और एक, चुटो सा diagram बना के, दो-चार को दिखा भी सकते हो, 1, 2, 3, 4, 5, ऐसे भी बना सकते हैं, फिर हमारे पास 4 problems क्या रहेंगी, क्या आपके पास capital है, नहीं है, क्या आपके पास human resources है, जो इतना बना सकें, दीरे दीरे आ रहे हैं, ठीक है, यह भी बाते रहेंगे, यह तो common capital है, land acquisition कि इतनी problem नहीं रहें, इतनी रहेंगे, लुझी केंगे, वहीं है, इतनी है cool, इतनी है, जो आपके लकीन कि नहीं गूंटील प्रकत civित अभच जो जूंटीजरी वितल्प्रेंगे, बाद अडगतिन र underestitar這樣 फिदूट्या रहें रहेंगे, स्कुझी बाल्डूटिष मैंली बाति आथे बोथ coastal shipping and inland water will limited role है ठीक है, coastal का भी और इस का भी, in India, inland water transport has potential, yes, to supplement this railways and roadways, ठीक है, कैसे problem कहा है, देखो, पहला, हाँ, ये तो भूली गए, seasonal change, जो आपका होता है, rivers में, perennial rain fed, कम ज़्यादा होता है, कम flow होता है, तो भी आप नहीं कर सकते, आपको divert भी करना पड़ता है, irrigation के ल building, जैसे की भागरती, हुगली, बर्किंगम कैनल, waterfalls है, heteracts, ये Himalayan और इन सब रीजन में, peninsular में तो और भी ज़्यादा है difficult, ठीक है, गिरगी कैसे करेंगे, इतना system, lift irrigation system हमारे पास है नहीं, salinity in the coastal area, also affects the navigation, prospects तो बहुत है, देखे, post effective है, environment friendly है, as compared to, economical है, especially for cargo that does not depend on speed of delivery, in addition to the cargo moment, IWT sector also provide convenient function in related activities such as carriage of the vehicle, on-roll, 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 अपनने देखा इदा, according to the government study conducted by RITS, देखो, एक किलोमेटर मुव करने के लिए, railway में खर्च वाता है, 1.36, आईवे पे धाई रुपय, इनलेंड पे एक ही रुपय, तो, economical है, and we need money, हमार ली जरुरी है, under-utilized right now, Indian carry about 55 million ton every year, जैसे ही आप इसको connect करेंगे, बहुत ही ज्यादा प्रस्पेक्ट्स खुल जाते हैं, economical development के, industrial development के, एक है, economical तो है, environmental भी है, movement is currently restricted to what, Ganga, Badagirati, Hugli, Ramaputra, Barak, Goa, Kerala, Backwaters, Inland, Mumbai, Krishnakodauri, Chernai, Yes sir, question number 20, in what ways, micro watershed developmental project, help in water conservation, in drought prone and semi-arid region of the India, कैसे कर सकता है, और example, ठीक है, shortage of the water, lots of land flow, financial infrastructure, yes, click, second, अब आगे देखो, आँ, कहले तो मुझे उस, scheme का नाम बताऊ, watershed करते ही, मैंने तुम्हें कौन से scheme याद करवाई हुए, आपको याद बताई है, what is the name of the scheme, starting with N, watershed development, common सा question है, easy question है, ठीक है, कि वही, semi-arid drought prone है, वापे पानी है ही नहीं, जो भी watershed है, थोड़ा मड़ा पानी थोड़ा time के लिए आता है, उसको बचा लो, recharge कर लो, use अच्छे से कर लो, conservation कर लो, ठीक है, conservation होना चाहिए, use अच्छे से होना चाहिए, supply जैसे ही, preserve करके रख लिया, demand कम कर ली, rationalized कर लिया, इस कर लो ठीक है, watershed is an area that contributes water to water body through runoff and underground path, watershed management is the technique for conservation of water in watershed, in India more than 70 percent of the area of the watershed and this watershed management is essential for sustainable future, एक है, निरान चल, absolutely right, Rajasthan is a good example, ठीक है, अभी उन्होंने किया है बहुत सार, जैसे मालनों नदी और वहां से आ रहे हैं, मलब यहाँ पर कोई water body है, यहाँ पर बै के पानी जो जा रहा है, यह water body किस से बनी है, किस पानी से बनी है, वो जो आ रहा है, वो सारा का सारा क्या है, watershed और underground भी है, ठीक है, अब्जेक्टिव क्या रहेंगा है हमारे watershed के, एक तो आप production of food, fodder, fuel तरीके से रहें, pollution को आप control करेंगे, management में, आस-पास, देको इसमें land भी आएगी, और water भी आएगा, यह canals भी आएगी, चोटी-चोटी, सब कुछ manage करना है, exploitation of resources minimize करना है, water shortage flood control करना है, sedimentation को check करना है, wildlife preservation करना है, yes, soil erosion को रोपना है, control करना है, recharging करना है, ground water की, recreation facilities, तेक है, team क्या है मारे पास इसके लिए, drought prone area program, desert development program, integrated water management program, नेरांचल of the world bank, तेक है, यह सब जब आपन करेंगे, we will be able to save water, तेक है, and use it for later also, यह सारी चीज़े हमें help करेंगे, example दे सकते है, Rajasthan अरियाना, Punjab में जरुरूरत है, Rajasthan अच्छा कर रहा है, तो इस तरीके से help कर सकता है, various conservation measures के थरूप, तेक है, yes, Kanats, underground tunnel system in Karnatak, very good, Simran, Telangana का वो जो, water conservation system था, उसका क्या नाम है, के से start होता है, बताओ, Now, let me see, what about, जो answer writing के बाद तो रवी ने लिखा है, और भी किसी ने लिखा answer, ठीक है, यहां पर doubts चल रहे हैं, ठीक है, देखो, दो बेजी हैं, एक देख लेते हैं, Krishnadevaraya यही वाला लिखा हुआ है, ओके, Krishnadevaraya considered to be one of the greatest king of India, rule, often regarded as golden period, बिल्गल सही, तेलगू, संस्कृत, and literature, इन्होंने अमक्त, मल्यादम, ठीक है, तो यह क्या है, जामवथी, कल्यानम, ठीक है, यह इन्होंने लिखा था, confirmed with title of, या अद्रभोजा, राइटिंग तो अच्छे हैं, बट थोड़ा-थोड़ा स्जादा ही कर्सी हो पा रही है, patternization of the poet and the literary scholar, देखो देरवर, अस्त द्याई, इन्होंत, scholar, तेलगू, अल्लसी पदेन, ठीक है, यह सारे के सारे हैं, आपने लिखी दिये हैं, वो सारे जो मोडला अंसर था, उसी के point होई गये है, ठीक है, पिंगली, तेनारी रामन, ठीक है, good enough, 10, from the, our discussion, we can say, इस टाइब की language रहने दो, ठीक है, directly include करो, कि वही, आपको देखने को मिला, achievement was reached during the reign of this, repetition अवाइड करो, ठीक है, इसकी जरूतनी है, कैसे मालब, आज भी inspire कर सकते हैं, या फिर वो सब, या एक simple सा conclusion कुछ भी डाल सकते हैं, ठीक है, मालब repetition मत करो, second देख लिखते हैं, हिमालया अर हाइली प्राउन, इसमें आपने क्या क्या डिसक्स किया, हिमालया, लैंड स्लाइड and this, both life and property, लैंड स्लाइड are, mass, movement of the soil, उपर ही इसको define कर देते हैं, ठीक है, अब, now, natural causes, earthquake, yes, take place frequently leading to the loosening, yes, rainfall, heavy rainfall, further soil erosion, slope, ठी है, major reason, फिर ओर हमारा क्या है, high seismicity, late tectonics, young, energetic rivers, earthquake और high seismicity, same इत चीज़े चल रहे हैं, easily erodable, sedimentary rocks, good, man-made क्या रहेंगे, deforestation, chopping, infrastructure, illegal mining, industrial activities, splash and burn, good, majors to mitigate, tree plantation, air forestation, liquor, ठीक है, ये जादा बटर लगेगा, building contract, rainfall water, to capture this, yes, capture chronically, stopping, young cultivation, providing alternatives of young cultivation, ठीक है, rather than writing, stopping, say, providing alternative, aware people, as there are many reasons, which are beyond human control, but with proper planning, preparedness and awareness, can save lives in the property, lost in these, good enough, तोना में राइटिंग ही अलग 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 रग रही है, उसमें अलग राइटिंग रही है, उसमें अलग राइटिंग रही है, चल रवी ठीक है, वरी गूड यार, and I am very happy that you wrote the answers, that is very good, ठीक है, अच्छा answers है, दोना ही अच्छा answers है, लगविक सारे points आपने cover up कर ली है, good, बाकि लोग भी लिख लो, Simran, Himanshu, ठीक है, विकास, हैसे, पुजा, जो जो मेरे को दिख रहे हैं, मैं उनके बता रहा हूँ, ठीक है, और हमारे कॉंत्य विवेक, ठीक है, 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 ठीक 16th GS paper 1 discussion कल हमारा दोनों ही हो जाएंगे, we will meet, till then sleep tight, goodbye, आपको कैसे भेज़ा जाए, I think इसका जो एक मिनिट, आप इसके वीडियो के description section में जाए, ठोड़ा सा नीचे जाओगे, सारे एक one place और यह सब पेपर, schedule दिखेगा आपको, और फिर देखो, JS paper 1, 2, 3, 4 की भी दे रखी है, उपर ही एक telegram channel link है, ठीक है, I will share it on telegram group, इसके description में जाओ, पुझा कोई बात नी, pre-qualify नहीं होता क्या हुआ, अभी means की तियारी करो न, अभी तो वैसे भी इसी में ही देखना है, ठीक है, जैसे यह description है, यहाँ पे telegram group है, यहाँ पे, यहाँ आपको दिख जाएगा, आराम से आप इसमें share कर सकते है, ठीक है, good enough, ठीक है, तो now let us start, I am directly starting, यह हमारा UPS remains examination, previous year paper analysis, 2017 GS paper 1, ठीक है, तो यह वाला भी दिया था, अब इस वाले में एक interesting, जो नो मिशन जो आया था, जो नो मिशन यह जो है, फिफ्थ क्वेशन, maximum लोगों को याद नहीं था, कि जो नो मिशन क्या है, काफी टाइम से news में चल रहा था, ठीक है, एक दो साल से, त्रेट साल से news में चल रहा था, बढ़ ध्यान नहीं रहता, अब देखो, अब हम आते हैं, फिर से, question number one, तो, now let us start, देखे, पहला question क्या कह रहा है, how, again, एक छोटा सा introduction में आपको बढ़ता हूँ, जब भी हमें सवाल पढ़ने है, we will focus on the keywords, ठीक है, and we will focus on the linkage, जो भी आप से पूछा गया है, IBC, introduction, body conclusion, introduction, एक दो लाइन, conclusion, एक दो लाइन, body, direct attack, ठीक है, यह हमारा DC, DC current अपने इसको बोल लेंगे, direct attack आपको करना है, ठीक है, direct attack मतलब, जो direct attack through keywords, इसते क्या होगा, कि आप जो particular चीज पूछी है, उसी चीज पे ही address करोगे, that's it, आपको इधर-इधर कुछ भी सोचने के आउशकता है ही नहीं, ठीक है, ठीक है, अब, how do you justify the view, that the level of excellence of the gupta, numismatic art, is not at all noticeable in later time, ठीक है, मतलब, इस view को मान लो, yes, कि भई हाँ, अब यह कह रहा है कि, इस view को कैसे justify करेंगे, कि यह later time में noticeable नहीं है, ठीक हो, एक कोई भी चीज जो notice में होती है, जैसे मान लो, गुपता, पोस्ट गुपता, तो ऐसा कुछ changes, ठीक है, society में, जिससे पहले coins अच्छे से थे, फिर coin अच्छे से नहीं थे, ठीक है, मतलब, अब नहीं देख रहे थे, तो हो सकता है कि coin से related कुछ हो, coin coin start करेगा, state, international trade, यहां पर बहुत सारी चीज़ें हमारी आएंगी, ठीक है, तो यह सारी की सारी चीज़ें, उसको determine करती है, अब ऐसा ही, इनी में ही कुछ change हुआ होगो, जिसकी बज़े से later time में, यह आपकी गर्वड़ होगी, अब देखो, course of history, कि ऐसा हुआ था, ठीक है, इसमें सबसे पहले देखो, आपने define कर सकते है, numismatic art को, या फिर जो गुपता आर्ट की excellence है, उसके बारे में भी आप बता सकते हो, तरीके से, ठीक है, यह जैसे numismatic study and the collection of the coin and the currency, it is among the crucial tool for archaeologists and historians, तो गुपता कोई जो है, detailed coin from ancient India and acquisite artistic detail, जैसे की example के तोर पे, समुंदर गुपता, वेना वगएरा वो जो बजा रहा है, ठीक है, और बहुत ही सारी चीज़ें उन्पे होती थी, उनके भी नाम वगएरा खोदे जाते थे, यह सारी चीज़ें उन्पे रहती थी, gold coins उन्होंन तो दो चीज़ें अपने को यहां पर लग रही हैं कि, level of excellence of the gupta is not at all, मतलब पहले noticeable क्यों था, इसके बारे में भी हम बात कर सकते हैं, कि गुपता आज में ऐसा किया था, कि उनका जो level of excellence है, वो बहुत अच्छा था, और बाद में ऐसा क्या हुआ, कि वो decline हुआ, ठीक है, त इस बज़े से हुआ, ठीक है, तो अब अपन इसमें जैसे बात करेंगे, तो numismatic art and its significance, पहला, largest number of gold coin जैसे अपने issue करें, यहां पर दिनार अपने रहते थे, silver, gold, copper में भी रहते थे, but less in copper, अब यहां पर socio-economical events भी इन्हों ने इस पर defect करें, जैसे marriage, अशो में एक जो अपन में ही मिल जाएंगे, ठीक है, उसका diagrams भी दे रखें, जिसमें बता रखा है कि समंदर गुपता ऐसे आप वो कर रहा है, पिर हमारे जैसे Sanskrit language में यह inscription है, ठीक है, और large number में western India में issue करेंगे थे, now, what were the reason, number one reason, the foreign invasion of the huns, ठीक है, पिर internal feudal जो है, वो आपके rise कर रहे थे, centralized state के ल गड़ बड़ हो जाता है, क्योंकि उनके पास उतने resources नहीं होते, also economical distress, गुपता जो अपना है, gold वो माना गया था, ठीक है, तो उस तरीके से आपको देखना है, अब यहाँ पर ऐसा क्या हुआ, multiple reasons, ठीक है, तो उस economical distress की वज़े से, artisan, जो है, good quality coin पहले produce करते थे, वो migrate कर क countryside में, तो वो भी नहीं कर पा रहे है, ठीक है, token currencies issues होने लगे थे, kind of, गुपता का decline हुआ, aristocracy, decline of the empire, तो यह भी reason रहेगा, देखो, जब empire नहीं है, quality नहीं है, economy नहीं है, IR, Greeks के साथ जो इनके trades से, वो भी कतम हो गया थे, without urban and the foreign trade, increasing decentralization again, loss of the patronage after the guptas, तो इन सारे, देखो, अ लग-लग तरीके से कान पकडने होते है, that's it, ठीक है, हम, यह IR के दो अपने reasons हो गया, उन्सका invasion, Greek trade, ठीक है, foreign trade, internal, quality के दो reasons हो गया, decline of centralization, increase of the feudal, ठीक है, economy, collapse हो गया, urbanization, migration, यह सब हो गया, ठीक है, तो यह सारे के सारे अपन बात कर सकते हैं, तो यह अपना पहला हो जाएगा, that's it, ठीक है, ठीक है, ठीक है, very good morning, Somya, good morning, sir, 10 number के question में, कितना write करना होता है, word limit, it was not a fear, बिलकुल लिख सकते हो, ठीक है, later on, देखो, पहली चीज, जैसे word limit आप पूछ रहे हो, दस number वाले में, exactly क्या है, कि जैसे जो UPSC के 10 number है, वहाँ पे 100 words की word limit रहती है, और जो अपना 15 का है, वहाँ पे लगबग लगबग, 150 words की रहती है, ठीक है, तो 50-50 के 2 pages आपको मिलते हैं, 2 pages यहाँ पे मिलते हैं, 3 pages यहाँ पे मिलते हैं, ठीक है, तो उसमें, मतलब 1500 से तो, वो actually वहाँ पे लिखा हुआ रहेगा, अभी मुझे exact तो ध्यान नहीं आ रहा, बढ़ हाँ, 100-800 के असपास ही रहती है, 10 times करके अपन चलते हैं, यहाँ 500 हो, यहाँ 200 हो, ठीक है, तो इस भी लोंग टाइम, तो मुझे exactly हमनी है कि 10 में कितना है, एक बार आप चेक कर लेंगा, online अपकारम से मिल जाएगा, the point is UPSC में तो लिखाव मिलेगा, HTS में क्या है, HTS में पढ़ने देखा था कि वहाँ तो आपको सारी seats बर नी है, जो demand of question है वो, दो-दो number वाले question जैसे मैंने एक page पे दो करे थे, उसमें लिखने का काफी हो जाता है, और मेरा target यह था, कि दो वाले में दो ही मिले, कटे नहीं, ठीक है, पांच वाला था, वो एक page में एक कर दिया, ठीक है, दस वाले थे, वो दो pages में कर दिये, साथ वाले, साड़े साथ वाले, वो भी दो pages में कर दिये, तो इस तरीके से हैंपन चल रहे हैं, 500 and 200, ठीक है, रवी, ठैंक यू, ठीक, ठीक है, ठीक है, और यह हमारा रहेगा, 200, ठीक है, काफ़ी variation और, यह ठीक है, तो यह हुत है कही दिन, तक आप, अब, हाप, pages भी शायद, यहाँ पर 3 मिलते हैं, यहाँ पर चार होगे, ऐसा कुछ होगा, ठीक है, ठीक है, पिर लोंग, सुना हो रहा है, यहाँ, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, याद था, and now coming to the question number two, देखिये, clarify how mid 18th century, काले तो mid 18th को निकालो क्या है, 18th century यानि 17 से लेके हमारा 18 सो तक का time period, mid यानि 1750, 1757 आपका battle of policy ही ही है, ठीक है, India was beset with the spectre of the fragmented quality, quality, ठीक है, मतलब एक quality fragmentation यानि जो आपका empire है, जो अभी तक rule कर रहा था, मतलब कहीं न कहीं उसका disintegration होने लग गया है, the point was that, ठीक है, fragmented quality मतलब जो power centers है, वो आपके various होने लग गया है, तो मतलब उस पर control नहीं रहा है, simple बात यही है, fragmented quality, मतलब अगर अगर अपन common term में इसको समझे तो, it's like that, कि कैसे भी सेट हुआ, अब आपको clarify how, how, how it happened, देखो, उस ताइम पर mughals थे, कहीं न कहीं mughals के साथ कुछ हो आओ, उस ताइम पर other, जो मालो mughals को challenge कर रहे थे, वो kingdom थे, मतलब उनके साथ कुछ हुआ होगा, और हमारे Britishers थे, यह कुछ हुआ होगा, और आपके, जो other powers थी, आप उनके बारे में भी थोड़ा-थोड़ा बोल सकते हैं, ठीक है, अब जब मughals थे, तो 707 औरंजय उसके बाद weak rulers और बाद में तो कोई कुछ कर ही नहीं पाया, तो इनका तो decline होना ही होना था, weak leadership पहली चीज, तो आप यह keywords रखेंगे, इनको ही अपन defend करेंगे, ठीक है, कि भाई यह mention कर दे, दूसरे जो थे, वो grow करना लग गया थे, पर डालना शुरू कर दिया था, और कि भाई ऐसे इस तरीके से अपना काम चलता है, ठीक है, तो इन्होंने भी fragmented politics में अपना role निभाया है, कि इसके वज़े से भी रहा, थोड़ा-थोड़ा हम दूसरी powers का भी बोल सकते हैं, कि उन्होंने भी कहीं ने कहीं कुछ power centers को weak कर दिया ही था, ठीक है, तो अपने थोड़ा-थोड़ा जगे rule कर रहे थे, वो सारी चीज़े, तो यही अपने को मोटे-मोटे थोर पे बात करन है, ठीक है, अब देखो सबसे पहले यह, इंस्टेबिलिटी, सिम्वरन क्या कह रहे हूँ, इंस्टेबिलिटी किस व्यार है मैं, अच्छा, फ्रैग्मेंटेटी पॉलिटी के context में या क्या, कोईन वाले के context में, हाँ, देखो, अब एक चीज में आपको बताना चाहता हूँ, अगर नहीं पढ़ा है, तो भी common sensical, जितने history पढ़ी है, उससे, ये, एक common sense होती है, मतलब, directly हो सकता है, कि आपको ऐसा question, ऐसा wordings कहीं ना मिले, ठीक है, अलग-अलग books में इस टाइप से मिल जाते हैं, बट क्या हम सारी books पढ़ सकते हैं, नहीं हम तो यह की book पढ़ेंगे, एक book से अपने काम चल जाता है, ठीक है, more than enough reality, बट उसको कैसे use करना है, वही knowledge कैसे use करनी है, देखो, death of अरंग जेव, 1707, अब मेरे को दो ही चीज़े य स्मालर पावर, अमर्ष, स्मालर कहा का जैसे, मराठा, हैदरबाद, मैसूर, बैंगोल, ठीक है, रोहिल अकरन, लेटर ओन, अगर यही सवाल आपका आता है, कि भई बाद में, ठीक है, जैसे हमारा battle of philosophy के बाद, ठीक है, अगर आप से यहाँ पे तो mid पुछा है, अगर यही पे late 18th होता, early 19th होता, तो हम यहाँ पे बात करते, British और जो local kingdoms के बीच में वारोई सी, उनकी, ठीक है, तो यहाँ पे जैसे है, अधरबाद अंदर, निजाम लुक काया, मैसूर आया, विजय नगरा से, निकल के बंगाल, सुन्जाब, यह सब आया, रोहिल अखंड आया, य एंगलो मैसूर, एंगलो सिक, ऐसे वार हुई, तो kind of continuation, start कहां से हो गया था, start आपको mid 18th से ही हो गया था, पर हम देखो, mid वाले में, आप 1825 से लेके, 1870, sorry, 17, 1775 तक की भी बात कर सकते हैं, ठीक है, तो हम बंगाल वाला angle ला सकते हैं, तो वो सारी के सारी थोड़ा सा एंग चुरू किया, European colonial power, उन्होंने capitalized किया on the fragmentation, divide and rule, जो भी हमारे Dutch, French, English, ये भी हम थोड़ा सा mention कर सकते हैं, ठीक है, अब जो courtrooms है, they became kingmakers, ground for treachery, and war of succession, become recurrent, बार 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 बार, ठीक है, कोई भी stable kingdom नहीं मिल रहा है, इसी वज़े से हम बोल सकते हैं, कि fragmented quality रही, a number of powerful kingdoms, such as Bengal, Awad, Hyderabad, Masur, Aroz, became virtually independent from the Mughal Empire, ठीक है, the weakened Mughal Empire, challenged by Maratha, time and again, Maratha captured vast swathies of territory in the north, and the central India, थोड़ा थोड़ा सा mention कर सकते हैं, ठीक है, yes, because, and similar, quality, fragmented के context में ही अपन बोलेंगे, and instability, ठीक है, simple सा word यही होता है, fragmented मतलब, unstable, ठीक है, तभी वो बार बर बिखरेगे, समझ में आ रहा है, इसमें हलका-फलका सा, जैसे history वा लोकेशन है, एक छोटो सा, अब जैसे माल लो मैं आपको, simple terms में, तेखना कितनी दिर लगत है, यह दो बना है, ऐसे बना है, ठीक है, इसको ऐसे भी कर सकते हो, तुमें के माप, ओफ इंडिया, फोटो सा बना सकते हो, उसमें दिखा सकते हो, कि यहाँ पर बंगाल में, इसमें, इसमें, यहाँ पर, लोकल किंडम आ रहे हैं, थोड़े ब्रिटिशर पावर के भी सकते हो, फ्रेंश वाले दिखा सकते हो, पर्टुगीज यहाँ दिखा सकते हो, ठीक है, यह पर्टुगीज हो जाएंगे, फ्रन्च हो जाएंगे, ब्रेटिशर, आई रहे हैं, थाक हो, यह हो जाएगा, फिर एक, ओवरोल ऐसे, इमीं सेंत्रल उमपैर, उसका, मुगल का व पढ़ो, why did moderates fail to carry conviction with the nation about their proclaimed ideology and the political goals by the end of 19th century, यानि 1900 से पहले-पहले की बाता चल रही है, मतलब अगर आप बात करोगे, 1857 के बाद से जब हमारा local representation शुरू हुआ, participation शुरू हुआ, nomination आपका शुरू हुआ, legislatures में उन्होंने काम करना शुरू किया, Congress, ठीक है, बंगाल, पुना, बंबे, चेन्नाई, इनमें हमारे अलग-अलग organizations बनी, जमिदारी association, तो इन्होंने ये तो सब किया, बट वो अपनी ideology और उनका political goal, देखो, ideology में confusion mainly किसको लेके थे, वही सवराज चाहिए क्या है, constitutional matter से चाहिए, किन तरीकों से चाहिए, protest methods में हो सकता है, ठीक है, तो ये इनका रहा major, कि भे, आप exactly चाहते क्या हो, arbititions के साथ रहना चाहते हो, उनके against जाना चाहते हो, मतलब, कितने against जाना चाहते हो, सवराज का मतलब क्या है, ये ideology वो तब तक नहीं फैला पाए, ठीक है, because of उनके जो pray, petition, protest, ये जो method थे, वो उतना effectively convey नहीं कर पा रहे थे, और कुछ हद तक हम ये भी कह सकते हैं, कि भाई, जो intelligence या, middle class intelligence या कि जो है, वो हमारी जादा इस से linked है, moderate से, rather than masses की तरह, मासे आपके एंटर करता है, extremism, 1905, specially, and later on with the advent of Mahatma Gandhi, अपने सवाल क्या पुछा गया था, advent of the Mahatma Gandhi, और उसके दोरान जो ideological changes है, various ideological strands है, वो कैसे evolve हुए, ठीक है, political goal इनका क्या है, देखो, Congress का तो main यही था, कि भी participation and this, तो main तो political reforms के लिए ही बनाए गई थी, but what do they want, liberty, equality, fraternity, democracy, what kind of democracy, state, ठीक है, independent state, dominion state, तब तो उसकी भी बात यतनी नहीं हो पा रही थी, ठीक है, तो यह मुटा मुटा अपना चलेगा, क्यों, ठीक है, why did they fail, इसके पीछे reason, उनका खुद का कम नंबर होना, convince नहीं कर पाना, आपस में, factions होना, ठीक है, localized होना, फिर urban centers में ही होना, तो यह connection with the nation, nation as a concept, क्या तब तक डवलप होगा पा जाया था, नहीं, वो later on ही develop होता है, with involvement, ठीक है, मैं लब हाँ, बिटिशों सारे पर राज कर रहते, but India evolved as a nation, India is still evolving as a nation, ठीक है, 1947, we can say India made a state in itself, ठीक है, बट nation तो अभी भी चलेगा ही चलेगा, ठीक है, यह मारा हो जाएगा, now देखिए, simple towns में हम बात कर सकते हैं, कि phase of moderate began 1885, जब आपकी INC बनी, moderate against में नहीं थे, strong belief इनका ही, justice, goodness, British INS इन्हीं पर ही होता है, इनके method क्या थे देखो, 3P, prayer, petition, protest, full faith इनको था, believed था कि यह तो सबसे best है, यही करेंगे, ठीक है, they were not against colonialism, but about colonialism, ठीक है, इस particular के लिए against नहीं था, इनके जो goals थे जैसे, इन्होंने कहा कि यार हमारी legislative council expand करो, local bodies में यह करो, judiciary का separation, army reduction कम, ICS यहां पर होना चाहिए, salt act, sugar duty, ठीक है, budget में discussion, supplementary question का था 1909 में मिला है, तब तक budgetary discussion हमें मिलना चाहिए, तो यह देरे-देरे, simple terms, constitutional reforms पे ही बाप कर रहते हैं, ठीक है, यह हमारा रहेगा, यह आप रखोगे, now, second, कि अब reason as to why they failed, यह उपर वाले हैं, उपर वाले आपको बता रहे हैं कि इनके goals बहुत ही limited है, ठीक है, तो अब इसलिए यह कि पहला तो upper class intelligence यह ही इसमें थे, privileged थे, so they fail to do mass mobilization, vernacular language use नहीं करते थे, this is a very simple and common point जो हम नहीं mention कर पहें, English Bengali में बात करते थे, ठीक है, even NCERT में एक चीज यह भी लिखी हुए कि एक उनके जो member थे, Congress के, यह फिर वहां पे, वो कहते थे कि, now I have started dreaming in English, ठीक है, so that much was the influence of English, कि यह चल रहा है, तो वह बात तो करेंगे ही नहीं, limited area कम है, तुद का number कम है, ठीक है language, differences were emerging in the new leader, लाल बाल पाल, neo-nationalist, extremist खुद में ही आ रहे है, they were dependent on the British, खुद पे तो कुछ करनी पा रहे, later on, 1907, 1909, 1915, उसके बाद आपन बात कर सकते हैं, और जो हमने पढ़ा था, सवराज का idea, आपने क्या पढ़ा था, कि हमारे जो अलग-अलग leaders थे, उनके लिए सवराज के meanings अलग थे, ठीक है, जैसे बाल गंगा दरतिलक यह अलग meaning में थे, ठीक है, और हमारा जैसे औरविंदो घोश, इनके लिए अलग mailing चल रहा था, कोई independent चाहता है, complete, कोई चाहता है, कि उनके साथ रहके ही, ठीक है, तो यह goal उतने अच्छे तरीके से convey नहीं कर पाए, आइडेलोजी, valid रुक्री है, भी रुक्री है, simple रुक्री है, यह सारी चाहता है, तो जितना पढ़ा है, वही सारी चाहता है, आपको अलग अलग तरीके से, एक organized way में mention करनी पढ़ेंगे, ठीक है, आप इसमें रखेंगे कि उनकी जो आइडेलोजी, political goals, क्यों नहीं convince कर पा Central Google rule में change आया था, kingmaker change होने लगे, इसलिप आउर का decentralization, absolutely yes, one rule, दो major point, government से demand का तरीका also different, yes, communication, facilitated good नहोन, later on जब आपका railways improve हुआ, postal improve हुआ, connect हुआ, उन्होंने common goal, jail में डालना शुरू किया, तो यह सारी के सारी चीचरी, yes, because not connected, particular class, patient, tribal, यह तो बाद में ही आया है, डेलमा, yes, youth participation revolutionaries, youth वाल एंगल भी डाल सकते हैं, there is no problem, ठेक है, वो तो simple terms में sophisticated talks जादा होते थी, but always, always remember, जैसे विपिंचंदरा में जो लिखा हुआ है, या फिर मैंने विपिंचंदरा की जब आपको summary कराई थी, तो वो जो summary है, वो आप mains के लिए भी देख सकते हैं, वो सा वाल पुछे जाएगा एक चप्टर से, जैसे, यह वाल पुछे जाएगा, यह सार अपने उसमें discuss कर रखा है, और अपना answer कहां से कर रहा है, ठीक है, तो यह हमारे रहेंगे, देखो, अब मैं question number four की बताता हूँ, question number four भी again, अलब इतना हमें उसके बारे में detailed नहीं बता था, but then again, थोड़ा थोड़ा idea लगाया गया, ठीक है, कि क्या क्या लिख सकते हैं, जो भी, are disintegrated से knowledge दर दर से यार थी, उसको करा गया, what problems were germane to decolonization process in Malay peninsula, ठीक है, तो यहाँ पे, basically कि भी, जो उनका decolonization process चल रहा था, उसमें क्या problems आ रही थी, ठीक है, कि what problems were germane to decolonization, decolonization को चलाने के लिए उसमें against में क्या रहा था, ठीक है, तो अब मैंने जब अपने को इसके सोचना शुरू किया, उसमें, अब Malay peninsula कि हमारा Chinese, Vietnam, यहाँ वाला जो अपना रहेगा, ठीक है, जो भी Thailand, Laos, basically यह Malay Peninsula हमारा है, ठीक है, South China, तो इसमें एक तो हम सोचें, जैसे again, अब मैं हमेशे ऐसे सोचने शुरू करता हूँ, political problem हो सकती है, कि वहाँ पे अलग-अलग foreign powers थे, British भी आना चाहा रहे थे, French थो थे ही पहले से, उनके बीच में जो class चल रहा था, उसने भी decolonization को नहीं होने दिया, फिर क्या उनके local leaders थे, वो उतना, मतलब अमर्ज हो गए थे, अच्छे तरीके से, वो भी एक issue रहेगा, ठीक है, फिर जैसे India में decolonization के लिए, जो जो factor थे, क्या वो वहाँ पे थे, जैसे हम बात करें, political, जो हमारी understanding developed हो, liberty, equality, fraternity, British education से, क्या वो वहाँ पे हो पाई, वहाँ पे भी जो education system है, social system है, उन्होंने भी अपना role play किया, ठीक है, economy, ठीक है, इनकी जो economy है, colonies की, इन पे dependency तो ये क्यों होने देंगे इनको decolonize, ठीक है, सारा का सारा खर्चाएन इसे ही चल रहा है, तो ये सारी बाते आप लिख सकते हैं, ठीक है, कुछ बाते foreign वाली करो कुछ बाते उधर वाली करो, तो overall condition ऐसे चल रही है कि उधरा नहीं हो पाया, जैसे इंडिया में जिन चीजों ने hinder किया, decolonization के लिए mass participation जरूरी है, awareness जरूरी है, क्या वो आई, तो आप इस तरीके से भी सोच के common sensical answer कर सकते हैं, वो भी equally अच्छा है लिखा जाता है, ठीक Yes, sometimes better also, जैको, Malay Peninsula, Multilature, Multicultural Society, with Malay Chinese, Indians forming major ethnic and interest group, suitable condition for colonial power to consolidate, again divide and rule, process of gaining independence from the colonial power, जैसे कि बिटेन, जर्मनी भी यहां पे है, USA, इन में तो चला ये सारा का सारा, USSR, और USA में तो वेतना वाला भी चला है, Japan, तो ये after World War II, आपका शुरू हा, with the formation of United Nations, Peninsula comprises far south east Myanmar, south west Thailand, Malaysia, Singapore, it was conquered by Japan, during the World War II, ठीक है, तो now, अब यहां पे problems कहें हैं, देखो, simple, वही अपन बात करेंगे, common terms, lack of unity among the various units, तो वो कैसे कर पाएंगे, self-sufficient है क्या, no, Malay, Joves, Majority of Foreign Exchange, आपका कहां से आ रहे, rubber plantation, जो किन के पास है, colonies के पास, colonial power के पास, ठीक है, but with the invention of synthetic, वो भी देरे-देरे कम होने लग गया था, quality, fragmented, infrastructure, खतम होगी थी, task of formation of constitution, low, electoral, was a challenge, administrative machinery, तेखो, बस आपने अगर, यहां पे, it's not about कि particularly you have talked about Malay Peninsula, anywhere in the world, decolonization process will be having the same kind of problem facing, जिसके वज़े से वो उतना fast नहीं हो पा रहा था, political, economical, social, cultural, and इंडिया के context में जो बाते आपको याद है, you can equally apply them to any other area, because आपकी पावर वही है, और उनके society के structure भी काफी हद तक, इंडिया के तरह, multicultural, multilatial society है, ठीक है, fragmented polity है, So now, the decolonization, conclusion of Malay, as a result of long reconciliation process between the Malay nationalist, European colonial power, the federation renamed Malaysia in 1963, Singapore, and when besides Singapore, all the Malay state is also included, two areas in northern Borneo, Starwak, Sabah, Singapore opted, went it on way in 1965, इनोंने अपना कर लिया था, इतना कुछ नहीं लिखना नहीं याद होता, तो नहीं कर पाएंगे, बढ़ हां, कि भी decolonization, जो Malay में set up हुआ, Asia में set up हुआ, later on Africa में, आप वो गया, मैंने ऐसे conclude किया था, और 1990s के बाद, Africa में भी जैसे, Africa को तो बहुत बाद में आजादी मिली है, ठीक है, freedom, ऐसे आपका overall, universal, हम बोल सकते हैं, throughout the world, ये रहा, ठीक है, इस तरीके से भी आप कर सकते हैं, that's it, विकास, more coastal, and due to the shipping of the more, power of European, also important factor, बिल्कुल, and economical differences, Singapore more stable, other than Thailand, as well as growing competence, बिल्कुल, इनके बारे में भी बात कर सकते हैं, simple as type के question में, तो जो point आपको यादा है, ठीक है, ऐसा ये रहता है, sometimes you have to do it, मैंने आपको क्या का था, कि 20-30% question ऐसे मिलेंगे, यानि 2-3 question आपको ऐसे मिलेंगे, जहां पर you will be having a very old, थोड़ा सा idea, ये में भी हो सकता है, कुछ students के लिए उनमें से एक question हो, जुनमें, उनको समझ नहीं आ रहा, यार हमने तो Malay Peninsula का decolonization पढ़ा ही नहीं, क्या आपने decolonization पढ़ा है, क्या आपको Malay Peninsula के बारे में जोग्रफी के बारे में थोड़ा सा पता है, थोड़ा सा powers के बारे में पता है, हर जगे यही तो power थी, अलग-अलग तरीके से, ठीक है, तो अब यह होता है smartly, काम करना, एक second, ठीक है, यह चीज हमें ध्यान रखते हैं, ओके, question number 4 आपका हो गया है, now coming to the question number 5, देखे, अब यह तो direct question है, how does Juno mission helps to understand origin and evolution, कहलत आपको यही बतावने चीज़ है, कहां का, Jupiter का, J4 Juno, J4 Jupiter में आपको याद करवा रखा है, Jupiter, अब करेगा क्या, या तो Jupiter को study करेगा, या उसके आसपास के moons को study करेगा, उसका atmosphere को study करेगा, images लेगा, कुछ भी करेगा, हर चीज, water की study करेगा, वहां पर life की study करेगा, origin of universe की study करेगा, origin of universe से, origin of earth का भी थोड़ा सा idea लगेगा, हर चीज का काम तो वही है, ठीक है, फर ही common points है, किसी भी steps है, आपने mission के, these are common points which you can mention, हमने चंद्रियान पड़ा था, Mars, Perseverance पड़ा, उसमें भी क्या चल रहा है, यही चल रहा है, फोटो बेस दो, वीडियो बेस दो, collect कर लो, कुछ हो पा रहा है, ठीक है, study कर लो, field को study कर लो, water को study कर लो, life को study कर लो, atmosphere को study कर लो, composition of the biggest planet, and to understand formation of Earth as well, objective किया थे, atmospheric composition देखना है, oxygen, water, gravitational field, magnosphere, and wind patterns, ठीक है, अब देखो, यहाँ पर, अलग-अलग, जो, माल लो, आपने कोई news पड़ी, Jupiter के बारे में, Juno के बारे में, आप उसको यहाँ पे mention कर दो, as a context, ठीक है, कि, recently Juno mission has sent a picture, या फिर यह, जिसमें, हमारे यहाँ पे बहुत बड़े-बड़े Jupiter में, वो देखे के थे, Stroms, Redsports, ठीक है, आप उनके बारे में mention कर सकते हो, Juno mission का, एक मैंने पूरा वो भी लिया हुआ है, तो आप Juno mission, ठीक है, हाँ, डोक्रमित करके एक बड़ टाइप कर देना, तो जो हम means की डाकू सीरीज लेते थे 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 ना, random date की means वारे डाकू, उसमें मैंने करवाया था, तो Juno mission को देख लेना, 15, 10-15 minutes में, बहुत अच्छे से हो जाएगा, उसमें बहुत सारी चीज़े भी बता रखे हैं, तो वो help कर सकते हैं, ठीक है, अब देखो ये, eventually help ही करेगा, ठीक है, how it will understand origin of the earth, क्योंकि earth moon relationship, जैसे Jupiter और उसके moons की मैंने बात करे थे, उसे पता चलेगा, gravitational field कैसे exert कर रहा है, one of the strongest in the solar, उससे अपने को पता चलेगा, earth भी कैसे कर रहा है, origin of Jupiter को understand करेंगे, origin of earth भी लगवग सेम ही है, solar में ही है, strong aurora है, वो earth की aurora को help करेंगे, storms के बारे में study करें each and everything, आप इसमें 4-5 तरीके से बात करके इसको लिंक कर सकते हैं, that's it, ठेक है, अच्छा मझे ये बताओ, lightest planet, solar system में, increasing Chinese, yes, भारती बिल्कुल, उनके बारे में भी रहेगा, इस टाप के question में, I think atmosphere study, mineral, how universe evolve, earth form, comparison, is there or golden, then we can survive there, water, बिल्कुल, ठेक है, these are the common points, सब लोग ये ही लिखते हैं, और कुछ नहीं, but the main point was, Juno Mission कहां के लिए है, ठेक है, बाकी अंदर तो सब कुछ वह ही लिखेंगे, आपने ये लिखा, अंदर तो ये ही mention करना रहता है, सब काम ये है, कहीं पर collection का काम होता है, नहीं होता है, थोड़ा मड़ा चलेगा, बट बाकी हां लिख सकते हैं, ठेक है, the only planet which can float in water is your tetran, ठेक है, Jupiter, मुझे भी confused कर दिया, हम ये तो देखना पुलेगा, विखार ऐसा भारी confusion हो जाता है, नाम सुनते ही, tetran ही है, ठेक है, हाँ, नाम देखो, question number six, अब देखिए, in spite of adverse environmental impact, coal mining is still inevitable for the development discuss, अब यहाँ पर देखो, keywords क्या है, in spite of adverse environmental impact, it is still inevitable, आपको discuss क्या करना है, थोड़ा सा कि भी इसके adverse impact क्या है, major discussion होना चाहिए कि still inevitable, why it is still inevitable, ठेक है, how in future we can solve this problem, क्योंकि यह एक problem है, ठेक है, coal mining बाले, क्योंकि environmental impact तो होता है यह बहुत ज़्यदा, ठेक है, अब देखो, यह हर जग ही चलती रहती है, हम इसमें कुछ example दे सकते हैं, कि भई, आपके ज़से rat coal mining वो यह सो जो भी है, अलग-अलग जगह के example दे दो, कि भई coal mining predominantly done in East India, Central India, जारकन बें the leading producer of the same, ठेक है, अब देखो, हमेशा, inevitability reason क्या रहेगा, वो particular, coal mining मतला, coal mining, इसके कुछ फायदे होंगे, इसलिए inevitable है, ठेक है, तो अब यह उससे related हो सकता है, कि as a fuel, abundant में available है, हमारे यहाँ पे available है, तो उसको खर्च तो करना ही पड़ेगा, industries depend कर रही है, government का revenue depend कर रहा है, employment दे रहा है, ठेक है, यह economical है, as compared to अभी जो solar और यह सिर्व renewable हमारे आए ही नहीं है, यह सारी चीज़ें आपन बात कर सकते हैं, even, यहाँ पे जैसे मैंने जब मैंचन किया था, I quoted the report of economical survey और नितियायो की, they are saying कि 2050 तक भी coal is going to form approximately 50% of the energy needs India की, ठीक है, यह आपको ध्यान में रखना है, इस से आप आपना यहाँ पे बता सकते हैं, देखिए, coal हमारा शुरू में जब आया था, तो पहले क्यों था, आपका industrial revolution यहाँ से शुरूआ, major industries सारी बनी, inevitable for the development, क्यों, as a fuel up and use करते हैं, back point जो reason है, उनकी भी regional development में इसने help किया है, employment दे रहा हैं, skilled को, revenue दे रहा हैं, इंडिया को, government को, export कर रहा है हो, ठीक है, renewable energy अभी sufficient है ही नहीं, या तो coal के कुछ positives हैं, या जो दूसरी energies हैं, market capture, ठीक है, यह सारे के सारे बाते ही अपन रखेंगे, थोड़ा सा इन्होंने adverse impact के बारे में, जैसे land use, ground water, surface water pollution, soil contamination, vegetation पर जाता है, biodiversity, breathing problem, ठीक है, बताएए, कौन सी disease है, जो हमारी होती है, इससे, coal miners में, mainly, use of coal, result in ashes, आपके fly ash, bottom ash, ठीक है, releasing smoke, containing CO2, CO, NOx, SO2, यह सब, deforestation, जब आपके tree कटे जाते हैं, burn for clearing the way for coal mines, ठीक है, यह सारे के सारे चाज़ा हैं आप दिहार में रखेंगे, India's reliance on coal is expected to persist even 2040, with 42 to 50% in energy mix, इसमें आप code कर सकते हैं, source code, ठीक है, in the course of time, हम newspaper भी पढ़ते हैं, अब newspaper को भी code कर सकते हैं, ठीक है, बट हाँ, कोई भी source बता दो, यह adverse impact हो हमारे जगे बता सकते हैं, environmental human life पर भी है, ठीक है, वैसे इन्होंने majorly environmental ही पूछा है, but environment में सब आई जाते हैं, तो सब किवारे में अपन बात कर सकते हैं, ठीक है, ओके, विकास, ठीक है, तो अलग अलग जो knowledge है, यूपेसी में अलग अलग जगे काम आती है, but it is not always the case, इसलिए जादा तरह जो है, वो पढ़ाई पर ही focus होना चीह है, अधर पॉनों गंड़ा entertainment हम इस तरीके से कर सकते हैं, जो हम भी knowledge ही दे, ठीक है, neumoconiousis, silicosis, arsenic, का है black food तो, ठीक है, कुछ ही answer कर रहा है, ठीक है, चलो, कॉल माइन में वैसे ठीक है, में में अलग बिल जाएगे, परहर भी, ठीक है, ठीक है, question number seven, mention the advantages of the cultivation of the pulses, क्योंकि, आपका जैसे 2016 was declared, year of the pulses, as international year of pulses by the UN, इन्होंने पूछ लिया, millets में ने कहाता है न, 2023 का किया गया है, तो इस साल हो सकता है, इसे millet पे पूछ लिया जाए, 2023 वाला इना अपना, 2022-2023, अब देखो, advantage क्या है, देखो हो सकता है, इसको soak करना easy हो, बोना easy हो, grow करना easy हो, grow करने में, फिर, यह nitrogen fixation करता है, production अच्छी आती है, ठीक है, market में आप बेचने गए, तो price अच्छा मिलता है, next जो crop आप उगाओगे, तो उसमें भी अपने को मज़ा आता है, ठीक है, तो एक cycle सा समझो, pulses उगाई, उगाते time, seeds आसानी से मिल जाते है, लोकल seeds भी मिल जाते हैं हमें, pulses के तो, ठीक है, terminator seed अभी इतना enter नहीं करे है, rather than rice और wheat में हो चुका है, ठीक है, यहाँ पर फिर भी कावन, यह सारी की सारी चीज़ें, तो उगाने से लेके, पानी की भी उतने requirement नहीं होती, dry land agriculture में हमारी pulses चलती है, ठीक है, तो यह सारी की सारे advantage यहीं है, कि भई, input cost कम, output cost अच्छी, समझ में आ रहा है, तो कुछ नहीं भी पता, तो सोच सोच के, जो हमने अलग-अलग, discrete पर रखा होता है, उसको आप इस तरीके से integrate करें, ठीक है, तो आप कर रहाएगा, अब देखें, pulses are leguminous crops harvested for its dry seed, even to heighten, public awareness, nutritional benefit, advantage में nutritional benefit भी दे होगे भई, ठीक है, protein बिनता है, यह सारे के सारे चीचे, malnutrition का अटिस करेगा, even खाने के बाद तक के भी आप बता सकते, ठीक है, advantage कर रहाएगा, nitrogen fixation, climate resilient, ठीक है क्यों होग, क्योंकि nitrogen fix करी, तो उतना नहीं करना परता, soil fertility, water efficient, economical, income security, nutritional security, यह भी अपनने देख लिया, पाईसा अच्छे मिलता है, low cholesterol, high dietary fibers, low emission of greenhouse, sustainable agriculture practice, agrocal, intercropping, crop rotation, powerful ally in achieving food security, crop residue, are also used as a fodder in dairy sector, import dependency, can be reduced, helping us to saving forex reserve, ठीक है, यह भी एक अच्छा point है, आई-र से भी ऐसे आप लिंक कर सकते हैं, अब यह है extra point, यह extra point अगर आप लिखेंगे तो हो सकता है, आपको 0.1 mark, 0.5 mark, 0.1 नी 0.5 mark, मिल जाए extra, ठीक है, ठीक है, ठीक है, इलकुल, अब लिखेंगे, जाए ख़ो, वहाँ पर अब लिखेंगे रहेगी वैसे तो थोटी-थोटी, क्योंकि मेश्छर सा रहता है, ऐसा कुछ नहीं है कि, नियुमो कोनियोसिस इस अपने को ध्यान में रखने है बैकोसिस है शुगर केन के लिए थे का बाय साइनसस के लिए है को तोड़ा थोड़ा बता रखता है एक्सरा प्रेकर हिसाब से अब देखो यह सवाल आया था यहां पे काफी लोगों को क्राइसफियर क्राइसफियर क्या है क्या मेंचन करना है एक कॉमन सेंसिकल वहां पर आके अपने डिसकस कर रहे थे यार क्राइसफियर में क्या लिखा क्या लिख सकते है ठीक है तो इवन जोग्रफी वाले भी कई ऑप्शनल वाले स्टूडिन भी ऐसा ही कि यार क्राइसफिय effect global climate ठीक है तो अब impact तो अलग-अलग तरीके के रहेंगे simple terms cryosphere क्या है आप उसके बारे में बताया है cryo अब इसमें क्या है कि ice ice कहीं भी हो सकती है जैसे हिमाल्याज में अपनी है arctic, antarctic, majorly community ही बात करते है ठीक है तो यह हमारा जैसे third pole हो गया second pole, third pole ठीक है अब यह क्या करेगा देखो climate पर कैसे impact डालेगा आइस की वज़े से यहाँ पर जैसे मालो light आ रही है reflect कर रहा है albedo ठीक है यहाँ पर जो आपका life form है उसकी वज़े से greenhouse gases कम ही जाती है क्योंकि इतना life form है भी नहीं ठीक है फिर यह cryosphere जो attract करता है ठीक है ozone depletion क्योंकि chlorine chlorofluorocarbons जो हमारे है ट्रोफोसेर, clouds बनके जो आपके जाते हैं वो act कहां पर करते हैं cryosphere में ideal temperature कहां मिलता है cryosphere में ठीक है यह आपका रहेगा cooling में भी दे रहा है melting हो रही है cryosphere से आपकी sea level rise भी जा रहा है global climate पर इंपक्ट पढ़ रहा है यह सारी की सारी चीज़ें आप कर सकते हैं फिर यहां से melting के कारण जैसे sea में जाएगा तो sea की salinity को भी impact करता है ठीक है यह सारी की सारी चीज़ें अपन रखेंगे यह आपको ऐसे ही mention करके आना है दाथ से दखो पहले चीज़ cryosphere क्या है जो हमारा those portion of the earth's surface where water is in solid form sea, lake, river, snow, glacier, ice caps, ice sheet, anything you can talk about impact number one albedo is high highest होती है snow की ठीक है कितनी होती है कितने percentage होती होती बताओ comment करो important cooling factor बिल्कुल रहेगा अब यह जो melt हो रही है उसकी वज़े से भी गटबड हो रही है वो भी ocean salinity melt कर रहा है तो oceanic circulation भी जो हमारा है current जो हमारी है ठीक है उनको भी चलने में help करता है तो energy transfer होता है equated to pulse, cold current, hot current ठीक है जैसे hydrological cycle में river का भी sources है Himalya ठीक है population को sustain करता है pressure belts बनाते है जैसे polar low pressure belt ठीक है वो temperature की वज़े से ही बनती है तो वहां पर major role किसका है cryosphere का as an indicator of climate change melting of the ice mean sea level बढ़ रहा है disaster हो सकते suburgence हो सकती है तो यही सारी बाते है हमारे climate change में रहेंगी ठीक है यह सारा का सारा आप इस तरीके से mention कर सकते हैं question number 9 लेखो again same kind of question cultural diversity cultural units और kind या preserve कर पार अपने culture को एक चेज़ अलग-अलग तरीके से पूछ जाएगी 90% 95 95 95 95% का सब्सक्रास अपन मान की चलते हैं यह सवाल आ सकते है HCS में CO2 की concentration पूछ रखिये human body में ठीक है चलो it maintains negative feedback mechanism by albedo effect yes Simran ठीक है चलो यह हमारे points होगे अब यह देखो question number 9 बस सवाल ही अच्छे से पढ़ना है in the context of the diversity of India can it be said that the reasons from cultural unit rather than states ठीक है give reasons with example for your viewpoint state के है with rather than state यहनी देखो पंजाब हरी आ पहले एक था कोईट होख एक cultural unit थी वो ठीक है ऐसे ही हिमाचल वाला भी है ठीक है उत्राखंड हिमाचल भी एक cultural unit को explain कर सकता है UP बिहार जारखंड एक cultural unit को explain कर सकते हैं पूरे के पूरे North East एक cultural unit है South India जो हमारे 4-5 states है वो एक cultural unit है Central India एक cultural unit है राजस्थान ठीक है गुजरात महराष्ट्रा यह पंचिन कर सकते हो MP और यह होई गया ठीक है तो अलग-अलग तरीके सर्वेस्टरन इंडिया एक अलग तो हम कह सकते हैं कि regions हमारी cultural unit form कर रहे है rather than state क्या आप reasons दे सकते हैं येस अलग-अलग reasons रहेंगे अब देखो diversity की बात करी तो reason भी वैसे होने चाहिए language देखो एक region North एक region South language अलग-अलग तर हमारे यहां पर जैसे rural urban वाली भी बाते कर सकते हैं ठीक है जो urban area जो NCR एक region developed हुआ वहां की culture एक अलग ही चल रही है तो उसमें बहुत सारे states आ रहे है ऐसे हो सकते है यह examples आप multiple examples दे सकते हैं dressing habits के example दे सकते हो अभी तो uniform हो गया बट फिर भी ठीक है आप इसके बारे में बात कर सकते हैं dress होगी यह हो गया ठीक है और race religion ठीक है music festivals यह सारे अपने हो जाएंगे तो इसमें अलग-अलग रहेगा ठीक है भारती ओके जाएंगे हो इसमें अलग-अलग रहेगा cultural similarities में जैसे linguistic identity इन सब पर आपके शुरू ही तो अलग-अलग एरिया में demand जाने लगगी recognizing the linguistic diversity हमारा जैसे linguistic organization of the state भी हो आपका हुआ SRC statory organization commission के बारे में तो देखो reasons forming cultural unit across the state and within the state as well पहला language में देखो Hindi speaking MP UP Rajasthan South Kalak races में North East, Mangaloid, Food Abit, South India, Masala, Dosa, Idley, Religion में Christianity आपका जैसे इधर है North East में है South India में है यह आप बता सकते हो music में कारेटिक festivals across यह हिंदुस्तानी across नॉर्थ ठीक है fish culture, postal areas में यह भी आप पता सकते हैं Dravidin culture, Old South Indian, Food Abit, Wedding within the state also जैसे अवधी, भोजपुरी जो बड़े state है obviously UP में रहेगा ठीक है या फिर model end जिनके हमारे बात करते हैं तो across this state and within this state तो यह हमारा हो गया mention इसके आप दिहान रखेंगे ओके, question number 10 में आपको दे रहा हूँ do it, it is a very simple question but then again, क्या choose करना है और कैसे लिखना है, देखे, question number 10 क्या कह रहा है what are the two major legal initiative by the state since independence addressing discrimination against scheduled tribe legal में हम constitutional भी mention कर सकते हैं और आपका कोई low भी mention कर सकते हैं आपको क्या लगता है, जिसने discrimination address किया है अब जो दो major पूछे है, majorly आप दो को ही बताएंगे and how they have addressed the discrimination what-what से नहीं, अब इसका मतलब यह नहीं है कि अपने नाम लिखके आगे, कि what are the two major हमें लगता है यह दो है, नाम लिखके आगे सिर्फ यह और यह और अंसर नहीं, how they have impacted जो particular चीज पुछे, discrimination against scheduled crime इसको आप लोग answer करें I am giving you one minute इसके बाद देखेंगे मैं तर तक पानी ले आता हूँ आप बताएं छ्राम गजयोख कि अपने, है बता हुख झाया झाया र्राप झाया प्रा इस चीज को दूसरे तरीके से देखा था स्टेट वाला के उसके फायदे क्या है और उसके नुकसान क्या है वो सारी भी चेशे पर ने देखी थे UPC मेंज और HCS मेंज दिनरात का अंतर है दिनरात मतलब दिनरात UPC मेंज का सबसे easy question HCS मेंज का सबसे tough question हो सकता है ठीक है so that how different it is कल ही अपनने HCS वाला पेपर देखा था ठीक है simple terms, simple things, कुछ सवाली नहीं थे हम आपर schedule caste prevention of atrocities 1989 prevention of unscheduled caste act and negativity both positively misused also civil rights act, SCST, POA, prevention of atrocity ठीक है ठीक है ठीक है forest dwellers also absolutely ठीक है तो इन्हें के बारे में आप बात कर सकते हैं even I also यही दो major है forest dwellers और वो उनको उनके rights मिले और इस तरीके से ही बात कर देए उस particular legislation ने क्या उनको दिया इस तरीके से healthy that's it अब यह introduction ऐसे ही हो सकता है कि 8.6% of the population हमारी यहां से है schedule tribes faced constitutional discrimination social political economical government of india act 1935 provided for the term schedule tribe referred in the list of हमारे constitution की कौन से अच्छा कौन से article में यह schedule list है बताओ president इसको वो करते हैं तो बताए कौन से article में है ऐसा की भी हम बात कर सकते हैं absolutely right भारती बिल्कुल साही ठीक है कोई भी दो mention कर दो बट अच्छे से तो देखियो schedule tribes जो है comprise है इनकी problems देखिये पहले तो displacement बहुत हुआ 40% of your displaced people अभी तक के जितने है उन में से 40% to schedule tribes है 8% of the population 40% of the displaced क्यों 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 resource rich area में रहने का ठीक है जारखंड NCRB के इसमें court कर सकते हैं health नहीं education नहीं है ठीक है loss of land हो गया housing नहीं है major initiative जो हम इसमें mention कर सकते हैं जैसे यह पैसा schedule का schedule tribe atrocities act इसमें आपने non-commodable offense बनाया, cognizable बनाया, special codes बनाया, ऐसे ही forest dweller जिसमें आपने title ownership दी, use of rights दिये, relief and developmental rights दिये, rehabilitation के लिए कहा, forest management rights दिये, to protect the forest and the wildlife ठीक है 4 hectare वाली चेज आप mention कर सकते हैं तो जो भी चेज थोड़़़दा है कि individual rights, community rights यह हमने अलग-अलग discreetly पढ़ा है सारी चुले ठीक है यह मैंने आपको पढ़ाया भी हुआ है, environment में हां तो यह इपना हो गया है ठीक है बारती गुजरात वाला था तो पैसा भी आ आ ठीक है एक्चुली हर चीज पिछले दो-तीन माईने में news में रहती है कि यहने किसी कारण से मोटे-मोटे तोर पर क्या है कि you have to be vigilant about something which is entirely new or unique वाकि तो जो जर्नल चीज है वो news में रहेंगी वो आ सकती है, equal probability 335 pertaining to the claim of scheduled caste and the scheduled tribes, नहीं 335 नहीं है, I think मुझे exactly 300 15-36 हो सकता है पता नहीं, अभी तो मुझे भी यादमी है, वो list से related है, अगले lecture में होता है, आप देखो क्या हम इस question को करें, question number 11, the spirit of the tolerance and the love is not only an interesting feature from early time but playing very important role at the present, elaborate, elaborate मतलब आप ने जो statement लिखिये है उसको elaborate करो, ancient time में कैसे यह interesting feature था, आज की time में कैसे यह important role play कर रहा है, have we discussed this question in a different scenario, महात्मा गांधी, his value, relevance in present time, same kind of thing, asking differently, इंडियन society के ऐसे कौन से feature है, जो अभी तक चले आ रहे हैं, आप वही बात है, पहले कैसे था, अब कैसे है, harmony, stability, family stability and these kind of things, ठीक है, economy में, religion को आप लेके आ रहे हैं और यह सब वह सब tolerance और लव की वज़े से, communal harmony, religion, caste में harmony, gender में harmony, ठीक है, crime कम हो जाएगा, families अच्छे से रहेंगी, family breakdown आज कल हो रहे हैं, ठीक है, यह सारे की सारी चुछें आपको इसमें mention करनी हैं, कि आज के time, important time in present क्यों, because fast changing time, globalization, urbanization, meegu, meegu क्या बताया था मैंने, meegu is urbanization, globalization, industrialization और migration, इन सब की वज़े से, हमारा, जो importance है वो और जादा पढ़ जाए, इन सब की वज़े से क्या हो रहा है, uncertain times, ठीक है, और also technology की आप बात कर सकते हो, technology उसकी वज़े से lonely हो गया है, alienation हो गया है, ठीक है, तब भी चाहिए है tolerance and love, tolerance की वज़े से क्या आता है, crime आता है, अलग-अलग crimes की आप बात कर सकते हो, जैसे mob lynching, ठीक है, आप example वेरियस दे सकते हैं और इसकी बात कर सकते हैं, इसमें कुछ ज़्यादा हो है नहीं, NCSC 338, Claim of Assets, Service 335, मैंने पूछा था, schedule tribe की list होती है, कि these tribes are in schedule tribe, उसको हम define करते हैं, कि what is this schedule tribe, जो भी हमारे schedule में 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 यह पूछ रहा था, इसके अलावा भी बिताना पड़ेगा न, what and not only h, फिफ्ट में बता दिया, क्या कर रहा है, विकास समझ नहीं आ रही, अच्छा, हाँ, ये भी बताना पड़ेगा, वही तो मैंने कही, दोनों ही चीज़ें, the spirit is not only an interesting factor of Indian society from very early time, फिरू से ही रहा है, उसके बारे में भी आप बात करोगे, पहले कैसे रहा, पहले वाले भी बात करेंगे, early time की भी बात करेंगे, interesting feature क्यों, interesting मरलब, दूसरी societies में उतना नहीं देखने को मिलता, उन्होंने invasion करें और ये सब ठीक है, तो multi-cultural level पे हम survive क्यों कर पाए, Indian civilization अभी तक क्यों कर पाई, तो वो यही reason था, ठीक है, 341, 342, 342, ठीक है, क्योंक उल्कोंकिटी का रे 33 plug है, contrast with the present, contrast मतलब, comparison with the present, contrast like exactly care, एक है, ड़ुझ़ सटेगे, इंधरटों, यद injury, plural, cultural, a diversity of various formative er भी, social, cultural, linguistic, ethnic and racial, despite facing various clashes, the civilization of India has upheld the value of tolerance and love, harmony and assimilation evidences कैने देखिये, India, home to diverse people, Hun, Pritihans, Greeks, Turk, Mughals, तो ये अभी भी रहेगा, पुराना टाइप assimilation of the racist, cultural, ये भी रहेगा, Britishers को भी अपन ने ले लिया था, एंशिट आप देखो, अशोक, South Indian rule of a tolerant, Jainism, Buddhism भी वहाँ पर फ्लरिश किया, अकबर, दीने हिलाई, बक्तिजम, सुफिजम, ठीक है, British rule की टाइम पर भी हिंद Muslim unity, आपके mass movement पर evident थी, social reform movement, which is religion, तो ये हमने chronologically, 4-5 आपके point लिख दिये, good enough, sufficient enough, ठीक है, अभी क्यों है, still relevant, ठीक है, या फिर, यहाँ पर कहा है कि, also playing important role in present, तो how it is playing, ये तो अब इन्होंने still relevant में कुछ ऐसे point बता दिये, वो अपने discuss कर लिया, ठीक है, reason, कि आपके constitution mention में भी हमने देखो, fraternity, brotherhood, तो ये हमारी culture का एक हिस्ता बन जाता है, आपके mindset का एक हिस्ता बन जाता है, आपकी family भी आपको यही सिखाती है, ठीक है, अपका साथ, सबका विकास, ठीक है, ठीक है, ठीक है, linguistic reorganization जो आपने किया, SRC, तो भी उससे brotherhood tolerance आया, अलग-अलग states जो बनते हैं, ठीक है, reorganization of the political map, respecting and accommodating diversity, सारे के सारे major religion यहां पर रह रह रहे हैं, secularism की भी हमने uniform develop कर लख की है, उससे भी एक love and tolerance आपका आज पे काम है, मतलब यह evidences हैं, कि उसकी वज़े से हम कह सकते हैं, यह, ठीक है, कबीर के बारे मे भी भी आप कर सकते हैं, definitely, बाकी मैंने आपको बता ही दिया है, वो आप दिखले हैं, कपल, कोई नहीं कपल, today I will ask him, and आप एक बार whatsapp पे drop कर देना, ठीक है, 996 वाला जो number है, उससी पे ही आप whatsapp पे drop कर देना, and it was some problem, कुछ problem होगी थी, and he had to go somewhere, और उसकी वज़े से क्या होगा, कि maybe he forgot, ठीक है, generally ऐसा नहीं होता है, he make me talk to, मतलब जो भी student आते हैं, बात करने के लिए, आप एक बार बस message drop कर देना, कपिल के नाम से, फिर फितना ही है, ठीक है, I will ask him, and we will talk, don't worry, question number 12, examine how the decline of a traditional artisanal industry in colonial India, crippled the rural economy, ठीक है, अब क्योंकि पहले क्या था, कि सारे ही artisanal की है हमारे पास, वो patronage देते थे, how, इसका decline, पहले तो इसका decline क्यों हुआ, और यह rural economy को crippled क्यों की है, क्योंकि rural में तो सारे के सारे यही थे, ठीक है, इस context में ही अपने को बात करनी है, कि कैसे यह सारे का सारे होपाय है, NCRT में भी यह discussed है, पढ़ते भी है हम सारे का सारे, इसको पन बस discuss कर लेते हैं, कि how it declined in crippled rural economy, देखो, rural population एक तो जादा है, और यह artition चाहे कोई भी हो, ठीक है, किसी भी टाइप का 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 हमारे लोकल kingdom से वो इनको patronize देते थे वो नहीं दे पा रहे British के जो market के खुद के जो products हैं वो आगे वो इन से competition करने लगे तो ये कतम होगे तो इस तरीके से आपको बात करनी है ये सारे के सारे context में ठीक है तो देखें ये आप कह सकते हैं कि nationalist economy proposed that with the beginning of the British rule in the mid 18th the process of deindustrialization started for the traditional artisan industry ठीक है तो हम इसमें economical critique के भी बात कर सकते हैं नो देखिए reason कि भी decline क्यों होगा mercantilism आपने raw material तो यहां से सारा का सारा बाहर बेज दिया सारा dump कर दिया यहां पर manufactured machine से मिना होगा ठीक है चीप तो नहीं कर पाया industrial revolution machine made good आ गया थे better handmade से रहते थे तो वो ज्यादा ग्रोव करें transport communication railway से बढ़ा तो फारवर्ड backward linkage भी हुआ यह एक बहुत important factor रहा है actually rural economy के इसने link कर दिया पहले हम से उसमें पढ़ते थे बन एक ट्रिक बनाए दी शूशी इंडियन विलेग शूशी शूशी मतलब तर थोड़ा slow चल रहे हैं अगर all are agree मैं slow हूँ या fast हूँ speed के बारे में बता दो speed आप comment कर सकते हो slow और fast तो मेरी चल रही है उसके बारे में slow चल रही है तो slow fast मैं fast हो जाँगा मुझे कोई दिक्कत नहीं है अपन तो जल्दी फ्री होंगे ठीक है कल भी हमने एक गंडे 50 मिनुट में कर लिया था ठीक है आप slow है तो मैं तेज कर लोगा कोई बात नहीं सही है सबसे यह लग रहा है ठीक है क्योंकि हम आराम से discuss कर रहे है तुम लोगों को मेरी fast वाली speed की ज्यादा आदत होगी है और वो pre के time पर कर रहे थी अभी means के इसाब से थोड़ा से समझने की कोशिश करो ठीक है मैं आराम से ठीक है कलो कोई नहीं थोड़ा सा देखते है थोड़ा सा कर लेते है ज्यादा कुछ नहीं देखो सूशी अपना क्या था देखो हमने जैसे मान लोग इसमें मैंने सूशलोजी में ही ट्रिक मुना है थी सूशी एस फूर मतलब सेल्फ सफिशेंट थे विलेज ठीक है यू फूर यूनिफाइड थे ठीक है एस फूर सेकुलर थे एच फूर हैरार्की थी आई फूर आइसोलेटिड थे देखो मैं तो ऐसी ट्रिक बना के याद करता हूँ बेलकुल साइज सिमरन सही कह रही है एकुल पाटिस्पिशन आप भी कर पाओ और देखो सबसे बैस तरीका क्या है आप अपना एक पेज लेकर बैठो जैसे ही मैं कुशन डिसकस करता हूँ टक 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 पॉइंट्स नोट डाउन कर लो ठीक है इससे क्या होग आपके खुद के नोट्स भी बनते रहेंगे यह नोट्स से मैं आपको प्रॉइड करा ही रहा हूँ ठीक है आपके खुद के बन जाएंगे आपके जो एक्स्ट्रा पॉइंट आपके वहाँ पे दिमाग में आप उनको मेंशन कर सकते हैं प्लस शेर कर सकते हो ठीक है यह है अब यह दो होई गया अब इसके विज़े से तो अब इन्होंने बिटेश ने आकर इस सूशी की इससे तीसे कर दी ना ही सल सफिजिंट रहे ना ही ईउनिफाइड रहे ना ही ऐसोलेटेड रहे नहीं सेकॉलर रहे नहीं हरार की रही सब चीजे खतम चैक है उनको जिसकी वजय से रूरल एकनोमी और आर्टीशन की ऐसे तैसी होगी और क्रिपल होगी रूरल एक्रिपल तो इसलिए जाये अपना इसका इंपाक्ट क्या रहा देखियेए डि यहां पे होई गया है हमारे जो ट्रैडिशनों इंड़ को खतम होगी रेवर्न्यू इंकम जो अंतिशन की उती ती वो खतम होगी तो अगेन बेकपटनेस यह क्या थे यह अर्बन एरिया में रहते थे इन्होंने they started migrating to rural area अब उस पे भी तो pressure बढ़ेगा उसके वज़े से भी rural economy आपके होगी agriculture में overcrowding because of migration self-sufficient nature of economy was disturbed British rule ने transform कर दिया Indian economy into colonial economy economy could never become self-sufficient because of integration जो हमारा अपनने उपर देखा तो यह जो पांच point है आप इनी पर भी बात करके कर सकते हैं ठीक है so what are the facets? digitalization ruins of the artisan handicrafts no step towards modern industrialization. Peasentry impoverish होगी है imbalanced regional development, postal development only suppression of traditional handicraft industry, yes. Permine's eye, land reform system, plantation industry यह भी कही न कहीं कारण रहा जो हमने permanent settlement, महलवाद ही और वो सब too much exploitation infrastructure growth, जितनी भी भी सारी Britishers के interest में रही तो इनका खात्मा और exploitation ठीक है? तो हम इनको सारा का सारा mention कर सकते हैं चल Now question number 13, जैको, again, आप एक चीज़ और pattern note कर पा रहे हैं आपको time periods दिये जा रहे है, 80s, late 80s, mid 17th, years of centuries, वहाँ पर क्या development रही, fragmented quality, moderates, उनका evolution, तो एक particular time period वहाँ की particular important development उसमें आपसे सवाल पुछे आप, ठीक है? यह हमारा रहेगा ऐसे ही, आप देखे, highlight the importance of new objective that got added to the vision of independence since 20s of the last century, ठीक है? मतलब 1920s से लेके, नए नए objective जो vision में add होते गए, अब अलग-अलग objectives है, जैसे गांदी जी के आने से स्वराज की बाते हुई, self rule, ठीक है? बिटिशर्स के influence में हमने liberty, equality, fraternity, democracy हमारे आए, revolutionary जो हमारे terrorism हम जिसको बोलते हैं, हमारे जो revolutionary थे उन्होंने आपकी left वाली, जो ideology है, left ideology उसको यहाँ पे डाला, उसके against में right ideology, industries को focus करते वे भी आए, capitalism as an ideology, ठीक है? तो new objectives got added in the vision of independence, ठीक हो vision में objective में, objective में, objective हमारे political भी हो सकते हैं, कि हमें republic बनाना है, democracy बनानी है, ठीक है? adult franchise देनी है, यह political objectives है, economical objectives हो सकते हैं, self-sufficient बनाना है, left welfare state बनाना है, यह वाले objective भी add हुए, socialist बनाना है, equal बनाना है, ठीक है? ऐसे ही social cultural, secular बनाना है, fraternity, ठीक है? यह सब, आपके preamble की जो objectives हैं, वही ही तो add हुए, कैसे कैसे add हुए, किस की वज़े से add हुए, वो सारी बात है अपने को करने हैं, fundamental rights, political objectives, ठीक है? एक 1920 के बाद ही ज़्यादा trend हम हमारा शुरू हुआ था, ये चीज़ा ध्यान रखेंगे, ठीक है? इनको आपन mention करेंगे, जैसे देखिए, Congress, उसके अलग-अलग fractions और वहाँ से जो भी आया है, हर चीज, ठीक है, ऐसे ही religion, caste, ये वाले भी आप objective इसमें डाल सकते हैं, मतलब 1920 से लेके, जितनी भी developments है, आप अपने को chronologically in various dimensions बात कर सकते हो, आप चाहो तो इस तरीके से एक ये भी बना सकते हैं, ठीक है, बट उसके लिए फिर आपको वही, जितनी ज़्यादा प्रेक्टिस करोगे, सोच पाऊगे, अब तो ये सारी चीज़ा अपने रहेंगी, ठीक है, ये देको, fragmented objective, ठीक है, of INC as variety of the differences among moderate and the extremist, regarding method of the struggle and the fight against colonialism, post 1920, single front was presented under the leadership of Gandhi, Gandhi written हुए, उनिस पंदरा, के खाया, खेडा, चंपरन और इन्हों में इन्हों में इन्हों में इन्हों चेंज किया, कैसे, एको, political, तो राज, पून सवराज, उनिस तीस, लावर सेशन, transfer of power, white elite to Indian elite, social में, untouchables के लिए, अंबेड कर Gandhi जी, caste, equality के लिए इन्हों ने काम किया, rural economic transformation के लिए, under the leadership of Nehru, socialist economy, तेक है, Nehru ये बात करते थे, boss ये बात करते थे, पटेल ये बात करते थे, ये चीज़ याद रखेंगे, aspiring unity of the Hindu Muslim, fundamental rights, DPSP, economical policy, Karachi, ये बात करोगे, what was the importance, इन की वज़े से, इन objectives की वज़े से ही, हमारी ज आते है, वक्त, हमें, democracy, equity, justice, fraternity, secularism, और ये सब हमने adopt करे, common sense ही काम करती है, कैसे, ये objective आपके preamble में, अगर आपको इसका answer, आप कई बार answer ढूंडने लग जाते हैं, ढूंडते हैं, सोचना है, brainstorming करनी है, कि यार ऐसे objective जो independence की टाइम पर, independence भी दिलवाई होगी, और अभी preamble में ढूंडो, preamble ढूंडते हैं, आपको सारे मिल गए, social, political, cultural, ऐसे आप arrange कर दो, that's it, done, खत्म, ठीक है, समझ में आ रहा है, सब को, रहे है, प्रिती, जाहन, प्रिती, decades, 20, 30, 40, सब तक, 1947 तक बात कर सकते हैं, self-realization, trade union, trade union वाला पॉइंट रह गया, उसके बारे में बा में में रोए, वो तो हो गया, socialist, rural development, woman, gram, sab, raja, yes, Gandhi, बिल्कुल बारती, ठीक है, वो भी आ जाएगा, ठीक है, light and wind, process, ठीक है, चलो, अच्छे से समझ में आना चाहिए, नहीं आता है, तो मुझे बताओ, ठीक है, बस, उसे लिए गर रहा है, now, ठीक है, okay, भारती, आज का सेशन काफी engaging और knowledgeable रहा, thank you, बाकी सेशन नहीं थे क्या, यह अपने हर्याड़ाओं ऐसे चलता है, ठीक है, बाकी सेशन के बारे में आपके क्या खयाल है, I'm just joking, ठीक है, जितना हो सकता है, देरे देरे ही improvement होती है, कई बार क्या होता है कि काफी दिनों से कुछ हो नहीं पा रहा होता है, वह सब बहुत सारी सीज़े हैं, और कुछ regular students हो जाता है, तो फिर मतलब मेरा भी मन कर जाता है, कि मुझे भी फिर मजाता है कि हां, बता रहे हैं, समझा रहे हैं, उतने regularity students की नहीं पाती, तीन चारी student आ रहे हैं, वह भी चल जाता है, पट फिर भी, it helps, ठीक है, चलो, हाँ, ठीक है, ओके, I was just kidding, भारती ठीक है, ठीक है, ठीक है, सारे बहुत बहुत बढ़िया, देखो, नमबर वन, question number 14, अब यह एक simple और direct question है, अब यह हम पढ़ते ही है, ठीक है, कोई नहीं विकास, च्छह बजे कर लेंगे, ठीक है, देख लेंगे, 6-7 newspaper वाला जो है, अभी तुम लोग हो, जो live रहते हो, आप मुझे बस बता देना, ठीक है, अगर एक बर जैसे आज दो दिन तो अपना ही ही नहीं, अपने इसको कर लेंगे, वैसे कल वाल अच्छह से साथ कर लेंगे, ठीक है, तो विकास का भी हो जाएगा, बाकी weekdays में ही बात कर रहो ना, विकास, विकेंड में तो चल जाएगा, ठीक है, ठीक है, तो थेको, अब देखिए, अब देखिए, अब यहाँ पर आपको खुद ही सोचना, ठीक है, तो चो इसको, इसमें अगर अगर आपन इसमें में रहने दू, देखो, I am giving you, क्योंकि हम बार आराम से चल रहे हैं, and you have time also, तो हमने तो दो गंटे का target रखा, दो गंटे में आराम से कर पा रहे हैं, ठीक है, अब देखिए, question number 14, account for the variation in oceanic salinity, account for the variation, and discuss its multi-dimensional effect, पहले तो ocean salinity में variation किन कारणों से हो सकती है, क्या कुछ facts उसमें दे सकते हो, उसके बारे कि why the variation, और second is impact, ठीक है, I am giving you again, two minutes, one minute, ठीक है, आप इसको address करें, ठीक है, आप इसको address करें, ठीक है, कोई नही, यार I understand that, लगता ही है, शोक लगता है, वो हता है, and it takes time, सबका अपना अपना रहता है, but the good thing is, आप एक अपते के अंदर अंदर आ रहे हैं, जोइन कर रहे हैं, good enough, ठीक है, इतना regular रहेंगे, उतना ही अपने लिए काम का है, अब इसमें, देखो, क्योंकि मान लो next vacancies आ रहे हैं, तो वो चलेगा, 90 तक भी आएंगी, तो वो तो करनी ही है, अभी नहीं तो फिर next रहे हैं, ठीक है, means वाला तो देख लिगा ना paper, means वाले paper में कुछ है नहीं, उसमें जितनी practice कर लोगा, UPC वाले ही करा रहे हो, तो यही कर लिया, तो अब हम सोचते हैं salinity के बारे में, देखो, एक fact जो हम सबको पता होता है, 35 gram water in ocean, ठीक है, ocean salinity is like average, जो mineral है, पर kilogram, तो 35 अपना रहता है, यह हमें पता है, इसको आप starting में mention कर सकते हैं, तो this is how you have to use fact, ठीक है, या फिर जो हमारा जैसे dead ocean और रोस वो जो variation है, देखो, अब इसम world map बनाने के एक छोटा सा तरीका बताऊंगा, जैसे यह दो तो triangle होईगी, एक उपर वाली, एक नीची वाली, इनको join कर दिया, simple, एक यहां पर ice cream बनाई आपने, कौन, कौन ice cream, इसे बनाया था, कौन के उपर एक छोटा सा और लगा दिया, ठीक है, फिर यह आया, ऐसे, एक सा map बन जाता है, अब देखो, यहां वाली reason में, salinity के पीछे reason, evaporation, देखो, factor कुछ increase करेंगे, कुछ decrease करेंगे, decrease कौन करेगा, जो add करेगा, fresh water, जैसे की, rainfall, ठीक है, तो आपका, equatorial region, river का influx, black sea, बेव बंगाल में आप बोल सकते हो, melting of ice and glacier, यह आपके हो जाएंगे, factor influencing, increase कारण, due to air pressure, wind direction, wind की विज़े से, evaporation जादा होता है, ocean currents, ठीक है, north sea salinity, atlantic drift के कारण, जो हमारी currents चलती है, सारी की सारी, currents में जो drifting रहती है, उसके कारण, freezing of the water, water freeze होता है, तो भी increase होती, air temperature अगर बढ़ता है, तो भी increase होती, ठीक है, now, यह effect तो होगे, effect क्या हो सकते है, salinity क होती है, देखो, जब भी salinity में variations रहेंगे, effect in life, आप life form के बारे में effect करोगे, वहाँ पे fishes है, coral reefs है, ठीक है, minerals है, for example, ठीक है, तो वो जो मिल रहे हैं, वो भी, अलग-अलग सीजे, tourism की भी आप बात कर सकते हो, कहीं न कहीं, dead sea, tourism और वो सब, ठीक है, dead zones जो बन रहे हैं, क्या उन में कुछ उपर नीचे हो सकता है, तो अलग-अलग तरीके से, यह, ठीक है, skip industry है, उसमें भी effect होता है, saline और उन सब का, वो भी आपका हो जाएगा, ठीक ह यह हम बता सकते हैं, ठीक है, फिर most saline water freezes slowly in comparison to lesser, तो वहाँ पर अगर वो आराम से हो रहा है, तो आप आराम से navigate कर सकते हो, shipping कर सकते हो, पर अगर जहाँ पर आपका वो हो गया, fridge हो गया, तो वो forces को block भी कर देगा, evaporation also controls salinity by as it lowers overall saline water, as it is lower over saline water, ठीक है, बढ़ता जाएगा evaporation से salinity बढ़ती है, बट salinity बढ़ने से evaporation बाद में घड़ता है, क्योंकि water को फिर खेचना मश्किल हो जाता है, दोनों तरीके, ठीक है, salinity की वज़े से density भी आपकी increase होती है, जैसे dead sea, वहाँ पर tourism भी हो रहा है, implications में भी कर सकते हैं, बन, ocean current भी influence होते हैं, देखे, ocean current की moment, जैसे salinity increase होती है, तो density, वो आपका नीचे जाके, sub-tropical, sub-surface, जो हमारी ocean current है, उनकी moment में एक बहुत बढ़ा factor रहता है ये, ठीक है, water, water परकाना और उसके विज़े से ये, ठीक है, local weather conditions भी बदल जाती है, land bridge, sea bridge, इनकी भी हम बात कर सकते हैं, ठीक है, climate के context में, current के context में, life के context में, shipping के context में, navigation, evaporation, tourism, जो आपने बात करी, अलग, अलग various dimensions, इनके context में आप बात कर सकते हैं, that's it, ठीक है, great barrier reef, Australia, bloom, ठीक है, fresh water influx, bio vangal, yes, thermal line, yes, ठीक है, fresh water inclusion, ठीक है, good, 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 ठीक है, सब बहुत बढ़ बढ़िया, अब देखो, यही सारी चीज़े अपने को बात करनी होती है, that's it, ठीक है, यह हो गया, हम, again, always, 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 stick to the keywords, ठीक है, question number 15, petroleum refineries are not necessarily located near the crude oil producing area, producing area के पास में, raw material के पास में होती है, हमारी wheat losing industry, petroleum refinery में, आप refine करके वो तो कर सकते हैं, ठीक है, but इसमें और भी बहुत सारी चीज़े होती है, particularly in many of the developing countries, explain its implication, क्यों हो रहा है, again, आप से location factors पूछ रहा है, और उस location की वज़े से implication, देखो, implication again, social, political, economical, लोगों की development, employment opportunity, government policies, ठीक है, stability, migration, इन सब को भी control करेगा, वहाँ पर local development होगी, market development होगी, ठीक है, migration attract भी करेगा, रोकेगा भी, तो ये सारी के सारी चुले है, ठीक है, अलग-अलग तरीके से अपने को बात करना है, अब देखो, इंडिया, अब ये पूछ रहा है कि petroleum refinery यहाँ पर नहीं होती, particularly in many developing countries, तो not only India, अलग-अलग developing country, developing country में क्या है, बहुत सारी चीज़े हैं, जिनके बारे में आपको बात कर रहे हैं, पहले तो developing stage में, यानि कई area हैं, जिनको अपने को develop करना है, उनको करो भी, तो वो सारी सारी बाते भी आपको ध्यान में रखनी है, now, आप एक छोटी सी start, अभी 18 जारा शायद change होगी होगी, बाइस होगी होगी, या फिर अभी भी अठारा है, तोनों के मिला के, बाइस तहीस है, देखो, अठारा प्ल, इसमें, हाँ, यह ऐसा ही होगी, अठारा पब्लिक, five refinery in private sector, and new refineries are coming up way, from the source of crude oil, जैसे की पैरदीप and बटिंडा, अब location factor क्या रहे हैं, ठीक है, आपका यह, raw material करावा, आपके resources, मानला आपने oil extract किया, ठीक है, तो वहाँ पर क्या है कि, देखो, एक उत्ती weight lose, या नि जो बाग की जो बचा, वो उतना हमारा काम का नहीं रहा, petroleum में क्या है कि oil तो आपने extract कर ले तो आप easily, oil से फिर हम और भी products बनाते हैं, multiple products extraction में ही मिलते हैं, but are we losing weight, no, तो एक तो या तो वहाँ पर resource ही कतम हो गया, तो भी आपको shift करना पड़ेगा, क्योंकि finite resource होता है, आपका refinery, ठीक है, तो इस वज़े से बार बार आपको change करने पड़ते हैं, not a weight losing, तो यहाँ पर आपको करना पड़ता है, input की ज़्यादा वो नहीं होती, ठीक है, तो आप कर सकते हैं, strategically जैसे जो हमारे ports वगरा है, market वगरा है, जा पर बेज़ा जा सकता है, तो यहाँ रिफाइनरी क्या है, India is a big exporter, हमारे exports में, refined products, petroleum products are one of the major, one, two, three, ठीक है, तो वह आपको देहन में रखना है, अब यह हो गया, positive implication देखो, यह एक simply अपन बता सकते हैं, अपनी शब brainstorm करो, brainstorm, brainstorm क्या है, यहाँ पर मालनों industry बनी, implication क्या हो गया, यार, industry की वज़े से 5, अब positive भी, negative भी, उसने सिर्फ implication पूछा है, अब दोनों बता सकते हैं, positive, again, economy, यहाँ पर employment opportunity, job opportunities, इसमें लोगों की life standard बढ़ेगा, पाइसा आएगा, तो health पे खर्च करेंगे, education पे खर्च करेंगे, ठीक है, empowerment, political, उनका weightage बढ़ता है, उनका say बढ़ेगा, social, cultural, ठीक है, ऐसे ही, अगर अपन negative की भी बात करें, देखो, pollution होता है, climate हो गया, environment हो गया, वो सारी बाते भी अपन कर सकते हैं, तो यह सारी की सारी चीज़े हो जाएंगी, ठीक है, यह हो जाएगा, तो these kind of things are like, ऐसे, ठीक है, अब इसमें, positive and negative, तो देखो, positive क्या है, employment opportunity, फिर आप देखो, township हम बनाते हैं, जैसे हमारा, PSU जितनी भी है, Gale, और यह सब वो सब, उनका अपना, OL, ठीक है, हम उनके पास-पास बना लेते हैं, interline development, कि जहां पर आपने industry बनाई, वहां पर आसपास वाला area भी develop कर जाएगा, transportation, forward, backward, linkage, बहुत अच्छी हो जाती है, वहां के आसपास के road अच्छा होते हैं, इनके जो byproducts है, raw material in other industry, examples, cream, और यह सब जो आपन बनाते हैं, petroleum, jelly, ठीक है, बहुत सारे examples है, sunscreen, और यह सब उसब, regional development भी होगी ही होगी, ठीक है, आपको अलग-अलग, अगर मैं क्या कहा रहा है, आपन ऐसे पकड़ना है, वैसे पकड़ना है, integrate करके, transportation की बात करें, internal and development, plant, township, employment, और यह सब उसब, ठीक है, preservation of environment as new refineries are coming up in less sensitive area, negative भी, जैसे की, crew transported to large distance, environmental pollution, economical cost, ठीक है, also security concerns, ठीक है, theft के भी issues हो सकते है, it does not incentivize further exploration and setup of oil producing area as it does not direct other industrial investment, ठीक है, बेसिकली क्या करें कि, जहाँ पर oil वाला हो जाता है, वहाँ पर थोड़ा सा और ज्यादा अपना, दूसरी industries comparatively कमाती, pollution और इन सब की वज़े से थोड़ा सा disincentive हो जाता है, ठीक है, ओके, distribution, ocean species का भी effect करता है, बिल्कुल करता है, ocean species का, ठीक है, evaporation और उन सब में cold और hot current रहती है, उनके विज़े से species का भी रहेगा, ठीक है, distribution, salinity, increase or decrease, then it will impact species, यहाँ, बिल्कुल, ठीक है, number one in oil, export, yes, and atul, thank you, यार, थोड़ा सा, बार बार बोलने से थोड़ा सा, वो हो जाता है, ठीक है, कोई नही, majorly तो इससी एक महीने की ही बात है, उसके बाद, अपन जब इसको complete कर लेंगे, उसके बाद, अपन रेगुलरली बस, एक, दो ही class रखेंगे, ज्यादा कुछ रहेगा नहीं, ठीक है, तो हो जाएगा, कई बार जाता बोलने से हो जाता, भी तीन-तीन classes चल रहे थी, एक batch वाली भी चल रहे थी, तो वो भी है, lubricants, absolutely, ये भी रहेंगे हमारे, ठीक है, नाव, coming to the next, देखे, question number 16, 16, in what ways can floods be converted into sustainable source of irrigation and all weather inland navigation in India, HCS में navigation वाल सवाल आया था, तो flood को कैसे convert कर सकते sustainable source of irrigation, इसको divert करो, बनाओ, linkage करो, basically, linkage की बात कर रहे हम, ठीक है, और देखो, अब मालो flood आ रहे है, melting हुई, या rainfall हुआ, flood आई, या तो आप dam बना लो, canal बना लो, interlink कर लो, ठीक है, छोटे-छोटे से और आप projects बना सकते हैं, artificial lakes बना सकते हैं, जिससे की irrigation की problem भी आपकी solo जाएगी, connectivity करी, all weather, inland navigation हो गया, flood किसकी वज़े से आता है, आपका, जो हमारा sludge और dredging है, ठीक है, आप उसको हटाओ, उसको अटा रहता, क्योंकि हमारी depth कई बार कम रहती है, वो depth कम होने के वज़े से भी flood आता है, तो ये भी आप रख सकते हैं, various examples आप देश सकते हो, interlinking की ही अपन majorly बात कर रहे हैं, ठीक है, sustainable source of irrigation, आपको बताना है, also flood water जो है, rainfall की वज़े से उसको भी आप preserve करें, ये भी रहेगा, not only in the context of river, आप थोड़ा से बाहर भी जा सकते हैं, ठीक है, तो दो नहीं रहेगा, ठीक है, देखो, आप, starting monsoon pattern की वज़े से हमारी जो river है, they get affected with the flood, at different point of time, जो excess of flood है, used as a valuable source in the water, scarce reason for non-monsoonal and swollen twin problem, flood भी काम होगी, water की scarcity भी, so this is how you have to manage demand and supply, देखे, interlinking of water से, diverting excess water from overflowing of the river to non-perineal, जो already हमारे चल रहे है, गंगा कावरी, गंगा ब्रमपुत्र, केन बेतवा, ठीक है, west flowing of the western guards, और हमारा केन बेतवा तो चल ली रहा था, already पुछे गया, इसमें, आप और क्या कर सकते हैं, जैसे, ground water harvesting, उस टाइम पे ground water harvest कर लिया, rain water, solar water, ये सब आपने क watershed management, आप पूरे को पूरे को एक unit लेके चल सकते हो, CADP, ठीक है, drought program कुछ होगा है, CADP की फुल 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 गया, ठीक है, now देखिये, inland waterway authority of India is implementing Jal Marg Vikaas project, इतने for the capacity augmentation, हल दिया, ठीक है, हल दिया वारने sea, stretch of the ganga, it's not only about that, inland waterway 1 to 6 आपको तयार होना चाहिए, 100 plus अपन बना रहे हैं, ठीक है, उसमें सारा का सारा वही चल रहा है, हम कैनाल बना रहे है, linkage बना रहे है, ठीक है, all weather inland navigation, तो यह हमारा हो गया है, water storage tank, absolutely, ठीक है, आप इसमें थोड़ा सा urban flood, urban canal system की भी बात कर सकते हैं, example, Mumbai, Chennai, ठीक है, water harvesting, yes, irrigation, definitely, irrigation can be asked, Atul, and, जो हमारा ये था, paddy irrigation, ठीक है, अभी वो पानी वीरासत वाली जो scheme आई थी, ठीक है, एक major problem जो हर्याना भी भी फेस कर रहा है, that is water level, वो भी आप से पूच्छा जा सकता है, declining water level इसको कैसे किया जा सकता है, and all those things, ठीक है, command, हाँ, CADP, CADP तो Command Area Development Program है, thank you Harthi, thank you very much, ठीक है, इसा भी हो जाता है, ठीक है, studied multiple times, but still at some point of time you will not be able to recall किये, particularly किस बारे में बास कर रहे है, या हमारा हो गया, तो इसमें सिर्फ इंडिया ही नहीं, आप साउथ इस्ट इस्या की भी थोड़ी सी बात कर सकते हैं करनी पड़ेगी क्योंकि इन्होंने मौनसुन एशिया लिखा है देखा आप करेक्टरिस्टिक को मुझे N-C-E-R-T डिरेक्ट सवाल यू करे कैसे increase, मतलब कैसे बांसुन on set होता है कैसे अपका increase होता है advance करेगा कैसे retreat करेगा, कैसे खतम होगा what are the factors on factors की भी आप बात कर सकते है characteristics मतलब वही increase, decrease ठीक है इसमें बीच-बीच में जो spells आते हैं drought वाले spells आते हैं heavy monsoon वाले spells आते हैं mango shower in terms को आप लेके आओ ठीक है जो हमारा west pangal वाला हो गया kerala वाला हो गया blooms और यह सब उसे ठीक है इनको आप लेके आएंगे very very important इसमें simple है इसमें तो कुछ ज्यादा है नहीं हमने बार बार पड़ा हुआ है monsoon and we have studied it a lot तो इसमें देखो directly मैं सवाल पर आता हुआ देखो introduction principal reason influencing influenced by the monsoon are south asia east asia उसने के लिया में भी है west asia में there are tropical monsoon land with onshore wet monsoon in summer and offshore wet monsoon in winter onshore offshore ठेक है northeast monsoon की भी आप बात कर सकते हैं सारे जितनी knowledge है देखा लेना but वही characteristic के form में this is one of the major characteristic की देखो जो factor role play कर रहे है वो भी एक characteristic है इसको predict करना easy नहीं है वो भी एक characteristic है ठेक है too much of variations रहती है वो भी एक characteristic है तो हम सारा का सारा जो भी महारा Indian subcontinent है अब यह तो सवाल ही पूछा गया था why India is a subcontinent in altogether ठेक है Myanmar, Thailand, Laos, Cambodia and so on characteristics सबसे पहला reversal of wind होता है monsoon की time पे and that is why both the direction can be southwest and northeast also, इसे ही जाता है, ऐसे ही आता है, ठेक है, reversal of wind, monsoon, monsoon, monsoon word है na, monsoon, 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 monsoon something word है, Arabian word, इसका मतलभी ही होता है reversal of the wind, flow, withdrawal, then arrival, arrival एक दम से होता है, ठेक है fast but retreating slow होता है, arrive in both the seasons, summer and winter, creating both dry winter and wet winters also, specially in the reasons of Kamilnadu, Andhra, coastal area, long duration of the monsoon, ये दो है, ठेक है, अच्छा मेने चलेगा ही चलेगा, retreat वाले को भी ले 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 तो अपना December सक चल रहा है, distinct season, ठेक है, chief characteristic of monsoon climate, ये हमारा रहेगा, precipitation, high precipitation, annual mean rainfall ranges from 200 to 200, ये भी रहता है तो medical division अच्छा हो जाता है, ठेक है, हमें पता है कि किस में monsoon आएगा, June में तो ये सारी के सारी इसके characteristics है, थोड़ा सा हम impact के बारे में भी बात करेंगे, या फिर आप एक दो, एक paragraph factor के बारे में, एक paragraph impact के बारे में लिख सकते है, क्योंकि, it is the 15 marker question, आउनको थोड़ी से knowledge भी दिखाने पड़ेगी, ठेक है, तो, ये कि word तक भी तो पहुँचेंगे, इसके characteristics तो होंगी ही, होंगी, Indian Ocean Dipole, इमाल्या जो है, Western, वेस्टरली जो है, उसका जो impact है, उसकी वज़े से, impact तो सब को पता है, agriculture, खरीब रभी सारा हो रहा है, natural vegetation, biodiversity, recharge, drainage, recharge, ठेक है, पानी आएगा तो, और फिर इससे support हो रहा है, सारी सारी agriculture, industry, domestic needs, service sector, nutritional content soil को भी manage कर रहा है, ठेक है, the role of the monsoon is vital, in the economy of the major part of the world, because it is the main source of irrigation, in the rain fed area, facilitate feeding more than 50% of the population in monsoon Asia, तो important क्या हो सकता है, जो 50% population को ही आपका maintain करा रहा है, ठेक है, मौसिम, मौसिम, मौसिन यादार, मौसिम, ठेक है, यह हमारा हो गया है, अब, question number 18 देखे, क्या चाहिज़ी यादार ही जो मैं आपको बार-बार बोलता हूँ, बताओ, जो statement मैंने बार-बार बोली है, आपको question number 18 देखे, क्या यादार है, देखो question number 18 और बताओ, वो statement comment करे, मुझे भी पता चले इन questions में example नहीं मिला fact भी कम है like उस time के news में कोई example रिपोर्ट कोई प्लीज इन्फॉर्म हो सकता है इंटर्ट्रोपिकल, हिमालयन, western and this is this timeline, time period, एक चीज़ तो आपको time period याद आ रही है second thing देखो ये तो है ये, second thing मैंने कहा था woman और गांदी जी, अलग-अलग तरीके से they are asked every time ठीक है, तो वो बहुत important आपको हमेशा, ठीक है always be very simple, ठीक है तो ये, ये चीज़ भी मैंने कही थी याद आगी है देखो, the woman's question arose in modern India as a part of 19th century social reform moment ठीक है, what were the major issues and the debates concerning women in that period अब को पता है, सब कुछ पढ़ रखा है हमने सती, child marriage, victory marriage, परदा सिस्टम, infanticide, ठीक है मार दिया, बाहर ने निकल निन दिया, health, education, brothels ठीक है, उसमें हमारे सावत्रीबाय फूले और वो सब वो सब ठीक है, उन्होंने बनाए भी थे, स्कूल बनाए थे, rehabilitation के लिए बनाए थे, यह सारी चीज़े अपने इसमें मेंचिन कर सकते हैं, ज्यादा देर में तोड़ा साथ pain होने लग जाता है, आज कल, अब क्या कर सकते हैं, technology के साथ साथ चलना भी पड़ता है, time के साथ साथ चलना भी पड़ता है, screen time बहुत ही ज्यादा हो जाता है, बट फिर भी still, जितना कम हो सकें, मतलब 6 से 7 गंटे तो होगा ही होगा, उससे, मेरा तो उससे भी ज्यादा रहता है, शुरू से ही ज्यादा रहता है, and it's been quite long time, 2014 से मैं तो laptop से ही पढ़ रहा हूँ, कि मेरे पास books बची ही नहीं है, limited number of books, दखो, हाँ, अब इसमें देखिए, पहले इस question को समझो, women's question arose in modern India as a part of 19th century, मतलब ऐसे कौन से social reform moment थे जिन से ये question arose हुआ, इसके बारे में थोड़ा सा हम explain कर सकते हैं, जो इसने सवाल में डाला हुआ, फिर हम बताएंगे कि issues क्या थे, debates क्या थे, concerning, issues में हम बोल सकते हैं कि जो भी हमने detail करें, सिर्फ middle class का participation ही है, सिर्फ upper class women ही, उनके ही issues address करे जा रहे है, majorly, ठीक है, तो ये सारे के सारे, religion एक issue है, caste एक issue है, उनके विज़े से women issues चल रहे हैं, तो ये, the issue of the women in the 19th century are mainly due to the social employment of the women in the Indian society effort करे गए, social reform movements में, example आप दुनिया बर कर दे सकते हैं, ठीक है, लेके हम सावित्रिबाय फूले तक के example देंगे, ठीक है, background of the condition, inequality in all the sphere, education, social, economical, evil practices, सती, पर्दा, marriage, child marriage, infanticide, dowry, polygamy, no freedom to choose partner, अभी भी नहीं है, absent of widdory marriage, अभी भी है, ठीक है, ये issues अभी भी चले आ रहे हैं, अगर आप देखेंगे, तो ऐसा है कि पहले भी कुछ percentage of population में इस है, तो यही लगता है कि, मतलब address हुई है problem, but not as much as, ठीक अगर अपन time period देखें, widdory marriage is still a taboo, child marriage, 30% of the child marriage is still happening in India, ठीक है, specially in Rajasthan, इंडिया में 18% child marriage है, Rajasthan में 30% है, infanticide, भी भी रूरल इर्याज में हो रहा है, polygamy, one of the major issue, आज भी चल रहा है, ठीक है, इनको अपन mention कर सकते ह issues and debate में है, अपन अलग-अलग का वो बता के, कि बच जैसे, वेड़ो, remarriage यहां पे, इस्वरचंदर विद्या सागर, उन्हों ने करा, popularize किया, remarriage act 1856, पास हो, सती के लिए, Rajara Mohan रा, 1829, education में, J.D. बुथोन, इस्वरचंदर विद्या सागर, women education, सावात्री भाई, ठीक है इनको अपन मेंचन करते हैं, यहां से, यह तो एक separately भी सवाल बन सकता है, सावात्री भाई फूले और जोत्री भाई फूले, उनको क्यों नहीं मेंचन हुआ, वो भी लिखेंगे, ठीक है, इनका, इनके reforms, वो तो मैंने पढ़ाय हुए, आपको सारे के साथ, ठीक है, वो अभी अर्यान में डवरी ओर वढ़ गई, आए कम्प्लेटली अग्री भार्थी, ठीक है, देको forms change हो जाता है, आप अपने आपको कितना ही modern बना लो, दिखा लो, I have seen, and multiple ways we still see, it is just that we tend to ignore more, comparatively, ठीक है, अभी इसको ओर टाइम लगेगा, I think हमारी जनरेशन वाली जो है, उसके बाद, there will be substantial changes, but still, urban areas में हो रहे है, rural में फिर भी कम, ठीक है, तो वो substantial changes भी, rural तक पहुचाने में तो और भी time लगेगा, ठीक है, It all depends, it takes time also, it's not easy, but पहले से situation काफी ठीक है, actually पहले भी situation नहीं खराब थी नहीं, ठीक है, जिसना portray किया जाता है, Women were always respected also, जैसे घर में, अभी भी जिस टाइब की respect है, वो पहले भी मिलती थी, as a mother, as a housewife, वो मिलता था, They had their division of labor, उसमें गलत क्या था, वो उस टाइम की society के हिसाब से था, जो मुझे लगता है, आज की टाइम पे, we have economy, we have security, तो उस वज़े से division of labor में freedom possible हो पाया है, पहले possible उत्रा नहीं था, जिस टाइप का agricultural work, पहले करना पढ़ता था, वो में नहीं कर पाती थी, they were taking care of the families, ठीक है, तो उसको गलत portrait किया गया, and it was all because of the western, और यह सब वो सब, लग, that is what I feel, ठीक है, and if you can agree or disagree, carry your views, ठीक है, don't worry, and I would want कि आप भी पता है, इस बारे में, जैसे जो मुझे लग रहे, कि भई, उसकी need थी, अभी क्या हुआ है, आपके पास freedom आया है, agriculture का ही example है, machines आई है, तो थोड़ा सा possible हो पाया है participate करना, बट अभी भी machines बेएक issue है, कि machine बड़ी बड़ी है, agriculture वाली वो female operate नहीं कर पाती है, but still, their participation is increasing, ऐसे ही service sector का expansion हुआ, female participation is increasing, but the point is, आपने participation बढ़ा दिया, क्यों बढ़ाया है, क्योंकि वो आपकी need थी, females की bargaining power कम होती है, that is a fact, ठीक है, agreeable ज़्यादा होती है, that is a fact, आपस मैं नहीं, मतलब in job scenario अपन बात कर रहे है, उसकी वज़े से आपने खुद employment देना शुरू किया, ठीक है, male को आप afford नहीं कर पा रहे थे, female को देना शुरू कर दिया, तो आपने pink collar job, पर कुछ ही job उसमें दिया, अगर उतना ही freedom होता, हर job में देते, अभी भी army, but army again, दूसरा point, army जैसी जो harsh conditions में काम करते हैं, construction workers, again harsh conditions, या females वहाँ पे जाके काम करना चाह रही है, मजबूरी में ही कोई काम करके जाती है, चाहता तो कोई भी नहीं, ठीक है, male भी वहाँ पे जब जाता है, तो वो मजबूरी में जाता है, and male is taking burden of the society, also, trust me, even though, enjoy कोन कर रहा होता है, कुछ sections of society में definitely, ऐसा चलता है, चाहिए वो lower section हो, middle हो, या फिर upper section हो, वहाँ पे males enjoy कर रहा होता है, because of patriarchy यह हमारा हिस्सा रहा है, ठीक है, patriarchy को change करना है, but क्या matriarchy से change करना है, या फिर equality से, ठीक है, ये, तो, सारी के सारी चीज़े हैं, multiple चीज़े हैं, and, देखो, majorly, what I believe is like, you should have freedom, in working, whatever, जो भी आप काम करना चाहता है, उसमें, उस पे restrictions नहीं होने चाहिए, society के भी, state के भी, ठीक है, तो वो एक गलत चीज़ है, आप खेती में भी काम, मेल अगर खेती में काम करना चाहता है, तो good enough, मेल अगर cooking करना चाहता है, तो it is not good enough, ठीक है, तो ये इसको गलत तरीके से देखा जाता है, क्यों देखा जाता है, but still, there are many famous cooks, or male, ठीक है, वो हो जाता है, चलो कोई नहीं, ये तो endless debate है चलती रहेगी, I agree भारती, बिलकुल हमारी generation में भी है, and increasing woman responsibility, you can see, but again, देखो, यहां पर एक बहुत अच्छी चीज यह है, it is not only about the, these are traits, जो किसी human में पाया जाता है, actually, woman में ये traits ज़्यादा पाया जाता है, इसलिए उनको बार-बार responsibility दे दी जाती है, ठीक है, ऐसा कहता है न, जो दत्ता है, उसको ओर दबाया जाता है, ठीक है, तो ये reason है आप घर का काम कर रहे तो आप से घर का करवा जाए, अच्छा आप बाहर जाके काम करने लगे तो आप से बाहर का भी करवा रहे है, आप बाहर का भी करोगे, आप घर का भी करोगे, what kind of freedom is that, जो हम dual burden की बात करते हैं, ठीक है, एक देवी dichotomy का concept है, आप देवी की तरह पू ठीक है, एक को coming out of home, yes, definitely we can say, but there are multiple theories about it, even family, family is a, जैसे एक interesting चीज यहाँ पर मैं आपके साथ शेर करता हू, even I found it like quite intriguing, मिला मस्त, कैसे, family as a concept, was developed by capitalist, पहले हमारा उतना family का, as such, nuclear family as a concept, पहले नहीं था, पहले आदमी free ज़्यादा रहता था, ठीक है, जॉइंट्स में ज़्यादा रहता थे, ठीक है, तो आदमी की जो nature है, वो दभी दभी कभी नहीं थी, nuclear family में अगर आप देखेंगे, आपको जब चार लोगों की responsibility दे दी ज है, यह सब वो सब, male को female, यह सब, ठीक है, तो family as a creation of capitalism, कि आपको एक rebel नहीं बनाने जाता है, family, आप से काम करवाए जाता है, और साथ दस बार बार घंटे काम करवाए जाता है, आप family में जाते हो, सुकून से दो चार पल बिताते हो, अपकी जो सारी frustration है, आप family पे निकालत है, ठीक है, कोई सी भी frustration हो, emotional frustration, sexual frustration, physical, ठीक है, domestic violence, also linked to this, family, वहाँ पे working space में तो boss को तो कुछ बोल नहीं सकते है, घर पा कि बीबी को पीटते है, these kind of things also happen, हैसा नहीं कि बीबी पीटते है, ठीक है, there are many instances जहाँ पर यह भी देखने को मिलता है, चलो ठीक है, अभी मैं आपके comments नहीं पढ़ रहा हूँ, I am moving on to the topic, ठाकी इसको अभी complete कर ले, तुम लोगो नहीं विसकारी रखोगा, देखो, question number 19, distinguish between religiousness, religiosity and communalism, giving one example of how former has got transferred into literary, यानि religiousness and communalism कैसा है, religiousness is like, मैं अपने धर्म को मानता हूँ, आप अपने को मानते हैं, बट मैं आपके धर्म को भी respect करूँ, that is true religiosity, true understanding of the religion, but communalism is like, तेरा लग, मेरा लग, बट वो मैंने कल बताया था, जब secular interest, फिरो में population कम थी, secular interest, health, education, resource के लिए जो fight थी, वो उतनी नहीं थी, तो सब एक दूसरे को respect भी करते हैं, कम population हमें तो करेंगे, ज़्यादा population, ज़्यादा problem, especially this type के conflict तो होंगे, it is natural, resources the finite हैं, ठीक है, तो ये, लेकिए, our religiosity is personal characteristic, showing one's affection, or attachment to one's religion, communalism क्या हो जाएगा, over expression of religiosity, जैसे judicial, हमारा है, overreach, ठीक है, और एक क्या था, judicial, अब मैं पिछली बार भी भूल लिया था, अब ये हो गया, over-reach, नहीं आता रही, क्या है वो second term, जो judiciary करती है, legislature और इन सब में, देखो, अब ये हो गया, over expression अगर आप करेंगे, such that one's religion is held above another, when the interest of the different community mutually incompatible and to domestic and host, how they transform, why they transform, यहाँ पर multiple reasons हो सकते है, social, political, economical, media, one of the major reasons, ठीक है, IR, funding, NGO, ये भी चल रहा है, ये सारी चीज़ें आप मेंचिन कर सकते हैं, जैसे, क्योंट्रांसफर होता है, जैसे history एक रीजन हो सकता है, योग्राफी भी एक रीजन हो सकता है, particular, societies, ghito's जो बन रहे हैं, ठीक है, historical, communal, जो अपन baggage लेके चल रहे हैं, ये चीज़ आपको ध्यार्म नरकेंदे से, social, communities feel their religious symbol are threatened, community, media, literature, political, electoral politics, ठीक है, political mobilization, hate speech, fundamentalist group, communal parties, economical poverty, ये opportunity कम है, तो उस वज़े से भी antagonism, administrative inefficiency आप डील नहीं कर पा रहे, controversial issues जो हैं, उनको डील नहीं कर पा रहे, ठीक है, बाकि देखो, how they got transformed, historical reasons, social, political, economical reasons, और इनके impact क्या रहेंगे, देखो, harmony तो खतम होगी, the interest of the follower of different religion, and communities, incompatible रहेंगे, antagonist रहेंगे, hostile रहेंगे, people, they are segregated as distinct socio-political community, आप अलग हो, मैं अलग हो, it hampers brotherhood, undermines the principle of our preamble also, and social harmony पे, social fabric पे, loss of property, life, riots होँगे तो, creates suspicion and the sense of fear among communities, isolates minority communities, ये सब ठीक है, ये सारे के सारे चीज़ अपनी है, judicial overreach and judicial activism, yes, activism, ठीक है, निराली has come, ठीक है, जलो, हाँ, judicial activism, ये हमारा हो गया, activism and overreach, ठीक है, ये अपने है, ये अपना हो गया, question number 19, इसमें आप लिख लेंगे, question number 20, ये अपनने एक अलग तरीके से भी देखा था, IT, middle class, ये अलग अलग तरीके से कुछ आजा, ठीक हो, the growth of the cities as IT hub, has opened up new avenues of employment, but also created new problems, substantiate with example, यानि, कैसे avenue of employment आ रहे है, ठीक हो, agriculture के आ रहे है, food processing, IT hubs, ठीक हो, basically का है हमें, पहले तो आप IT hubs से जो employment आ रहे है, उसके बारहे में बात करो, service sector, numerous, software, technology, BPO, and all those things, industrial sector, IT hub में आप रह रहे हो, तो वहाँ पर आसपास आपको demand बढ़ जाती है, industry grow करती है, agriculture grow करता है, demand के कार, or services, इनको driver चाहिए, इनको dhobi चाहिए, anything, house health चाहिए, तो वो भी employment opportunity आपके IT hubs में generate हो रहे है, आप example दे देंगे और ये सब बात कर लेंगे, और ये सब, new middle class और ये सब, सारे ये ही चलेगा, ठीक है, नई problems के आ रहे है, अलग-अलग की बात कर सकते हो, जैसे, IT hubs के कारण, growth of cities के कारण, as IT hubs, तो हम urbanization की problems की भी बात कर से, तो crime, migration, north, east, exodus, जो आपको बेंगलोर में हुआ, urban flooding, क्योंकि capture कर रहे हैं ये catchment area को, तो वो problems भी आ रही, environmental problem, pollution, traffic jam, ये सारे के सारे, कुछ भी, कितनी भी बात कर सकते हो, the point is, आप examples देंगे, with example, जहां पर लिखते हैं, वहां पर जितने जादा example देंगे, उतना ही better आपका रहेगा, ठीक है, तो नव लुक, इंडिया has 35 megal cities, as per 2021, out of these various cities, Bangalore, Hyderabad, Noida, these, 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 has emerged as leading, hiding hub, advantage का है, employment opportunity, 40 lakh employed है, यहां पर, सरे सेक्टर में सबसे जादा, और सरे सेक्टर लिए हमारा contribute कर रहा, approximately 60% of the GDP, ठीक है, अर-capita income, बहुँ जादा, auxiliary industries, जिसको support करने के लिए चाहिए, वो setup होती है, BPO, KPO, knowledge processing unit, business processing unit, आपकी outsource करके यहां आ रही है, पैसा आ रहा है, lead to the development of infrastructure, buildings, residences, transportation, hygiene, ठीक है, तो वो develop होता है, जो कर पाते हो, ठीक है, disadvantage क्या है, देखिए, सबसे जादा, e-waste, urban poor, slums, squatters, social crime, इसमें जो उपर मैंने और भी बात करी दी, domestic help और वो सब उनकी भी बात कर सकते हैं, secondary और primary sector से भी आप link कर सकते हैं, क्योंकि इनकी जो demands है, because of high per capita income, it's like quality products, तो agriculture में, जो एक higher income को generate करने का कारण है, वो यह भी है, diversification इनकी बेज़े से भी हो पाया, ठीक है, disadvantage of the cities में क्या रहेगा, e-waste generation and it's associational, economical, urban poor, slums, और यह सब, ठीक है, social में, unemployment, health problem, water pollution, air pollution, waste generation, individualism भी ग्रो कर रहे हैं, environment में, wetland, encroachment, loss of green cover, carbon sequestration के ability कम होगी, urban flood, urban heat island, administrative में, इनकी बीच में टेशल चलता ही रहता है, दिली का example दे सकता हो, बैंगलोर का दे सकता हो, what is the way forward, smart cities, need of the hour, prime minister ने कहा, और यह सब, problem solve कर देंगे, smart villages, और also need to promote racial balance, ताकि यहां से भी जा सके, आज के टाइम पर हमारे IT hubs, चुटे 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 आईटी hubs, टाइटी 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 सिटीज में भी बन रहे हैं, गाउं में भी बन रहे हैं, ठीक है, तो policy should encourage टाइटी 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 ओल्सो, done, ठीक है, अब मैं आपको वो देख लिगता हूँ, एक अदह हम, answer जो share किया है, उसको देख लिए, यही है, कौन सा answer है, अब बताओ, किस किसने लिखा है, भारती यह आपका है, अरे तो कल वाले में से देख लिएते हैं, कल वाले में से चला गया है, ठीक है, यह जो श्टॉक की वीडियो है, जिसने नहीं देखी है, देख लेना, अकैडमी की सारी जर्नी इसमें कवर अप कराई गई थी, और भी दो-त्री वीडियो जाएंगे, चलो, एक्चली यह 2018 वाला है, एक दो अपन देख लेते हैं, Arctic, यह इन्होंने अलगी केशन लिखे हैं, इंडिया इस टेकें इंट्रेस्ट, ठीक है, इंडस्टियल कॉरिडोर वाला, यह अपन ने कल देखा था, ठीक है, आज अभी, चलो, कोई निकल वाला तो हो गया, आपन आज पर फोकुस करते हैं, यह वाला अपन देख लेते हैं, भारती का, एकी पेज डाल रुख है के बारती, इमेज डाल रुख है आपने, कलो, कोई ने, आफ में जूम, इस ओम भी नहीं बाह, वोमें इन 19th century, during the period of 19th century, women are assigned, a low status and were seen, as inferior urgent to men, with no identity of their own, they had no scope to express talent, as they were suppressed by the practices like, पर्दा, इस्षियु कि बढ cada चेरी वेशैजनी को प्रोपर्त कैने मिए ठचियु, अ को भूज़। इस अधूविश एकलार है एकलार छूग्युनि एक मों diverflow चियु carriedैए एकол्पिषांज़् जब एकल्іч एर लूच्टियु इवस्टियु Sonसीर अधि लिखा है, very good answer भार्ती, बहुत अच्छे से लिखा है, no problem in that, ठीक है, so very good answer, no problem, yes भार्ती, and 2023, just after one month, ठीक है, just when, जैसे ही अपना ये finish होगा, HCS mains और ये, उसके तुरंद बाद आपका UPC 2023 course हो जाएगा, and HCS का भी pre mains combined course ही रहेगा, don't worry, okay, and you will love that course, I am planning something like, to transform the preparation altogether, I am doing a lot of things, so we will do, आज का तर्गेट, को एनी, सुबहल खाता, आज आप मैस में में चारज़ता हूं, पत्र अपना discussion में चलना है नहीं, तो 2016 में से आप कर लें, और good enough, ठीक है, तो आज अपन फिर मिलते हैं, इवनिंग, सेवन थर्टी अगें, आज अपन एक और करेंगे, सेवन थर्टी तू नैन थर्टी वाला आप कर रहेगा, जोन रहेगा, नहीं ठीक है बारती, बैसिकली जैसे problems, उसको थोड़ा सा क्या है कि वहीं पर जैसे मानला अपन ने यह लिखा है, इनको इनके साथ भी मेंचन कर सकते हैं, जैसे problems और debate की कैसे उनको solve भी किया गया तो एक इंटेग्रेटर, जैसे थोड़ा सा repetition हो जाता है, तो हम जैसे abolition और सती problem जो थी, ऐसे भी कर सकते हो, देखो थोड़ा सा यह जैसे एक, दो, तीन हो रहा है न, इसको दो कर लो, कि भई problems और इसको और इसको link कर दो, जो debates हैं और उसके solutions हैं इनको link कर दिया जाए, कि कैसे video remarriage act से आपने video remarriage की problem को solve करा और यह से हो, ठीक है, यह linkage हो सकता है बस, यह थोड़ा सा repetition यहाँ पे हमारा avoid हो सकता था, यह 4-5 words avoid हो सकता है, ठीक है, So this is it, anything else you want to say, if not, just type goodbye and we will meet again, just type sayonara. अब आपकी class रहेगी साथ साथ बजे, ठीक है, तो अब आप आप आराम से पढ़ने, पूरा दिन है, study well, morning, दो, शाम को, दो. Thank you all for joining the session, it was great having you all as always, and we will meet in the evening at 7.30 pm, till then, take care, goodbye, जया हैं. आप आराम से दो दिन में इसको निपटा सकते हैं, तो इसमें आप आराम से दो दिन में इसको निपटा सकते हैं, तो इस वीडियो को आराम से देखना, दियां से देखना, और इसकी जो PDF है, वो आपको टेलिग्राम चैनल पे मिल जाएगी, टेलिग्राम चैनल का लिंक और एप्लिकेशन का लिंक, वो है description section में, तो PDF आपको दोनों जगे मिल जाएगी, और मेरी advice यह रहेगी कि आप rather than उसको download करके अपने खुद के notes बनाएं, ठीक है, तो उसे यह और ज़्यादा फायदा रहेगा, आप अपने हाथ से लिखेंगे, तो आपको paper में attempt करते time भी बहुत ज़्यादा फायदा रहेगा, ठीक है, तो यह part 1 है, GS means paper 1 का, आराम से इसको बैठके देखे, 2013 से लेके, 2017, next part आपका कल रहेगा, और उसमें हम जो बचे वे हैं वो discuss करेंगे, इस part को आराम से देखे, and best of luck.